प्रस्तावना ये एक और किताब है जो आपको बताएगी कि अधिक सफलता पूर्वक सेलिंग कैसे की जाए तो क्या ये पहले से प्रकाशित एक हजार से अधिक सेलिंग की किताबों से अलग है दो चीजों में ये किताब बड़ी विक्री के बारे में है विक्री पर लगबख सभी मौजूता पुस्तकों में मौडल और विधियों का उप्योग किया गया है जो कम मूल्य एक कॉल विक्री में विक्सित किये गए थे 1920 के दशक में एके स्ट्रॉंग ने छोटी विक्री का अगणी अध्धन किया जिसने सुविधाओं और लाभों के रूप में विक्री के लिए ऐसे नए विचार पेश किये समापन तकनीके, आपत्ती से निपटने के तरीके और ओपन और क्लोजड क्वेस्चन्स यहां तक कि जिन कुछ लेखकों ने बड़ी विक्री पर कुछ सलहा देने की कोशिश की है उन्होंने अपने कई विचार इन पुराने मॉडलों पर आधारित किये है और ये एक गलती है क्योंकि आज की प्रमुत विक्री के तेजी से बढ़ते और जटिल वातावरण में बेचने की पारंपरी के रणनीती काम नहीं करती है मेरा मानना है कि ये पहली किताब है जो बड़ी विक्री और उन्हें सफल बनाने के लिए आवश्यक कोशल पर पूरी तरह से नए सिरे से नज़र डालती है जैसा कि आप देखेंगे छोटी विक्री में आपकी मदद करने वाली कई चीज़ें आपकी सफलता को नुकसान पहुँचाएगी क्योंकि बिक्री बड़ी हो जाएगी दूसरा ये शोध पर आधारित है ये सेलिंग टेक्निक छेतर में अब तक की गई सबसे बड़ी शोध परियोजना के परियर नामों का पहला प्रकाशन है हूत्वेट में मेरी टीम ने 12 सालों की अबदी में 35,000 से अधिक सेल्स कॉल्स का विशलेशन किया ताकि सफल बिक्री पर कठिन तथ्य परदान किये जा सकें जिसे आप यहां पढ़ेंगे कैसे बेचना है इस पर बहुत सारी राय है लेकिन वास्तों में कमी है अच्छी तरह से शोधित किये हुई तथ्यों की मैंने इस कुस्तक में वर्नित शोध किया क्योंकि मैं विचारों से संतुष्ट नहीं था मुझे सबूत चाहिए था और अब दस लाग डॉलर के शोध के बाद मैं आपको अच्छी तरह से परलेखित साक्ष्य दे सकता हूँ कि बड़ी बिक्री में और अधिक सफल कैसे होना है मैं उन लोगों के लिए लिख रहा हूँ जो बेचने के बारे में गंभीर हैं और अपने बिक्री को एक कुछ स्तरिय पेश्य के रूप में देखते हैं जिसमें किसे भी छेतर में व्यावसाइक्ता के साथ जाने वाले सभी कौशल और देखबाल के अवशकता होती है और मैं प्रमुख सेल्स करने के बारे में लिख रहा हूँ वो महत्वपूर्ण व्यावसाई जिसमें उच्चे स्तर के सेल्स परफेशनल्स के लिए मार्जिन और पुरास्कार आकरशक है अपने अध्यन में हमने दुनिया के 20 से अधिक प्रमुख सेल्स संगठनों के शीश सेल्स करमचारियों के साथ काम किया है प्रमुख सेल्स के दोरान उन्हें कारेवाई में देखने से हम ये पता लगाने में सक्षम हुए हैं कि उन्हें इतना सफल क्या बनाता है यही इस मुझतक का विशे है लेकिन आप कैसे जानते हैं कि मैं जिन तरीकों का वर्णन करने जा रहा हूँ वे आपको अधिक प्रभावी बनाने में मदद कर सकते है मुझे विश्वास है कि वे करेंगे और मेरा विश्वास केवल आशा से नहीं बलकि तथ्यों पराधारित है जब हमने पहली बार इस पुष्टक में वर्णित विधियों की खोच की तो हमें यकीन नहीं था कि वे लोगों को अधिक प्रभावी ढंक से बेचने में मदद करेंगे या नहीं एक बात के लिए हमारे कई निश्कर्ष बिवादास्पत थे और सीधे तोर पर अधिकांश मोजूदा बिक्री परसिक्षन का खंडन करते थे दूसरे के लिए हम निश्चित नहीं थे कि सफल प्रफेशनल्स द्वारा उप्योग की जाने वाली विधिया अधिकांश लोगों के लिए सीखने में बहुत कठीन होंगी या नहीं इसलिए हम अपने निश्कर्षों को प्रकाशित करने के लिए तैयार होने से पहले अपने विचारों के व्यावारिक मूल्य का प्रेक्षन करते हुई साथ सालों तक अपने निश्कर्षों के बारे में चुप रहे उस समय के दोरान हमने कई हजार सेल्स पोर्सनल को प्रसिक्षित किया जिनका हम यहां वंडन करते हैं सेल्स की सफलता के अपने सद्धान्तिक ग्यान को सरल और व्यवारिक तरीकों में बदलने का सबसे अच्छा तरीका खोजने के लिए लगातार परयोग कर रही है जो किसी को भी बड़ी बिक्री में अधिक प्रभावी बनाने में मदद कर सकता है हमने उन पहले हजार लोगों के उत्पादक्ता लाप कुमापा जिने हमने प्रशिक्षित किया था उनकी तुल्ना उन्ही कंपनियों के नियंतरन समुहों से की जिन लोगों को हमने परशिक्षित किया था उन्होंने नियंतरन सम्हों की तुल्ला में बिक्री की मात्रा में सत्रा परसेंट अधिक की ओसत व्रद्दे दिखाई नतीजतन मुझे विश्वास है कि ये पुस्तक सेल्स परिणामों को बढ़ाने के लिए अच्छी तहां से परिक्षित तरीके परदान करती है ये पहले ही हज़ारों लोगों को बड़ी बिक्री में अधिक सफल होने में मदद कर चुकी है और ये आपकी भी उतनी ही मदद कर सकती है तेज देशों में दस हजार से अधिक बिक्री करने वाले लोग उदारता पूरवक, खुतुवेट, शोद करताओं को उनके साथ याता करने और बिक्री कॉल के दोरान कारेवाई में निरिक्षन करने के लिए सहमत हुए ये पुस्तक उनके बारे में और उनके लिए हमारे धन्यवाद के साथ है फिर मुझे उन हजार से अधिक बिक्री प्रबंदगों का धन्यवाद देना चाहिए जो दुनिया भर में हमारे द्वारा चलाए जा रहे कारेक्रमों का हिस्सा रहे है और जिन्होंने उन विचारों को परिश्क्रत करने में मदद की है जिने मैं यहां प्रसूत कर रहा हूँ ओ हारे हवाई अड़े पर विक्री के वीपी ने मुझसे मुलाकात की और कुछे मिंटों में हम शिकागो उपनगरों के मात्यम से गाड़ी चला रहे थे उन्होंने वियपार में उतरने में कोई समय बरबाद नहीं किया मैं चाहता हूँ कि आप इस शोद को करें उन्होंने इस परष्ट किया क्योंकि हमारी सेल्स लगबग 30% कम होनी चाहिए और हम भरती करने में और प्रस्रिक्षन करने में बहुत निवेश करते हैं फिर भी मुझे वो परिणाम नहीं मिल रही है जिनकी मैं तलाश कर रहा हूँ मैं चाहता हूँ कि आपके शोद के कुछ लोग मेरे कुछ सेल्स रेपरजेंटिटिव्स के साथ यात्रा करें और पता करें कि क्या गलत है ये एक उत्तम अफसर था मिला संगटन होतुवेट वियवार विश्टेशन नामक एक विधी विक्सित करने के लिए कई सालों से काम कर रहा था जिसने हमें सेल्स के लोगों को काम पर देखने और ये पता लगाने की अनुमती दी कि वे कौन सी सेल्स बिहेवियर का उप्योग करते हैं जो सफलता से सबसे अधिक जुड़े हुए थे मुझे हमारे नए तकनीकों को आजमाने का मौका मिला हमारी शोर्ट टीम और वीपी के अपने संगटन के कुछ पबंदगों का उप्योग करके हम ये देखने के लिए मैदान में गए कि उनकी लोग सेल्स कॉल में कैसा भीव करते हैं दो महीने बाद हम अपने निसकरशों को शेर करने के लिए उनसे दोबारा मिलने के लिए तयार थे मीटिंग रूम में जब मैं वीपी और उनकी सेल्स मेनेजमन टीम से बात करने के लिए खड़ा हुआ तो मुझे पता था कि हम जो कहने जा रहे हैं वो उन्हें पसंद नहीं आएगा मैंने उसे पहले आसान बिट्स के मात्यम से लेने का फैसला किया इसलिए मैंने कहा कि हमने 93 कॉल्स देखी और ये कि हम उनके कुछ बहतरीन कलाकारों के साथ बाहर थे और कुछ के साथ मैंने एक नाजुक शब्द की खोज की हाँ उन्होंने अधिर्ता से कहा आपको मुझे याद दिलाने की ज़रुरत नहीं है आपने क्या पाया मैंने साथधानी से उतर दिया आईए पहले चर्चा करें कि सफल में क्या चल रहा है अत्यदिक सेल्स कॉल्स मैंने सुझाव दिया और देखी कि उनके बारे में क्या अलग है मुझे अनुमान लगाने दो उसने बादित किया आप हमारे कुछ सूपर स्टार्स के साथ बाहर गए थे मुझे लगता है कि मुझे पता है कि उनके calls में क्या अलग है वे अच्छे closer है क्या मैं सही हूँ मैं एक पल के लिए हिच किचाया बिल्कुल नहीं मैंने उतर दिया कम से कम नहीं यदि आपका मतलब है कि वे बहुत सारी समापन तकनीकों का उप्योग करते हैं वास्तों में आपके सफल calls में हमने आज सफल calls के तुलना में बहुत कम close record किये है मुझे विश्वास करना कठी लगता है उन्होंने विरोध किया तुमने और क्या पाया इससे पहले कि मैं जवाब देता उनके दिमाग में एक विचार आया मुझे लगता है कि objection handling closing करने जितना ही मैंतपूर हो सकता है उन्होंने स्विकार किया शायद मेरे सबसे अच्छे लोग objection handling पर बहुत अच्छे है कोच ने मुझे बताया कि ये एक कठिन बैटक होगी ओ, फिर से बिलकुल नहीं मैंने जवाब दिया हमने पाया कि आपके सफल कॉल्स में बहुत कम आपत्तियां थी आपत्ति से निपटने के कोचल के मामले में मुझे नहीं लगता कि आपके शीर्ष लोग आपके बेकार लोगों से बहतर थे ये सपर्ष्ट रूप से गलत बात थी उपस्तित सेल्स मैनेजमेंट में से एक ने बैठक को पट्री पर लाने की कोशिश की आप हमें ये क्यों नहीं बताते कि आपने चांच कोशल के बारे में क्या पाया उन्होंने सुझाव दिया मुझे लगता है कि ये अधिक उप्योगी होगा वीपी काफी उज्वल हो गया हाँ उन्होंने कहा खोज कोशल बहुत महत्वपूर्ण है जब मुझे सेल्स टेक्निक करक्षाओं को संबोधित करने के लिए आमंतित किया जाता है तो मैं हमेशा इस बात पर जोड़ देता हूँ कि अच्छे प्रशन पूछने के लिए बिक्री कितनी आवशक है बहुत सारे खुले प्रशन आप जानते हैं जिनका उत्तर एक शब्द में नहीं दिया जा सकता मैं नए लोगों से कहता हूँ कि वे बंध प्रशनों से बचें और उन खुले प्रशनों को अधिक पूछने पर ध्यान खिंदित करें मुझे लगता है कि अच्छे लोग यही कर रहे थे मैं घिर गया था और परेशानी में था अपनी आवाज में वास्तविक हताशा के साथ मैंने उत्तर दिया आप बिलकुछ सही कह रहे हैं अच्छे जाच कोशल मैरतुपूर्ण है लेकिन अपने लोगों को बेचते देखने से यह कोई फर्क नहीं पड़ता कि उनके प्रशन खुले है या बंद है वास्तव में आपका सवशेष्ट आदमी खुले और बंद प्रशनों का उप्रियों करने के तरीके के मामले में आपके सबसे बुरे लोगों से अलग नहीं है वीपी नारास्ते क्या आप सीरियस है उसने आव विश्वशनी और रूप से पूछा क्या आपको एहसास है कि आपने बिक्री के तीन सबसे महतफुन छेत्रों समापन आपत्ती से निपटना जाज पड़ताल करना इन तीनों के बारे में आपने बताया है कि इससे कोई फरक नहीं पड़ता उसने मेज के चारों और देखा और पूछा क्या ये आदमी ऐसा नहीं क्या रहा है एक अजीब सा संडाटा था अंत में उसके एक जूनियर मेनेजर ने उनकी बातों को ध्यान से उठाते हुए बात की अगर वो जो कह रहा है वो सही है तो हम अपने बिक्री प्रसिक्षण पर बहुत समय और पैसा बरबाद कर रहे हैं आखिरकार हम यही कर रही हैं लोगों को ऐसा करने के लिए प्रसिक्षित करना खुले और बंद प्रश्णों के साथ जरूरोतों को उजागर करना अपत्यों को दूर करना और धील को क्लोज करना वीपी ने एक पल के लिए सोचा यह सही है उन्होंने कहा वे तीन रमुक चीजे हैं जो हम अपने भिक्री करमचारियों को सिखाते हैं और केवल हम ही नहीं अन्य बड़े निगम अपने लोगों को शीर्ष पर यही सिखाते हैं उसने अपनी याददास्त खुजी यही आईबियम सिखाता है उन्होंने कहा GTE करता है Gerox करता है AT&T भी करता है और हनिवल और एक्सौन उसके एक प्रबंदग ने जोड़ा मैं कोडैक में था दूसरे ने कहा और वे तीन प्रमुक चीजे थी उनकी सेल्स ट्रेनिंग में वीपी मेरी और मुड़ा मैं आपकी अनुसंधान चमता प्रसंदें नहीं करना चाता उन्होंने कहा और मैं आपके पर्यासों के लिए धन्यवाद देता हूँ हाना कि मुझे यकीन है कि आप समझेंगे कि आपके निसकर्ष हमारे अनुभव के खिलाब जाते है और मुझे विश्वास है कि आपके निसकर्ष गरत है वो बैठक समाप्त हो गई एक यूवा और अल्प ग्यात शोदकर्ता के रूप में मेरे पास दुनिया की अग्रणी कमपनियों के सेल्स टेक्निक ज्यान को चुनोती देने की मारक चमता नहीं थी मैंने अपने घाओं को घर की उड़ान के दोरान चाटा और इसके बारे में हिमानदार होने के नाते मुझे ये स्विकार करना पड़ा कि मेरा सबूत विश्वास दिलाने के लिए परियाप्त मजबूत नहीं था अगर मैं वीपी की जगा होता तो मैं भी नहीं सुनता उस आसहज मुलाकात के बास से मेरे सही योग्यों और मैंने बहुत अधिक सम्भोक साक्ष्य इकटी किये हैं हमने 35,000 से अधिक विक्री लेंदेन का विश्लेशन करते हुए 10 साल बिताए हैं हमने 116 कारकों का अधियन किया है जो विक्री परदर्शन में मुख्य भूमी का निभा सकते हैं और हमने 27 देशों में प्रभावी विक्री पर शोद किया है हमारे अधियन विक्री की सफलता की अब तक की सबसे बड़ी जाँच का गठन करते हैं अब अतिरिक्त मिलियन डॉलर के व्यवस्तित अनुसंधान का लाब होने के बाद हम उस वीपी को कुछ आश्वस्त कर सकते हैं हम उसे बता सकते हैं उधारण के लिए कम बूल्य की विक्री के लिए उनका विक्री पर सिक्षड ठीक था हमने जो खोजा था वो ये था कि बिक्री बढ़ने के साथ पारंपरिक, बिक्री, माध्यमों का उनके लोग काम करना बंद कर रहे थे यही कारण था कि उनके शीर्ष लोग जो उच्च मूले की बिक्री कर रहे थे आपत्ति से निपटने और बंद करने जैसे तक्नीकों पर अब भरोसा नहीं करते थे अब हम जानते हैं कि बहुत अधिक प्रभावी तक्नीके हैं जिनका उपयोग सफल लोग बड़ी विग्री में करते हैं उस समय हम इन तरीकों को अच्छे तहां से नहीं समझ पाये थे ताकि हम उनका ठोस वरंडन कर सकें लेकिन अब हम वीपी को ये बताने में सक्षम होंगे कि कैसे उनके शीष लोग स्पिन नामक एक शक्तिशाली जांच डणनीती का उपयोग कर रहे थे क्या अधिक है हम उन्हें उन कंपनियों के बारे में भी समान रूप से आश्वस्त कर सकते हैं जिन्हें उन्होंने सूची बद किया था और खुले और बंद प्रश्णों के साथ जांच करने आपत्यों पर काबू पाने और बंद करने के पारंपरिक मॉडल सिखा रहे थे हाला कि उस समय हम में से कोई भी इसे नहीं जानता था इन में से कई निगम बिक्री कोशल के इस पारंपरिक कोर की उप्योगिता के बारे में स्पस्ट रूप से नाखुश हो रहे थे बैठक के दोरान सूची बद कमपनियों में से दो तिहाई से अधिक कमपनिया पिछले पान सालों में हुद्वट के पास आई और हमें उनके प्रमुख खाता बिक्री परसिक्षण को फिर से डिजाइन करने के लिए कहा बड़ी बिक्री में सफलता किस से मिलती है इस पर हमारे शोद के आधार पर हमने उन्हें नए और अधिक शक्तिशाली परसिक्षण के सांथ बेचने के पारंपरिक मौडलों को बदलने में मदद की है बड़ी बिक्री अनुसंधान में सफलता सबूत के सांथ मेरे सांथ भी यही हुआ में बेचने के तरीके के पारंपरिक सिध्धान्तों से पूरी तरह संतुष्ट था जब हमने अपनी जाच शुरू की तो हमारे उद्देश्य ये दिखाना था कि क्लासिक बिक्री परसिक्षण के तरीके वास्तों में काम करते हैं वो बिक्री की सफलता पर सकारात्मा करभाव डालते हैं प्रमुक बिक्री में परिणामों को बहतर बनाने के लिए बिक्री परसिक्षण की लगातार विफलता मिलने के बाद ही हमने लंबी शोध सडक शुरू की जिससे इस पुस्तक में वर्णित वीधियों का विकास हुआ हमारे शोध से पहले पारंपरिक शर्तों में विक्री के बारे में सोचकर मुझे खुशी हुई कि हमारे निसकर्ष अब चुनोती देते हैं मुझे सिखाया गया था और शायद आपको भी ये सिखाया गया था कि विक्री कॉल में कुछ सरल और विशिष्ट चरण होते हैं एक, कॉल को उपन करना विक्री के क्लासिक सिध्धान सिखाते हैं कि विक्री कॉल खोलने के लिए सबसे प्रभावी तरीका खरीदार के व्यक्तिकत हितों से संबंदी तरीकी खोजना और प्रारंबिक लाब बयान करना है जैसा कि अध्याय साथ में बताया गया है हमारे शोच से पता चलता है ये शुरुवाती तरीके छोटी विक्री में प्रभावी हो सकते हैं लेकिन बड़ी विक्री में उनका एक संदिक्द सफलता रिकॉर्ड है दो जांच की ज़रूरत है पिछले साथ सालों में विक्री पर सिक्षन राप करने वाले लगभग हर व्यक्ति को खुले और बंद प्रश्णों के बारे में सिखाया गया है प्रश्ण पूछने के ये क्लासिक तरीके छोटी विक्री में काम कर सकते हैं लेकिन वे निश्चेत रूप से बड़ी विक्री में आपकी मदद नहीं करेंगे बाद में इस अध्याय में मैं आपको जांच की एक अधिक प्रभावी विद्री से परीचित कराऊंगा जिसे हमने कई हजार सफल विक्री कॉलों के विसलेशन से और दुनिया के कुछ शीष विक्री लोगों को कारेवाई करते हुए देखने से खोजा है एक बार जब आप जरूरतों को उजागर कर लेते हैं तो पारंपरिक सेल्स टेक्नीक आपको लाब देना सिखाता है जो दिखाता है कि आपके उत्पाद या सेवा की सुविधाओं का उप्योग कैसे किया जा सकता है या ग्रहा की मदद कर सकता है इस तरह लाब उठाने की छोटी बिक्री में बहुत सफल हो सकता है लेकिन बड़े में ये पूरी तरह से विपल रहता है अधाय पांच में एक नए प्रकार के लाब का परिचे दिया गया है जो शोट से पता चलता है कि बड़ी बिक्री में सफलता कैसे मिलती है आपत्ती का प्रबंधल अब्जेक्शन हैंडिलिंग आपको शायद सिखाया गया है कि अब्जेक्शन पर काबू पाना सेल्स की सफलता के लिए एक महत्वपूर्ण कोर्शल है और आप मानक आपत्ती निप्टान तक्नीकों के बारे में जानेंगे जैसे कि आपत्ती को श्पष्ट करना और इसे इस तरह से लिखना जिससे आप मिल सकें जब आप छोटी बिक्री कर रहे हों तो ये आपत्ती प्रबंधन कोशल ठीक है लेकिन प्रमुख बिक्री में वे आपकी बिक्री प्रभाव शीलता में बहुत कम योगदान देते हैं सपल सेल्स, अबजेक्शन, रेजोलुशन पर ध्यान के नित करते हैं वे इससे कैसे करते हैं इस बारे में हमारे विशलेशन के आधार पर अध्याय छे उन विधियों का वर्णन करता है जिनका उप्योग आप अपने ग्रहाकों से मिलने वाली ओब्जेक्शन के संख्या को आधे से अधिक कम करने के लिए कर सकते हैं क्लोजिंग करने की तक्नीकें जो छोटे खातों में प्रभावी हो सकती हैं वास्तों में बिक्री बढ़ने पर आपका व्यवसाय खो देगी आमतोर पर सिखाई जाने वाली एंडिंग तक्नीकों में से अधिकांश बड़ी बिक्री के लिए काम नहीं करती है अध्याय दो में प्राप्त करने के प्रभावी तरीकों का वर्णन किया गया है सारांश में पारंपरिक बिक्री मोडल तरीकें और तक्नीकें जिनमें से अधिकांश को छोटी बिक्री में सबसे अच्छा काम करने के लिए परशिक्षित किया गया है अभी के लिए मुझे छोटे को एक विक्री के रूप में परिभाशित करने दे जो आम तोर पर एक कॉल में पूरा किया जा सकता है वो जिसमें कम डॉलर कम मूल्या शामिल है लोग 60 साल बाद भी उनका उप्योग नहीं करेंगे जब तक कि उनके पास पेशकर्ष करने के लिए कुछ वैलिड ना हो उनकी आपरियाप्तता और इस कुछ तक के लिए मेरा कारण ये है कि ये तक्नीकें कि वो बहुत ही साधारण कम मूल्या वाली बिक्री में प्रभावी रूप से काम करती है त्योंकि अधिकांश लेखकों और प्रसिक्षन डिजाइनरों ने ये गलत धाना बना ली है कि छोटी बिक्री में जो काम करता है वो ओटोमेटिकली बड़ी बिक्री के लिए भी काम करेगा लोग गुर्भागे से ये मानने लगे हैं कि ये पारंपरिक तक्मी के बड़ी बिक्री में समान लूप से मानने हैं लेकिन इस पुज़तक में मैं आपको दिखा रहा हूँ कि छोटी बिक्री में जो काम करता है वो बिक्री बढ़ने पर आपकी सफलता को नुक्सान पहुंचा सकता है और मैं आपके सांथ अपने शोध के निश्कर्षों को साज़ा करूँगा जिन्होंने बड़ी बिक्री में सफलता के लिए नए और बहतर मॉडल खोली है मैं ये किताब उन लोगों के लिए लिख रहा हूँ जिनका प्रमुक वियवसाय सेल्स है और जो मेरी तरहा पारंपरीक विक्री मॉडल की प्रभाव सीरता से आसंतुष्ट हो गए हैं और कुछ अधिक परिश्कृत की तलाश कर रही है मेरे साथ काम करने वाले कई प्रमुक खाता विक्रेता शिकायत करते हैं कि पारंपरीक सेल्स टेक्नीक्स उनके साथ ऐसा वियवार करता है जैसे कि वे इस्तमाल की गई कारों को बेच रही हो इससे भी बुरी बात यह है कि अपने ग्रहकों के सांथ भोले भाले लोगों के रूप में वियवार करता है जो मौकिक प्रवंचना और हेर्फे द्वारा शोषण के जाने के पतिक्षा कर रही है अफसोस की बात यह है कि इस तरह के कारिकरम अपुवाद के बजाए अधिकांश संगठनों में नियम है और उनके सिपारिशें प्रमुख बिक्री में आपदा के लिए नुस्खा है हमारे शोद का मुख्य उद्देश इन सरलिकरत मौडलों को विशेश रूप से उच्छ स्थरिया द्यवसाइक बाचीत के लिए डिजाइन किये गए मौडलों से बदलना है जो प्रमुख सेल्स डिमांड है प्रमुख सेल्स की परिभाषा के बारे में अधिक लिखा गया है बजाए इसके कि आप उन्हीं परिभाषित करने के बाद सफलता पूर्वक कैसे बेचे मैं आपको परिभाषाओं से बोर नहीं करने जा रहा हूँ मुझे यकीन है कि आप जो भी शब्द का उप्योग करते हैं चाहे आप प्रमुख खाता बिक्री, बड़ी टिकट बिक्री, सिस्टम बिक्री, बड़े खाते, ठोक बिक्री या सिर्थ बड़े वाले की बात करें जब आप मिलते हैं तो आप एक बड़ी बिक्री जानते हैं मैं ग्राहक मनोविक्यान के संदर्व में प्रमुक बिक्री की कुछ विशेस्ताओं के माध्यम से संच्छेव में क्या करूंगा ये ग्रहकों की धार्णाओं और ग्यावार में बदलाव है जो प्रमुख सेल्स को अलग बनाता है आए देखें कि इनमें से कुछ अंतर क्या है और वे आपके विक्री को कैसे प्रभावित कर सकते हैं समान्य कम मूले की विक्री अक्सर एक कॉल में पूरी की जा सकती है एक बड़ी विक्री के लिए महीनों की अवधी में कई कॉल्स की आवश्वक्ता हो सकती है दिमान उद्योग में बेचने वाले मेरे पूर्व सहपाटियों में से एक को बिना एक भी बिक्री की ये तीन साल हो गए थे पहली नजर में ऐसा लगता है कि मैं केवल श्पष्ट बिंदू बना रहा हूँ कि बड़ी बिक्री में अधिक समय लगता है लेकिन इसके अलावा भी बहुत कुछ है वास्ताओं में महतवपून बात ये है कि मल्टी कॉल्स बिक्री का मनोव mgयान सिंगल कॉल बिक्री से बिल्कुल अलग है एक प्रमुक कारक ये है कि एक सिंगल कॉल बिक्री में खळीदारी का निड़ने आम तोर पर तब और वहीं विक्रेता के साथ लिया जा सकता है लेकिन मल्टी कॉल्स बिक्री में सबसे महत्रपूर्ण चर्चा और विचार विमर्ष तब होता है जब खरीदने वाला मौजूद नहीं होता है मान लीजिए कि मैं एक शांदार वक्ता हूँ जो वास्ताव में सम्मोहक स्पीच दे सकता है मेरे सिंगल कॉल सेल में अच्छा परदर्शन करने के संभावना है क्योंकि जिस वक्ति को मैं बेच रहा हूँ वो मेरी पीच की उठक्रश्टता से परियापत रूप से परभावित हो सकता है कि वो मोके पर हां कह सके और मुझे एक आदेश दे सके लेकिन क्या होता है अगर ये एक लंबा विक्री चक्र हो मेरे जाने के बाद कल क्या इतना याद रहेगा क्या ग्राहक मेरे सुचारो रूप से परिश्टत परस्तुती को अपने बौस के सामने दोहरा सकता है इस तरह के सवालों ने हमें एक कार्यलय उत्पाद कम्पनी में एक छोटा सा अध्यन करने के लिए प्रेरिद किया जहां हमने पाया कि खरिदारों ने अपने उत्पाद परस्तुतियों में शामिल प्रमुख बिंदों में से आधे से भी कम को ग्राहकों द्वारा एक सप्ता बाद याद किया इससे भी बत्तर जिन ग्रहकों ने प्रस्तुती के तुरंत बाद हमें बताया कि वे खड़ी सकते हैं उन्होंने एक सप्ता के भीतर उत्पात के लिए अपना धिकांश उत्साहब खो दिया था एक अच्छी उत्पात पिज का ग्रहक पर अस्थाई प्रभाव हो सकता है और बिक्री में कर सकते हैं लेकिन अगर आप तुरंत निर्णे नहीं ले पाते हैं तो आप पर धिकार है अगले हफ्ते तक आपके ग्रहक आपके द्वारा कही गई अधिकांश बातों को भूल चुके होंगे और आपके उत्पात के लिए उनका उत्साह कम हो जाएगा आपकी अपनी बिक्री के संदर्व में यदि आप किसी संभावित ग्रहक पर दबाव ढालते हैं तो वो आपसे दोबारा नहीं मिलना चाहेगा नियम ऐसा प्रतीत होता है कि यदि आप वहां और फिल ओर्डर ले सकते हैं तो धक्का मुकी करना ठीक है और चुकि ग्रहक आपसे दोबारा बात नहीं करना चाहता इसलिए हो सकता है कि आपको कभी पता ना चले कि आपसे गलती कहां हुई है इसलिए जब एक धक्का मुकी या कड़ी बिक्री वाली शैली छोटी बिक्री में काम कर सकती है तो ये आम तोर पर आपके खिलाब काम करती है जब वियर्वसाय लेने के लिए कई कॉल्स के अवर्शकता होती है ग्रहक की प्रतिबद्धिता का आकार लगबग परिभाशा के अनुसार बड़ी खड़ीदारी में ग्रहक के बड़े निर्णे शामिल होते हैं और ये बिक्री के मनोविज्ञान को बदल देता है एक छोटी सी बिक्री में ग्रहक मूले के प्रति कम जागुग होता है जैसे ही बिक्री का आकार बढ़ता है सफल विक्रेता को अपने उत्पादों या सेवाओं के कथित मूले का निर्मान करना चाहिए कथित मूले का निर्मान शायद बड़ी बिक्री में सबसे महत्रपून बिक्री कोशल है हमने इसका विस्तार से अध्यन किया है और इस किताब के कई अध्याये इस पर कीम्दित है कि आप अपने ग्रहकों को क्या परदान करते हैं उसका मूल्य कैसे बढ़ाया जाए कई साल पहले हमने एक अध्यन शुरू किया था जो हमारे ग्रहक की बिक्री बल में उनर गठन के कारण कभी पूरा नहीं हुआ था ये अफसोस की बात है क्योंकि ये सब इस बारे में था कि बिक्री बढ़ने पर बूल्य बेचने की आवश्यक्ता कैसे बढ़ती है उच्छ लागत वाले उतपात बेचने वाले क्लाइंट ने हमें ये सलह देने के लिए कहा था कि क्या नए सेल्स परसन की भरती करना संभव है जिनका पिछला एक्सपीरियंस केवल सस्ते समानों को बेचने के साथ रहा हो जिस बिंदू पर परियोजना रुकी थी हम कुछ दिल्चस्प जवाब लेकर आ रहे थी हमने पाया कि जिन सेल्स परसन ने बड़ी बिपी को संभालने के लिए सफलता पूर्वक इस्थान तरित नहीं किया वो वे लोग थे जिन्हें ग्राहक की मूले की धार्ना बनाने में बहुत पठिनाई हुई थी मुझे कुछ कॉल करने के लिए उसके साथ बाहर जाने से पहले बफेलो हवाई अड़े पर इन कम सफल लोगों में से एक से मिलना याद है वो अपने ब्रीफ केश को खुल कर एक बैंच पर बैठे थे और महीनों तक पेपर री साइक्रिन फैक्टरी को जरशाय में रखने के लिए परियाप उत्पाद साहित्ते से घिरे होई थे उन्होंने दैनियर रूप से समझाया कि वो उत्पाद विवरेंट सीख रहे थे क्योंकि उन्हें लगा कि इससे उन्हें और अधिक सफल होने में मदद मिलेगी मेरी आखिरी नौकरी में उन्होंने इस प्रस रूप से कहा मैं भोगता सामान बेच रहा था और ये मेरा उत्पाद विआन था जिसने सभी अंतर बनाए वो सही हो सकता था लेकिन ये उसका उत्पाद विआन था जिसने उसे एक घंटे बाद सफल होने से लोग दिया क्योंकि मैंने देखा कि वो एक बड़े कॉपी सिस्टम को खरीदने के लिए एक कारेलय प्रबंदत को समझाने में विफल रहा दस्यों हजार डॉलर खर्च करने के विचार से द्राहक स्वाभविक रूप से घबरा गया था द्राहक के खरीदाली ना करने की कारण ये थे कि उसे इतने बड़े निड़ने को न्यायोचित ठहराने के लिए परियाप कमूल्य नहीं दिखाई दे रहा था आगिरकार उसके वर्तमान कॉपियर्स ने अभेक्षकर अच्छा काम किया ये सच था कि विश्वस नियता की कुछ समस्याएं थी और कौपी की गुणवत्ता बहुत अच्छी नहीं थी लेकिन क्या इन्हें ठीक करने के लिए पांच अनकों की राशी खर्च करना उचित था उसे कॉल को कैसे हैंडल करना चाहिए था स्पिन विधियों पर बात की अध्याय विस्तार से दिखाएंगे कि ऐसे मामलों में बढ़े हुए मूले का निर्माण कैसे किया जाए बिक्री विहवार और बिक्री सपलता सेल्स बिहेवियर एंड सेल्स सक्सस लेकिन आपसे जो संदेश लेना है वो ये है कि छोटी विक्री में जो अच्छा काम कर सकता है वो बड़े लोगों में आपके खिलाफ काम कर सकता है आंशिक रूप से इसका कारण ये है कि प्रमुक खईद के लिए आमतोर पर कुछ विक्री के बाद के समर्धन के अवश्यक्ता होती है जिसका अर्थ है कि खईदार और विक्रेता को विक्री के बाद एक ये अधिक बार मिलना चाहिए इसके विप्रीत एक छोटी विक्री अक्सर एक बार होने वाली घटना हो सकती है जहां खईदार विक्रेता से फिर कभी नहीं मिलेंगे रिष्टे की लंबाई ग्रहक निर्णे मुनुविज्ञान को कैसे प्रभावित करती है शायद इसे श्पष्ट करने का सबसे असान तरीका एक व्यक्तिका तुधान के माध्यम से है आजकल कंपनी के अध्यक्ष के रूप में मैं बेचने की तुलना में खईदारी अधिक करता हूँ मैं एक ही दिन में दो विक्री में शामिल था पहले विक्री छोटी थी मुझे अपने कारेलाई के लिए एक नए ओवरहेड रक्षक की आवशक्ता थी इसलिए मैंने एक स्थानिया आप पूर्टी करता से मेरे साथ बात करने के लिए सेल्स रिपरजेंटिटिव भेजने के लिए कहा था जो चरित्र दिखाई दिया वो लेखनिया रूप से आप रियव्यक्ती था ये तुम्हारा भागेशाली दिन है उसने शुरू किया मुझे यकीन है कि आप उस सौदे को सुनने के लिए इंतजार नहीं कर सकते हैं जो मैंने आपके लिए किया है लेकिन उसकी कीमत अच्छी थी मुझे एक प्रोजेक्टर की जरूरत थी और मुझे उसे फिर कभी नहीं देखना पड़ेगा इसलिए मैंने उसकी बिक्री की पिच को कम कर दिया उसे आदेश दिया और उसे पांच मिनिट में सीधे रास्ते पर भेज दिया उनके दिश्टिकोंड से ये एक सफल बिक्री थी एक खहिदार के रूप में ये मेरे लिए जादतर मायने में सफल भी रहा मुझे अच्छी कीमत पर एक नया प्रोजेक्टर मिल गया था और इसमें केवल पांच आलसी मिनिट लगे बाद में उस दिन मैं एक और अधिक महत्वपून बिक्री में शामिल था हम अपने लेखा परणाली के हार्ट्वेर और सॉफ्वेर दोनों को बदलने की सोच रहे थे परिवर्तन का मतलब होगा कुछ नए कम्प्यूटर लेखा सॉफ्वेर का एक एकिकरत सूथ और छे महीने का समय पूरी चीज को एक साथ रखने के लिए मैंने अनुमान लगाया कि हम कम से कम सत्तर हजार डॉलर के निनने के बारे में बात कर रहे थे सेल्समेन एक उचित परियाप के व्यक्ति था पति थोड़ा उथला वो शायद वियापार करने के लिए थोड़ा बहुत उच्शुक लेकिन निश्चेत रूप से ओवरहेड प्रोजेक्टर परतिनेदी पर एक बड़ा सुधार जो मैंने पहले दिन में ख़री दया था फिर भी जैसे जैसे सेल्सकौर्ड आगे भड़ी मैंने खुद को जिजकते हुए पाया ओवरहेड प्रोजेक्टर विक्री के रूप में अच्छी कीमत थी और मुझे निश्चेत रूप से एक नई पढ़ानी के आवश्चकता थी लेकिन मैं आगे बढ़ने के लिए अनिक शुक था हम इसके बारे में सोचेंगे बाद में जब मैंने विश्टेशन किया कि क्या हुआ था तो मुझे एहसास हुआ कि कंप्यूटर सिस्टम के साथ मेरी हिच की चाहट ये थी कि मैं एक उत्पात हैदने के लिए इतना आधिक नहीं था जितना की संबंद बनाने के मामले में ओवरहट पोजेक्टर जहां मुझे उम्मीद थी कि मुझे सैलर को फिर कभी नहीं देखना पड़ेगा कंप्यूटर के साथ मैं एक निड़ने में परवेश कर रहा था जहां मुझे सैलर के साथ महीनों तक काम करना होगा और मुझे यकीन नहीं था कि मैं ये करना चाहता था कहानी का मौरल क्या है एक बार फिर ये दिखाता है कि नेड़ने का आकार बढ़ने पर छोटी बिक्री में जो काम करता है वो काफी अनुप्यूप्त हो सकता है एक छोटी बिक्री में सेलर को उत्पाद से अलग करना अब एक छकृत आसान होता है हाला कि मुझे पोजेक्टर बेचने वाले से नफ़त थी लेकिन मुझे उसका उत्पाद इतना पसंद आया कि मैं उससे खरीद सकूँ लेकिन बड़े निम्ने के साथ सेलर और उत्पाद को अलग करना बहुत कठिन हो जाता है हाला कि मुझे कंप्यूटर सिस्टम पसंद आया लेकिन सेलर के साथ संबंध बनाए बिना इसे खरीदने का कोई तरीका नहीं था क्योंकि बड़े निर्णरों में आमतोर पर ग्राहक के सांथ निरंतर भागिदारी शामिल होती है वे एक अलग बिक्री शैली की माम करते हैं बात के अध्याय विश्लेशन करेंगे कि ये अंतर क्या है और स्थाई ग्राहक संबंध बनाने के लिए इसका उप्योग कैसे किया जाए गलतियों का जोखिम एक छोटी बिक्री में ग्राहक अधिक जोखिम उठा सकते हैं क्योंकि गलतियों के परिणाम अपेच्छा कृत छोटे होते हैं मेरे अपने मामले में मेरे पास मेरी द्वारा खरीदे गई गैजिट से भरा एक पूरी कोठरी है जो काम नहीं करते थे या आधियोप्योगी नहीं थे जैसा मैंने सोचा था कि वे होने जा रहे थे अभी शीष शेल्फ में अन्य चीजों के अलावा दो ओटोमेटिक डाइलर एक फैंसी कॉफी मेकर और एक घड़ी है जो हर घंटे एक असंभव इलेक्ट्रोनिक लहजे में बोलती है मुझे लगता है कि मैं अकेला नहीं हूँ जो समय समय पर बेकार चीज़े खरीदता है शायद आपके पास भी ऐसा ही शेल्फ हो मेरी सभी अनुचित खरीद में एक समाने कारक रहा है किसी और को ये जानने के अवशक्ता नहीं है कि मैंने गल्टी किया बड़े फैसले ज़्यादा सार्वजनिक होते हैं और खराब फैसले ज़्यादा नजर आते हैं निर्णे का आकार बढ़ने पर ग्राहक अधिक सतर्क हो जाते हैं खरीद मूल्य एक कारक है जो साबधानी बढ़ाता है लेकिन सार्वजनिक गल्ती करने का डर और भी महतुपूर हो सकता है एक बार लंडन में मेरा एक ग्राहक था जिसने केवल एक सुभा की बिक्री के बाद मुझसे 40,000 डॉलर का शोध पोजेक्ट खुशी-खुशी ख़ईद लिया निर्णे में उनका बजट शामिल था और किसी और का नहीं यदि शोध काम नहीं करता था तो उसके पास लागत को दफनाने का एक तरीका था ताकि ये केवल वही जान सके दूसरी ओर मुझे उस व्यक्ति के साथ एक ऐसे छेत्र में अतिरिक्त 1500 डॉलर खर्च करने के लिए बहुत लंबी और कठिन बाचीत करनी पड़ी जहां उसके सहयोगी सीधे तौर पर शामिल होंगे बिक्री संबंधित मुलाकात ग्राहक मनोविज्यान के संदर्वों में प्रमुक बिक्री छोटी बिक्री से महतुपूर रूप से भिन होती है नतीजितन उन्हें कुछ बहुत अलग बिक्री कोशल के अवश्यक्ता होती है इन मनोविज्यानिक मत्वेदों के आधार पर ये आगे बढ़ने और तर्क देने के लिए मुहक होगा कि प्रमुक बिक्री के बारे में सब कुछ अदित्विया और अलग होना चाहिए लेकिन ये परंपरागत धार्ना के रूप में असत्य होगा कि सभी बिक्री चाहे बड़ी या छोटी में समान्य कोशल की आविशक्ता होती है हाला कि बिक्री कॉल के सबसे सरल मॉडलों में से एक बिक्री के किसी भी आकार के लिए उप्यूक्त प्रतीत होता है लगबग हर बिक्री कॉल जिसके बारे में आप सोच सकते हैं सबसे सरल से लेकर सबसे प्रिस्क्रत तक चार अलग अलग चरणों से गुजरती है एक प्रारंबिक ये वार्मिंग अप घटनाई है जो गंभीर विक्री शुरू होने से पहले होती है उनमें ऐसे तरीके शामिल हैं जैसे अपना पड़िचे देना और आप बातचीत कैसे शुरू करते हैं कुछ लोगों का मानना है कि शब्द जितना सुझाता है उससे कहीं अधिक महत्वपून प्रारंबिक तयारी होती है बहुत से सफल सेल्स लोगों ने मुझे आत्मविश्वास से कहा है कि कॉल के पहले दो मिनक के दोड़ान ही गराहक महत्वपून शुरूवाती इंप्रेशन बनाता है जो बाकी सेल को प्रभावित करेगा ये प्रारंबिक प्रभाव कितना महत्वपून है पहले impression कितने गिने जाते हैं मैं आपके साथ अध्याय साथ में कुछ शोध शांजा करूँगा जिससे हम इस निशकर्ष पर पहुंचें कि बड़ी विक्री में सफलता पर शुरुवाती प्रभाव हमारी सोच से कम होता है जैसा की हम देखेंगी ये डेटा के साधार्ण संग्रह से कहीं अधिक है सभी विक्री कौशलों में जाज करना सबसे महतुपूर्ण है तीसरा चमता का परदर्शन अधिकांश कॉल्स में आपको ग्रहकों को ये परदर्शित करना होगा कि आपके पास ओफर करने लायक कुछ है बड़ी विक्री में हम में से अधिकांश ग्रहक समस्याओं का समाधान बेच रहे हैं कौल के परदर्शन चमता चरण में आपको ग्रहकों को दिखाना होगा कि आपके पास सलूशन है और ये उनकी समस्याओं को हल करने में मदद करने के लिए एक सार्थक योगदान देता है कभी-कभी आप एक आपचारिक प्रस्तुती द्वारा चमता प्रदर्शित करते हैं कभी-कभी वास्तव में अपने उत्पाद को कारेवाई में दिखा कर और कभी-कभी कुछ संभावित लाभों का वर्णन करके जो आप प्रदान कर सकते हैं हाला कि आप इसे करते हैं लगबद हर विक्री कॉल में आपको अपने ग्राहत को ये विश्वास दिलाना होगा कि आपके पास पेशकर्ष करने के लिए कुछ है प्रमुक बिक्री में छमता प्रदर्शित करने के कुछ बहुत प्रभावी तरीके हैं लेकिन जैसा कि हम अध्याय 5 में देखेंगे छोटी बिक्री में छमता प्रदर्शित करने के कुछ तरीके अब आपके लिए काम नहीं करेंगे क्योंकि बिक्री का आकार बढ़ जाता है चार प्रतिबद्धिता प्राप्त करना अंत में एक सफल बिक्री कॉल ग्राहक से किसी परकार की प्रतिबद्धिता के सांथ समाप्त हो जाएगी छोटी बिक्री में प्रति बद्दिता आमतोर पर खहिदारी के रूप में होती है लेकिन बड़ी बिक्री में अन्य प्रति बद्दिताओं की एक पूरी शिंखला हो सकती है जो आपको ओर्डर चरण तक पहुँचने से पहले प्राप्त करनी होती है उधारन के लिए आपका कॉल उद्देश्य उद्पाद प्रदर्शन में भाग लेने के लिए ग्रह की सहमती प्राप्त करना या किसी नई समगरी का परिक्षन करना या आपको उच्च स्तर के निर्ने निर्माता तक पहुँच परदान करना हो सकता है बड़ी बिक्री में एक मध्यवर्ती चरण होते हैं जिनी हम विग्यापन वैंस कहते हैं प्रतिक चरण अंतिम निर्ने के प्रती ग्रहा की प्रतिबद्दिता को आगे बढ़ाता है ये चार चरण प्रारंबिक जांच परताल छमता का परदर्शन और परतिबत्ता प्राप्त करना लगबख हर विक्री कॉल में मुझूद है हाला कि ये चार चरण वाला मौडल भहुत सरल है मेरे सही योगियों और मैंने इसे उपयोगी पाया है क्योंकि इसने हमें विक्री कॉल के चरणों की एक शिंखला में तोड़ने की अनुमती दी है जिसका हम व्यक्तिकत रूप से अध्यन कर सकते हैं मैं इसे प्रदान करने के लिए उपयोग करते हुए पूरी पुस्तक में वापस आऊंगा हमारे कुछ शोध निशकर्षों को श्पर्ष्ट करने के लिए एक सन्रंचना बेशक कॉल के प्रकार के साथ प्रतिक चरण का महत्व अलग-अलग होगा मुझे याद है कि एक बार केंटकी में एक दक्षणी बैंकर को करनल सैंडर्स के जुर्वा भाई कितना दिखने वाले ग्रहाग को ट्रस्ट सेवाएं बेचते हुए देखा था कभी-कभी जाच चरण लगबग संपून कॉल ले सकता है परामर्ष सेवाओं की बिक्री में उधारन के लिए आप आपके सामने ग्रहाग की जरूरतों के बारे में बहुत कुछ पता लगाना होगा यानि धायत कर सकता है कि व्यापार संबन्द के लिए कोई आधार होगा या नहीं मैंने एक प्रबंदन सलाकार द्वारा पुरे दिन की बिक्री कॉल देखी है जिससे पंदर मेंट के अलावा सभी जांच पर खर्च किये गए थे लेकिन दूसरे चरंपर मैंने ऐसे कोल देखी हैं जहां जांच चरंड में केवल एक प्रशन शामिल था शेश कॉल एक विस्तित उतपात प्रदर्शन द्वारा की जा रही थी तो चार चरंडों का सटीक संतुरन कॉल के प्रकार उसके उदेश्य और बिक्री चक्र में कहां आता है पर निर्भर करेगा लेकिन अधिकांश कॉल में सभी चार चरंड शामिल होते हैं भले ही उनमें से कुछ बहुत संक्षिप्त हों बले ही उनमें से कुछ बहुत छोटे हों कौन सा चरण सबसे महत्वपून है क्या ये सभी चार चरण ये सुनिश्चित करने के लिए समान रूप से महत्वपून हैं कि एक कॉल सफल होगी या अन्य की तुनला में एक अधिक महत्वपून है तो प्रतिबद्धिता प्राप्त करने के चरण को महत्व के मामले में स्पष्ट विजीता के लूप में सामने आना होगा मुझे रोचेश्टर में एक बिक्री प्रबंधक से उद्द करने दे जिसने हमारे शोध के दोरान मुझे एक पत्र लिखा था जिसमें बताया गया था कि उन्होंने क्यों सोचा कि प्रतिबद्धिता प्राप्त करना कॉल का सबसे महत्वपूर्ण चरण था निचली रेखा उन्होंने लिखा ये है कि अगर आप close नहीं कर सकते आप बेच नहीं सकते मुझे विश्वास है कि जादतर सेलर कमजोर करीबी होने से पीडित है अगर कोई एक चीज है जो मैं चाहता हूँ कि मेरे लोग बहतर करेंगे तो ये मजबूत एंडिंग से ग्राहक से प्रतिबद्धिता प्राप्त करने में सक्षम है मुझे यकीन है कि अधिकांश प्रोफेशनल सेल्स मैनेजर्स अपने विचार शेयर करेंगे चार कॉल चर्णों के सापेक्ष महतों के बारे में सवाल उठाने का कारण ये है कि उत्तर बिक्री के आकार पर निर्भर करता है छोटी बिक्री में ये सुझाव देने के लिए कुछ सबूत है जिस मैनेजर्स ने मुझे लिखा है वो सही है जो लोग कमिट्मेंट प्राप करने में अच्छे होते हैं मजबूत क्लोजर्स जैसा की वो इसे रखेंगे वास्तों में छोटी बिक्री में बहुत सफल होते हैं प्रमुक बिक्री में ये एक अलग कहानी है आईए कॉल्स के जांचरन की समिक्षा करके और ये इतना महतुकून क्यों है इसकी समिक्षा करके प्रारंब करें मैंने कहा है कि लगबग हर कॉल में जाँच परताल शामिल होती है ग्राहक से कुछ ऐसा पता लगाना जो आपको अधिक प्रभावी धंग से बेचने में सक्षम हो और जाँच करने के लिए आपको प्रशन पूछने चाहिए 1970 के दशक के उत्तरार्ध में बिक्री के हमारे शुरुवाती अध्यनों में से परतेख एक ही मौलिक मानसिक खोज के साथ आया सफल कॉल्स में भहुत अधिक प्रशन थे जो उन कॉल्स की तुल्ला में ओर्डर और एडवांस की ओर ले जाते थे जिनके परिणाम स्वरूप नियंतर्ता और नो सेल्स जिसे हमने आसफल के रूप में वर्गिकरत किया है प्रशन और सफलता इसमें कोई संदेह नहीं है मौखिक वहवार के किसी भी अन्य रूप की तुल्ला में प्रशन अधिक शक्तिशाली रूप से राजी करते है और ये सिर्फ बेचने में नहीं है हुथवैट और अन्य अनुसंधान टीमों द्वारा अध्यन किये गए छेत्रों में से कुछ का नाम लेने के लिए बादचीत प्रबंदन बादचीत प्रदर्शन साक्षातकार और समुचर्चाओं का अध्यन सभी एक ही मूल तत्य के साथ सामने आए है प्रशन के उप्योग के बीच एक स्पष्ट सांखिकिया संबंध है उपाय और बादचीत की सफलता आप जितना अधिक प्रशन पूछेंगे बादचीत के सफल होने के संभावना उतनी ही अधिक होगी और कुछ प्रकार के प्रशन अन्य प्रशनों की तुल्ना में अधिक शक्तिशाली होते हैं Closed Questions का अउत्तर एक शब्द में दिया जा सकता है अक्सर हाँ या ना Closed Questions के विशिष्ट उधारण क्या आप खरीदारी के नीडने लेते हैं या क्या आपका मौजूदा व्यवसाय पांच साल से अधिक पुराना है? कुछ परस्रिक्षन कारिकरमों में इन्हें निर्देश जांच कहा जाता है. ओपन क्वेश्चेंस के लिए लंबे उत्तर के अवर्शक्ता होती हैं? विश्चेश्ट उधारन होंगे क्या आप मुझे अपने वेवसाय के बारे में कुछ बता सकते हैं? या वो आपके लिए महत्वपून क्यों है? ओपन क्वेश्चेंस कभी कभी उच्छल आप परतक्ष जांच होती हैं. ये कोई नई अवधारना नहीं है. एके स्ट्रॉंग 1925 में क्लोजड और ओपन क्वेश्चेंस के साथ बिक्री के बारे में लिख रहे थे. और कुछ सबूत हैं कि भेद तब से पहले ठीक हो गया था. पिछले साथ सालों के दोरान अधिकांश लेखोकों ने क्लोजड और ओपन क्वेश्चेंस के बीच के अंतर को अपनाया है. और आम तोर पर उनके बारे में नीमन लिखित बाते कहीं हैं. ओपन क्वेश्चेंस के तुल्ला में अधिक शक्तिशाली होते हैं क्योंकि वे ग्रहक से बात करते हैं और अक्सर अप्रत्याशित जानकारी परकट करते हैं. Closed Questions कम शक्तिशाली होते हैं हलांकि वे कुछ परकार के ग्रहाकों के लिए उप्योगी होते हैं जैसे बातुनी खड़ीदार जो बात करना बंद नहीं कर सकता भले ही Closed Questions कम शक्तिशाली होते हैं आपको उन्हें कुछ परकार की कॉल्स में उप्योग करने के लिए बाध्य किया जा सकता है उधारन के लिए जहां बहुत कम समय उपलब्ध होता है हालांकि कुछ लेखक इसे चुनोती देते हैं Open Questions बड़ी बिक्री में सफलता के लिए विशेश रूप से महत्वपूर्ण है हालांकि Closed Questions सफल हो सकते हैं यदि बिक्री छोटी हो बिक्री परस्टिक्षन का एक समाने लक्ष लोगों को अधिक खुले प्रश्न पूछने में मदद करना होना चाहिए देखने में इन इसकर्ष पूरी तरह से उचित और तारकिक परतीत होते हैं लेकिन क्या वे मान्य हैं जहां तक हम बता सकते हैं किसी ने भी कभी विज्ञानिक रूप से जाच नहीं की थी कि क्या कॉल की सफलता ओपन या क्लोज क्वेस्टन के उपयोग से परभावित थी ये कुछ शोध के लिए एक आदर्श छेत्र लग रहा था हमने कई अध्यन किये ओचकित रह गए हमने पाया कि ओपन क्वेस्टन के उपयोग के बीच कोई मापनी योग्या संबन्द नहीं है एक निर्मान कंपनी में हमने 120 कॉल्स को ट्रैक किया और पाया कि क्लोज क्वेस्टन में उच्च कॉल्स से और और एडवांस की ओर बढ़ने की संभावना थी एक हाइटेक कंपनी में एक अन्य अध्यन में हमने शीश और औसत प्रदर्शन करने वालों की बीच खुले और बंद प्रश्णों के मिश्ण में कोई अंतर नहीं पाया इस बहुत ही सफल कंपनी के कुछ सबसे अच्छे सेल्स परसन ने उन कॉल्स के दोरान कोई खुला सवाल नहीं पूछा जहां उन्हें देखा गया था उनके प्रतेक प्रश्ण का उत्तर एक ही शब्ज से दिया जा सकता था दूसरे चरम पर कई शीश लोगों ने केवल ओपन क्वेश्ण पूछे कुछ ने दोनों के मिश्ण का इस्तमाल किया सफलता और खुले या बंद परश्णों के उप्यों के बीच कोई पहचानने योगे संबंध नहीं था हमने ये पता लगाने के लिए कुछ अध्यन भी किये कि क्या सफल लोगों में ओपन क्वेश्ण के साथ कॉल शुरू करने की प्रवत्ती होती है और चर्चा बढ़ने पर क्लोज क्वेश्ण पर चले जाते हैं हमने पाया कि कुछ सफल सेर्ज परसन ने वास्तम में इस पैटन को अपनाया लेकिन हमने ऐसे मामलों की भी समान संख्या पाई जहां लोग क्लोज क्वेश्ण से शुरुवात करके और फिर ओपन क्वेश्ण की ओड बरते हुए सफल हुए एक नई दिशा हमने तै किया कि हमारे शोट का फोकस नए और सकारात्मक पूछताच मॉडल विक्सित करना होगा जो पुराने लोगों को बदल सकते हैं जो इतने आसंतोश्चनक साबित हो रहे थे सेल्स कॉल्स देखने से ये इस पस्ट था कि सफल लोग रैनम क्वेश्ण नहीं पूछते थे सफल कॉल में एक अलग पैटरन था अगर हम केवल इस सफल पैटरन को बांच सकते हैं तो हमारे पास ओपन और क्लोज क्वेश्चन के बीच प्रतीत होने वाले आप रासांगी कंतर की तुल्ला में जांच के बारे में सोचने का बहतर तरीका होगा जैसा कि आप नेमले के अध्यायों में देखेंगे हमने पाया कि सफल कॉल में प्रश्ण एक करम में आते हैं जिसे हम स्पिन कहते हैं स्पिन का स्फिक्वेंस इस तरह से है एक स्थिती संबन्धित प्रश्ण कॉल की शुरुवात में सफर लोग, तत्यों और प्रश्ट भूमी के बारे में डेटा एकटा करने वाले प्रश्ण पूछते हैं विशिष्ट स्थित्य प्रश्ण होंगे योईक के पास आपके वर्तमान उपकरण कितने समय से हैं या क्या आप मुझे अपनी कंपनी की विकास व्योजनाओं के बारे में बता सकते हैं हाला कि इस्तिती संबंदी प्रश्णों में महत्रकून तर्थे खोजने की भूमिका होती है सफर लोग उनका अधिक उप्योग नहीं करते हैं क्योंकि बहुत से खरीदार को परिशान कर सकते हैं एक बार खरीदार की इस्तिती के बारे में परियापत जानकारी स्थापित हो जाने के बाद सफर लोग दूसरे प्रकार के प्रश्णों पर चले जाते हैं वे पूछते हैं उधारण के लिए क्या ये ओप्रेशन करना मुश्किल है या क्या आप अपनी पुरानी मशीन से मिलने वाली गुणवत्ता के बारे में चीन्तित हैं इस तरह के प्रश्ण जिन्हें हम समस्या प्रश्ण कहते हैं समस्याओं कठिनाईयों का पता लगाते हैं और उन छेत्रों में आस अन्तोष जहां सेलर का उत्पाद मदद कर सकता है अनुभवहीन लोग आमतोर पर परियाप्त समस्याओं वाले प्रश्ण नहीं पूछते हैं चोटी बिकरी में सेलर बहुत सफल हो सकते हैं यदि वे केवल अच्छी इस्तिती और समस्याओं प्रश्ण पूछना जानते हैं बड़ी बिकरी में ये परियाप्त नहीं है सफल लोगों को तीसरा प्रकार के प्रश्ण पूछने की आविशक्ता होती है ये तीसरा प्रकार अधिक जटिल है इसे implication, question कहा जाता है implication प्रश्ण ग्रहा की समस्या लेते हैं वो इसके प्रभावों या परिणामों को पता लगाते हैं जैसा की हम देखेंगे नहितार्थ प्रश्ण पूछ कर सफल लोग ग्रहा को समस्या की गंभीरता या तातकालिता को समझने में मदद करते हैं implication प्रश्ण बड़े बिक्री में विशेश रूप से महत्वपूर्ण है और यहां तक की बहुत अनुभवी seller भी चार नीट पे आफ परश्ण अन्त में हमने पाया कि बहुत ही सफल सेल्ज लोग इन्वेस्टिगेटिंग स्टेज के दोरान चुत्थे परकार के परश्ण पूछते हैं इसे नीट पे आफ परश्ण कहा जाता है और विशेश्ट उधार्ण होंगे क्या इस ओपरेशन को 10% तक गति देना उप्योगी होगा या अगर हम इस ओपरेशन के गुनवत्ता में सुधार कर सकते हैं तो यह आपकी मदद कैसे करेगा आविशक्ता आदाएगी परश्णों के कई उप्योग है जैसा कि हम अध्याय चार में देखेंगे अभी के लिए शायद सबसे महत्पुन ये है कि वे ग्राहग को अपने समाधान द्वारा पेश किये जा सकने वाले लाभों के बारे में बताएं सेल्स की सफलता के लिए आविशक्ता आदाएगी परश्णों का बहुत मजबूत संबंध है हमारे अध्यनों में ये पता लगाना सामाने रहा है कि शीष परदर्शन करता औसत परदर्शन करने वालों की तुल्ला में पती कॉल दस गुना अधिक नीट पेव प्रश्ण पूछते हैं स्पिन मॉडल ये चार परकार के प्रश्ण स्तिती, समस्या, नहितार्थ और आवर्शक्ता अदाएगी एक शक्तिशाली प्रश्ण करम बनाते हैं जो सफल लोग कॉल के सभी महतपून जांच चरण के दोरान उप्योग करते हैं मुझे इस बात पर जोड़ देना चाहिए कि ये एक कठोर करम नहीं है उधारण के लिए समस्या प्रश्णों पर जाने से पहले शीर्ष लोग अपने सभी इस्तिती संबंदी प्रश्ण नहीं पूछते हैं इस किताब में मैं इन स्पिन कोईश्ण को करीब से देखूंगा और आपको प्रमुख सेल्स में अपनी सफलता को भैतर बनाने के लिए उनका उप्योग करने की तरीके दिखाऊंगा मैं हुत्वयट के शोद अध्यनों पर आकर्शित होँगा लेकिन इससे भी अधिक मैं अपने प्रसिक्षन सही योगियों डिक रफ और जॉन विल्सन के अनुभव का उप्योग करूँगा जिन्होंने Fortune 500 से हजारों प्रमोख खाता सेलर्स की मदद करने वाले कारेकरमों को डिजाइन किया है कंपनियों को अपने बिक्री कोशल और बिक्री के प्रदर्शन में सुधार करने के लिए Spin प्रशन काम करते हैं क्योंकि वे सफल लोगों को कारेवाई में देखने से प्राप्त होते हैं हम आशा करते हैं कि आप से पहले हजारों की तरह आप Spin को एक बहुत इव्यावारिक सेल्स उपकरन पाएंगे Chapter 2 प्राप प्रतिबद्धिता बिक्री को क्लोज करना कि मुख्या सेल की सफलता किसे भी अन्य चीज से जादा इस बात पर निर्भर करती है कि कॉल के चांच चरण को कैसे कंट्रोल किया जाता है लेकिन हर कोई इस निश्कर्ष से सहमत नहीं होगा कई लेकुकों के लिए प्रतिबद्धिता प्राप्त करना सफल बिक्री का सबसे महत्पून चरण है जब हम अपना शोद शुरू कर रहे थे ये नहीं जानते थे कि कहां से शुरू करें तो मैंने सलहा के लिए कई विशेशग्यों से संपर्क किया ये लोग लेखक, प्रसिक्षक और अनुभवी सेल्स मैनेजर आम तोर पर सुझाव देते हैं कि हमें प्रतिबद्धिता प्राप्त करने या क्लोज करने के साथ शुरू करना चाहिए जैसा कि वे इसे आम तोर पर कहते हैं एंडिंग उन्होंने हमें बताया बिक्री का वो चरण था जहां सफलता के सबसे महत्पून ततों मिलेंगे इसलिए हमें अपना शोध शुरू करना चाहिए एंडिंग पर इस आम सहमती से मैं विशेष रूप से प्रभावित हुआ क्योंकि ये विशेषग्य बहुत अधिक के बारे में सहमत नहीं थे नतीचतन हमारे पहले शोध अध्यनों को बंद करने पर रोक लगा दी गई जिसका उद्देश्य ये पता लगाना था कि बड़ी बिक्री में कौन सी क्लोजिंग टेक्नीक्स सबसे प्रभावी थी मैंने पुस्तकाले में सेल्स क्लोज करने के बारे में सब कुछ खोजने के लिए कुछ हफ्ते बिताए मैंने तीन सो से अधिक संदर्भों को पढ़ा सेल्स पर प्रतेक किताब के समापन पर कम से कम एक अध्याय था कुछ जैसे 101 शोर फायर वेस्टू इर्रेसिस्टिबल क्लोज एनी सेल्स जैसे की लेखक ने इतनी विनम्नता से कहा था जेवन भर की सफलता कानुभव मात्र तीन घंटे के पढ़ने में पैक हो गया मैं मोहित हो गया था यहां थे जेनर की समस्याओं की जादूई जवाब जिन क्लोजिंग्स के बारे में मैंने पढ़ा उनमें अच्छे पुरानी मानक तक्नीके शामिल थी जिन्हें हर सेलर जानता है जैसे अनुमानित क्लोज यह मानते हुए कि सेल पहले ही की जा चुकी है एक पूछता है उधारन के लिए आप इसे कहां डिलिवर करना चाहेंगे ग्राहक खरीदने के लिए सहमत होने से पहले वैकल पिक क्लोज एक पूछता है उधारन के लिए क्या आप मंगलवार या गुरुवार को डिलिवरी पसंद करेंगे ग्रहक द्वारा खईदारी का नीडने लेने से भी पहले स्टैंडिंग रूम ओनली क्लोज हो जाता है एक कहता है उधारन के लिए यदि आप अभी नीडने नहीं ले सकते हैं तो मुझे इसे किसी अन्य ग्रहक को पेश करना होगा जो इसे खईदने के लिए दबाव डाल रहा है आखरी मोका क्लोज एक कहता है उधारन के लिए कीमत अगले हफ़ते बढ़ जाएगी इसलिए आपको इसे अभी खईद लेना चाहिए भले ही खईदार ने खईदारी का नीडने लेने की इच्छा का संकेत नहीं दिया हो इन ब्रेड और बटर तक्नीकों के अलावा मुझे शार्प एंगल बेन फ्रैंकलिन पप्पी डॉग कोलंबो और डबल लिवर्स वैमो जैसे अधिक विदेशी क्लोज का एक संपून इनसाइक्लोपीडिया मिला मेरे प्राधंबिक शोद ने सचमुच सैकणों क्लोजिंग्स को उजागर किया और बीच के वर्षों में मुझे यकीन है कि नए क्लोज प्रभावशाली नियमित्ता के साथ दिखाई देते रही है बिक्री कोशल का कोई अन्य छेत्र समापन जितना लोकप्रिया नहीं है ये सच है कि आप इसे कैसे भी मापते हैं चाहे लिखे गए शब्दों की संख्या से नियदेशात्मक घंटों की संख्या से या परतेक नए पीड़े की बिक्री करताओं द्वारा प्रेक्षण फिल् युख संपादक ने कहा था कि वह बिक्री पर कोई किताब तब तक प्रकाशित नहीं करेगा जब तक कि उसके सीशक में समापन शब्द ना हो बिक्री प्रबंदवकों के सरवेक्षणों में उनसे ये पूछना कि वे अपने लोगों में कौन सा कोशल बढ़ाना चाहेंगे समापन हमेशा एक स्पष्ट विजेता बन कर उबढ़ा है इसलिए पुराने विक्री नीती के लिए व्यापक समर्थन परतीत होता है विक्री की A, B, C हमेशा क्लोज हो रही है इस अध्याय में मैं पूछने जा रहा हूँ रोज करने की इन में से कितनी तक्नीके वास्तों में काम करती है क्या क्लोज हो रहा है क्रिसी और कापलान ने 1960 के दशक में कई लेख लिखे जहां उन्होंने इसे खरीदारी या प्रस्ताव की सुईकर्ती के लिए पेरीद करने के लिए सेलर द्वारा उप्योग की जाने वाली रणनी थी कहा एक शोद करता के रूप में मुझे ये परिभाशा बहुत व्यापक लगती है होथवेट में हमें क्लोजिंग वहवार को परिभाशित करने के लिए एक अधिक सीमित और अधिक सटीक तरीके क्या वेशकता थी इसलिए हमारे अध्यन में हमने क्लोजिंग को इस प्रकार परिभाशित किया सेलर द्वारा उप्योग की जाने वाला एक वहवार जो एक पति बद्धिता को दर्शाता है या इन्वाइट करता है ताकि खरिदार का अगला कथन पति बद्धिता को सुविकार या आसुविकार कर सके क्लोजिंग पर सहमति विक्री गुर्वों के लिए एक उपचाव छेतर है इससे पहले कि मैं हाथवेट के अध्यनों के समिक्षा करूँ मैं अन्य विश्य शग्यों द्वारा बताये गए कुछ बिंद्वों का परिचय देता हूँ जे डगलस एडवर्ड्स जिनहीं उनके शिश्यों द्वारा क्लोज करने की बजाय कहा जाता है सुझाव देते हैं कि और सतन सफल सैलर अपने पांचवे परियास को क्लोज कर देते हैं और ये कि वे जितनी अधिक एंडिंग टक्नीकों का उप्योग करते हैं उतने ही सफल होने की संभावना है एंडिंग की सफलते के बारे में शून मेकर और भी अधिक विशिष्ट है उनका ये भी दावा है कि शोट से पता चलता है कि सफल सैलर दस से अधिक प्लोज करते हैं और अधिक परकार के प्लोज का उप्योग करते हैं तो जे डगलस एडवर्स की तरह वो जादू संख्या पांच का समर्थन करता है ये कहते हुए कि यदि आप कम से कम पांच बार ओर्डर मांगी बिना छोड़ देते हैं तो आपने अपना काम नहीं किया है मैंने शून मेकर पर विशेज ज्ञान दिया क्योंकि मैं उस समय IBM के लिए बड़ी विक्री पर एक पर सिक्षन कारेकरम विक्षित कर रहा था तो मुझे पता था कि वो IBM के परतिस परदियों में से एक के लिए इसी तहां के कारेकरम पर काम कर रहा था आई पी लून ने अपने पुष्टक सम्मोहक विक्री में जब भी संबभ हो आपको क्लोज करने की सलहा दी यहां तक कि जब आप उस ओर्डर से मीलों दूर है एक अन्य लोगपियर लेखक मौसर अधिक सयमित है आपको सलहा देता है कि आप अपने निप्टान में काफी संख्य में क्लोजिंग तक्नीके रखें ताकि यदि कोई विफल रहती है तो दूसरे का उप्योग किया जा सके जब तक यह आशा की जाती है कि अंत में निशान हिट हो जाता है 1960 के दर्शक की अंत में मैंने क्लोजिंग पर अपना शोद शुरू किया उस समय मैं अभी भी एक विश्व विधाले का शोद करता था और बेचने के बारे में मुझे केवल इतना ही पता था कि लोगों के बीच एक बाचीत थी जहां पैसे का आदान प्रतान होता था और इसलिए मैंने सोचा कि मुझे ऐसे कंपनियों को खोजने में सक्षम होना चाहिए जो मुझे खोजने के लिए शोद निदी देगी उस पैसे को और अधिक तेजी से कैसे बदला जाए बड़ी बहुराश्ट्र कंपनियों ने दिल्चस्पे दिखाई और मुझे मेरा पंड मिल गया सेल्स परसन के साथ बात करना मेरा आगला कदम जितना संबब हो उतने सेल्स परसन से मिलना था खैर पिछले हफ़ते मैं आश्वस्त था कि बिक्री तक्नीक की उप्योगिता का एक अच्छा संके ये होगा कि क्या सेल्स अपने समय पर इसके बारे में बात करेंगे इस उपाई से एंडिंग निश्चित रूप से एक विजेता के रूप में उभर रहा था लेकिन इतना ही नहीं इस समय मैं अनुभवी सैलर्स के लिए चलाए जा रहे कुछ परशिक्षन कारेक्रमों के मुल्यांकन अध्यन में शामिल था मैंने परतिभागियों से पूछ ताच की और कुछ ऐसा पाया जिससे मुझे और यकीन हो गया कि समापन सभी विक्री कौशलों में सबसे महत्पूर्ण हो सकता है और सत परतिभागी चार अलग-अलग एंडिंग तक्नीकों को सूची बद कर सकता था लेकिन विक्री खोलने या आपत्यों को संभालने के लिए एक से अधिक तक्नीक देने में असमर्थ था जिन लोगों से मैंने पूछताच की उनमें से आदे से भी कम ग्रहा की ज़रूतों की जाँच के लिए एक ही तक्नीक निर्दिष्ट कर सकते हैं मैंने अपनी सुरक्षित युनिवर्सिटी की नौकरी छोड़ दी और हुत्वट संगठन जॉइन कर लिया था अब मुझे एहसास हुआ बेचना मेरे लिए सिर्फ एक अकादमिक अध्यन नहीं था मुझे अपनी सेवाएं बेचनी पड़ी जब भूके रहना पड़ा इसलिए मैंने एक बिक्री प्रसिक्षन कारिकरम में दाखिला लिया और समापन तक्नीकों के छेतर में विशेष ज़्यान दिया खैकरम के बाद के सब्ता में मेरी एक संभावित ग्रहा के साथ मुलाकात हुई जिसके साथ मैं इस ग्रहा को एक शोद परियोजना बेचने के परियास में कई महीनों से बात कर रहा था मैंने वैकल्पिक क्लोज करने का परियास करने का नीड नहीं लिया मैं परिणाम कभी नहीं खोलूंगा क्या आप इस परियोजना को सितंबर ये नवंबर में शुरू करना पसंद करेंगे मैंने पूछा थोड़ा गवरा कर चलो सितंबर में शुरू करते हैं मेरे मुवकिल ने जवाब दिया तो मुझे अपनी पहली बड़ी बिक्री मिल गई मैं खुश था अपनी पहली सफलता के एक साल से भी अधिक समय तक मैंने सब के लिए नरक क्लोज कर दिया मुझे अब अहसास हुआ कि मैंने शायद उस साल के दोरान खुद को और मेरी कंपनी को भहुत सारे होए होए व्यापार की कीमत चुकानी पड़ी लेकिन ओस समय मैं पूरी तरहां से करीब था आखिरकार मेरे व्यक्तिकत अनुभव ने दिखाया कि एक व्यकल पिक क्लोज का उप्योग करने से मुझे अपना पहला बड़ावी अफसाय मिला मुझे पता था कि क्लोज करना काम कर गया बड़ी बिकरी में सफलता के बारे में अब मुझे जो पता चला है उससे मैं समापन तक्नीकों को आपरभावी और खतरनाक दोनों के रूप में देखता हूँ मेरे पास इस बात का प्रमाण है कि विलाब की तुलना में बहुत अधिक व्यापार्ख हो देते हैं किस बात ने मुझे उन तरीकों के खिलाफ कर दिया जो मेरी खुद की सफलता के लिए बहुत महत्पून लग रहे थी प्रारंबिक शोद हमने भुत्वट में अपना शोद इस परष्ट अपेक्षा के साथ शुरू किया कि हम एक सेलर की संख्या के बीच एक मजबूत सकारात्मक संबन्द पाएंगे मुझे पुरे विश्वास के साथ में उम्मीद थी कि एडवर्ट्स और शून मेकर दोनों के शिपारिश की गई परती कॉल पांच क्लोज की जादुई संख्या सही निकलेगी हमारा आपरत्याशित परिणाम पहला दिन एक बड़े कार्याले उपकरन निगम में हुआ समापन और सफलता के बीच एक कड़ी स्थाफित करने का एक तरीका हमने तर्क दिया सैलर्स के साथ छेत में यात्रा करना वो ये देखना होगा कि उन्होंने कॉल्स के दोरान कितनी बार समापन तक्नीक का उप्योग किया अगर क्लोज करने वाले लेकर सही थे हमने बाहर जाकर कुल 190 कॉल्स देखी इन में से हमने 30 को लिया जहां सैलर्स ने सबसे अधिक बार क्लोज किया था और उनकी सफलता की तुन्ना 39 कॉल्स से की जहां सैलर्स ने सबसे कम क्लोज किया था उधारन के लिए इस संभव है कि कुछ कॉल्स पर ग्राहक पहली से ही खईदने के लिए तैयार थे इसलिए सेलर को क्लोज करने के अवश्यक्ता नहीं थी एक और समस्य ये थी कि हमारा नमूना हाला कि सांखे के रूप से महत्रपुन था छोटा था हमारे पास हस्तक्षिप करने वाले चड़ों को कंट्रोल करने का कोई तरीका नहीं था जाहिर है सिर्फ इस अध्यन के आधार पर हम ये निशकर्ष नहीं निकाल सके कि समापन तक्नीके आप्रभावी थी मेरे मुवक्किल को हमारे निशकर्षों की व्याख्या करते हुए एक पत्र में मैंने लिखा हम अभी तक एंडिंग और सक्सेस के बीच की कड़ी को परदर्शित करने में सफल नहीं हुए है और सहज भावनाए अनुसंधान किवल संख्याएं नहीं है 190 कॉल्स को क्लोज होते देखकर मुझे कुछ बेचैनी महसूस होने लगी थी जिसके मैं करना नहीं कर सकता था अगर मैं खुद के साथ इमानदार हूँ हाला कि मैंने इसे उस हमें कबूल नहीं किया होता बंद करने के बारे में मेरी पहली गलत फहमी इस अध्यन में वापस आ सकती है उधारन के लिए मैंने कुछ गरहकों विशेश रूप से प्रोफेशनल बायर्स से कोई अलग विरोध नहीं देखा जब किसी भी एंडिंग तक्नीक का उपयोग केवल आदेश के लिए पूछने से परे किया गया था एक कॉल में सेलर वो मुझे एक क्रोधित गरहक द्वारा इस तरह की अदला बदली के बाद बहार निकाल दिया गया था सेलर तो स्री रॉबिन्स आप देखते हैं कि हमारा उत्पात इस पर्ष्ट रूप से आपके लिए सबसे अच्छा है बायर मैंने फैसला नहीं किया है सेलर लेकिन स्री डॉबिन्स मैंने आपको दिखाया है कि हम आपके कार्यले की दक्षता में सुधार कैसे कर सकते हैं और आपको परिशानी और पैसे से भी बचा सकते हैं इसलिए यदि आप ये तै कर सकते हैं कि आप कब डिलिवरी चाहते हैं बायर मैं ऐसा कुछ नहीं करूँगा मैं इस हफते कोई फैसला नहीं कर रहा हूँ सेलर लेकिन जैसा कि मैंने समझाया है ये मौडल काफी मांग में है मैं आपको अभी एक लेने दे सकता हूँ लेकिन यदि आप अगले हफते तक परतिक्षा करते हैं तो कई महीनों की देरी हो सकती है बायर ये एक जोखिम है जो मुझे लेना होगा सेलर क्या आप एक महीने के परिक्षण स्थापना पसंद करेंगे या आपके बजट के लिए एक मुष्ट खरीदना बहतर होगा बायर मैं तुम्हीं अपने कारेले से बाहर ठैटने जा रहा हूँ मुझे बताओ क्या तुम और तुम्हारा दोस्ट कोने में अपनी मर्ची से जाना पसंद करेंगे या क्या आप चाहते हैं कि मैं सेक्योरिटी को बुलाओ जैसा कि सेलर निकॉल के बाद मुझे से इतनी रूखी टिपणी की ये उचित नहीं लगता जब खरीदार आपको बाहर निकालने के लिए वेकलपिक क्लोज का उप्योग करता है हम इस तरह के कई एपिसोड से मिले और वेकलोज होने के बारे में संद्धे के उन पहले बीजों को बोने के लिए प्रियाप्त थे खास कर बड़ी विक्री में मनोवृत्ती की समस्या लगबख इसी समय मुझे क्लोजिंग को पूरी तहां से अलग पूर्ण से देखने का अफसर मिला एक प्रमुक रसाइनी कंपनी के मार्केटिंग निदेशक ने एक समस्या लेकर हमसे समपर्ख किया बात बस इतनी है कि उन में से कुछ को बिहेवियर की समस्या है क्या आप मदद कर सकते हैं चूकने का ये बहुत अच्छा अफसर था मेरे सही योग्यों और मैं बिकरी के रिकॉर्ड के साथ सेलर के देश्टिकोर्ड की तुनला करने के लिए एक एंडिंग बिहेवियर पैमाने तयार करने पर सहमत हुए उम्मीद है कि अंततहा एक बिहेवियर पैमाने तयार करने के लिए जिसका उप्योग नए आवेद्रकों को स्क्रीन करने के लिए किया जा सकता है जिन लोगोंने हमारे क्लोजिंग एटिटूट टेस्ट में हाई स्कोर किया है उनकी बिक्री चमता अधिक होनी चाहिए बेशक मार्किटिंग डारेक्टर और मुझे उम्मीद थी कि जिन सेलर्स को क्लोज करने के प्रती अनुकूल रविया था उन्हें अधिक सेल करनी चाहिए बिक्री बलके 38 सदस्यों के रविये का पता लगाने के लिए मेरे सायोग्यों और मैंने एंडिंग के बारे में पंदरा प्रमुक बयानों के साथ उनके समझोते के सतर कुमापा हमने जिस विधी का उप्योग किया उसे आमतोर पर लिकर्ट स्केल कहा जाता है यदि आप उस तरह के व्यक्ति हैं जो खुद को परखना पसंद करते हैं तो आप पाएंगे कि मैंने इस किताब में परिशिष्ट बी के रूप में पैमाना शामिल किया है साथ ही एंडिंग के प्रती अपने दिष्टिकोन को स्कोर करने के इन देशों के साथ इस अध्याय के बाकी हिस्तों से प्रभावित होने का मौका मिलने से पहले यदि आप सभी स्केल स्कोर करते हैं तो आप वर्तमान में क्लोज होने के बारे में कैसा महसूस करते हैं इसकी शायद आपको एक सची तस्वीर मिल जाएगी जब हमने रहसायने कंपनी में इस परेक्षन का उप्योग किया तो हमने पाया कि 38 में से 21 सेलर्स का स्कोर 50 से उपर था जिसे हमने उनके दिश्टिकोर को अनुकूल के रूप में वर्गिकरत करने के लिए नियून्तम स्कोर माना था फिर हमने सेल के परिणामों के तुलना ये पता लगाने के लिए कि क्या जिस सम्हूं को क्लोज करने के प्रती अनुकूल रवया था वो वास्तों में अधिक सेल कर रहा था हम परिणामों से अचम्भी तरह गए अन्तिम चैन परिक्षा की हमारी उम्मीदे धराशाई हो गए इससे भी बुरी बात ये थी कि मार्केटिंग में देशक को परिणामों पर विश्वास नहीं हुआ और उन्होंने मुझे नौक्ते से निकालने की धंकी दिये जब तक कि मैं कुछ और ठूस निशकर्ष नहीं निकाल पाता जैसा कि आप कल्प न कर सकते हैं मैंने अपने निशकर्षों की व्याख्या करने की बहुत कोशिश की यह संबव था मैंने तर्क दिया कि जिन लोगों की परिणाम खराब थे उन्हें परिख्षा देकर अधिक चिंतित किया गया था जब हम यह अधन कर रहे थे तब दुनिया भर में कई शोदल दर्ष्टिकों और विवार की भी संबंदों की जांच कर रहे थे उनके परिणाम विशेश रूप से मार्टिन, फिश बीन के परिणाम संकेत दे रहे थे कि व्यावार के सटीक पुर्वानुमान के लिए आप दिश्टिकों पैमाने का उप्योग नहीं कर सकते उधारन के लिए फिश बीन दिखा रहा था कि सिर्फ इसलिए कि आपने closing attitude scale पर एक उच्छ score प्राप्त किया है इसका मतलब यह नहीं है कि वास्तविक विक्री call में आप उन लोगों की तुलना में अधिक बार close करेंगे जिनके पास कम अनुकूल रविया है आनी छेत्रों में हमारा अपना शोध इस बात की पुष्टी कर रहा था कि दिश्रिकोन और विहवार की बीच संबंध हमारी कलपना से बहुत कमजोर थे नतीजतन हम विक्रे विहवार को पत्यक्ष रूप से देखने के तरीकों की ओर अधिक से अधिक बढ़ रहे थे हम अपने पीछे रवया और प्रशनोत्तर अध्यन छोड़कर खुश थे लोगवास्ताव में कैसा परदर्शन करते हैं इसका सबसे अच्छा परिक्षण उन्हें कारेवाई में देखना है नए वियावार विशलेशन वृध्यों का हमारा विकास हमें उम्मीद थी हमें ऐसा करने की अनुमती देगा और हमें क्लोज करने की प्रभावशीलता के बारे में और अधिक ठोसबूर प्रदान करेगा लेकिन भले ही हमें अपनी रसाइनी कंपनी के अध्यन को खारिज करने के कुछ सम्मानजनक कारण मिले फिर भी मैं चिंतित था हमने जो थोड़ा सा डेटा एकटा किया था वो क्लोजिंग एफेक्टिमनेस के बारे में कुछ बहुती तेचीदा चीजे दिखा रहा था हमें और अध्यन के अवश्यक्ता थी प्रशिक्षन का प्रभाव समापन पर आगे के शोद के लिए एक आदर्श अवसरतब आया जब एक कुछ पुद्योगी की कंपनी ने हमें कुछ गहन प्रशिक्षन का मुल्यांकन करने के लिए कहा कंपनी चाहती थी कि हम दो सवालों के जवाब दे क्या सेलर प्रशिक्षन के बाद पहले की तुलना में अधिक बार क्लोज करते हैं क्या बढ़ी हुई क्लोजिंग और विक्री की सफलता के बीच कोई संबन्द था क्लोजिंग तू सील्स सक्सेस के योगदान को पर रखने का एक और मोका पाकर हमें खुशी हो रही है प्रशिक्षन के बाद सेलर्स ने अधिक समापन तक्नीकों का उप्योग किया तो एक अर्थ में प्रशिक्षन प्रभावी था हाला कि कम कॉल सफल होने की कारण प्रशिक्षन का समगर प्रभाव बिक्री में कमी था अब हम भहुत कम हैरान थे दूसरी और जिन प्रशिक्षकों के सांथ हम काम कर रहे थे मेश्चित तोर पर उन्हें इस तरह के नतीजों के उम्मीद नहीं थी वे अचंभे में पड़ गए और परिणामों में गिरावट के लिए कई चतुर पूर्व योजनये बनाई उनके द्वारा सामने रखी गई संभावनाओं में से एक को कमभीरता से लेने के लिए हमें विवर्श होना पड़ा उन्होंने तर्क दिया कि परिभाषा के अनुसार कोई भी नया कोशल, अजीब और आसुविदा जनक लगता है प्रसिक्षन से पहले सैलर अपने स्वभाविक तरीके से व्यावार कर रहे थे इसके बाद वे नई तकनीकों का उप्योग करने की कोशिश कर रहे थे और अनिवार्य रूप से, स्वभाविक रूप से अपने ग्रहाकों के सामने नहीं आ रहे थे ये प्रसिक्षकों ने तर्क दिया बिक्री परिणामों में अस्थाई गिरावट का कारण बन सकता है हमने इस अमभावना को स्विकार करने के लिए परियाप्त प्रशंशनिय अपाया कि हमारे पास अभी भी समापन की प्रभावशीलता पर निन्नायक सबूत नहीं थे लेकिन कम से कम हम इस विचार का परिक्षन कर सकते हैं कि बिक्री में गिरावट अस्थाई आप्राकरतिक्ता की कारण हुई क्या होगा अगर हम 6 महिने बाद फिर से सेलर्स के साथ बाहर गए उस समय तक नए समापन कोशल उनकी प्राकरतिक बिक्री कोशल का हिस्सा बन गए होंगे हम परिक्षन कर सकते हैं कि क्या वे अभी भी समापन तकनीकों का उप्योग कर रहे थे और यदि हाँ तो अब उनकी कॉल्स के सफलता पर इसका क्या प्रभाव पड़ रहा था मुझे उम्मीद थी कि समापन प्रभाव शीलता का पहला निर्नायक अध्यन होगा इसके लिए सब कुछ व्यवस्तित किया गया था फिर शोद सुरू होने से एक महीने पहले कंपनी ने अपने बिक्री बल के बड़े पैमाने पर पुनर गठन की गोशना की तमाम बदलाओं के साथ आगे बढ़ने का कोई मतलब नहीं था एक और महान शुद अध्यन ने धूल चटा दी और एक बार फिर हमने खुद को बाजार में एक नए कंपनी की तलाश में पाया जो हमें क्लोजिंग का अध्यन करने की सुजधा पदान करे प्रकाश की एक किरण जब मैं क्लोजिंग के नए अध्यनों को प्रायोजित करने के लिए एक ग्रहा की तलाश कर रहा था तो मुझे एक बड़ी परिशिक्षन कंपनी के इस दावे का पता चला कि उसके क्लोजिंग कारेक्रम के बिक्री परिणामों में 30% से अधिक के वृद्धी हुई है अध्यन में हमने अभी अभी पूरा किया है हमने पाया है कि समापन में परिशिक्षन की कारण परिणामों में गिरावट क्या ये समापन तक्नीकों का उप्योग कर सकता है जो हम जाज कर रहे थे उससे अधिक प्रभावी थे मैं इसके कारेक्रम की जानकारी हासिल करने में कामियाब रहा और ये जानकर हैरान रहे गया कि इसमें कुछ भी नया या अलग नहीं था वास्तों में हमचेज द्रिष्टिकों का मुल्यांकन कर रहे थे उसकी तुल्ना में इसने काफी कम परिश्कृत द्रिष्टिकों का उप्नोग किया खुत्वैट के समापन के सभी अध्यन बड़ी बिक्री में थे क्या यह संबग हो सकता है कि बंद करने की तकनीक तब काम करती है जब बिक्री छोटी थी लेकिन बिक्री के आकार में विध्धी के कारण काम करने में विफल रही चितना अधिक मैंने इस विचार के बारे में सोचा उतना ही मुझे ये पसंद आया ये मालने के बहुत अच्छे सैधान्तिक कारण थे कि ये सच हो सकता है क्लोजिंग ग्राहक पर दबाव डालने का एक तरीका है और मिनोविज्ञान अब निन्य लेने पर दबाव के परभाव के बारे में काफी कुछ समझते हैं बहुत शर्ष सब्दों में कहें तो दबाव का मुनोविज्ञानिक परभाव यही लगता है अगर मैं आप से एक बहुत छोटा निन्य लेने के लिए कह रहा हूं तो अगर मैं आप पर दबाव डालता हूं तो आपके लिए तर्क करने के तुलना में हां कहना आसान होता है नतीजितन एक छोटे से निर्णे के साथ दबाव का प्रभाव सेकारात्मक होता है लेकिन बड़े फैसलों के साथ ऐसा नहीं है निर्ने जितना बड़ा होता है लोग आमतोर पर दबाव के प्रति उतनी ही नकारात्मक प्रतिकिरिया देते हैं मैं इसे किसी महान नए खोज की तरहां ध्वनी करता हूँ लेकिन निश्यत रूप से ऐसा नहीं है इतिहास की शुरुवात के बाद से होने वाले प्रलोभुको को पता चल गया है कि दबाव का प्रभाव निर्ने के आकार से नकारात्मक रूप से संबन्दित है आशावादी यूवक जो एक वैकल्पिक बंद का उप्योग करता है जैसे क्या आप पसंद करेंगे कि हम यहाँ बैठें या क्या हम वहाँ बैठें आमतोर पर सफल होंगे क्योंकि वह एक छोटा सा निर्ने मांग रही है हाला कि क्लासिक वैकल्पिक बंद मेरा इस्थान या तुम्हारा इसकी हिट दर बहुत कम होती है क्योंकि यह जो निर्ने मांगता है वो बहुत बड़ा होता है यदि मेरा सिधानत सही था तो निर्ने जितना बड़ा होगा समापन तकनीकों के कम प्रभावी होने के संभावना थी लेकिन हम इसका परिक्षण कैसे कर सकते हैं मैं किर्थिम प्रयोक्षाला पुलूग स्थापित नहीं करना चाता था फिर भी मुझे नहीं पता था कि किसे अन्य तरीके से विचार को कैसे मानने किया जाए फिर एक दिन हमें धाली में सही अफसर प्रदान किया गया फोटो स्टोर स्टडी, फोटो ग्रैफिक स्टोर्स की एक प्रमुक्ष शिंकला ने अभी अभी अपने सेर्ज परसन को समापन तक्नीकों में परसिक्षित करने का निर्ने लिया था ये शिंकला के लिए एक विवातास्पद निर्ने था और इसके सभी वरिष्ट प्रबंधन को ये विचार पसंद नहीं आया प्रबंधकों में से एक ने एक संगोश्टी में भाग लिया था जहां मैंने समापन के बारे में शंशर पूर्वक बात की थी वह एंटी ट्रेनिंग कुछ से था और वह चुपते से हमें ये परेक्षन करने के लिए लाया कि क्या नया परेक्षन प्रभावी होने वाला है ये कभी भी आदर्श नहीं होता है जब ग्राहक आपको साबित करने के लिए डिजाइन किये गए शोद करने के लिए कहते हैं आम तोर पर हम इस तरह के असाइमेंट से बचते हैं लेकिन इस शोद अफसर के बारे में बाकी सब कुछ इतना सही था कि मैं इसे ठुकड़ा नहीं सका वास्तों में आकरशक तद्व इस्टोर की अपने सेल्स परसन को घुमाने की नीती थी एक दिन एक सलर एक ऐसे काउंटर पर काम करता था जो सस्ते समान बेचता था जैसे कि फिल्में टेप और एक्सेसरीज अगले दिन वही व्यक्ति उन काउंटरों में से एक में जाता था जहां अधिक महेंगे समान बेचे जाते थे जैसे कुछ कीमत वाले कैमरे, हाइफाई उपकरण और वीडियो समापन सपलता पर नियुन नय आकार के प्रभाव को कंट्रोल करने का हमारे पास सही तरीका था जब इस्टोर ने अपने लोगों को प्रसिक्षित किया तो हम एक दिन प्रसिक्षण के प्रभाव का निरिक्षण कर सकते थे जब वे सस्ते समान बेच रहे थे और फिर उन्हीं लोगों और उसी प्रसिक्षन के साथ अगले दिन जब वे महंगे काउंटरों पर समान बेच रहे थे तो हम उनका निरिक्षन कर सकते थे हमने तीन चीजों कुमापा एक लेंदेन का समय प्रतेक बिक्री या बिक्री के परियास में कितना समय लगा डूसरा क्लोज होने की संख्या सैलर ने कितनी बार समापन वियवार का उप्योग किया लेंदेन के दोरान तीसरा सेल्स परसंटेज कितने प्रतीशत लोगों ने खरीदा सबसे पहले जब लोग कम मूले की वस्टवे बेच रहे थे तब एकत्र के गई परियनामों को देखते है क्लोजिंग में प्रसिक्षन से पहले औसत लेंदेन का समय सिर्फ दो मिनट से अधिक था सैलर में औसतन 1.3 क्लोज का उप्योग किया और 72% लेंदेन की पहले नाम सो रूप बिक्री हुई समापन प्रसिक्षन का क्या प्रभाव पड़ा जैसा कि आप देख सकते हैं प्रसिक्षन के बाद लेंदेन का समय कम हो गया था क्लोज होने की संक्या बढ़ गई और इसी तरह सफलता दर भी बढ़ गई एक व्यस्त स्टोर मालिक के रूप में मुझे इस तरह के परिणाम से खुशी होगी कम लेंदेन समय का मतलब है कि मैं अधिक व्याहकों की सेवा कर सकता हूँ या कम करमचारियों का उप्योग कर सकता हूँ और तो और हाला की बिक्री में 72 से 76 प्रतिशत की विद्धी सांखेकिया रूप से महत्कुन होने के लिए परियाप्त बड़ी नहीं है ये सही दिशा में है ना केवल बिक्री तेज है बलकि ये अधिक सफल भी दिख रही है हम भी इन परिणामों से प्रभावित थे यदि केवल इसलिए कि ये हमारे शोद में पहली बार था कि हमें समापन तक्नीकों के बारे में कुछ भी सकारात्मत मिला लेकिन असले परिक्षा अभी बात की थी क्या उच्छ मूले वाले समानों के साथ समापन प्रसिक्षण समान रूप से सफल होगा हमने उसी प्रसिक्षण के बाद उनहीं सेल्सपरसन को देखा केवल अंतर ये था कि वे अग अधिक महंगी वस्तुए बेच रहे थे हमने पाया कि प्रसिक्षण के बाद लेन देन का समय कम था वो समापन व्यवारों की संख्या में अनुमानित रूप से वर्द्धी हुई लेकिन सफलता दर के बारे में क्या परसिक्षन से पहले हमारे द्वारा देखी गई बातचीत में से 42% का परिणाम एक ओर्डर के रूप में हुआ था ये सस्ते माल की सफलता दर से बहुत कम था लेकिन ये आश्चरे जनक नहीं था हाला कि जिस आकड़े ने हमें दिल्चस्पे दिखाई वो परसिक्षन के बाद की सफलता दर थी हमने पाया कि समापन कारिक्रम जिसने सस्ते माल के साथ सफलता में विद्धिक की थी ने अधिक महने समान के साथ सफलता को 42% से घटा कर 33% कर दिया था दो निश्कर्ष हमें इन परिणामों की व्याख्या कैसे करनी चाहिए पहली खोज यह है कि उच्च और नीमन मूल वालों दोनों सामानों के साथ पौसत लेंदिन का समय कम हो जाता है क्योंकि क्लोज की संख्या बढ़ जाती है तो हम निश्कर्ष निकाल सकते हैं ग्रह को मूने लेने के लिए मजबूर करके बंद करने की तक्नीक बिक्री लेंदेन को गती देती है क्लोजिन टेक्नीक्स के उप्यों के लिए ये एक महत्वकों खोज और एक बड़ा प्लस होगा यदि आपके व्यवसाए कम मूल्य वाले खुद्रा संचालन या कम मूल्य वाले उत्पादों की डोर टोर बिक्री में शामिल है यदि आपके ध्यान के परतिक्षा कर रहे ग्रहकों की एक अतार है या दोनों तरफ के दरवाजों के साथ एक असीम रूप से लंबी सड़क पर सिर्फ दस्तक देने की परतिक्षा है तो बिक्री जितनी कम होगी आप उतनी ही अधिक ग्रहकों की सेवा कर पाएंगे लेकिन आम तोर पर बड़ी बिक्री में ये समस्या नहीं होती है आम तोर पर परतिक ग्रहक के साथ अधिक समय चाहते हैं कम नहीं अधिकांश प्रमुक खाता बिक्री बलों में सबसे आम शिकायत दी है कि आपको सही लोगों के साथ परियाप्त समय नहीं मुटता है मुझे नहीं लगता कि मैंने कभी किसी को बड़ी विक्री में ये कहते सुना है मैं प्रमुक निर्ने निर्माताओं के साथ खर्च के जाने वाले समय को कैसे कम कर सकता हूँ हाला कि कई कंपनियों ने ग्रहाकों के साथ विक्री का समय बढ़ाने के तरीकों पर सरहा देने के लिए खुतवेट को बुलाया है मेरी बात सरल है छोटी विक्री में लेंदीन के समय को कम रखना आम तोर पर वांचनिया होता है बड़ी विक्री में कारणों की एक पूरी विविदिता एक छोटे लेंदेन के समय के कुछ फायदे और कई पैनल्टी है दूसा निशकर्ष जो हम अपने अध्यन से निकाल सकते हैं वो पुनहा के बारे में है मूल्य के समापन का संबंद समापन तक्नीकों से कम कीमत वाले उत्पादों के साथ विक्री करने की संभावना बढ़ सकती है महंगे उत्पादों या सेवाओं के साथ विक्री करने की संभावना कम कर देते हैं जैसा कि हमने देखा है ये निशकर्ष ना केवल हमारे शोट से आता है बलकि समान्य मनोवग्यानिक नियम से भी आता है कि दबाओ बड़े निर्नेओं के तुल्ना में छोटे निर्नेओं के साथ प्रभावी होने की अधिक संभावना है हमारे अध्यन में उच्च मूल्य वाले समानों की औसत कीमत सिर्फ एक सो नो डॉलर थी अधिकांश बिक्री संगटनों में औसत निर्नेओं आकार के तुल्ला में ये एक मूठफली है इस पुस्तक के अधिकांश पाठकों के साथ या उनके लिए काम करें लेकिन अगर क्लोजिंग टेक्नीक एक सो नो डॉलर की बिक्री में आप्रभावी हो जाती है उनके और भी अधिक अप्रभावी होने की संभावना है क्योंकि निर्ने का आकार गसियों ये सैकुन हजारों में चाड़ जाता है बेशक आप ये तर्क दे सकते हैं कि अपने स्वयम के धन का एक सो नो डॉलर करच करना उतना ही बड़ा निर्ने लग सकता है जितना की किसी कंपनी के बजट से 10,000 डॉलर करच करना और आप सही हो सकते हैं वास्ताव में कोई भी कतित निर्ने आकार के जटिल मनोविज्यान को नहीं समझता है लेकिन समाने नियम बना रहता है क्लोजिंग टेक्नीक सभी परकार के दबावों की तरह कम प्रभावी हो जाती है क्योंकि निर्ने का आकार बढ़ जाता है समापन और ग्राहग परिष्कार यह हमारे अध्यनों से इसपस्ट था कि निर्णे के आकार में वुरद्धी के साथ समापन कम प्रभावी होता है लेकिन क्या ये सिर्फ मूल्य कारकों की कारण है मैं डर गया कि क्या कुछ अन्य कारण हो सकते है कुल मिलाकर बड़े खरीदारी के निर्णे अधिक परिश्क्रत ग्रहाकों द्वारे लिये जाते हैं जैसे पेशेवर खरीदार एजेंट या वरिष्ट अधिकारी ये लोग प्रतेक सब्ताह दरजनों सेलर्स को देखते हैं और हो सकता है कि उन्होंने स्वयम सेल्स प्रशिक्षन भी लिया हो क्या ऐसा हो सकता है कि कम अनुभवी खरीदार पर काम करने वाली समापन तक्नीक आप्रभावी होगी या उन ग्रहाकों पर भी नकारात्मक प्रभाव पड़ेगा जो अधिक परिश्क्रत थे मेरा पहला संकेद यह हो सकता है कि यह सच हो सकता है जब मैं बिटिश पर्टॉलियम के केंडरिया क्रय विभाव के सांथ काम कर रहा था मैं उनके खरीदारों को काम पर देख रहा था टेबल की दूसरी तरफ से शूत कर रहा था अगले दिन मैं एक बिक्री का प्रयास देख रहा था और खरिदार की विदी को कार्यवाई में देखा सेलर वेंडिंग मशीन वेवसाई में था और प्लास्टिक के कपों की आप फूर्टी करता था कॉल में एक बिंदू पर उन्होंने एक अनुमानित क्लोज का उपनोग किया श्रीपी आप सहमत हो गए हैं कि हमारे कप आपके वर्तमान सप्लायर से सस्ता है तो क्या हम अगले महीने 20,000 कप की अपनी पहली डिलिवरी करेंगे खरिदार ने कुछ नहीं कहा उसने अपने डिस्क में एक दराज खोली और धीरे धीरे 3x5 इंडेक्स कार्ड का एक बॉक्स निकाला उन्होंने बॉक्स के माद्यम से फिर बगल किया और उस पर टाइप किये गए अनुमानित क्लोज के साथ एक कचैन किया इसे अपने डिस्क पर उल्टा रख दिया यह आपका पहला मोखा है उन्होंने कहा मैं लोगों को दो देता हूँ अगर तुम मुझ पर क्लोज करने की सिर्फ एक और तक्निक का इस्तमाल करते हो तो यह कोई बिक्री नहीं है ताकि आप जान सके कि मैं क्या देख रहा हूँ इन काड़ों को देखे उन्हों क्लोज करने का प्रयास करे क्या यह खरीदार अपवाद था क्लोज करने की विक्रत घ्रणा वाला कोई राक्षस मुझे ऐसा नहीं लगता अधिकांश पेशेवर खरीदारों के पास समापन तक्नीकों का प्रतिकूल दिष्टिकोण है मैंने इन में से 54 खरीदारों के बीच एक प्रशनावली परिचालित की जिसमें प्रशने शामिल था यदि आपको पता चलता है कि सेलर आपको बेचते समय क्लोजिन टेक्निक्स का उप्योग कर रहा है तो इसका आपके खरीदने की संभावना पर क्या प्रभाव पड़ता है यदि कोई हो उनके उतर थे खरीदने की अधिक संभावना है दो उदासीन अठारा खरीदारी की संभावना कम है चोंतिस मुझसे बहतर कोई नहीं जानता कि इस परकार का प्रशनावली डेटा वास्तविक व्यवार के लिए बहुत विश्वसनिया मार्ग दर्शिका नहीं है लेकिन किस तरह के साक्षर कि सभी सिमाओं के बावजूद बंद करने की तक्नीक नेश्यत रोप से प्रफेशनल खईदारों की पसंदीदा नहीं लगती है मैंने कई किताबें और प्रसिक्षन का एकम देखे हैं जो दावा करते हैं कि परेश्कित खईदार समापन तक्नीकों की उप्योग के लिए बहुत सकारात्मत परतिकरिया देते हैं क्योंकि ये एक संकेत है कि वे एक प्रफेशनल के साथ काम कर रहे हैं ये खतरनाक बक्वास है इस तहां के दावे को वापस करने के लिए सबूत का एक तुकड़ा नहीं है कुछ मौजूदा शोध अध्योनों से पता चलता है कि अधिक परिश्कृत खईदार समापन के उप्रोग पर नकारात्मक रियक्शन देते हैं समापन और विक्री के बाद संतुष्टी अध्याए एक में मैंने बताया कि छोटी और बड़ी विक्री के बीच एक विशिष्ट अंतर ये है कि बड़ी विक्री में आमतोर पर ग्रहा के साथ चल रहे संबंध शामिल होते हैं आपका काम सिर्फ ओर्डर के साथ समापन नहीं होता है इसलिए ये पूछना एक महक्रपून परश्ण है कि क्लोज होने का विक्री के बात के संबंध पर क्या प्रभाव परता है तो भागे से हमें बड़ी विक्री में इसका अध्यन करने का आउसर कभी नहीं मिला हाना कि हमने एक खुद्रा संगटन को उपुभोगतर वस्तों का अध्यन करने में मदद की तो किसी भी आकार की बिक्री के लिए कुछ परिशान करने वाले परभाव साबित हुए एक रीटेल चेन के ट्रेनिंग मैनेजर ने एक संगोश्टी में भाग लिया था हाथ वेट, विहवार, माप पड़ और वो कुछ शोधों में अपना हाथ आज माने की छुप थे उन्होंने मुझसे एक उप्यूक्त परियोजना चुनने में मदद मांगी कैसे क्लोज होने पर एक अध्यन के बारे में मैंने सुझाव दिया, उनके संगटन के कुछ सेल्स पर्सन को क्लोजिंग टेकनिक में परशिक्षित किया गया था इसलिए उन्होंने यह जाज करने का फैसला किया कि क्या खरीदारी के बाद ग्रहापों के संतुष्टी क्लोजिंग में सैलर के प्रसिक्षन से संबंदित थी? खरीद के 3-5 दिनों के बीच उन्होंने और उनकी टीम ने पीछा किया 145 ग्रहापों तक और उन्हें 10 पॉइंट स्केल पर रेट करने के लिए कहा खरीदे गई समान से उनकी संतुष्टी, भविश में किसी तरह की खरीदारी करने के संभावना कि वे उसी दुकान से खरीदेंगे सबसे संभावित व्याख्या ये है कि समापन तक्नीकों का उप्योग करने में सैलर ग्रहाकों पर निन्ने लेने के लिए दबाव डालते हैं अधिकांस लोग उन निन्यों से कम संतुष्ट होते हैं जो उन्हें लगता है कि उन पर निन्यों के तुल्ला में दबाव डाला गया है जिनके बारे में उनका मानना है कि उन्होंने पूरी तहां से अपनी मर्जी से किया इससे पता चलता है कि बड़ी बिक्री में समापन तक्नीकों के उप्यों के बारे में सतर्क रहने का और भी कारण है जहां ग्राग की बिक्री के बाद की स्तती भविश्य के बिक्री की सफलता का एक महत्वपून कारक हो सकती है बेशक मैं इस अध्यन के कुछ तत्यों की आलोच ना कर सकता था उधारन के लिए वास्तविक बिक्री के दोरान इसका कोई व्यवारिक डेटा इखटा नहीं होता है एक और संभावित कमजोरी है स्टोर ने अपने सबसे अनुभवी विक्रेताओं के तुल्ला में अपने यूवा लोगों को अधिक पशिक्षित किया था तो शायद ये अध्यन कह रहा है कि ग्राहक अधिक कनिष्ट विक्रेता से खईदारी से कम संतुष्ट है लेकिन इसके कार्यपर्णाली की किसी भी आलोचना के बावजूद ये अध्यन उन भहुत कम लोगों में से एक है जिनोंने विक्री प्रशिक्षन और विक्री के बाद की संतुष्टी के बीच संबंदों पर डेटा एकटा करने की कोशिश की है जब तक अधिक विष्टित अध्यन सामने नहीं आता मैं आपको इसकी चेतावनी पर ध्यान देने की सला देता हूँ बाकी सेना बाहर क्यों है क्लोज करने की प्रभावशीलता के बारे में ये सब डेटा एकटा करने की कई सालों बाद मैं इन लोगों के साथ शेयर करने में बहुत अनिक छुप था जैसा कि मैंने इस अध्याय की शुरुवात में दिखाया था क्लोज करना ना केवल अधिकांश लेखों को द्वारा बिकरी का सबसे महत्पून हिस्सा माना जाता है बलकि ये लगबग एक धर्म भी था जिसमें कई सैलर थे कुछ मौकों पर जब मैंने सारुजनिक रूप से इन खोजों का उदलेख किया तो मेरा स्वागत खराब हुआ मुझे एक बार लोस एंजलिस में एक नराज सेल्स ट्रेनर द्वारा मंच से खीच लिया गया था जो मेरे द्वारा यहां प्रस्तुत किये गए शोद को पसंद नहीं करते थे इतिहास उन शोद करताओं के बारे में कहानियों से भढ़ा हुआ है जिनके विचारों को पहले पहचाना नहीं गया था लेकिन ये आश्वी करती नहीं थी जिसने मुझे चिंचित किया मेरी चिंटा ये थी कि ये संभव नहीं लगता कि मैं सही था और इतने सारे अन्य गलत थे अनुभवी सेलर उनके प्रबंदक उनके प्रशिक्षक और विशेशग्यक जो बेचने के तरीके पर किताबे लिखते हैं वे मूर्ख नहीं है वे तकनीकों के एक सेट के लिए इतना समय और उर्जा कैसे समर्पित कर सकते हैं जो ना केवल काम करते हैं बलकि बड़ी बिक्री में सक्रियर रूप से प्रतिकूल है जितना अधिक मैंने इस बारे में सोचा उतना ही मुझे वह स्पष्टिकरन मिला जिसकी मुझे तलाश थी मुझे वो समय याद आया जब मैं भी क्लोज करने को लेकर कितना उपसाहित था तो हमारे शोड में अध्यन किये गए 116 में से केवल समापन भियवार ही थे जिन्हें सीधे पुरस्कृत किया गया था या ओर्डर द्वारा प्रबलित किया गया था इतने सारे सेलर लोगों की तरह क्योंकि मेरे करीबी को order के साथ पुरस्कित किया गया था मैंने किसी तरह ये माल लिया था कि close का उप्योग करने से order हुआ था निश्चित रूप से अब मैं जो जानता हूँ ये वो तरीका है जिससे मैंने अपने ग्राह की जरूरतों को विक्सित किया था जिसने मुझे बिजनिस दिया था आखिर में मुझे समझ में आया कि closing को बीचने में इतना ध्यान क्यों दिया जाता है ये सभी विक्री विहवारों में सबसे तदकाल पुरस्कृत था ग्राहक से एक अच्छा प्रस्ण पूछें जो आविशक्ताओं को विक्सित करता है और आपको तुरंत एक आदेश के साथ पुरस्कृत नहीं क्या जाता है लेकिन निर्ने के छण में कुछ जादू close करने वाले वाक्यांस का उप्योग करें और कुछ समय आपको एक पुरस्कृत हा में खरी दूँगा संयोग से कोई भी पाठक जो सुद्धर्डिकरंड के सिध्धान्त को समझता है वो ये भी सुईकार करेगा कि विहवार को जारी रखने के लिए कुछ समय पुरस्कार सभी समय पुरस्कारों से भी अधिक शक्तिशाली होते है इस अंतरद्रिष्टी के परिणाम स्वरूप मैं अपने शोध और इसके नहीं थारतों के बारे में अधिक सहज हो गया ये वास्ताव में संभव था कि हमारा शोध सही था और बाकि दुनिया के अधिकांश लोग कदम से भाहर थे जो कि हमारे अध्यन निशित रोप से कई अन्य लोग एक ही मिशकर्श पर पहुँचे हैं कि समापन तक्नीके आपरभावी हैं या बड़ी बिक्री में भी हानी कारक हैं मुझे आजकल खुशी होती है जब मैं क्लोज करने के बारे में लोगों से बात करता हूँ ये जानकर कि मुझे अब वो विरोध नहीं मिलता जो हमारे काम ने एक बार जगाया था मुझे बहुत से लोगों नी सभी समापन तक्नीकों की शत्रू के रूप में देखा है अगर जे डगलस, एडवर्ट्स, क्लोजिंग के जनक हैं मुझे कभी-कभी इसके हत्यारे के रूप में वर्नित किया गया है लेकिन ये बिलकुल उचित नहीं है कम मुल्य वाली बिक्री में नकली ग्रहकों को देखते हुई निरंतर ग्रहक संबंद विक्सित करने की कोई आवशक्ता नहीं है समापन तक्नीके बहुत परभावी ढंक से काम कर सकती है और मुझे उनकी उप्योग की कोई आलोचना नहीं है लेकिन मैं मान रहा हूँ कि इस पुझतक के पाठक के रूप में आपका वियवसाय बड़ी बिक्री से आता है कि आप प्रोफेशनल बायर्स के साथ वियवार करते हैं और आप अपने ग्रहकों के साथ स्थाई संबंद बनाते हैं यदि ऐसा है तो क्लोज करने की तक्नीकें आपको कम प्रभाविय बनाएंगी और बिजनेस प्राप्त करने की समभावनाओं को कम कर देंगी लेकिन आपको क्लोज करना होगा ऐसा लग सकता है जैसे मैं कह रहा हूँ कि आपको सेल को क्लोज करने की कोशिश नहीं करनी चाहिए क्योंकि क्लोज करने की तकनीके आपरभावी है आपको कुछ हद तक सेल के क्लोज होने का इंतजार करना चाहिए लेकिन श्पष्ट रूप से ये भी काम नहीं करता है ये मिश्चित रूप से वास्तविक जीवन में होता है और ये प्रोफेशनल सेवाओं की बिक्री में अक्सर ध्याम देने योग्ण होता है कॉलिंग अधिकारियों को प्रशिक्षित करने के लिए खुथ वैट के मॉडल का उप्योग करते हुए हमने First National Bank of Chicago के साथ काम किया है बिक्री पर्शिक्षन वर्षों से स्पर्श रूप से प्लोज करने पर बहुत अधिक जोड दिया है लेकिन ये भी उतना ही दुर्भागेपोन होगा अगर हम पेंडूलम को दूसरे तरीके से जूडने दे जिससे हम लोगों को कभी भी प्लोज करना सिखाना शुरू करते इस मिशकर्श का समर्थन करने के लिए कठिन डेटा है कि समापन की अनुपस्तिती वास्तवे खत्रा हो सकती है हमने Bob Boyles के साथ कुछ शोद किया American Airlines का ये पता लगाने के लिए कि क्या समापन की पूल अनुपस्तिती अक्सर क्लोज होने से भी कम प्रभावी थी Boyles और उनकी टीम American Airlines में हमारे कुछ व्यावार विश्लेशन टक्नीकों के साथ परियोग कर रही थी ताकि उनके विक्री एजेंटों के कौशल के निगरानी की जा सके बिना क्लोजिंग वाली कॉल्स में सफलता दर केवल 22 परसंट थी जबकि वन क्लोज कॉल्स में सफलता दर 61 प्रतिशत थी हाला कि ध्यान दे कि कम से कम सफल कॉल्स वे थे जिनमें दो से अधिक समापन व्यावार थे जहां सफलता दर 20 प्रतिशत से कम थी अमेरिकन एयरलाइंस की जांच में अपेक चाकरत कम विक्री शामिल थी हाला कि मुझे यकीम नहीं है कि क्या हमें प्रमुक विक्री के तुन्लिया अध्यन में समान परिणा मिले होंगे ये शोध एक महत्पून मुत्ता उठाता है कॉल के सफल होने के लिए विक्रेता को ग्राहक से किसी प्रकार की प्रतिबद्धता प्राप्त करनी चाहिए लेकिन समापन तक्नीकों का उप्योग करने से आने वाले दंड को जोखिम में डाले बिना आप अपने ग्राग से प्रति बद्धिता कैसे प्राप्त कर सकते हैं इस अध्याय में मैंने अब तक जो कुछ भी लिखा है वो इस बारे में है कि प्रति बद्धिता कैसे प्राप्त ना करे मैंने कहा है कि पारंपरिक समापन तक्नीकें आप्रभावी होती है या नकारात्मक प्रभाव पड़ता है जब विक्री बड़ी है जिसमें उच्छ मूल्य वाले सामान शामिल है ग्राहक परिश्क्रत है उधारन के लिए एक प्रफेशनल खरीदार ग्राहक के साथ विक्री के बाद का संबंद बना रहता है मैंने जो कुछ भी कहा है उससे पता चलता है कि मेजर विक्री में ग्राहक सिवचन बड़ता प्राप्त करने के लिए क्लोजिंग तक्नीक सबसे अच्छा तरीका नहीं है लेकिन आपको क्या करना चाहिए जैसा कि हमने देखा है कुछ ना करना भी प्रभावी नहीं होता है विक्री अपने आप रोज नहीं होती है सफल समापन में पहला कदम सही उदेश्य निर्धारित करना है प्रतिबद्धिता प्राप्त करने का प्रारंबिक बिंदू ये जानना है कि कॉल को सफल बनाने के लिए ग्राहक से किस इस्तर की प्रतिबद्धिता की आवशक्ता होगी यदि एक उस्तक सरल भिक्री के बारे में होती तो सफल तक अर्थ समझाने या इसकी विस्तरत परिभाशक के बारे में चिंता करने की बहुत आवशक्ता नहीं होती एक साधान बिक्री में एक सफल पर्तिबद्धता एक आदेश है तो यदि आप कोई आदेश नहीं लेते हैं तो आप विफल हो गई है इसलिए एक साधान बिक्री में klose होने के दो परिणाम हो सकते हैं एक order जहां आप business लेते हैं या no sale जहां ग्राहक आपको ठुकरा देता है लेकिन जैसे जैसे बिक्री बड़ी होती जाती है यह इतना सीधा नहीं होता प्रमुक बिक्री में अपेक्षाकृत कुछ calls का परिणाम order या no sale होता है इससे पहले मैंने विमान उद्योग में एक मित्र के मामले का उले किया था जो बिना आदेश लिए पूरे तीन साल तक चला साथ ही उनके पास कोई स्पष्ट इनकार नहीं था जिसे no sales कहा जा सकता है उनके सभी call बीच में कहीं थे उन्होंने अपने अंतिम लक्ष की ओर धीमी लेकिन मामूली प्रगत्ती की कई सालों के समय में केवल एक order अधिकांश प्रमुक खाता विक्री बलों में 10 परसन से कम calls के परिणाम स्वरूप order या no sale होता है इन बड़ी बिक्री में ये निन्मे करना अधिकठी हो जाता है कि call सफलता पूर्वक क्लोज कर दी गई है या नहीं उधारण के लिए मान लीजिए कि आप मेरे inventory control में मेरी मदद करने के लिए मुझे एक computer software package बेच रही है call के अंत में मैं आपसे कहता हूँ देखिए मुझे विश्वास है कि आपके inventory परणाली वो है जिसके हमें आफशकता है लेकिन मैं इतना महत्वों निर्णे अकेले नहीं ले सकता इसलिए मैं आपके लिए इसे ठीक करना चाहूँगा अगले हफ़े वापस आना और हमारे production controller से बात करना ये सबस्ट है कि call ने कुछ हासिल किया है फिर भी इसका परिणाम order या लो सिल नहीं है ये नहीं बीच में है हाला कि क्योंकि तरलाया गया है इसे अन्यमेटिंग के बारे में शायद हम कह सकते हैं कि call को सफलता पूर्वक बंद कर दिया गया है लेकिन क्या हम उस call के बारे में ऐसा कह सकते हैं जिसके परिणाम स्वरूप अगली बैठक के लिए सहमती बनती है मान लीजिए आपके द्वारा अपने inventory सिस्टम के लाभू की गाख्या करने के बाद मैं कहता हूँ मुझे यकीन नहीं है शायद हम इसके बारे में किसी और समय बात कर सकते हैं आप मुझे कुछ महीनों में एक और meeting fix करने के लिए क्यों नहीं बुलाते ये बहुत संबव है कि मैं आपसे चुटकारा पाने के लिए भविश्य के बैठक के लिए सहमत हो रहा हूँ जब आप अगले महीने फोन करेंगे तो आप मुझे से बात नहीं कर पाएंगे और हो सकता है कि मुलाकात कभी ना हो भविश्य के meeting के लिए केवल एक हनुबन प्राप्त करना इस बात का प्रयाप उपाय नहीं है कि आपने सफलता पूर्वक प्लोज कर दिया है या नहीं सफलता की कसोटी क्या है परिणाम या परिणाम क्या है जो हमें ये कहने की अनुमती देता है कि एक कॉल सफल रही जबकि दूसरी विफल रही हमने कहा कि यदि कॉल अपने उद्देशों को पूरा करती है तो सफल होती है लेकिन मुझे जल्द ही पता चला कि आव वांचित गटनाओं को दूर करने की अद्भुद मानुय चंता इस परिभाशा को आवेवारिक बना देगी मैं नूयोक शहर में बिक्री परतिनिधी की सांथ यातर कर रहा था हमने एक ग्राहक को एक दुखक कॉल किया जो बिक्री परतिनिधी से इतना चिड़ गया कि हमें जाने के लिए कह दिया बाद में जब हम अनुभव से कवर करते हुई फुटपात पर खड़े थे मैं अपने शोथ फाम पर कॉल विवन्ड भर रहा था प्रशन के उत्तर में क्या कॉल अपने उदेशों को पूरा करती हैं मैंने लिखा नहीं इसने बिक्री परतिनिधी को बुरी तरह पनेशान करती है लेकिन मैंने अपना उद्देश्य पूरा किया उन्होंने विरोध किया मैंने फैसला किया कॉल के मातरम से कि हम इस आदमी के साथ वियापार नहीं करना चाते थे क्योंकि वो एक खराब ट्रेडिट जोखिंग की तरह लग रहा था इसलिए सीधे उसे ये कहकर उसका अपमान करने के बज़ाएं मैंने चीजों को इंजिनिरिंग किया ताकि उसने हमें बाहर फैक दिया इस तरह मैं बिना किसी सर्मिंदगी के कॉल को समाप्त करने में सच्छम था ये कहते हुए कि मैं उसके साथ बिजनिस नहीं कर सकता क्योंकि उसका क्रेडिट खराब था बार बार हमारे शुरुवाती शोध में हमारे पास सेल्स परसन के पती के लिए इस तरह से थी हमें ये बताते हुए कि कॉल में जो कुछ भी हुआ तो ठीक वैसा ही था जैसा उन्होंने योजना मनाई थी घटनाओं को फिट करने के लिए कॉल उद्देशों को बाद में आसानी से युक्ति संगत बनाया जा सकता है हमारा अगला प्रियास थोड़ा बहतर था हमने सैलर से कहा कि वो हमें पहले से उद्देश दे हमने तब मुल्यांकन किया कि क्या कॉल उन उद्देशों को पूरा करने में सफल रही जो हमें दिये गए थे इस तरह हम सैलर्स को उनकी आसफल कॉल्स को युक्ति संगत बनाने से रोकने में सक्छम थे कमीटमेंट प्राप्त करना, सेल क्लोज करना, उत्तम पढ़ना ली मुझे याद है कि एक व्यक्ति ने मुझे पहले ही बता दिया था कि उसके कॉल का उद्देश्य ग्राहक की संगठन, संगंचना का विस्तित अन्वेशन था कॉल की शुरुवात में ग्राहक ने आप रत्याशित रूप से खुलासा किया कि उसकी फर्म द्वारे किये गए मुल्यांकन के परिणाम स्वरूप उसने सेलर के साथ एक प्रमुख ओर्डर देने का फैसला किया था एक घंटे बाद 35,000 डॉलर के कारोबार के लिए सभी कागजी कारेवाई पूरी करने के बाद वो और मैं चले गए लेकिन उन्हें संगठन संगंचना के बारे में एक भी बात पता नहीं चली फिर भी शायद ही कोई ये कह सकता है कि कॉल को आप्रभावी रूप से क्लोज कर दिया गया था क्योंकि ये प्रारंभिक उद्देश्य पूरा नहीं हुआ था क्लोजिंग सक्सेस को मापने के लिए हमें अभी भी एक बहतर तरीके की आवशक्ता थी अंत में हमने जो तरीका चुना उसमें कॉल के संभावित परिणामों को चार्च हेत्रों में भाजित करना शामिल था ओर्डर जहां ग्राहक खईदारी करने का पक्का वादा करता है हम 99.9% खईदने के संभावना रखते हैं क्योंकि सेल परबंधोकों की प्यूरियों ने अपने नए और अनुपवहिन लोगों की ओर इशारा किया है एक ओर्डर होने के बाद ग्राहक को आमतोर पर किसे परकार की कागजी कारवाई पर हस्ताक्चर करके पीछा करने का एक स्पष्ट इरादा दिखाना चाहिए कहने के आवश्यक्ता नहीं है बड़ी बिक्री में ओर्डर देने वाले कॉल कम आम है जो अधिकांश सलर चाहेंगे इसलिए आप एक छक्रत कम अफसर होते हैं जब आप ओर्डर के लिए क्लोज कर सकते हैं एडवांस जहां कोई घटना होती है या तो कॉल में या उसके बाद जो बिक्री को निर्ने की ओर ले जाती है विशिष्ट एडवांसेज में शामिल हो सकते हैं एक ओफसाइट परदर्शन में भाग लेने के लिए एक ग्राहक का समझोता एक मंजूरी जो आपको उच्च तरके निर्ने के सामने लाएगी ये सभी ग्राहक के साथ एक समझोते का प्रतिनिधितों करते हैं जो बिक्री को अंतिम निर्ने की ओर ले जाता है एडवांस कई रूप लेते हैं लेकिन अनिवार्य रूप से उनमें ऐसी कारेवाई शामिल होती है जो बिक्री को आगे बढ़ाती है बड़ी बिक्री में समापन का सबसे आम उद्देश्य आम तोर पर एडवांस क्राप करना होगा प्रमुख बिक्री में सेफल समापन ये जानने से शुरू होता है कि आप कॉल से वास्तविक रूप से क्या एडवांस क्राप कर सकते हैं निरंतर्ता जहां सेल जारी रहेगी लेकिन ग्राहक द्वारा इसे आगे बढ़ाने के लिए कोई विशिष्ट कारेवाई पर सहमती नहीं दी गई है इन कॉल्स के परिणाम स्वरूप सहमती वाली कारेवाई नहीं होती है फिर भी उनमें ग्राहक की ओर से नहीं शामिल होता है आने के लिए धन्यवाद अगली बार जब आप इस छेतर में हों तो आप हमसे दोबारा क्यों नहीं मिलते शांदार प्रस्तुती हम बहुत प्रभावित हुए चलो फिर कभी मिलते हैं हमने जो देखा वो हमें पसंद आया और अगर हमें कुछ लेने के आवशक्ता होगी तो हम कॉंटेक्ट करेंगे इन में से किसी भी मामले में ख़िदार किसी विशेश्च कारवाई के लिए सहमत नहीं हुआ है इसलिए कोई ठोज संकेत नहीं है कि सेल में प्रगती हुई है ये आपको थोड़ा अनुचित लग सकता है आखिरकार ये कहना कठोर लगता है कि यदि ग्राहक सकारात्मक बाते कहता है जैसे हम परभावित हैं या ये एक शांदार प्रस्तुती थी तो कॉल को आसफल लूप से क्लोज कर दिया गया है हाला कि वर्षों से खईदारों के साथ मिलकर काम करने के बाद मैं अब सकारात्मक स्टोक और प्रसंचा को कॉल सफलता के विश्वस्निय संकेत के रूप में सुईकार नहीं कर सकता बहुत बार मैंने देखा है कि ग्राहक कॉल के अन्त में एक आवांचित सैलर से छुटकारा पाने के विनर्म तरीके के रूप में ये सकारात्मक शोर करते हैं हमारे अध्यन में हम चाहते थे कि समापन सफलता किरियाओं द्वारम आपी जाए अच्छे शोर से नहीं इसलिए हमने एडवांसेश को सफल और निरंतरताओं को आसफल के रूप में वर्गी करत किया है किसी कॉल को सफलता पूरवक बंद किया गया है या नहीं इसका निर्मने ग्राहकों के कारियों से किया जाना चाहिए उनके शब्दों से नहीं हमारी अंतिम शिर्णी वो है जहां ग्राहक सक्रिया रूप से कमिट्मेंट से इंकार करता है चरम पर नो सेल ग्राहक ये इसपस करता है कि किसे भी व्यवसाय की कोई संभावना नहीं है कम तरीके से या नो सेल हो सकता है यदि ग्राहक भविषय के बैठक के लिए सहमत नहीं होगा मान ले या खाते में अधिक वरिष्ट व्यक्ति को देखने के आपके अनुरोध को आस्विकार कर दे नो सेल की कसोटी ये है कि ग्राहक शक्रिया रूप से आपके प्रमुख कॉल उद्देश को आस्विकार कर देता है इस बात पर ज्यादा विवाद नहीं है कि नो सेल के परिणाम स्वरूप होने वाली कॉल को आसफल के रूप में वर्गी करत किया जाना चाहिए मैं विक्री कॉल के विविन्य परिणामों के बारे में इतना हंगामक क्यों कर रहा हूँ निश्चित रूप से एक आलूचक कह सकता है केवल शोद करता कॉल परिणामों को परिभाशित करने में रूची रखते हैं लोगों को अधिक सेल बंद करने में मदद करने के लिए यहां कुछ भी उप्योगी नहीं है। इसके विप्रीत शीर्ष सेल्स परसन के हमारे अध्यन ने लगातार दिखाया है कि उन्हें इन विभिन परिणामों की स्पर्ष्ट समझ थी और उन्होंने इस समझ का उप्योग निरंतरताओं और एडवांसेज में बदलकर अधिक प्रभावी ढंक से कॉल क्लोज करने में मदद करने के लिए किया। और तो और यह समझ कर कि कि किसी कॉल को सफल बनाने के लिए किस प्रकार की एडवांस के आवशकता होगी। शीच लोगों ने उस प्रकार के यथार्तवादी समापन उप्देश्य निर्धारित किये जो प्रमुक विक्री को आगे बढ़ाते हैं। मैं इसे दो विक्री प्रते नीधियों के प्रदर्शन की तुल्ला करके स्पष्ट करता हूँ। प्रतेक और द्योगिक पंपिंग और प्रण बेच रहा है। सबसे पहले आईए जॉन सी को देखें। वो अपेक्षाकरत अनुभवहीन है जिसने प्रमुक विक्री में किवल एक साल बिताया है। उनके साथ एक इंटर्व्यू के इस उद्धरण में आप स्वयम निर्णे लें कि क्या वो एडवांस उन्य अंतरता के बीच के अंतर के बारे में स्पष्ट है और क्या वो समझते हैं कि ये अंतर कॉल को बंद करने में सफलतर से कैसे संबंदित है। इंटर्वीवर इस कॉल के लिए आपके उद्धेश्य क्या थी। जॉन C. ओ, ग्राहक पर अच्छा प्रभाव डालने के लिए। इंटर्वीवर अच्छा प्रभाव। जॉन C. ठीक है। हमां, ग्राहक को हमारे बारे में सकारात्मक महसूस कराना। इंटरविवर, और कोई अन्योदेश्य जॉनसी, डेटा एक खटा करने के लिए। इंटरविवर, डेटा, किस तरह का डेटा। जॉनसी, ओ, उपयोगी तत्या, खाते के बारे में बाते, केवल समाने जानकरी। इंटर्व्यूर और क्या आप ग्रहक से कोई विशिष्ट कारेवाई प्राप्त करने का प्रयास कर रहे थे? जॉन सी नहीं जैसा कि मैं कहता हूँ ये ज़्यादतर संबंद बनाना और तथक होजना था इंटर्व्यूर आपके निन्ने में कॉल कितनी सफल रही? जॉन सी काफी सफल मुझे लगता है इंटर्व्यूर आप ऐसा क्यों कह रही है? जॉन सी ठीक है उधारन के लिए ग्रहक ने कहा कि वो मेरे से परभावित था इंटर्व्यूर क्या ग्रहक कॉल के परिणाम सुरू किसी कारेवाई के लिए सहमत था? जॉन सी नहीं लेकिन मुझे लगता है कि उन्हें मेरी प्रस्तुती पसंद आई इंटर्व्यूर तो इस ग्रहक के साथ आगे क्या होगा? जॉन सी हम कुछ महीनों में फिर मिलेंगे और फिर हम चीजे आगे ले जाएंगे इंटर्व्यूर लेकिन आपके द्वारा भी किये गए कॉल को देखते हुए ग्रहक बिक्री को आगे बढ़ाने वाले कारवाई के लिए सहमत नहीं था जॉन सी नहीं मुझे यकीन है कि कॉल ने खाते के साथ एक अच्छा संबंद बनाने में योगदान दिया है इसलिए मुझे लगता है कि ये एक सफल कॉल थी जॉन सी के प्रतिकिरिया अनुगवहीन सैलर्स की विशिष्टता है वो सोचता है कि उसने कॉल को सफलता पूरवक क्लोज कर दिया है क्योंकि उसे ग्रहक से कुछ सकारात्मक स्टोक मिले हैं लेकिन कॉल के परिणामों की हमारी परिभाषाओं की ओर मुर्ते हुए उनकी कॉल का परिणाम एक निरेंतरता के रूप में सामने आया है सेल को आगे बढ़ाने के लिए ग्रहक द्वारा सहमती से कोई विशिष्ट कारेवाई नहीं की गई है कई नए सेल्स परसन की तरहा जॉन के कॉल उदेश्य डेठे खटा करना और एक संबंध जहाज बनाना एडवांस राप्त करने में सीधे योगदान नहीं करते हैं मेरे जॉन के साथ यात्रा करने के बाद उसके परबंदग ने मुझसे कहा तुम्हें पता है कि जॉन की समस्या क्या है काश कोई उसे समापन की कुछ अच्छी तक्निके सिखाता मैं कहना पसंद करूँगा कि जॉन की समस्या ये थी कि वो नहीं जानता था कि वो कॉल से क्या एडवांस मांग रहा है नतीजितन उसके पास क्लोज करने के लिए कुछ भी नहीं था उसकी समस्या कोई अदेशों में से एक थी और ऐसा कुछ भी नहीं जो क्लोज करने की तक्निक उसकी सपलता में मदद कर सके जब तक कि वो नियंतरता और विज्ञापन के बीच के अंतर के बारे में श्पस्ट नहीं था इसके विप्रीत आए सुनते हैं Fred F. जो कंपनी के शीष सेलर में से एक है एक विशिस्ट कॉल के पती उनके दिश्टिकोन के बारे में बात करना इंटर्वियर आपके कॉल का उद्देश क्या है? Fred F. मैं कुछ मुवमेंट करना चाहता था क्योंकि मुझे पता था कि हम प्रतिस प्रति दबाव का सामना करेंगे और मैं अपने पैरों के नीचे घास नहीं उगने देना चाहता था इंटर्वियर मुवमेंट Fred F. हाँ आप देखते हैं मुझे लगता है कि अगर कोई कॉल करने लाइक है तो उसे कुछ काम करना होगा सेल को किसी तरह से आगे बढ़ाना अन्यता आप अपना और ग्राहक दोनों का समय पर बाद कर रहे हैं इंटर्वियर कि आप मुझे एक कॉल उदेश का उधारन दे सकते हैं जो इस मुवमेंट को दिखाता है Fred F. जरूर इस मामले में मैं चाहता था कि हमारी तकनीकी लोगों के साथ चर्चा के लिए उनके मुख्य इंजीनियर हमारे कारखाने में आई अब ये बिक्री को एक कदम आगे ले जाता है तो वो समय बरबाद नहीं कर रहा होगा इंटर्वियर और क्या कॉल सफल रही Fred F. हाँ और नहीं कुछ आंतरिक मुद्धों की कारण मुझे उनका मुख्य इंजीनियर नहीं मिला तो उस माइने में मैं फेल हो गया लेकिन कॉल के दोरान मुझे दूसरे छेतर में आगे बढ़ने का मौका नजर आया ग्राहक ने मुझे बताया कि उन्हें जर्सी में एक नया सहियंतर बनाने के लिए अभी अभी हरी जंडी मिली है वे विशिस्टिताओं को लिखने और आप पूर्तिकरताओं को चुनने के लिए एक पोजक्ट टीम की स्थापना कर रही है तो मैंने उससे पूछा कि क्या वो टीम के हाइड्रॉलिक्स इंजीनियर को बुलाएगा और मेरे लिए एक मीटिंग फिक्स करेगा इंटर्व्यवर और उन्होंने किया फ्रेडफ हाँ हम तेज तारीक को मिलते हैं और वो आपको आगे बढ़ाता है फ्रेडफ बेशक ये मुझे भूतल पर रखता है तेज को मैं उनके हाइड्रॉलिक्स आदमी को पंप और विशेशग्य पाइक वर्क दोनों के लिए सप्लायर के रूप में निर्दिष्ट करने की कोशिश करूँगा ध्यान दें कि फ्रेडफ के उद्दिष्य कैसे किरिया या एड्वांस प्राप्त करने के बारे में थे और उन्होंने कॉल के सफलता को इसके द्वारा उत्पन गती के संदर्भ में आका ये किरिया उन्मुख दिष्टी कोण है जो हमारे द्वारा अध्यन किये गए सफल लोगों के विशेशता है वे एड्वांस चाहते थे ये इस बारे में उनकी सपष्टता थी कि एक यथार्तवादी एड्वांस क्या था जिसने उन्हें ये जानने की अनुमती दी कि वे कॉल के लिए क्या क्लोस कर रहे थे जो लोग निरंतरता के बजाए एड्वांसेस के लिए अस्थाई रूप से लक्ष रखते हैं उन्हीं अक्सर उनके मैनेजर्स द्वारा अच्छी क्लोजर के रूप में वन्लित किया जाता है वास्तों में उनकी सफलता इस बात से आती है कि वे कॉल के ओध देशों को कैसे सेट करते हैं ना कि वे कैसे क्लोज करते हैं फ्रेड़क को उनके मैनेजर्स द्वारा एक मजबूत क्लोजर के रूप में अत्तरधिक माना जाता था लेकिन हमने उनके साथ की गई कई कॉल्स में उन्हें किसी समापन तक्निक का उप्योग करते हुए नहीं देखा मुझे अक्सर सेल्स मैनेजर्स द्वारा सलहा के लिए कहा जाता है कि वे अपने लोगों को प्रमुख सेल में अधिक सफलता पूरुवक क्लोज करने के लिए कैसे ट्रेन करें सबसे सरल और सबसे प्रभावी सलहा जो मैं पेश कर सकता हूँ वो यह है अपने लोगों को निरंतर्ता और एडवांस के बीच अंतर सिखाएं और उन्हें कॉल उद्देशों को सेट करने से आसंतुष्ट होने में मदद करें जो केवल निरंतर्ता में पढ़नित होते हैं कॉल उद्देश निर्धारित करना एक परमुक खाता कॉल में मजबूत समापन का रहस्या आपके उद्देशों पर बेरहमी से सवाल करना है मैं इखटा करने के लिए जैसे उद्देश्य अच्छे संबंद बनाने के लिए जैसे उद्देश्य बेशक ये महतुपून उद्देश्य हैं आखिरकार परतेक कॉल जानकारी खटा करने और संबंदों को बहतर बनाने के अफसर पदान करती है समस्था ये है कि इस तरह के उद्देश्य परियाब तो नहीं है वे नियंतरता की ओर ले जाते हैं एडवांसेज की ओर नहीं वे आपको गलत उद्देश्य के लिए क्लोज करने की ओर ले जा सकते हैं अपनी कॉल प्लानिंग में हमेशा उन उद्देश्यों को शामिल करें जिनके परिणाम स्वरूप ग्रहक से विशिष्ट कारवाई होती है उद्देश्य जैसे उसे डेमोस्टेशन पर लाने के लिए उसके बॉस के साथ मीटिंग करने के लिए या उसका परिचर प्राप्त करने के लिए योजना विभाग इस तरह आप हमारे अध्यन में शीष्ट सैलर की तरह योजना बना रहे होंगे आप एडवांसेश की तलाश करेंगे नियांदर्ता के लिए नहीं कमिट्मेंट प्राप्त करना चार सफल के लिए हैं लेकिन चाहे आप अपने कॉल उद्देशों को अच्छी तरह से सैट करें फिर भी आपको ग्राहक की प्रतिबद्धता और स्विक्रति प्राप्त करनी होगी प्रमुक सेल में सफलता के हत्वेट के अध्यन से पता चलता है कि प्रभावी सैलर कमिट्मेंट प्राप्त करने के सरल और सीधे तरीकों का उप्योग करते हैं हमने पाया है कि चार स्पष्ट कारे हैं जिनका उप्योग सफल लोग अपने ग्रहाकों से कमिट्मेंट प्राप्त करने में मदद करने के लिए करते हैं एक छमता की जांच और प्रदर्शन पर ध्यान देना सफल चैलर अपना प्रात्मिक ध्यान जांच और प्रदर्शन चमता चर्णों पर देते हैं विशेश रूप से वे कॉल के जांच भाग पर अधिक समय लेते हैं कम सफल चैलर जांच चर्ण के मात्यम से भागते हैं नतीजितन वे अपने ग्राहकों की जुरूतों को उजागर करने, समझने और विक्सित करने का इतना प्रभावी काम नहीं करते हैं आप एक प्रमुख सेल में कमिट्मेंट प्राप्त नहीं करेंगे जब तक कि ग्राहक स्पष्ट रूप से आपके द्वारा प्रतान की जाने वाली आवशक्ता को महसूस ना करें हमने जिन सबसे प्रभावी लोगों को देखा वे वे थे जिन हुने जांच चरण के दोरान निर्मान आवशक्ताओं का उत्क्रष्ट कारे किया था उनके द्वारा पूछे गए सवालों के परिणाम सुरूप उनके ग्राहकों को ये एहसास हुआ कि उन्हें खईदने की तद्काल आवशक्ता है आपको उस ग्राहक के साथ क्लोजिंग टेक्नीक की आवशक्ता नहीं है जो खईदना चाहता है तो ग्राहक कमिट्मेंट प्राप्त करने के लिए पहली सफर रणनीती कॉल के जाच चरण पर अपना ध्यान के इंदित करना है यदि आप खईदारों को विश्वास दिला सकते हैं कि उन्हें वो चाहिए जो आप दे रही हैं तो वे अक्सर आपके लिए सेल क्लोज कर देंगे दो जाच करना की प्रमुख चिंताओं को कवर किया गया है बड़ी विक्री में उत्पाद और ग्रह की जरूतें दोनों अपेक्षकत जटिल होने के संभावना है नतीजतन कमिट्मेंट के बिंदू के रूप में ग्रह के मन में भ्रहम या संधे की छेत्र हो सकते हैं कम सफल सेलर इस संभावना को अंदेखा करते हुए आगे बढ़ते हैं और क्लोज करते हैं कि उनके ग्रहकों के पास अभी भी अनुत्तरित प्रश्ण हो सकते हैं इस तरह अक्सर उन्हें बेचना सिखाया जाता है अधिकांश सेल्स्ट्रेनिंग का एक्रम वास्तों में अनुशंशा करते हैं कि आप समापन का उप्योग, संधे या अनुत्तरित प्रश्णों को सथा पर लाने के साधन के रूप में करें लेकिन ये वो नहीं हैं जो सफल सेलर करते हैं हमने पाया कि सैलर अपने ग्रहाकों से कमिट्मेंट प्राप्त करने में सबसे प्रभावी थे वे हमेशा पहल करते थे और खरिदार से पूछते थे कि क्या कोई और बिंदू या चिंताएं हैं जिन्हें संबोधित करने के आवशकता है एक बड़ी बिक्री में कॉल के कई घंटे लग सकते हैं और विश्यों की एक विस्तित शंखला शामिल हो सकते हैं यह संभावना नहीं है कि ग्रहाक के पास चर्चा की गई हर चीज की स्पस्ट तस्वीर हो सफल चलर कमिट्मेंट पर जाने से पहले चर्चा के प्रमुख बिंदों को सारांग्षित करके धागे को एक सांथ खीचते हैं छोटी बिक्री में सारांग्ष का उप्योग आवशक नहीं हो सकता लेकिन एक बड़ी बिक्री में नीने लेने से ठीक पहले महत्रपून बिंदों को ध्यान में लाने के लिए लगबग हमेशा एक उप्योगी तरीका होगा इसलिए प्रमुख बिंदों को संचेब में पस्तुत करें विशेश रूप से लाब चार एक कमिट्मेंट का प्रस्ताव सेल पर कई पुस्तकें इंगित करती हैं कि सभी क्लोज करने के तरीकों में से सबसे सरल सिर्फ ओर्डर मांगना है नतीजितन वाक्यांश ओर्डर मांगना सेल्स ट्रेनिंग में एक आम बात है लेकिन हमारे अध्यन से पूछना वो नहीं है जो सफल सालर करते हैं सेल के अन्य सभी चर्णों में वियावार देनी की तुलना में पूछने वाला वियावार कहीं अधिक सफल होता है जैसा कि हम बात में देखेंगे लेकिन ये यहाँ है कमिट्मेंट के बिंदू पर कि सफल सेलर पूछते नहीं है वे बताते हैं एक सफल निशकर्ष पर कॉल लाने का सबसे सौभाविक और सबसे प्रभावी तरीका ग्राहक को एक उप्युप्त अगला कदम सुझाना है उधारन के लिए सेलर क्या कुछ और है जिसकी हमें आवश्यक्ता है खईदार नहीं मुझे लगता है कि हमने सब कुछ पर चर्चा की है सेलर हाँ हमने निश्यत रूप से देखा है कि नई परनाली आपके ओर्डर पर संसकरन को कैसे गती देगी और आपके वर्तमान की तुलना में इसका उपयोग करना कैसे सरल होगा हमने उस तरीके पर भी चर्चा की है जिससे ये आपको लागतों को कंट्रोल करने में मदद कर सकता है वास्ताव में बदलने से कुछ प्रभावशाली राप्रतित होते हैं पिशेश रूप से नई परनाली के रूप में उन विश्वस नियता समस्याओं से छुटकारा मिल जाएगा जो आपको चींतित कर रहे हैं खईदार हाँ जब आप से जोडते हैं तो हमारे लिए बनाने से बहुत अधिक मुल्य होता है सेलर तो मैं सुझाव दे सकता हूँ कि सबसे तारकिक अगला कदम आपके और आपके अकाउंटेंट के लिए होगा और इनमें से किसी एक सिस्टम को सेंचालन में देखें आप कैसे जानते हैं कि किस कमिटमेंट को प्रस्तावित करना है सीधे शब्दों में कहें सफल बिक्री लोगों द्वारा प्रस्तावित पतिबद्धिताओं की दो विशेश्टाएं है पहला पतिबद्धिता बिक्री को आगे बढ़ाती है पतिबद्धिता के परिणाम सुरूप बिक्री किसी तरह आगे बढ़ेगी पहला कमिट्मेंट सेल को आगे बढ़ाती है कमिट्मेंट के परिणाम सुरूप बिक्री किस तरह आगे बढ़ेगी दूसरा प्रस्ताविट कमिट्मेंट उच्चितम यथार्थवादी कमिट्मेंट है जो ग्राहक देने में सक्षम है सफल सैलर ग्राहकों को प्राप्त करने योग्य सीमाओं से परे कभी भी धक्का नहीं देते हैं मैंने एक प्राणे मित्र और मेरी सहीयोगी स्वीडिश सलहकार हंस स्टेने के लिए सेल क्लोज करने पर अंतिम शब्द सहे जाए ऐसे समय में जब मेरा शोध विवादास्पत था और आम तोर पर जादतर लोगों द्वारा सेल में खारिज कर दिया गया था हंस बहुत हलफुल थी उन्होंने मुझे कहा मैं कभी भी क्लोज करने में विश्वास नहीं करता क्योंकि मेरा उध्यश्य बिक्री को क्लोज करना नहीं है बलकि रिष्टे को खोलना है मैं इसे बहतर नहीं कह सकता था चैप्टर थी प्रमुख बिक्री में ग्राह की ज़रोते मैंने अध्य दो में सुझाव दिया था कि कॉल की कमिट्मेंट प्राप्त करने के चरण में सफलता इस बात पर निर्भर करती है कि पहले के चरणों को कितनी अच्छे तरह से समाला गया है हुथुवैट में हमारे अध्यन से पता चला है कि समग्र कॉल सफलता पर सबसे मजबूत प्रभाव वाला चरण जांच कर रहा है हमारे शोद में हमने लगातार पाया कि जो लोग जांच चरण के दोरान सबसे अधिक प्रभावी थे ने सबसे अधिक सेल करने वाले थे और खराब जांच कॉशन ने सेलर्स को कॉल के बाद के चरणों में कमजोर बना दिया मैंने हमेशे एक ड़गोख डेलाइट निकाला है जब हमारे दोरा सेल्स परसन के लिए चलाई गई एक करिक्रम के बाद उनके प्रबंदक हमें ऐसी बाते बताते हैं जैसे आपने वास्तों में फ्रेड के समापन को बढ़ावा देने के लिए बहुत अच्छा काम किया है या एन अब बहुत मजबूत है इसलिए आपने उसे कुछ डाइनामाइक तक्निके सिखाई होंगी वास्तों में हमने क्लोजिंग पर बहुत कम ध्यान दिया है ट्रेनिंग में हमारा उदेश्य लोगों को स्पिन प्रश्णों का उप्योग करके ग्रहाकों की जरूतों को विक्सित करने की तरीके सिखा कर निवेश के कॉशल में सुधार करना है जैसे जैसे विक्री आकार में बढ़ती है ग्रहकों की जरूरतें छोटी विक्री के तुल्ना में अलग तरीके से विक्सित होनी लगती है सबसे पहले मैं आपको एक उधारन देता हूँ कि बहुत कम विक्री में जरूरतें कैसे विक्सित होती है कुछ महीने पहले मैं अटलांटा में कनेक्टिंग फ्लाइट का इंतिजार कर रहा था जैसे ही मैं हवाई अड्डे के एक स्टोर में घूम रहा था मेरी नजर एक छोटे गैजट पर पड़ी ये स्क्रूड्राइवर्स और चाकू और रहसमे वस्तों को आसंभावित स्थानों से निकलने के लिए एक उपकरण के साथ उन मल्टी ब्लेड उपकरणों में से एक था ये एक छोटे से चमड़े की थैली में था और इसकी कीमत लगबक 15 डॉलर थी इसे देखने के कुछ सेकंड बाद ही मैं अपने बटूए की ओर बढ़ रहा था इस वाक्य को पढ़ने में आपको जितना समय लगता है उससे कहीं कम समय में मेरी जरूरत कुछ भी नहीं से खरीद के बिंदू तक विक्सित हो गई इसके विप्रीत पहली बार जब मैंने एक कम्प्यूटर सिस्टम खरीदा था तो हमारी जरूरतों के बारे में प्रारंबिक चर्चा और अंतिम निर्णे के बीच एक साल का समय था ये प्रमुक विक्री की प्रक्रती में है जिसकी आवशक्ता ततकाल नहीं है वे धीरे-धीरे और कभी-कभी दर्दिनाक रूप से विक्सित होते हैं जरूरतों के विकास की इस परक्रिया में मदद करने के लिए प्रमुक विक्री के लिए विशेश विक्रे कौशल के आवशक्ता होती है और ये कौशल कुछ का प्रतिनिद्धितों करते हैं सही योग से कुछ लेखकों ने आवशक्ता और आवशक्ता के बीच के अंतर का बड़ा नाटक किया है एक आवशक्ता वे कहते हैं एक उद्देश के आवशक्ता है आपको एक कार क्या वशक्ता है क्योंकि परिवहन का कोई अन्य रूप नहीं है जो आपको काम पर ले जाए दूसरी ओर चाहत एक ऐसी चीज है जिसमें व्यक्तिकत भावनात्मक अपील होती है आप एक रॉल्स रोईस चाहते हैं लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आपको इसकी जरूरत है हमने इस अंतर को अनुपयोगी पाया विशेश रूप से बड़ी विक्री में जब हम आवशक्ता शब्द का उलेख करते हैं तो हम शब्द का वियापक अर्थ में उप्योग करते हैं हमारी परिभाशा में खरीदार द्वारा व्यक्त की जाने वाली जरूरतें और चाहत दोनों शामिल है जरूरतें कैसे विक्सित होती हैं? एक संभावित खरीदार जो वास्तों में चीजों के तरीके से 100% संतुष्ट महसूस करता है उसे बदलने की कोई आवशक्ता महसूस नहीं होती है पहला संकीत क्या है? हम में से किसी में कि हमें जरूरत है किसान हमारी 100% संतुष्टी मौजूदा इस्ति 99.9% संतुष्टी बन जाती है अब हम वास्तों में ये नहीं कह सकते हैं कि हम जिस तरह से चीजें हैं उससे पूरी तरह संतुष्ट महसूस करते हैं तो आवशक्ता का पहला संकीत है थोड़ा सा आसंतोष्ट कुछ महीने पहले उधारन के लिए मैं इमानदार से कह सकता था कि मैं इस किताब को टाइप करने के लिए उप्योग किये जा रहे वर्ड प्रोसेसर से पूरी तरह संतुष्ट था मुझे कोई जलुवत नहीं थी और यदि आप वर्ड प्रोसेसर बेच रहे होते तो मैं एक व्यर्थ कॉल होता हाला कि इसे लिखते समय मैं कुछ छोटी खामियों के बारे में अधिक जागरुक हो गया हूँ ओटोमेटिक ग्रेमेटिकल एरर का उप्योग करना बोजिल है कुछ संपादन कार्य थोड़े जटिल है मेरा असंतोष बहुत बड़ा नहीं है लेकिन वो है मैं अभी भी एक नए वर्ड प्रोसेसर के लिए अच्छी संभावना नहीं हूँ लेकिन परिवर्तन के आपरिहारे बीच अंकुरित हो रहे है असंतोष मौजूद है और इसके बढ़ने की संभावना है आगे क्या होगा संभवता ये धीरे-धीरे मेरे लिए श्पष्ट हो जाएगा कि संभादन सीमाए एक वास्तविक बाधा है मैं महत्वपुन समस्याओं और कठिनाईयों को समझूँगा ना कि केवल एक मामूली आसंतोष को और इस मिंदू पर किसी के लिए नई मशीन में दिल्चस्पी लिना बहुत आसान हो जाएगा लेकिन समस्याओं के बारे में मेरी धानना भले ही समस्याओं गंभीर हो का मतलब यह नहीं है कि मैं खरिदारी करने के लिए तैयार हूँ आवशक्ता के विकास में अंतिन चरण समस्याओं को इच्छा का कारे करने की इरादे में अनुवादित करना है जब तक मैं बदलना नहीं चाहता तब तक मैं नया वर्ड प्रोसेसर नहीं खरिदूँगा और जब ऐसा होता है मैं खरिदने के लिए तैयार हूँ तो हम कह सकते हैं कि समाने रूप से जरूरत है मामूली खामियों के साथ शुरू करें श्पष्ट समस्याओं कठिनाईयों या आसंतोष में विक्सित होना अंत में इच्छाएं या कारे करने के इरादे बन जाते हैं छोटी बिक्री में जैसा कि हमने देखा हैं ये चरण लगबग तातकालिक हो सकते हैं बड़ी बिक्री में इस परक्रिया में महीनों या साल भी लग सकते हैं अंतर नहित और स्पष्ट आवशक्ताएं जैसे ही हमने हुत्वेट में ग्राहकों की जरूरतनों परशोत करना शुरू किया हमने चरणों की इस श्रिंखला को व्यक्त करने के लिए एक सडल तहिकी की तलाश की हमने आवशक्ताओं को दो प्रकारों में विभाजित करने का नहित आवशक्ताएं समस्याओं कठिनाईयों और आसंतोष के ग्राहक द्वारकतन विशिष्ट उधारण होंगे हमारी वर्तमान प्रणाली मैं अप वे दरों से नाखुश हूँ या हम अपनी मोजूदा परकिरिया की गती से संतुष्ट नहीं है श्पस्ट आवशक्ताएं चाहतों या एक च्छाओं के विशिष्ट ग्राहक कठन विशिष्ट उधारणों में हमें एक तेज परणाली के आवशक्ता हैं हम जो खोज रहे हैं वो एक अधिक विश्वश्ट निया मशीन है या मैं एक बैक अप छमता रखना चाहूंगा इस तरह हम जरूरतों की नियंतरता लेने उसे केवल दो वर्गों अंतर नहीत और श्पस्ट में सरल बनाने में शक्चम थी मुझे हमेशा ऐसे लोगों पशक होता है जो नई शब्दजाल की शर्तें पेश करते हैं यदि मैं इस अध्याय को पढ़ रहा होता तो मैं अपने आप से ऐसे पशन पूछता आवशक्ताओं को नहीत और श्पस्ट में भाजित करने का क्या मतलब है क्या ये सिर्फ एक आवशक्त जटिलता का परिचय नहीं देता है ये मुझे बेचने में कैसे मदद करेगा ये उचित पशन है और इसका एक महत्वपून उत्तर है हमारा शोद बताता है कि छोटी बिक्री में अंतर नहीत और श्पस्ट आवशक्ताओं के बीच अंतर सफलता के लिए महत्वपून नहीं है लेकिन बड़ी बिक्री में बहुत सफल और कम सफल सेलर के बीच मुख्य अंतर ये है कम सफल लोग इंप्लाइड और एक्स्प्लिसिट नीट्स के बीच अंतर नहीं करते है इसलिए वे उनके साथ ठीक उसी तरह वेवार करते है बहुत सफल लोग अक्सर ये महसूस किये बिना कि वे ऐसा कर रही है अंतर नहीं दावशक्ताओं का इलाज करते है श्पस्ट आवशक्ताओं की तुलना में बहुत अलग तरीका आईए कुछ शोध साक्ष देखें हमारे एक अध्यन में हमने 646 साधार्ण बिक्री को ट्रैक किया ये गिनते हुए कि ग्रहक ने कॉल के दोरान कितनी बार तक कर आवशक्ताओं बताई सफल कॉल्च में आसफल कॉल्च की तुलना में दो गुने से अधिक गर्भी तावशक्ताई थी इससे पता चलता है कि समान बिक्री में आप जितनी अधिक अंतर नहीं तावशक्ताओं को उजागर कर सकते हैं ये अफसाय प्राप्त करने का आपका अफसर उतना ही भैतर होगा इसकी पुष्टी एक अन्य अध्यन से होती है जो हमने एक बड़ी कारेल्य उत्पाद कंपनी के साथ किया था कंपनी को दो भागों में वभाजित किया गया था एक सरल नीम्न अन्त उत्पादों को बेचने वाला और दूसरा बड़ी विक्री से संबंदित नीम्न अन्त वाले उत्पादों को बेचने वाले प्रभाग में जब सैलर लोगों के एक समू को अधिक नहीं तावशक्ताओं को उजागर करने के लिए ट्रेन किया गया था तो इसकी विक्री कम हो गई थी आप रशिक्षित नियंतर्ज संभू की तुनला में 31% अधिक इसलिए ये कहना उचित है कि कम से कम छोटी विक्री में आप जितनी अधिक इंपलाइड नीट्स को उजागर कर सकते हैं आपकी सफलता की संभावना उतनी ही अधिक होगी लेकिन बड़ी विक्री का क्या? क्या वहां भी यही सच है? जैसे जैसे विक्री बड़ी होती जाती है नहींत आवशक्ताओं और सफलता के बीच संभन्ध कम होता जाता है हमारे एक अध्यन में हमने 1406 बड़ी विक्री का विश्टेशन किया जहां औसत अनुबंध आकार 27,000 डॉलर था हमने पाया कि छोटे विक्री के विप्रीत संख्या के बीच कोई संभन्ध नहीं था सैलर द्वारा उजागर की गई नहीत आवशक्ताओं और कॉल की सफलता मुझे लगा कि छोटी विक्री में सिग्नल खरीद रहे हैं लेकिन बड़ी विक्री में नहीं इसका अर्थ क्या है हमारी व्याक्या ये है कि बड़ी बिक्री में अंतर नहीत आवशक्ताओं की भारी मात्रा या ग्राहक समस्याएं जिन्हें आप छिपाते हैं कौल के पईणाम पर बहुत अधिक प्रभाव नहीं डालती है इसके बजाए नहीत आवशक्ताओं केवल एक प्रारंबिक बिंदु हैं कच्चा माल जो सफल सलर अपनी आवशक्ताओं विकास डंडीती के हिस्से के रूप में उप्योग करते हैं बड़ी बिक्री में जो मायने रखता है वो आपके द्वारा उजागर की गई नहीं तावशक्ताओं के संख्या नहीं हैं लेकिन आपके द्वारा उन्हें उजागर करने के बाद आप उनके साथ क्या करते हैं इसके एक उधारन के रूप में आफिस उतपात कमपनी के हाई एंड सेल्स डिविजन में हमने एक परिक्षं किया जिससे हम एक मिलान नियंतर समू के तुलना में 49 लोगों के विक्री को 37 परतिशत तक बढ़ाने में सक्षम हुए फिर भी उनके कम अंत वाले सहीयोगयों की विप्रीत इन विक्रिता लोगों की सफलता उनके द्वारा उजागर की गई नहीत आवाशक्ताओं की संखया से संबंदित नहीं थी नहीं दावशक्ताएं बड़ी बिक्री में सफलता के भविशवानी क्यों नहीं करती जब पॉकेट कैलकुलेटर पहली बार पीश किये गए थे उन्हें एक व्यापार्शो में बिक्री के लिए पेश किया गया था एक आविश्वस्निया प्रतिकिरिया थी बूद पर पंद्रा सो कैलकुलेटर लाने वाले निर्माता ने परतिक को बेच दिया था दो घंटे से भी कम समय में सैक्रों संभावित राकों को दूर करना पड़ा नया कैलकुलेटर इतना सफल क्यों था क्योंकि इसने बड़े डेस्क कैलकुलेटरों की भारी मात्रा और आसुविधा के साथ ततकाल आसंतोष पैदा किया दूशे शब्दों में इसने ततकाल इंपलाइड नीट उत्पन की लेकिन एक और समान रूप से बहत्वपून कारक था न्या कैलकुलेटर एक वास्तविक मूले सफलता का भी प्रतिनिधित्व करता है जो बोजिल जोडने वाली मशीनों की लागत के पांचवें हिस्से से कम है जिसे इसे बदलने के लिए डिजाइन किया गया था इसलिए वियापार्शों में आने वाले लोगों को खईदारी करने के लिए दोरा प्रोचान मिला उनके पास अंतरनीत जरूरतें थी और नए प्रतिस्थापन के लिए आस्चरजनेक रूप से कम लागत इन दो बिंदों को मिला दे और ये देखना आसान हो जाता है कि लोग खरीदने के लिए कतार में क्यों खड़े थे लेकिन क्या होता अगर नए कैलकुलेटर या अंतिक जोडने वाली मशिन की कीमत सिर्फ एक पांचवे के बजाए पांच गुना होते क्या आप भी खरीदारी के लिए उतनी ही भीर होती लगबग निश्यत रूप से नहीं कैलकुलेटर इतने आकरशक होने का कारण ये था कि वे इतने अच्छे मूले की पेशकर्श करते थे दूसरे शब्दों में उन्होंने खरीदारों को बहुत कम पैसे में बहुत सारी छमताएं दी खरीदारी करने का निन्य लेने वाली किसी भी व्यक्ति को दो विरोधी कारकों को संतुलित करना चाहिए इन कारकों में से एक समस्य की गंभीरता है जिसे खरीद हल करेगी, अन्य समाधान लागत है, क्यालकुलेटर के मामले में जैसा कि कई छोटी विक्री में होता है, क्योंकि लागत इतनी कम थी, खरीद के पक्ष में शेश राशी को टिप करने के लिए अपेच्छक्रत सतही जर के बारे में सोचने का एक तरीका मूले समीकरण के अवधारना है, साधान विक्री में किसी उत्पाद या सेवा की कीमत आमतोर पर कम होती है, नतीजतन समीकरण के दूसरे तरफ कथित जरुरतों का आकार इतना बड़ा नहीं होना चाहिए, अर्थात कैलकुलेटर खहितने जैसे छोटे निन्ने के मामले में खरीत को उचित ठहराने के लिए नहीत आवशक्ताएं काफी परियाब्द हो सकती हैं, लेकिन अगर कैलकुलेटर की कीमत कॉन्विन से ज़्यादा होती, तो खरीत को उचित ठहराने के लिए आवशक्ता को समान रूप से बढ़ा करना बस समस्याओं को उजागर करके या इंपलाइट नीट्स को पहचान कर, और ये यह भी बताता है कि क्यों प्रमुक बिक्री में आपको आवशक्ताओं को और विक्सित करना चाहिए, ताकि ये आपके समाधान की अतिरिक्त लागत को सही ठहराने के लिए बड़ा अधिक घं कहा, एक खराब निड़ने खईदार की नौकरी खो सकता है, मुल्य समीकरन के लागत पक्ष को जोडने के रूप में खईदार, अक्सर महतुपूं जोख्यमों और बाधाओं को मानता है, 1406 बड़ी बित्री के अधिन में जिसका मैंने पहले हवाला दिया था, हमने ये भी दर्ज किया कि ग्राहक ने कितनी बार स्पष्ट आवशक्त वगत की, जो आपको याद होगा कि एक इच्छा या इच्छा का एक विशिष्ट कतन है, जो सैलर के उत्पाद को संतुष्ट क स्पष्ट आवशक्ताएं दो गुनी अधिक थी, ये डेटा इस बात की पुष्टी करता है कि जैसे जैसे बिक्री बड़ी होती जाती है, स्पष्ट आवशक्ताओं को प्राप्त करना महत्वपून होता जाता है, ना कि केवल नहीत आवशक्ताओं को, इसलिए बड़ी बि बिक्री में नहीत आवशक्ताओं सफलता की भविशवानी करती है, लेकिन पेस्पश्ट आवशक्ताओं करती है, छोटी बिक्री में इम्फ्ट इधनेए को जार करती है, और फिर सामाधान प्रद्दान करती है, बहुत प्रभावी हो सकती है बड़ी बिक्री में अब ऐसा नहीं है बड़ी बिक्री के लिए एक जांच रणनीती निश्चित रूप से नहीं दावशक्ताओं को उजागर करके शुरू होनी चाहिए देकिन ये वहां नहीं रुख सकती बड़ी बिक्री में सफल पूछताच किसी भी चीज से अधिक इस बात पर निर्भर करती है कि गर्भित जरूतें कैसे विक्सित की जाती हैं उन्हें प्रश्णों द्वारा स्पष्ट जरूतों में कैसे बदला जाए प्रमुक बिक्री में सिग्नल खरीदना बिक्री में अधिकांश लोग संकेतों को खरीदने क कि आवधार्णा से परिचित हैं ग्राहक त्रॉत दिये गए बयान जो खरीदने या खरीदने के लिए तयार होने कर संकेट देते हैं अन्तरनीत आवशक्ताãy चोटी बिक्री के लिए खरीद्री के सटीक संकेत हैं ग्राहक जितनी गा किसी समच्या या कठिनाई से सहमत होता है बिक्री की संभावना उतनी ही अधिक होती है इसके विप्रीत स्पष्ट आवशक्ताएं खईदारी के संकेत हैं जो बड़ी बिक्री में सफल तक के भवी शवानी करते हैं हमने देखा है कि जैसे जैसे सहलर अधिक अनुभवी होते जाते हैं वे आमतोर पर स्पष्ट आवशक्ताओं को अधिक महत्व देते हैं क्योंकि कॉल कितनी सफल रही है ये तय करने में सिगनल खईबना कम अनुभवी लोग इंपलाइट नीट्स पर बहुत अधिक भार डालते हैं उधारन के लिए यहां दूर संचार उद्योग में एक अनुभव हीन सैलर है ध्यान दें कि बड़ी बिक्री के साख्ष के रूप में वो नहीत आवशक्ताओं पर कितना जोग देता है इंटर्विवर तो आप कहेंगे कि कॉल सफल रही सैलर हाँ मुझे ऐसा लगता है इंटर्विवर क्या ग्राहक ने ऐसा कुछ कहा था सिग्नल खरीदना रूप के लिए जिससे आपको लगा कि ये एक सफल कॉल थी सैलर हाँ उन्होंने सहमती व्यक्त की कि सुभा के दोरान उनकी छंता की समस्या थी इंटर्विवर और कुछ सैलर वो ट्रांस्मीशन की गुर्णवत्ता से खुश नहीं है इंटर्विवर और इन संकेतों के आधार पर आप कहेंगे कि ये एक सफल कॉल थी सैलर मुझे लगता है आखिरकार हम उन दोनों समस्याओं में उसकी मदद कर सकते हैं मुझे लगता है कि कुछ बिजनिस का अच्छा मौका है यहां सैलर कॉल को सफल मानता है क्योंकि ग्राहक ने दो समस्याओं उठाई हैं या नहीं तावर्शक्ता हैं लेकिन जैसा कि पहले चर्चा की गई थी एक बड़ी बिक्री में आपके सामने आने वाली समस्याओं की संख्या और क्या ग्राहक अंतता आपसे ख़री देगा के बीच कोई संबंध नहीं है इस मामले में सैलर को दो सप्था बाद ये जानकर आश्यर्य और निराशा हुई कि ग्राहक एक परतियोगी से बात कर रहा था जिसने कुछ महीने बाद बिजनिस को पूरी तरह से सफलता दिला दी इसके विप्रीत आये सुनते हैं कि कैसे एक ही बिक्री संगठन के एक बहुत ही सफल सेलर को सफलता कैसे मिली वो अपने छेतर के शीश पाँच कलाकारों में से एक है जिसमें चार सो से अधिक सेलर सामिल है इंटर्व्यूर क्या ये कॉल एक सफल कॉल थी सेलर बताना मुश्किल है मुझे कुछ समस्याइं मिली जिन्हें हम हल कर सकते थे येकिन जब तक मुझे वापस जाने और उन्हें और अधिक विक्सित करने का मौका नहीं मिला मैं इस बारे में निन्ने लेना पसंद करूँगा कि हम कहीं जा रहे हैं ये नहीं इंटर्व्यूर क्या इसका मतलब ये है कि आप उन समस्याओं को नहीं देखते जिन्हें आपने खरीज सिग्नल के रूप में उजागर किया था सेलर आप अर्थक्ष रूप से वे हैं मुझे लगता है आखिरकार आप तब तक कहीं नहीं पहुँचेंगे जब तक आपको कुछ ऐसी समस्याओं ना मिल जाएं जिनका आप सामना कर सकें तो कोई समस्याओं का मतलब कोई बिक्री नहीं है और ये एक तरह का नकारात्मक संकेत है ये सबसे खराब कॉल है नेकि मैं वास्तों में ये नहीं कहूंगा कि समस्याओं सकारात्मक खई संकेत इंटर्वियूर समाने तोर पर खरीदारी की कौन से संकेत है जो आपको एक सफल कॉल के बारे में बताते हैं सैलर यह तब होता है जब आप ग्रहक को कारेवाई के बारे में बात करते हुए सुनते हैं मैं एगले साल अपने डेटा नेटवर्क की मरम्मत करने जा रहा हूँ या इन तीन विशेष्थाओं वाली परणाली की तलाश कर रही है इंटर्व्यर आप अंतर नहीत और स्पष्ट आवशक्ताओं की बीच की अंतर के बारे में जानते हैं जैसे आप कह रहे हैं की स्पष्ट आवशक्ताओं एक बहतर इंप्लाइड नीट्स है सेलर हाँ आपके बद समस्याओं पर निर भर नहीं रह सकते आपके पास कुछ मजबूत होना चाहिए इसलिए मुझे लगता है कि बिक्री में बड़ा कोशल ग्राहक को समस्याओं को सुविकार करने के लिए प्रेडित नहीं करता है जिन लोगों को मैं कॉल करता हूँ उनमें से लगबख सभी को समस्या होती है लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वे खईद लेंगे वास्तवी कॉशल ये है कि आप उन समस्याओं को कैसे इतना बड़ा कर लेते हैं कि कारेवाई हो सके और जब ग्राहक कारेवाई के बारे में बात करना शुरू करता है तब मुझे खईदने के संकेत सुनाई देते हैं यहाँ अनुभावहीन व्यक्ति के विप्रीत सेलर समस्याओं या अन्तनीत आवशक्ताओं पर थोड़ा विश्वास करता है इसके बजाए उसका ध्यान उस पर है जिसे वह कारेवाई कहता है वो जो उधार्ण प्रस्तूत करती है वे हमारी शब्दावरी में है जिने हम शपष्ट आवशक्ताएं कहेंगे ये सेलर सबसे महत्यफून विक्री कौशर के रूप में जरूरतों की विकास पर जोड़ देता है मैंने अध्याई दो में सुझाव दिया था कि विकास शील आवशक्ताएं प्रश्णों का प्रमुख कारी है बड़ी विक्री के संदर्भ में अब हम इसे और अधिक सटीक रूप से व्यक्त कर सकते है बड़ी विक्री में प्रश्णों का उद्देश्य अंतनहीत आवशक्ताओं को कुछ आगर करना और उन्हें सपष्ट आवशक्ताओं में विक्सित करना है अगले अध्याय में मैं दिखाऊँगा कि स्पिन प्रश्णों का उप्योग करके ये कैसे किया जा सकता है अध्याय तीन ने निश्कष निकाला कि बिक्री गॉल में प्रश्णों का उद्देश्य अंतनहीत आवशक्ताओं को उजागर करना और उन्हें सपष्ट आवशक्ताओं में विक्सित करना है इस अध्याय में हम देखेंगे कि कैसे चार स्पिन प्रश्ण इस्थिती, समस्या, नहीं तार्थ और आवशक्ता आदाएगी पर तेक का उप्योग इस आवशक्ता विकास परक्रिया में मदद करने के लिए किया जा सकता है हत्वेट में हमारी शोद में हमने पाया कि बिक्री कॉल में बहुत जल्दी विशेश रूप से नए खातों या नए ग्रहाकों के साथ सैलर के प्रश्ण पहचानने योग पैटर्न का पालन करते हैं मान लीजे उधारन के लिए कि आप मुझे पहली बार कॉल कर रहे हैं आप क्या प्रश्ण पूछेंगे हो सकता है कि आप मेरे बारे में कुछ जालना चाहें इसलिए आप इस तरह के परशने पूछेंगे आपकी इस्थिती क्या है? आप यहाँ पर कितने समय से हैं? क्या आप खईदारी संबंदी नीन्ने लेते हैं? आप इस छेत्र में अपने उद्देशों के रूप में क्या देखते हैं? आप भी मेरे ब्यवसाय के बारे में कुछ जालना चाहेंगे? इसलिए आप पूछ सकते हैं आप किस प्रकार का ब्यवसाय चलाते हैं? यह बढ़ रहा है यह घट रहा है? आपकी वाशिक बिक्री क्या है? आप कितने लोगों को रोजगार देते हैं? आपको यह समझने के आवशकता होगी कि मेरा ब्यवसाय कैसे चल रहा था? इसलिए आप इस तरह के प्रश्न पूछ सकते हैं आप वर्तमान में किन उपकर्णों का उप्योग कर रहे हैं? इसे आपने कब से रखा है? क्या यह खरीदा या पट्टे पर है? कितने लोग इसका इस्तमाल करते हैं? इन सभी प्रश्नों में सामाने कारक क्या है? हर एक ग्रहा की मोजूदा इस्तिती के बारे में तत्य, सूचना और प्रश्ट भूमे डेटा इखटा करता है इसलिए हमने उन्हें स्परश्ट नाम दिया इस्तिती प्रश्न इस्तिती प्रश्न अधिकांश बिक्री कॉल्स का एक अनिवार्य हिस्सा है विशेश रूप से वे कॉल्स जो बिक्री चक्र की आरंभ में किये गए थे हमारे शोज से उनके बारे में क्या पता चला? स्थिती सम्बंदी प्रश्न सकारात्मक रूप से सफलता से सम्बंदित नहीं होते हैं सफल होने वाली कॉल्स में, विफल होने वाली कॉल्स की तुलना में, सैलर्स इस्तती संबंधी कम प्रशन पूछते हैं, अनुभख हीन सैलर्स अधिक स्तती संबंधी प्रशन पूछते हैं, सफल सैलर्स कम इस्तती संबंधी प्रशन पूछते हैं, वे जो भी पूछते हैं, यदि बहुत अधिक स्थति सम्वंति प्रश्ण पूछे जाते हैं तो खईदार जल्दी से ओब जाते हैं या अधीर हो जाते हैं। इन निशकर्षों की व्याख्या करना आसान हैं। अपने आप से पूछें कि स्थति प्रश्णों से किसे लाब होता हैं। खईदार को या सेलर को, स्पश्ट रूप से सेलर को। एक वियस्त ग्राहक आमतोर पर अपनी इस्ति के वीवरंड के बाद एक सेलर को वीवरंड देने से बहुत खुशी और प्रसनता प्राप्त नहीं करता है। और ये प्रोफेशनल खईदारों और क्रय एजंटों के लिए विशेश लूप से सच है। उन्हीं सवालों के जवाब देते रहे। मुझे विश्वास हो गया है कि नरक में एक विशेश स्थान दुष्ट विक्री करने वालों के लिए अरच्छी थे हैं जहां वे अनंत काल तक बैठे रहते हैं और उन्हीं अपने सुयम के इस्तिति प्रश्णों का उत्तर देने क के लिए मजबूर किया जाता है। क्योंकि स्थिति संबंदी प्रश्ण इतने निरापत लग रहे थी मैंने उन में से भौ सारी प्रश्ण पूछे दुर्भाग्य से उन दिनों मैं विक्री के महान सत्य पर नहीं पहुंचा था कि आप अपने ग्राकों को खरीदने में बोर नहीं कर सकते और इस्ति संबंदी प्रश्णों का दोश्ण यह है कि खरीदार के दिश्टिकों से वे उबाव होने की संभाव ना हैं। क्या इसका मतलब यह है कि आपको इस्ति संबंदी प्रश्ण नहीं पूछने चाहिए। नहीं आप उनके बिना नहीं बेच सकते। शोर से पता चलता है कि सफर लोग अनावश्यक इस्ति प्रश्ण नहीं पूछते हैं। रिकॉल से पहले अपना होमवग करते हैं और अच्छी प्रीकॉल प्लैनिंग के माद्यम से ऐसे कई तथ्य अन्वेश्ण प्रश्णों को समाप्त करते हैं जो खरीदार को बोर कर सकत हैं। जैसे जैसे सेलर अधिक अनुभवी होते जाते हैं उनका व्यावार बदलता जाता है। वे अब प्रश्ण भूमी की इस्ति की जानकारी खटी करने के लिए अधिकांश कॉल खर्च नहीं करते हैं। इसके बजाए उनके प्रश्ण एक अलग छेत्र में चले जाते है समस्या प्रश्ण अनुभवी सैलर से इस तरह की प्रश्ण पूछने की संभावना सबसे अधिक होती है। क्या आप अपने वर्तमान उपकरनों से संतुष्ट हैं। जिस तरह से आप इसे अभी संभाल नहीं हैं उसके क्या नुकसान हैं। क्या आपके वर्तमान सिस्टम के साथ पीक लोड को प्रोसेस करना मुश्किल नहीं है। क्या ये पुरानी मशीन आपको विश्वस नियता की समस्या देती है। इन सभी सवालों में कॉमन फैक्टर क्या है। प्रतेक व्यक्ति समस्याओं, कठिनाईयों या आसंतोशों की च प्रश्चित करता है। हमने उन्हें समस्यात्मक्प्रश्ण कहा और हमारे शोद ने पाया की इस्तिति समन्द्प्रश्णों की तुलना में समस्याओं वाले प्रश्ण बिक्री की सफलता से अधिकvable मजबूती से जुड़े होते हैं। चोटी बिक्री में लिंक equivalent होता है। समस्य वाले प्रश्णों बिक्री की सफलता से दिरहरता से जुड़े नहीं होते हैं। इस बात का कोई प्रमाण नहीं है कि अपने समस्य प्रश्णों को बढ़ा कर आप अपनी बिक्री प्रभाव शीलता बढ़ा सकते हैं। सेल्स परसं द्वारब पूछे गए इस्तती और समस्य प्रश्णों का अनुपात उनके अनुभव का एक कार्या है। अनुभवी लोग प्रॉब्रम क्वेशन का ज्यादा प्रो पार्ट पूछते हैं। आईए अधिक बारिकी से देखें कि इन निशकर्ष्णों का अर्थ क्या है। इसमें कोई आश्चरी की बात नहीं है कि समस्य समंद्धी प्रश्णों का ग्रहकों पर प्रस्थिती जन्य प्रश्णों की तोलना में अधिक सकारात्मत प्रभाव पड़ता है। यदि आप अपने ग्रहक की समस्य का समाधान नहीं कर सकते हैं तो बिक्री का कोई आधार नहीं है। लेकिन यदि आप उन समस्याओं को उजागर करते हैं जिनहीं आप हल कर सकते हैं तो आप संभावित रूप से खरीदार को कुछ उपयोगी चीज़ परदान कर रहे हैं। समस्याओं वाले प्रश्ण और अनुभव ये समझना भी आसान है कि अनुभवी लोग परिस्तिती संबंदी प्रश्ण कम और समस्यात्मत प्रश्ण अधिक क्यों पूछते हैं। मुझे याद है कि मेरे खुद के बेचने में ये कैसे हुआ था। शायद आपके पास भी ऐसी ही यादे हो। जब मैं युवा और अनुभव हीन था तो मेरी विशेष्ट बिक्री कॉल में उतने ही इस्तती संबंदी प्रश्ण होते थे जितने खईदार मुझसे पूछने देते थे। आमतोर पर अधिरिता के संकेतों के साथ जल्दी से पीछा किया जाता है तो मैं सवाल करना बंद कर देता हूँ और जो मुझे पेश करना है उसकी विशेष्टाओं के बारे में बात करना शुरू कर देता हूँ। यदि मेरी करियर में उस समय आपने मुझे खईदार की समस्याओं के बारे में पूछने के लिए कहा होता तो मैं इंट्रस्टेट नहीं होता। पानी फेल दिया और समस्याओं के बारे में पूछने लगा मेरे आश्चार्य करने के लिए नाराज होने के बजाए ग्रहकों ने बैठकर नोटिस लेना शुरू कर दिया मेरी कॉल में सुधार हुआ। जल्दी मैं समस्याओं के बारे में पूछने के लिए अधिक से अधिक कॉल करने लगा और इस्तिती के अंतहीन विवरण को कवर करने में कम समय लगा। जिन अनुभवी लोगों से मैंने बात की है, वे अपने स्वयम के, सेल के एक समान परिवर्थन को याद कर सकते हैं। ये सच है कि समस्याओं वाले प्रशन छोटी विक्री में सफलता से अधिक्रता से संबंदिद होते हैं। लेकिन फिर भी वे प्रभावी जांच का एक अनिवार्य हिस्सा होते हैं, कोकि बिक्री बड़ी हो जाती है। आखिरकार यदि आप हल करने के लिए किसी समस्य को उजागर नहीं कर सकते हैं, तो आपके पास व्यवसाइक संबंद के लिए कोई आधार नहीं है। प्रमुख बिक्री में, जैसा कि हम इस अध्याई में देखेंगे, अन्य अधिक शक्तिशाली प्रकार के प्रश्न हैं, लेकिन इस समस्य वाले प्रश्न हैं जो कच्चा माल परदान करते हैं, जिस पर शेष बिक्री का निर्मान किया जाएगा। एक कठिन प्रश्न बड़ी बिक्री की तुलना में, छोटी बिक्री में समस्य वाले प्रश्न इतने अधिक शक्तिशाली क्यों होने चाहिए। आए शोध शाक्ष देखें। तो उनकी बिक्री में उल्लेखनी अवर्दी हुई। हाला कि बड़ी बिक्री में समस्य वाले प्रश्न बहुत कम मजबूती से जुड़े होते हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि अंतर नहीत आवशक्ताएं जैसा कि हमने अध्याय तीन में देखा बड़ी बिक्री में सफल्तक की भविश्यवानी नहीं करती है। समस्य आत्मक्त प्रश्न का उद्देश्य अंतर नहीत आवशक्ताओं को उजागर करना है। इसलिए जदि नहीत आवशक्ताएं बड़ी बिक्री में सफल्तक की भविश्यवानी नहीं करती हैं। तो समस्य समंध्य प्रश्न नहीं होने चाहिए। एक दिल्चस्प अपुवाद हाला कि समस्य वाले प्रश्न आमतोर पर बड़ी बिक्री की तुनला में छोटी बिक्री में अधिक शक्तिशाली होते हैं। लेकिन एक दिल्चस्प अपुवाद हैं। मसाकी, इमाई, अध्यक्ष। Cambridge Corporation ने जापान में हमारे साथ कुछ पुर्योग किये। जबकि पश्ची में विक्रेताओं के लिए खरीदारों से समस्याओं के बारे में पूछना काफी सुईकार्य है। जापानी संस्कृति में ये इतना आसान नहीं है। यदि आप सुझाव देते हैं कि आपके कस्टमर्स पतिष्टित व्यक्ति को समस्याओं हैं तो हमेशा अपमांजनक होने का जोखिम होता है। इस सांस्कृति कंतर के कारण जापानी विक्रेता अपने प्रश्चमी समकप्षों की तुलना में बहुत कम समस्याओं वाले प्रश्ण पूछते हैं। लेकिन भले ही समस्याओं समन्दी प्रश्ण पूछना कठिन हो। क्या कोई सबूत है कि वे जापान में बिक्रे की सफलता से जुड़े हैं। फूजी जेरॉक्स के इंजीनरिंग उत्पाद पुरभाग के साथ काम करते हुए। इमाई ने पाया कि उन्हें पूछने में बाधाओं के बावजूद सफल कॉल में समस्याओं वाले प्रश्ण वास्तों में आधिक थे। जब सेल्स परसन की एक सम्हू को जांच कोशल में ट्रेंड किया गया जिसमें समस्या प्रष्णों सामिल थे तो अन्ट्रेंट नियंतन सम्हू की तुलना में इसकी बिक रिमी 74 परतीशत की वृद्धी हुई इस मामले में बड़ी बिक्री में समस्या वाले प्रश्णों को सफलता से शक्तिशाली रूप से जोड़ा गया था नहीं तार्थ प्रश्ण अधिकांश अनुभवी सैलर एक प्रमुक खाते के गरह के सामने रखे जाते हैं इस्तिथी और समस्या प्रश्ण पूछने का परयापत काम करने में सक्षम होते हैं दुर्भागे से यहीं पर दिकांश लोगों की जांच बड़ताल बंद हो जाती है छोटी बिक्री में आप बहुत सफल हो सकते हैं यदि आप समस्याओं को उजागर करते हैं और फिर परदर्शित करते हैं कि आप उन्हें हल कर सकते हैं इसलिए केवल इस्तिती और समस्या प्रश्णों पर आधारित बिक्री शाली बहुत परभावी हो सकती है हाला कि भले ही बहुत से लोग इस शाली का उप्योग बड़ी बिक्री में करते हैं ये बड़ी बिक्री में परभावी नहीं है इस छोटे से उधारन से स्पष्ट होना चाहिए कि क्यों सेलर इस्तिती प्रश्णों क्या आप एक्स मशीनों का उप्योग करते हैं बायर हाँ हमारे पास उनमें से तीन है सेलर समझ्या प्रश्ण और क्या वे आपके ओपरेटरों के लिए मुश्किल है बायर अंतरने दावशक्ता वे कठिन है लेकिन हमने सीखा है कि उनसे कैसे काम लेना है सेलर एक समाधान पेश करते हुए हम अपने नए इजी फ्लो सिस्टम के साथ आपके लिए उस परिचालन कठिनाई को हल कर सकते है बायर आपके सिस्टम की कीमत क्या है सेलर मूल परणानी लगबख एक लाख बीस अजार डॉलर और बायर आश्चरे चकित एक लाख बीस अजार डॉलर बस एक मशीन को उपयोग में आसान बनाने के लिए आप मजाग कर रहे हैं यहां क्या हुआ हैदार एक छोटी सी अंतरनीत आवशक्ता को मानता है यह बलकि कठिन है लेकिन निश्यत रूप से यह नहीं देखता कि समस्या एक लाख बीस अजार समाधान कर नियाय करती है मूले समीकरन के संदर्ब में समस्या इतनी बड़ी नहीं है कि इसे हल करने की उच्च लागत को संतुलित कर सके लेकिन क्या होगा अगर इजी फ्लो सिस्टम की कीमत एक लाख बीस अजार डॉलर के बजाए सिर्फ एक लिश्यत डॉलर हो क्या खईदार ने इतनी नियकारात्मक पर्तिकिरिया दी होगी शायद नहीं जबकी एक लाख बीस अजार डॉलर अपमानजनक है एक सो बीस डॉलर उपयोग में आसानी के लिए भुक्तान करने के लिए एक छोटी सी कीमत है तो अगर ये एक छोटी सी बिक्री थी अगर इजी फ्लो उत्पात की कीमत केवल 120 डॉलर थी तो केवल नहीं तावशक्ता को उजागर करना कि मौजूदा मशीनों को उप्योग करना कठीन था बिजनिस प्राप्त करने के लिए परियाप्त हो सकता था जैसा कि हमने अध्यायत दीन में देखा नहीं तावशक्ता हैं छोटी बिक्री में सफलता की प्रबल भविशवानी करती है बड़ी बिक्री में हाला कि इस पश्ट रूप से समस्याओं को उजागर करने और समाधान पीश करने के लिए परियाप्त नहीं है सैलर को क्या करना चाहिए था यहीं पर इंप्लिकेशन प्रश्ण सफलता के लिए बहुत भेतवों हो जाते हैं आईए देखें कि कैसे एक कुशल सैलर ने समाधान प्रस्थूत करने से पहले समस्या की गंभीरता को विक्सित करने के लिए नहीं थार्थ प्रश्णों का उप्योग किया होगा सैलर समस्या प्रश्ण और क्या वे आपके ओपरेटरों के लिए मुश्किल है बायर अन्तर नहीं तावशकता वे कठिन है लेकिन हमने सीखा है कि उनसे कैसे काम लेना है सैलर नहीं थार्थ प्रश्ण आप कहते हैं कि उनका उप्योग करना कठिन है इसका आपके आउटपूट पर क्या पभाव पढ़ता है बायर समस्या को छोटा मानते हुए बहुत कम क्योंकि हमने विशेश रूप से तीन लोगों को ट्रेन किया जो उनका उप्योग करना जानते हैं यदि आपके पास केवल तीन लोग हैं जो उप्योग कर सकते हैं क्या इससे काम में अर्चन नहीं आती बायर अभी भी समस्या को महत्वीहिन के रूप में देखते हुई नहीं ये केवल तब होता है जब एक ओपरेटर छोड़ देता है जब हम ट्रेन होने के लिए रिप्लेस्मेंट की प्रतिक्षा कर रहे होते हैं तो हमें परेशानी होती है सैलर नहीं थार्थ प्रश्न ऐसा लगता है कि इन मशीनों का उप्योग करने में कठिनाई आपके द्वारा ट्रेन्ट ओपरेटरों के साथ टर्न ओवर की समस्या का कारण बन सकती है क्या वो सही है बायर एक बड़ी समस्या को पहचानते हुई हाँ लोग निश्चेत रूप से मशीनों का उप्योग करना पसंद नहीं करते हैं और ओपरेटर आमतोर पर लंबे समय तक हमारे साथ नहीं रहते हैं सैलर नहीं धार्त प्रशन इस टर्न ओवर का क्या आर्थ है ट्रेनिंग कोस्ट बायर अधिक देखते हुई एक ओपरेटर को कुशल होने में कुछ महीने लगते हैं इसलिए शायद प्रतिक ओपेरा के लिए वेतन और लाब में 4000 डॉलर उसके उपर हम नए ओपरेटरों को उनके साथ हम्टन सैंत्र में आफ साइट ट्रेनिंग के माध्यम से रखने के लिए 500 डॉलर का बुक्तान करते हैं इसलिए याता खर्च के लिए शायद 1000 डॉलर जोड़ें आप जानते हैं हमारे त्वारा ट्रेन किये जाने वाले पते को ओपरेटर के लिए लगबख 5000 है और मुझे लगता है कि हमने इस साल कम से कम 5 को ट्रेन किया है तो ये 6 महीने से कम समय में ट्रेनिंग लागत में 25,000 डॉलर से अधिक है नहीं धारत प्रशन यदि आपने 6 महीने में 5 लोगों को ट्रेन किया है तो ऐसा लगता है कि आपके पास अभी भी पूरी तरह से सक्षम ओपरेटर नहीं थे इसे उत्पादम में कितना नुकसान हुआ है खरीदार जादा नहीं जब भी कोई अर्चन आती है तो हम अन्य ओपरेटरों को ओवर टाइम काम करने के लिए राजी करते हैं यह हमने काम को बाहर भीज दिया है सेलर नहीं थार्थ प्रशन क्या ओवर टाइम आपके लिए और अधिक लागत नहीं जोड़ता है खरीदार समस्य काफी गंबीर है हाँ हम समय के साथ समाने नोकरी की दर से धाई गुना अधिक भुकतान कर रहे हैं अत्रिक्त वेतन के साथ भी ओपरेटर अत्रिक्त गंटे काम करने के लिए बहुत इकचुक नहीं है मुझे यकीन है कि ये उन कारणों में से एक है जिससे हमें इतना अधिक टर्नोवर मिल रहा है सेलर नहीं थार्थ प्रशन मैं देख सकता हूँ कि कैसे काम को बाहर भीजने से आपकी लागत भी बढ़नी चाहिए लेकिन क्या वर्क आउट भीजने का केवल यही नहीं नहीं थार्थ है क्या काम की गुनवत्ता प्रभावित होती है खईदार यही वो है जिसके बारे में मैं सबसे ज़्यादा नाखुश हूँ मैं आंतरिक रूप से उत्पादित हर चीज की गुनवत्ता को कंट्रोल कर सकता हूँ लेकिन जब कुछ बाहर जाता है तो मैं अन्य लोगों की दया पर निर्भर होता हूँ सेलर नहीं थार्थ प्रश्न और संभवता बाहर काम भेजने के लिए मजबूर किया जाने भी आपको अन्य लोगों के वित्रन कायकरम की दया पर डालता है खईदार इसके बारे में बात मत करो मैंने किसी का पीछा करते हुए फोन पर सिर्फ तीन घंटे बिताए है सेलर संक्षेप में तो आपने जो कहा है क्योंकि आपकी एक्स मशीनों का उप्योग करना बहुत कटिन है आपने इस साल ट्रेनिंग लागतों में 25,000 डॉलर खज किये हैं और आपको महेंगा ओपरेटर टरन ओवर मिल रहा है आपके पास उत्पादन में अर्चने हैं और इसके परिणाम स्वरूप महेंगा ओवर टाइम होता है और आपको बाहर नोक्री भीजने के लिए मजबूर होना पड़ता है लेकिन नोक्रीयों को भाहर भीजना संतोष जनक नहीं है क्योंकि आप क्वालिटी खो रहे हैं और देर से डिलिवरी हो रही है खरीदार जब आप इसे इस तरह रखते हैं तो वे एक्स मशीने वास्तों में एक बहुत गंबीर समस्या प्यादा कर रही है क्रेता के मूले समीकरन पर सेलर का क्या प्रभाव पड़ा एक छोटी सी समस्या इतनी बड़ी हो गई और इतनी अधिक महंगी कि एक लाग बीस अजार डॉलर का समाधान अब अनुचित नहीं लगता है ये बड़ी बिक्री में नहीतार्थ प्रश्णों का केंद्य वो देश है वे एक समस्या लेते हैं जिसे खरीदार छोटा मानता है और इसे एक समस्या के रूप में तयार करता है जो कारेवाई को उचित ठहराने के लिए पर्याब्त है बेशक इंप्लिकेशन प्रश्णों छोटी बिक्री में भी काम कर सकते हैं कुछ महीने पहले मैं एक दोस्त से कारों के बारे में बात कर रहा था बातचीत इस तरह हुई दोस्त आपकी कार कैसी है? नील बहुत बुरा नहीं है ये थोड़ा पुरानी हो रही है लेकिन ये अब भी मुझे चारों और ले जाती है दोस्त तो फिर तुम नहीं कार के बारे में नहीं सोच रहे हो नील नहीं जो मेरे पास है उसके सांथ मैं थोड़ी तेर और जी सकता हूँ दोस्त नहीं तार्त प्रशन लेकिन आपकी कार कम से कम साथ साल पुरानी होनी चाहिए क्या इसका मतलब ये नहीं है कि आप व्यवसाइक उप्योग के लिए इस पर किसी तरह के मुल्यास का दावा नहीं कर सकते क्या इसका मतलब ये नहीं है कि आप ये अफसाइक उपयोग के लिए इस पर किसी तरह की depreciation का दावा नहीं कर सकते नील मुझे लगता है कि ये सच है मित्र नीतार्थ परश्ण तो आप टेक्स लाइट ओफ में हर साल कुछ हजार खो रहे है नील मैंने इस पर काम नहीं किया था मैंने नहीं सोचा था कि ये इतना अधिक होगा लेकिन आप सही हो दोस्त नीतार्थ परश्ण और क्या साथ साल पुरानी कार का मतलब ये नहीं है कि आपको घटिया मालेज मिल रही है नील ये सच है कि मैं हमेशा इसे भढ़ता हुआ परतीत होता हूँ हाँ इसने मुझे कभी अच्छा मालेज नहीं दिया और हाल ही में ये खराब होती दिख रही है मित्र नीतार्थ परश्ण और वो भी उच्च लागत के लिए इसके लागत बढ़ती जा रही है नील हाँ इसे चलाना महंगा है दोस्त नीतार्थ परश्ण और क्या इसकी उम्र भी बहुत मायने नहीं रखती अधिक तेल की खपत नील तुम ठीक कह रहे हो जब भी मैं इसे भरता हूँ तो मैं हर बार एक चोथाई तेल डाल रहा हूँ ये नॉर्मल से अधिक महंगा है दोस्त नीतार्थ परश्ण उम्र का आपकी काल के भरूसे मंद होने पर क्या असर परता है नील ये चिंता के बात है मेरे पास केवल कुछ ब्रेकडाउन है लेकिन ठीक है आप जानते हैं कि ये कैसा है हर बार जब मैं एक यातार शुरू करता हूँ तो मुझे आश्यरे होता है कि क्या मैं इसे ठीक करने जा रहा हूँ दोस्त अगर ये तूट जाता है तो क्या ऐसा गैरेज ढूड़ना बहुत मुश्किल नहीं होगा जो साथ साल पुरानी कार के लिए बचा हूँ नील मैं अब तक भागशाली रहा हूँ लेकिन ये एक अच्छे बात है मित्र क्या ये आपके लिए अटपटा नहीं होगा ये दियाब कहीं फस जाते हैं और पूर्जों को भेजने के लिए दो महीने का इंतिजार करना पड़ता है नील हाँ ये चिंता जनक सोच है मुझे आश्चारे होने लगा है कि क्या इसे बदलने का समय आ गया है एक नई मध्यमाकार की कार के संदर्ब में नीतार्त प्रश्ण किसी भी नेड्णे में अंतरनीत आवशक्ताओं की आकार का निर्मान करते हैं बहुत कम एक कॉल बिक्री में भी नीतार्त प्रश्ण सफलता का एक अच्छा भविशबकता है हाला कि जैसा कि हमने देखा है बिना नहितार्थ प्रश्णों के छोटी बिक्री में सफल होना संभव है। इस वज़ा से निन्नय आकाल छोटा होने पर कुछ लोग नहितार्थ प्रश्णों को अनवश्चक ओवरकिल मान सकते हैं। पेशेवर अक्षा जितना महसूस करते हैं उससे बहतर बेचते हैं। इस कारवारतलाप के बारे में एक और दिल्चस्प बात है। ये विक्री कौल नहीं थी। मेरा दोस्त बेचने के बारे में कुछ नहीं जानता। वो एक परामर्श इंजीनियर है जो बेचने के लिए कहने पर आतंक में भाग जाएगा। फिर भी यहां वो उन 99% लोगों की तुल्ना में मेरी ज़रुलोतों को विक्सित करने का बहतर काम कर रहा है। जिनका काम कार बेचना है। कई पेशेवर लोग विशेश रूप से वे जिनहें अपने काम के हिस्से के रूप में धेर सारे नैदानिक प्रशने पूछने पूछने पड़ते हैं। जल्दी और आसानी से उन्हें बेचने में मदद करने के लिए नही थार्थ प्रशनों का उप्योग करना सीख सकते हैं। उत्वेट में हमने कई पेशेवर और परामश संगठनों के लिए सेल्स ट्रेनिंग तयार की है। और हम लगातार आश्चर चकित हैं कि कैसे जिन लोगों को हम ट्रेन करते हैं उन्हें से बहुत से जो खुद को बेचने में आसमर्थे समझते हैं इन्ही थार्थ प्रशनों के साथ बहुत कुशल बन सकते हैं। हम वर्तमान में बड़ी आठ लेखा फर्मों में से एक की आउडिट भागिदारों के साथ काम कर रहे हैं। एक सफल विक्रेता के छवी से आगे कुछ भी नहीं हो सकता है। हम में से दिकांश के पास आउडिटर है। जैसा के पुराने कहावत है। बेटा अगर तुम अकाउंटेंट होने का उत्साह और दबाब नहीं चाहते तो आउडिटर बनो। हमारे द्वारा ट्रेंड किये गए कुछ लेका परिच्छक स्वयम के बारे में इस धार्ना को सांजा करते प्रतीत होते हैं। और यह जानकर चकित हैं कि वे अपनी सामान्य व्यावसाइक बाचीत के हिस्से के रूप में पूछे जाने वाले कई प्रश्न उन्हें बिक्री की भूमिका में सफल होने में भी मदद करेंगे। नहितार्ट प्रश्न कुछ परकार की भिक्री में विशेश रूप से शक्तिशाली होते हैं। जाहिर है, जैसा कि हम पहले ही देख चुके हैं नहीतात प्रश्ण की मुख्य शक्ती डौन्स बड़ी बिग्री में हैं, जहां गराहक के मन में समस्या का आकार बढ़ाना अवश्चक हैं। लेकिन नीर्णे निर्माताओं पर कॉल के सांथ ये उतना आसान नहीं होता है। परे अंतरनीत प्रभावों और परिणामों को देखने पर निर्पर करती है। आप कहा सकते हैं कि एक निर्णे निर्माता प्रभाव में डील करता है। ऐसे कई अफसर आए हैं जब हम एक कॉल के बाद निर्णे निर्माताओं से बात कर रहे थे। और उन्हें विक्रेता के बारे में अनुकूल टिपणी करते सुना जिन्होंने उनसे निर्थार्थ प्रशन पूछे उस वक्ति ने मेरी भाषा में बात की। नहीतार्थ निर्ने लेने वालों की भाषा होती है और यदि आप उनकी भाषा में बात कर सकते हैं तो आप उन्हें बहतर तरीके से प्रभावित करेंगे एक अधिक जिग्यासु शोध खोज ये है कि उच्च प्रद्योगी की विक्री में नहीतात प्रश्ण विशेशुप से शक्तिशाली है ये उन अजीव शोध निशकरशों में से एक है जिने मैं नहीं जानता कि कैसे समझाओं एक संभावित श्पष्टिकरण ये है कि पुरानी धीमी गती से चलने वाली तक्नीकों में ग्राहक कई सालों से समानुकपाद खईद रही होंगे और इसलिए पहले से ही नहीतार्तों को समझ रही है किसी तरह मुझे ये स्पष्टिकरण पूरी तरह से आश्वस्त नहीं लगता मेरे सही योगी जिन्होंने हाइटेक बाजारों में बड़े पैमाने पर काम किया है एक और व्याख्या पस्थोत करते हैं कई हाइटेक रहक वे सुझाव देते हैं जटिल और तेजी से बदलते हाइटेक मार्केट प्रेस के कारण सहजनों को बहुत जोकिम भरा मानते हैं इन परिस्तितियों में ग्रहकों को अपने मोजूदा और प्रवनों के साथ समस्य को बहुत गंभी रूप में देखना पड़ता है इससे पहले कि वे कुछ नया और अलग होने का जोकिम उठाने के लिए तयार महसूस करें मैंने ये भी सुना है कि ग्रहक हाइटेक सेहज परसन पर भरोसा नहीं करते हैं इसलिए वे किसी ऐसे व्यक्ति के साथ अधिक सहज महसूस करते हैं जो समय से पहले और अक्सर अनुचित समाधानों के साथ कोटता है जो पीछे हटता है और नहीरतात को समझने की कोशिश करता है इस स्पश्टिकरन के संभावना मजाक से मजबूत होती है पुरानी कारों को बेशने वाले लोगों और उच्च तकनिक बेशने वाले लोगों के बीच क्या अंतर है उत्तर पुरानी कार बेशने वाले लोग जानते हैं कि वे जूट बोल रही है एक संभावित नकारात्मक नहीतार्थ प्रश्ण कोई नहीं खोज नहीं है पूरे इतिहास में प्रभावी पीरक समस्याओं को उचाकर करते रहे हैं और उनके नहीं धारतों की खोच करके उन्हें बड़ा बनाते रहे हैं सुकरात ऐसा करने में माहिर थे प्लेटोनिक समबादों में से कोई भी और आप देखेंगे कि कैसे अब तक के सबसे महान प्रेरकों में से एक नहीं धारत परशनों का उपयोग करता है हाला कि सुकरात का मामला ये भी दर्शाता है कि उनकी विक्रेशक्ती के बावजूद नहीतार्थ प्रश्नों में एक कमजोरी है परिभाशा के अनुसार वे ग्रहकों को समस्याओं से अधिक आसहज करते हैं विक्रेता जो बहुत सारे नहीं धार्त पर्ष्न पूछते हैं वे अपने खरिदारों को नकारात्मक या उदास महसूस करा सकते हैं ऐसा नहीं है कि बहुत से विक्रेता अंत में हेमलोक पीने के लिए मजबूर हो जाते हैं लेकिन मुझे आश्चर्य है कि सुकरात के पूछताच विहवार ने उनके पतन में योगदान दिया या नहीं। चुंकि समस्याओं को भैतर बनाना इंप्लिकेशन प्रश्णों की ताकत और संभावित खत्रा दोनों है। क्या आपके ग्रहक को निराश करने के दंड को जोखिम में डाले बिना किसी समस्या को और अधिक गंबीर बनाने के लाब प्राप्त करने का कोई तरीका है। नहीं तार्थ प्रश्णों का उप्योग करते हैं ताकि इसे और अधिक गंबीर माना जाए। और फिर वे समाधान के मूल्या या उप्योगिता का निर्मान करने के लिए दूसरे प्रकार के प्रश्णों के और मुरते हैं। ये इस प्रकार दूसरे प्रकार के प्रश्ण का उप्योग समाधान के सकारात्मक तत्यों का निर्मान करने के लिए है, जो गुरहकों से किसी भी प्रतिकूल धाड़ना को रोकता है। हम इस सकारात्मक समाधान के इंदिर परश्णों को नीट प्योफ परश्ण कहते हैं। मूल रूप से वे किसी समस्या को हल करने की मूल्य या उपयोगिता के बारे में पूछते हैं। क्या आपके लिए इस समस्या का समाधान करना महत्वपून है। आपको ये समाधान इतना उप्योगी क्यों लगेगा? क्या कोई और तरीका है जिससे ये आपकी मदद कर सके? नीट पे ओफ प्रश्णों का मुनुविज्ञान क्या है? वे दो चीजे हासिल करते हैं। वे ग्रहक का ध्यान समस्य के बजाए समाधान पर केंदित करते हैं। ये एक सकारात्मक समस्य समाधान वातरवन बनाने मदद करता हैं। जहां समस्याओं और कठिनाईयों पर ही नहीं बलकि समाधान और कार्यों पर भी ध्यान दिया जाता है। वे ग्राहक से आपको लाब बतवाते हैं उधारन के लिए एक नीट प्योफ प्रश्ण जैसे आपको कैसे लगता है कि एक तेज मशीन आपकी मदद करेगी उत्तर मिल सकता है जैसे ये निश्चित रूप से उत्पादन बाधाओं को दूर करेगा और ये कुशल ओपरेटर समय का बहतर उप्योग भी करेगा आएए देखें कि इन उधेशों को बिकरी कॉल से निकालने के द्वारा कैसे प्राप्त किया जाता है जहां सैलर जिसका उत्पाद एक टेलिफोन सिस्टम है आवशक्ता अदाएगे प्रशनों का उप्योग कर रहा है सैलर नीट पे ओफ क्वेशन तो क्या आप इसमें दिल्चस्पी लेंगे लंबी दूरी की कॉल कंट्रोल करें खईदार ठीक है हाँ बिलकुल लेकिन मेरी समस्याओं में से केवल यही एक है सैलर नीट पे ओफ प्रशन मैं उन अन्य समस्याओं पर एक मिनट में विचार करना चाहता हूँ लेकिन पहले आप कहते हैं कि आप लंबी दूरी की कॉलिंग को कंट्रोल करना चाहेंगे यह आपके लिए क्यों महत्वपून है खईदार ठीक है अभी मुझे अपने नेट वर्क की लागत को कंट्रोल करने के लिए नियंतरक से बहुत अधिक दबाव मिल रहा है अगर मैं लंबी दूरी के शुल्क कम कर सकता हूँ तो यह निश्चेत रूप से मदद करेगा सेलर आवशक्ता अदाएगी प्रशन यदि आप लंबे समय तक पतिबंदित कर सकते हैं तो क्या इसे मदद मिलेगी खईदार ठीक है हाँ यह निश्चेत रूप से कुछ अत्यदिक लंबी दूरी के उप्योग को रोखेगा जो हम प्राप्त कर रहे हैं इसका दिकांश हिसा अनाधिकरत लंबी दूरी के उप्योग से आ रहा है सेलर क्या हम उन मुद्दों पर वापस जा सकते हैं जो आपने फोन सिस्टम प्रबंदन रिपोर्ट तयार करने के बारे में उठाए थे क्या मैं मान सकता हूँ कि आप वहाँ भी सुधार चाहते हैं खरीदार हाँ ये एक बड़ी मदद होगी सेलर नीट प्योग प्रश्न क्या ऐसा इसलिए है क्योंकि ये आपको टेलिफोन लागत ले खांकन के लिए एक भैतर तरीका ब्रदान करेगा खरीदार हाँ आप देखिए अगर हम कॉल करने वाले विभागों की पहचान कर सकते हैं तो हम उन्हें उनके टेलिफोन शुलक के लिए जवाब दे ठहरा सकते हैं सेलर नीट प्योग प्रश्न मैं देख रहा हूँ क्या कोई और तरीका है जिससे ये मदद कर सके खरीदार नहीं मुझे लगता है कि जवाब दे ही मुख्या चीज है सेलर नीट प्योग प्रश्न ठीक है ये निशेत रूप से महत्वपून है लेकिन क्या आपको नहीं लगता कि ये जानना भी महत्वपून हो सकता है कि इंकमिंग कॉल का उत्तर देने में कितना समय लगता है और परतेक एक्स्टेंशन के माद्यम से जाने वाली कॉल की कुल संका क्या है खरीदार ये वास्तों में उप्योगी हो सकता है सेलर अव्रशक्ता अदायगी प्रश्न लागत कार्णों से उप्योगी है या कुछ और बात खरीदार नहीं मैं लागत के बारे में नहीं सोच रहा था जहां ये वास्तों में हमारी मदद करेगा ग्राहक सेवा में सुधार करने में वह इस व्यवसाई में ये महत्रपून है क्या आप वहां हमारे मदद कर सकते हैं सेलर हां हम कर सकते हैं मुझे समझाएं कि हमारे उप्रण किस परकार मदद करेंगे इस उद्रण में नीट पे ओफ प्रश्न समस्याओं के बजाए समाधानों पर अधिक ध्यान केंदित करने में सफल रही हैं इससे भी अधिक महत्रपून ग्राहक विक्रेता को लाब देना शुरू करता है ये कहते हुए कि ग्राहक सेवा को बहतर बनाने में ये वास्तों में हमारी मदद कहां करेगा इसमें कोई आश्चरे की बात नहीं है कि हमारे शोध में पाया गया कि अधिक संख्या में नीट पे ओफ प्रश्णों वाले कॉल को ग्राहकों द्वारा इस रूप में रेट किया गया था सकारात्मक, रचनात्मक, मददकार आवशक्त्य आदाईगी प्रश्ण सकारात्मक प्रभाव पैदा करते हैं जो एक अच्छे संबंद को बनाए रखने पर निर्भड करते हैं जैसे कि मौजूदा ग्राहकों को बिक्री आवशक्त्य आदाईगी प्रश्ण कम करें एक साधारन बिक्री में आमतोर पर आपके उत्पात और उसके द्वारा हल की जाने वाले समस्य के बीच सीधा संबंद होता है किसी समाधान के लिए समस्य का ठीक ठीक मिलान करना संभव है इसलिए उधारन के लिए चिंतित व्यक्ति महत्यपून कंपनी के कागजात के लिए अगनी जोखिम एक समस्य हो सकती है जिसे अगनी रोदक फाइलिंग कैबिनेट की खईद से पूरी तरह से हल किया जा सकता है लेकिन जैसे जैसे बिक्री बड़ी होती जाती है समस्या और समाधान के बीच का तालमिल आम तोर पर कम सीधा होता जाता है बड़ी बिक्री में आने वाली समस्याओं के कई भाग हो सकते है और आपके द्वारा ग्राहक को दिये जाने वाला समाधान इन में से कुछ भागों से दूसरे के तुलना में बहतर तरीके से निपटेगा उधारन के लिए कम उत्पादक्तर जैसी समस्या दरजनों कारुकों के कारण हो सकती है जब आप अपना समाधान प्रस्तूत करते हैं तो आप जोखिम उठाते हैं कि ग्राहक उन छेत्रों पद्ध्यान केंदित करेगा जिन्हें आप हल नहीं करते हैं बलकि उन छेत्रों पद्ध्यान केंदित करेंगे जिन्हें आप हल करते हैं जब ऐसा होता है तो ग्रहक आपके पूरे समाधान को चुनोती दे सकता है जैसा कि इस उधारन से पता चलता है सेलर तो आपके मुक्य समस्या तक्नीकी परिक्षणों के लिए आपके द्वारा उपयोग की जाने वाले समगरी पर उच्छ आस्विकरती दर है हमारी नई सामगरी का उप्योग करना इतना आसान है कि आपके टेक्निशन्स की आसुईकर्ती दर लगबग 20% कम हो जाएगी खईदा आपती जताते हुई एक मिनट रुकिए ये केवल परिक्षन सामगरी नहीं है जो आसुईकर्त दर बनाती है प्रोसेसरत आपमान और डिवेलपर आक्सिकर्ण जैसे कई अन्यकारक है मुझे उप्योग में आसान समगरी के बारे में ये सब समान मत दो यहां क्या हो रहा है खईदार अपती उठा रहा है क्योंकि विक्रेता का समाधान एक जटल समस्या के केवल एक पहलू से समंदित है उतपाद के लिए दावा करके विक्रेता ने ग्राहक को इन में से कुछ अन्य पहलूँ को उठाने और उस बिंदू को आसुखार करने के लिए पेरीद किया बड़ी बिक्री में आप जिन समस्याओं को हल करने का प्रयास कर रही है वो लगबग हमेशा कई घटकों और कार्णों से बनी होगी इसलिए क्योंकि ये बहुत कम संभावना है कि आप एक सटीक समाधान प्रदान कर सकते हैं जो एक जटल समस्या के हर हिस्से को हल करता है ये इंगित करना आपके लिए खतरनाक हो सकता है कि आप समस्या को कितनी अच्छी तरह हल कर सकते हैं ऐसा करके आप ग्राहक को उन सभी हिस्सों को मुद्दा बनाने के लिए इन्वाइट करते हैं जिन्हें आप हल नहीं कर सकते हैं। क्या अधिक है परिश्कृत, व्यवसाय, ग्रहक शायद ही कभी आपके समाधान के सटीक होने के उम्मीद करते हैं। इसके बजाए वे जानना चाहते हैं कि आप किसी समस्या के सबसे महत्तुन तक्तों से उचित कीमत बनने पड़ सकते हैं। तो आप ग्रहक की सुईकृती कैसे प्राप्त कर सकते हैं। कि आपका समाधान सार्तक है। भले ही इस समस्या के हर हिस्से को हल कर सकता है। ये एक ऐसा छेत्र है जहां आप नीट प्योफ प्रश्णों का उप्योग कर सकते हैं। किसी को भी ये बताना पसंद नहीं है कि उसके विभाग ये वैवसाय के लिए क्या अच्छा है। विशेश रूप से किसे भारी व्यक्ति द्वारा। कस्टमर्स अधिक सकारात्मक प्र आपके समाधान से समस्या के कौन से तत्व हल हो सकते हैं। ये दिश्टी कौन आपत्तियों को कम करता है और आपके समाधान को अधिक स्वीकार्य बनाता है। जैसा कि अगला उधारन दिखाता है। परकिरिया नियंतर अधियोग में एक बहुती अनुभवी और सफल बिक्री मैनेजर को एक बार एक कम्पनी सम्मिलन में ये समझाने के लिए कहा गया था कि वो एक प्रमुख तेल कम्पनी को बहु मिलन डॉलर पर नाली बीचने में कैसे सफल हुआ। उन्होंने कहा वास्तों में बड़ी बिक्री के बारे में याद रखने वाली सबसे महत्वपून बात ये है कि आप बिक्री में केवल एक छोटा सा हिस्सा निभाते हैं। वास्तविक बिक्री खाते में तब चलती है जब आप वहां नहीं होते हैं। जब आप जिन लोगों को बेचते हैं पर वापस जाते हैं और दूसरों को समझाने की कोशिश करें। मुझे यकीन है कि वास्तविक्ता में मैं सफल हुआ क्योंकि मैंने ये सुनिश्चित करने में बहुत समय बिताया कि जिन लोगों से मैंने बात की थी पर जानते थे कि मेरे लिए कैसे बेचना है मैं एक नाटक के निदेशक की तरह था, मेरा काम डिहर्सल के दोरान था, मैं परदाशन के दोरान मंच पर नहीं था बिक्री में बहुत से लोग महान अभी करता बनना चाहते हैं मेरी सला है कि यदि आप वास्तों में बड़ी बिक्री करना चाहते हैं तो आपको ये महसूस करना होगा कि भले ही आप एक महान कलाकार हूँ आप सेल समय के एक अंश्च से अधिक समय तक मंच पर नहीं रहेंगे जब तक आप बाकी कलाकारों का पूर्वा भ्यास नहीं करेंगे शो फ्लॉप रहेगा प्रमुक खाता सेल में अनुभव रखने वाले अधिकांश लोग इस विशलेशन से सैमत होंगे ये इस पस्ट है कि जब आप आसपास नहीं होते हैं तो बहुत अधिक बिक्री होती है इसलिए आप अपने आंतरिक परियोजोकों को जितना बहतर तरीके से त्यार करेंगे उनके लिए खाते में दूसरों को राजी करना उतना ही आसान होगा समस्या ये है कि कैसे ग्राकों का पूर्वा अभ्यास करने का सबसे अच्छा तरीका क्या है ताकि वे आपके लिए प्रभावी रूप से बिक्री करें यहाँ एक खरिदार पर एक समाने कॉल से उद्धरन दिया गया है जो आश्वस्त होने पर बाद में आंतरिक रूप से बिक्री करेंगा सेलर और एक तरीका जिसने सिस्टम आपकी मदद करेंगा इन्वेंटरी कम करने में हाईदार अच्छा ऐसा कुछ है जो हमें करने के आवश्यक्ता है मैं कल वित्ध के वीपी से बात करूँगा खाईदार क्या लेखा पर इच्छा सेलर ये वस्तो सूची का दस्ता वेजिकरन करने और पुना प्राप्त करने का एक शक्तिशाली नया तरीका है खाईदार ठीक है मैं इसका उलेख करूँगा सेलर उन्हें बताएं कि हमने स्निच लिमिटिड में इन्वेंटरी की लागत में बारा प्रतिशत की कटोती की है खाईदार इस आटोमेटिक आडिट चीज के कारण सेलर हाँ और आपकी मौसमी चोटियों को नियंतित करके सेलर हाँ और आपकी सीजनल रिक्वार्मेंट को कंट्रोल करके हम यहाँ और भी बहतर कर सकते हैं खाईदार कल उनके लिए एक बुरा दिन हो सकता है पैटक डाउन टाउन संपत्ति के मुद्दे के बारे में है मैं देखता हूँ मैं क्या कर सकता हूँ यहाँ तक कि अगर यह खाईदार वित्य के वीपी से बात करता है तो बिक्री का एक टुकडा कितना प्रभावी होगा यह शायद विफल हो जाएगा क्योंकि खाईदार स्पष्ट रूप से उत्पाद को समझने के लिए पर्याप्त रूप से सक्षम नहीं है ऐसी आपर्याप्त समझ आसमाने नहीं है सेलर के लिए परिश्करत उत्पाद या सेवा बेचने के लिए आविशक सभी तकनीकी और अनुपर्योग ज्यान प्राप्त करना काफी कटिन है आप ग्राहक से यह उम्मीद नहीं कर सकते कि वो एक घंटे में कुछ ऐसा समझ जाएगा जिसे सीखने में आपको महीनों लग गए लेकिन अगर ग्राहक आपके उत्पाद को परभावी ढंक से बेचने के लिए परियाप्त रूप से आपके उत्पाद को समझने वाला नहीं है तो आपको क्या करना चाहिए एक आदर्श दुनिया में निश्यत रूप से आप ग्राहक को हर बैटक में अपने साथ ले जाने के लिए राजी करेंगे लेकिन वास्तिविक जीवन में ये वहवारिक नहीं है एक बात तो ये है कि ग्राहक आपको निर्देश देकर इस्तिती पर नियंतन खोने के लिए अनिक्चुक हो सकता है दूसरे के लिए आपके लिए किसी खाते के अंदर चलने वाली हर विक्री बाच्चीत में उपस्तित होना शारिरिक रूप से असंभव होगा एक जटिल खरीद में दरजनों वारतला आप हो सकते हैं जहां खाते में विभिन्य लोगों के बीच आपके उत्पात पर चाचा के जाती है यहां तकि अगर ग्राहक आपको अनुमती देता है तो भी आपको इन सभी चर्चावों में शामिल होने का समय नहीं मिल सकता है समर्तकों द्वारा किया जाएगा जब आप वहां नहीं होंगे यह हमें इस सवाल पर वापस लाता है कि आप ग्राहक को अपनी ओर से बेचने के लिए कैसे त्यार करते हैं जो एक अन्य छेत्र है जहां नीड प्योफ प्रश्णों का विशेश उप्योग होता है उधारन के लिए विक्रेता नीड प्योफ प्रश्णों का उप्योग इस तरह से करता है जिससे खरीदार को कॉल खत्म होने के बाद आंतरीक रूप से बीचने में मदद मिलेगी सेलर और एक तरीका है जिससे सिस्टम आपके मदद करेगा वो है इन्वेंटरी को कम करना खरीदार अच्छा ऐसा कुछ है जो हमें करने के अवश्चक्ता है मैं कल वित्त के वीपी से बाद करूँगा और मैं उनसे इस बारे में बाद करूँगा सेलर नीट प्योफ प्रश्ण आप कहते हैं कि ये कुछ ऐसा है जिसे आपको करने क्या वश्चक्ता है नीमने इन्वेंटरी स्थरों से आपको क्या लाब मिलेगा खरीदार स्पष्ट रूप से लागत में सेलर नीट प्योफ प्रश्ण क्या आपके वित्व वीपी के लिए लागत सबसे महतुपूर्ण लाब हुगा खरीदार हाँ है जरूरी नहीं जब तक मैं इसके बारे में सोचता हूँ तो कोई और हो सकता है जो अधिक जरूरी हो कल की बैठक में हम अपने डाउन टाउन वियर हाउसिंग की समिक्षा कर रही है हम एक महनी साइट का उप्योग कर रही है और हमारी वीपी इसे बंद करना चाहते है और यहाँ इन्वेंटरी की बात करनी चाहिए लेकिन हमारे पास इस स्थान पर भंदारन के लिए प्रयाप्त जगा नहीं है यदि आपका सिस्टम इस साइट पर इस तरों को केवल 5% कम कर सकता है तो हम डाउन टाउन बिल्लिंग को बंद कर सकते हैं यदि आपके पास ऐसा करने में हमारी मदद करने का कोई तरीका है तो मैं बैटक से पहले हमारे वीपी के साथ 15 मिनट बिताने की कोशिश करूँगा ध्यान दें कि इस उधारण में सेलर लाप का वर्णन करने के लिए खरीदार को प्राप्त करने के लिए नीट प्योग प्रश्णों का उप्योग करता है ऐसा करने में सेलर कई चीज़े हासिल करता है खरीदार का ध्यान अभी इस बात पर केंदित है कि समाधान कैसे मदद करेगा ना कि पहले कि ओधारन की तरह उत्पाद विवरन पर मैंने कहा है कि खरीदारों से ये उम्मीद नहीं की जा सकती है कि वे आपके उत्पाद के बारे में इतनी गहराई से जाने कि वो दूसरों को समझा सके लेकिन खाईदारों से अपनी समस्याओं और जरूरतों को समझने की उम्मीद किर जा सकती है आवरिशक अदायगी प्रश्न उस छेत्र पध्यान किंदित करते हैं जो खाईदार सबसे अच्छी तरह समझते हैं उनका अपना विवसायब और आपके द्वारप्रस्तावित समाधान से इसे कैसे मदद मिलेगी जब खाईदार खाते में दूसरों से बात करते हैं तो ये जरूरतों के छेत्र में होता है उत्पादों के छेत्र में नहीं कि वे सबसे अधिक आश्वस्त होंगी और आपको विक्री पर्यासों में सबसे अधिक योगदान देगी खाईदार विक्रियता को लाब बता रहा है ना किसके विप्रीथ यदि आप खाईदारों को अपने समाधान का मूले समझाने के लिए कह सकते हैं तो ये अच्छा अभ्यास है जब वे खाते में अन्य लोगों को वही स्पश्टिकरन देने आते हैं खाईदार को सक्रिया रूप से आपके लिए लाबों का वर्णन करने के लिए ये एक बहतर पूर्वा अभ्यास है जबकि खाईदार के लिए ये होगा कि आप समान लाबों का वर्णन करते समय निश्क्रिया रूप से सुने जब खाईदारों को लगता है कि उनके विचार समाधान का हिस्सा है तो वे आपके उत्पाद में विश्वास बढ़ाते हैं और इसके लिए उत्साह महसूस करते हैं जब आप चर्चा के दोरान उपस्तित नहीं होते हैं तो आपके लिए उत्पाद बेचने के लिए आवश्चक होन संचेप में नीट प्योफ प्रश्ण महतुपून हैं क्योंकि वे समाधानों पर ध्यान के इंदित करते हैं समस्याओं पर नहीं और वे ग्रहकों को आपको लाब बताते हैं बड़ी बिक्री में आवश्चक्त आदायगी प्रश्ण प्रिशेश रूप से शक्तिशालिक बिक्री उपकरण हैं क्योंकि वे आपके समाधान की स्वीकारिता भी बढ़ाते हैं समान रूप से महत्वपून बड़ी बिक्री में सफलता आपकी ओर से ग्रहकों द्वारा आंतरिक बिक्री पर निर्भर करती हैं और आवशक्ता अधायगी प्रश्ण दूसरों के सामने अपने समाधान प्रस्टूत करने के लिए ग्रहक का पूर्वाभ्यास करने के सर्वुत्तम तरीकों में से एक हैं इंप्लिकेशन और नीट प्रश्णों के बीच अंतर इंप्लिकेशन और नीट प्रश्णों के बीच अंतर इंप्लिकेशन और नीट प्रश्ण दोनों प्रश्ण अंतर नहींत आवशक्ताओं को स्पष्ट आवशक्ताओं में विक्सित करते हैं और क्योंकि उनका एक समान उग्देश्य होता है, इसलिए उन्हें ब्रहमित करना आसान होता है। विक्री कौल से इस संख्षिप्त उद्धरण में कौन सा है। ये तै करके जाचे कि आप उनके बीच के अंतर के बारे में इश्पष्ट हैं या नहीं। एक, सेलर, क्या आपकी वर्तमान परनाली की सुष्ट परकिरिया अन्य छेत्रों में अर्चने पैदा करती हैं। खरीदार, हाँ, जाजतर तैयारी के चरण में। दूसरा, सेलर, और तैयारी चरण एक ऐसा छेत्र हैं जिसे आप गती देना चाहते हैं। खरीदार, हाँ, अभी हम तैयारी में बहुत अधिक समय ले रहे हैं। तीसरा, सेलर, संभवता, समय का अर्थ अत्यदिक बड़ी हुई लागत है। खरीदार, दुर्भागे से ये सच है। चोथा, सेलर, और इस तरह के कम मार्जिन वाले व्यवसाय में आपकी प्रतिसपर्दी चमता पर इसका क्या प्रभाव पड़ता है। खरीदार, ये मदद नहीं करता है। पांच, सेलर, तो आप जो देखना चाहते हैं वो तैयारी में कमी होगी। राशन की लागत। क्या कोई और तरीका है जिससे ये आपकी मदद कर सकें। नहीतार्थ प्रशन उधारण एक, तीन और चार है। उधारण 2, 5 और 6 नीट पे ओफ प्रशन है। अगर आपको ये तैय करना मुश्किल हो गया है कि कौन सा था तो बहुत निराश्ट ना हूँ। पहले तो हुत्वेट टीम को भी ये मुश्किल लगा। हमारे शोद के शुरुवाती चर्णों में। हमें अक्सर ऐसे प्रशनों के उधारण मिलते हैं, जहां हम सुनिश्चित नहीं थे कि कौन सी शीर्णी सबसे उप्यूक्त है। हम इन उधारणों को कार्यलय में एक बड़े सफेद बोर्ड पर लिखेंगे। समय समय पर हम इन कठिन वर्गी करन समस्याओं पर चर्चा करने के लिए मिलेंगे। सीमा के मुद्दे तकनीकी शब्द हैं। ये शुनिश्चित करने के लिए कि हमारे बीच इस तरह के शोद के लिए आवश्यक मान की क्रत समझोता है। इन में से एक चर्चा के दोरान टीम के एक सदर सका आठ वर्षिय बेटा अपने पिता को काम से लेने के लिए कारले में आया। हम बोर्ड पर उधार्णों के लिए। हम बोर्ड पर उधार्णों के बारे में एक लंबी बहस के बीच में थे। इस बात से सहमत होने की कोशिश कर रहे थे कि कौन से नहीं थार्थ थे और कौन सी नीट प्योफ प्रश्ण थे बच्चे ने एक च्छन के लिए बोड को देखा और कहा वो वाला वो वाला और वो एक नहीतार्त प्रश्ण है और बाकि सबी नीट प्रश्ण है हमें अचम्बे में डाल दिया गया हम उसी निश्कर्स पर पहुंचेंगी लेकिन हमें ऐसा करने में आदे घंटे का समय लगा आप कैसे बता सकते हैं हमने पूछा आसान उन्होंने कहा नीट प्रश्ण हमेशा दुखद होते हैं नीट प्योफ प्रश्ण हमेशा खुश होते हैं वो सही है। वो तब से हमने इसे आठ साल के खोजकरता के नाम पर कुइंसकी का नियम कहा है। अधिक वयस के तरीके से कहें नहीतार्त, प्रश्न, समस्या के इंदित हैं। वे समस्या को और अधिक गंभीर बनाते हैं। और इसलिए वे उदास हैं। इसके विप्रीत नीट प्रश्न समाधान के इंदित होते हैं। वे हल करने की उप्योगिता या मूले के बारे में पूछते हैं। इसलिए वे खुश परतीत होते हैं। हमारे प्रमुख गरहकों के वरिष्ट मैनेजर को गलत प्रभाव पढ़ सकता हैं। यदिवे जानते हैं कि हम उनकी विक्री बलों को पहले उदास प्रश्न पूछने के लिए सिखा रही हैं। फिर सुखत प्रश्न पूछने के लिए। नतीजितन हमने कुईंस्की के नियम को कभी सार्वजनिक नहीं किया। लेकिन अगर आपको पिछले उदार्णों से परिशानी हो रही है तो कुईंस्की के नियम के उप्योग करके उन्हें दोबारा कोशिश करें। मुझे लगता है कि आप इस बार से सहमत होंगी। कि नहीं थात प्रश्न दूसरों की तुनला में आधिक दुखद है। खुले और बंद प्रश्नों पर वापस अध्याए एक क्यांत में प्रश्न और सफलता खंड में मैंने हुत्वेट टीम की खोच का वर्णन किया है कि पूछताच का पारंपरी खुला और बंद मोडल बड़ी बिक्री में प्रभावशीलता से सम्बंदित नहीं है। मुझे यकीन है कि खुले और बंद प्रश्नों के बीच समझदा दिखने वाले अंतर पर पले भड़े कई पाठकों को हमारे निश्करश्नों पर विश्वास करना कठिन लगा होगा। अब मैं आपको एक कहानी सुना सकता हूँ जो ये बताती है कि क्यों पुराना खुला और बंद भेद जितना लगता है उससे कम उप्योगी है। मैं एक बड़ी हाई टिकनोलोजी कंपनी में सेल्स मेनेजमेंट कोचिंग के पढ़ाई कर रहा था। इस अध्यन के भाग के रूप में मैंने विक्री के साथ यात्रा की और देखा कि वे कोचिंग पाठों को वियावार में कैसे लाते हैं। एक दिन मैं एक उत्साही लेकिन अनुभव हीन विक्रेता के साथ यात्रा कर रहा था। कॉल के दोरान मैंने रिकॉर्ड किया कि उसने कितनी बार विभिन प्रकार के स्पिन प्रश्नों का उप्यों किया। मेरे परिणाम हमारी पहली कॉल से एक साथ थे। इस्ति प्रश्न 35, समस्य प्रश्न 0, नहितात प्रश्न 0, आवश्यक्ता अदाईगी प्रश्न 0 जैसा कि हम जानते हैं, इस्ति सम्मन्दि प्रश्न सफलता से नकारात्मक रूप से सम्मन्दित हो सकते हैं। अब जितना अधिक पूछेंगे, कॉल के सफल होने की संभावना उतनी ही कम होगी। जाहिर है, जैसे जैसे कॉल आगे बढ़ी, हैदार पहले उप गया, फिर अधीर हो गया, और अंत में हमें जाने के लिए कहा। बाद में, जैसे ही हम लिफ्ट में सवार हुए, सेलर ने मुझसे सला मांगी। मैं इस कॉल के दोरान अधिक खुले पशने पूछने की कोशिश कर रहा था। उसने समझाया, क्या आपको लगता है कि मैं सफल हुआ, मुझे जवाब देने के लिए मजबूर किया गया था, कि जब तक वो किसी ऐसे चेतर के बारे में नहीं पूछती थी, जिसका ग्रहाग पर असर पड़ता था, जैसे समस्याएं और उनके नहीं थार्थ, शायद इसस कोई प्राक नहीं पड़ता कि उसके प्रश्ने खुले थे या बंद थे, दुखत सचाई ये है कि एक कॉल जो सिचुएशन क्वेशन से आगे नहीं जाती है, उसके सफल होने की सबसे अधिक संभावना नहीं है, मैं कलपना करता हूँ कि उसके जैसे हजारों सेलर्स हैं, ज कि एक प्रश्न की शक्ति ग्रहा के लिए मनोवग्यानिक रूप से महत्वपून छेतर के बारे में पूछ रही है या नहीं, चाहिए वो खुला हो या बंद। स्पष्ट की ओर, एक स्पष्ट प्रगती के माध्यम से आगे बढ़ती है, स्पिन प्रश्न सैलर के लिए एक रोड मैप परदान करते हैं, जब तक कि स्पष्ट आवशक्ताएं पूरी नहीं हो जाती हैं, और जितनी अधिक स्पष्ट आवशक्ताएं आप हैधारों से प् स्पष्ट समिक्षा करें और इसके उप्योग के बारे में कुछ अवलोकन करें, सबसे महत्रपून बात, किर्प्या स्पिन को एक अठोर सूत्र के रूप में ना देखें, बड़ी बिक्री में विफलता के लिए एक निश्चित सूत्र द्वारा बेचना एक निश्चित न संच्छेप में, पूछताज कौशल पर हमारे शोद से पता चलता है कि सफल सेलर नीमलिकित अनुकरम का उप्योग करते हैं पहला, प्रारंब में वे प्रश्ट भूमी के तत्यों को स्थापित करने के लिए स्तती संबंदी प्रश्ण पूछते हैं लेकिन वे बहुत अधिक नहीं पूछते, क्योंकि स्तती संबंदी प्रश्ण खईदार को बोर या परिशान कर सकते हैं दूसरा, इसके बाद वे समस्याओं, कठिनाईयों और आसंतोर्षों का पता लगाने के लिए सीग्रता से समस्या प्रश्णों की ओर बढ़ते हैं समस्या संबंधी प्रश्ण पूछ कर वे ग्राहक की नहित आवशक्ताओं को प्रकट करते हैं तीसरा, छोटी बिक्री में इस बिंदू पर समाधान की पेशक्ष करना उचित हो सकता है, लेकिन सफल बड़ी बिक्री में सैलर पीछे हड़ जाता है छोथा, फिर एक बार जब खईदार इस बाद से सहमत हो जाता है कि समस्या कारवाई को सही धैराने के लिए काफी गंबीर है तो सफल विक्रेता खईदार को समाधानों पर ध्यान केंदित करने और समाधान से होने वाले लाबों का वर्णन करने के लिए प्रोचाहित करने के लिए नीड प्योग प्रश्ण पूछते हैं संख्षेप में ये स्पिन मॉडल है बेशक ये हमेशा इस करम में काम नहीं करता है उधारन के लिए यदि कोई ग्राहक आपको एक स्पष्ट आवशक्ता बताकर कॉल करना शुरू करता है तो आप खईदार से बात करने के लिए सीधे नीड प्योफ क्वेशन पर जा सकते हैं कि आपके द्वारा परदान किये जाने वाले लाब इस आवशक्ता को पूरा करने में कैसे मदद कर सकते हैं या कभी-कभी जब आप किसी समस्या या उसके परभावों की खोज कर रहे होते हैं तो आपको अधिक फष्ट भूमी तथ्य देने के लिए इस्तिति संबंदी प् रूप से स्पिन अनुक्रम का पालन करती है मैं आपको अपने सबसे सफल पॉल्स में से एक के बारे में सोचने के इन्वाइट करता हूं क्या ये वियापक रूप से स्पिन मॉडल का पालन नहीं करता क्या आपने कस्टमर की स्थिति के बारे में कुछ पता लगाने से शुरुवात नहीं की तो संब्वता आपने परिस्थिति जन्य प्रश्णों के सांथ शुरुवात की लेकिन काफी जल्दी आप कस्टमर की समस्या की चर्चा में चले गई तुमने ये किस प्रकार किया समस्य प्रश्ण पूछ कर फिर यदि आप अपनी सबसे सफल कॉल्स के बारे में सोचते हैं तो आपको याद होगा कि जैसे ही कस्टमर ने बाद की समस्य बढ़ी और अधिक जरूरी लगने लगी ऐसा क्यों हुआ मुम्किन है क्योंकि आप implication question के साथ समस्य विक्सित कर रहे थे अंत में अपनी सबसे अच्छे कॉल में क्या आप कस्टमर को लाब बता रहे थे या क्या कस्टमर उचसाहित हो रहा था मेरी अधिकांश सफल बिकरी में ये कस्टमर रहा है जो लाब दे रहा था और मुझे यकीन है कि आपने अपनी सफल कॉल्स में भी यही किया है तो आप शायद पहले से ही अपनी सबसे प्रभावी बिकरी में स्पिन मॉडल का उप्योग कर रही है स्पिन नया और आप रत्याशित नहीं है इसकी ताकत एक सरल उस सटीक विवरन को एक जटिल परकिरिया में डालनी से आती है नतीजतन ये आपको ये देखने में मदद करता है कि आप क्या अच्छा कर रही है और आपको उन छेत्रों को इंगित करने में मदद करता है जहां आपको अधिक अभ्यास के अवशकता है स्पिन परश्णों का उप्योग कैसे करें स्पिन परश्णों को प्रभावी डंग से पूछने के लिए ये पहचान कर शुरू करें कि सेल्स कॉल में आपकी गूमी का समस्या समाधान करता की है कस्टमर की समस्याएं या अंतरनीत जरूरतें हर विक्री के केंदर में होती है सालों से मैंने इस सदल तद्य को स्पष्ट रूप से पहचान कर अपनी खुद की सेल्स में काफी मदद की है कॉल शुरू करने से पहले मैं खुद से ऊचता हूँ मैं इस कस्टमर के लिए कौन से समस्या हल कर सकता हूँ मैं उन समस्याओं के बारे में जितना स्पष्ट हो सकता हूँ चर्चा के दोरान प्रभावी प्रश्ण पूछना उतना ही आसान होगा अपनी कॉल कारिनीती और प्रश्णों की योजना बनाने में आपके मदद करने के लिए यहां एक सरत अतनीक दी गई है कॉल करने से पहले कम से कम तीन समभावित समस्याइं लिखी जो खरिदार के पास हो सकती है और जिन्हें आपके पोड़क्ट या सर्विसेज हल कर सकते हैं फिर वास्तविक समस्या परश्णों की कुछ उधारन लिखें जिनने आप पहचानी कई समभावित समस्याओं में से प्रतेक को उजागर करने के लिए कह सकते हैं प्रतेक कॉल से पहले समस्या वाले छेत्रों को सूची बद्द करना उप्योगी खोजने वाला मैं अकेला नहीं हूँ कोटक के केक विभाग के एक अनुभवी सैलर ने मुझे लिखा मैं 20 साल से ज़्यादा समय से सेल्स कर रहा हूँ और जब आपने प्रतेक यात्रा से पहले समस्या वाले छेत्रों की सूची बनाने का सुझाव दिया तो मुझे लगा कि प्रयास के लायक होने के लिए ये बहुत अच्छा विचार है लेकिन मैंने इसे आजमाया और ये मेरी सोच को स्पष्ट करने और सेल के शुलवाती चड़नों में मुझे सफलता पूर्वक गती देने का एक बहुत ही उप्योगी तरीका साबित हुआ कई अन्य लोगों ने इस सलन सुझाव को मदद कार पाया है इसे आजमाया इस तरह आप नहीत आवशकताओं को और अधिक तेजी से उजागर करेंगे और ये आपको अनावशक इस्तिती सम्मंद्ध प्रश्ण पूछने में बहुत अधिक समय खर्च करने से लोगने में भी मदद करेगा अधिकांश, सेलर, लोगों को स्तिती या समस्य सम्मंद्ध प्रश्णों के तुल्ला में नहीतार्थ प्रश्ण पूछना कठीन लगता है पौसत विक्री कॉल में हमने अध्यन किया पूछे गए प्रतेक 20 प्रश्णों में से किवल एक नहीतार्थ प्रश्ण था ऐसा लगता है कि भले ही इंप्लिकेशन प्रश्ण शक्तिशाली हो लेकिन लोगों को उनका उप्योग करने में कठीना ही होती है फिल भी इस बात के अच्छे प्रमाण हैं कि यदि आप अधिक नहीतार्थ प्रश्ण पूछते हैं तो आपकी कॉल अधिक सफल होगी नहीतार्थ प्रश्णों का अधिक बार और अधिक प्रभावी धंग से उप्योग करने में आपकी मदद करने के लिए हम कौन सी व्यवारिक सलह दी सकते हैं हमारे अनुभव से लोगों द्वारा इन में से कुछ महकून प्रश्ण पूछने का मुख्य कारण ये है कि वे उनकी पहले से योजना नहीं बनाती हैं इंप्लिकेशन प्रश्णों की योजना बनाने में आपकी मदद करने का एक आसान तरीका यहां दिया गया है योजना कैसे लागू करें प्रश्ण एक ग्राक को होने वाली संभावित समस्या को लिखी दो फिर अपने आप से पूछें कि ये समस्या किन सम्बंदिक कठिनाईयों का कारण बन सकती है और इनहें लिख ले इन कठिनाईयों को समस्या के नहीतार्थ के रूप में सोचें और विशेश रूप से उन नहीतार्थों की प्रती सतर्क रहें जो समस्या को मूर रूप से पतीत होने की तुल्ला में अधिक कंभीर होने का खुलासा करते हैं कॉल की योजना बनाने वाले एक सेलर ने एक समभावित समस्या के रूप में मुझूदा मशिन का उप्योग करना कठिन है की पहचान की है और फिर चार समबंदित कठिनाईयों के बारे में सोचा है जिनमें से एक ये है कि मशिन चलाने के लिए योग ये लोगों की कमी हो स प्रते कठिनाई के लिए उसमें दिये गए प्रश्णों को लिखें उधारन के लिए सेलर ने नोट किया कि योग्य लोगों की कमी वोटाइम लागत और भरती कठिनाईयों के बारे में नहीं तात प्रश्णों का सुझाव देती हैं यह एक बहुत ही आसान तरीका है लेकिन अच्छी तरह से काम करता है यहां तक की जिन सबसे चतो लोगों का हमने अधिन किया है उनके लिए नहीं तात प्रश्ण पूछना तब मुश्किल होता है जब तक कि उन्होंने पहले से इसकी योजना नहीं बनाई हो चाहे आप हमारी सरल विदी का उप्योग करें या अप जब तक आप अपने प्रश्णों की पहले से योजना नहीं बनाते आप पॉल के दोरान उनके बारे में नहीं सोचेंगे नीट प्योग प्रश्णों का प्रभावी धंग से उप्योग करना नीट प्योग प्रश्ण इतने सरल वो इतने शक्तिशाली है कि आप उनसे हर सेल् अधी भी मेरे लिए एक आश्यरे की बात है कि लगबक आधी कॉस में हमने अध्यन किया है कि सेलर्स ने किसी दियावश्चक्ता अधायगी प्रश्ण का उप्योग नहीं किया ऐसा लगता है कि implication question की तरहां लोगों को उनसे पूछना मुश्किल लगता है इससे डिबत्तर जब औसत सेलर नेट प्योग प्रश्ण का उप्योग करता है तो ये अक्सर कॉल में गलत बिंदू पर होता है तो आएए सबसे पहले देखते हैं कि नेट प्योग प्रश्ण कब नहीं पूछने चाहिए और फिर कॉल में सही समय पर उनसे पूछने के अपने कॉशल को कैसे बढ़ाया जाए कॉल के आरंब में नेट प्योग प्रश्णों से बचें कुछ लोग कस्टमर के समस्याओं के पहचान करने से पहले कॉल में बहुत जल्दी नेट प्योग प्रश्ण का उप्योग करने की गलती करते हैं एबट लेबोरेट्वीस की पॉल लेंडॉयर अपने एक सेस्परसन को नेट प्रश्ण के साथ कॉल खोलते वर देखने की कानी खहते हैं श्रीमान ग्राहक अगर मैं आपको कुछ दिल्चस्प दिखा सकता हूं तो क्या आप इंट्रस्ट लेंगे कम विचितर रूप में कॉल अक्सर ऐसे प्रश्णों के सांथ शुरू होती है जैसे यदि मैं आपको यहां प्रोड़क्टिविटी बढ़ाने का कोई तरीका दिखा सकता हूं तो क्या आप मेरी कंपनी को अपनी कॉंट्राक्ट की सूची में रखेंगे या क्या आप अपने खातू को तेजी से संसाधित करने में रुची रखते हैं ये नीट प्योफ प्रश्ण है लेकिन कॉल में इतने जल्दी पूछे जाने के संभावना है कि वे कस्टमर को डिफेंसिव बना सकते हैं तो और इस प्रकार इन इफेक्टिव हो सकते हैं जिन टॉप सैलर्स का हमने अध्यन किया उन्होंने नीट प्योफ प्रश्ण पूछने से पहले अपनी आवश्यक्ताओं का निर्मान किया मैं आपको यही करने की सला दूंगा नीट प्योफ प्रश्णों से बचे जहां आपके पास उत्तर नहीं है दुर्भागे से एक मात्र समय जब कम प्रभावी बिक्री करता अनिवारे रूप से कॉल में सबसे खराब संभव बिंदू पर नीट प्योफ प्रश्ण पूछेंगे यह उधाल ले कस्टमर मेरे पास एक ऐसी मशीन होनी चाहिए जो डबल साइट कॉपी करें सेलर जिसके पास दोनों तरफ कॉपी करनी की मशीन नहीं है आपको डबल साइट कॉपी की क्या जरूरत है कस्टमर क्योंकि इससे मेरे पेपर का खर्च कम हो जाएगा और साथ ही यदि हम डबल साइट कॉपी करने का एक और प्लस पॉइंट भी है इसका मतलब है कि हमें फाइलिंग के लिए बहुत जादा इस्थान की जरूरत नहीं है और ये बहुत इंपोर्टेंट है सेलर ने नीट प्रशन पूछा है आपको डबल साइट कॉपी की आवश्यक्ता क्यों है ये एक उत्रश्ट प्रश्ण होगा यदि सेलर आवश्यक्ता को पूरा करने में कीपेबल था क्योंकि ये कस्टमर डबल साइट कॉपी के लाभ़ों को स्पष्ट करने के लिए प्रोचसाहित करता है लेकिन इस seller के लिए जो केवल एक तरफ़ कॉपी की पेशकर्ष कर सकता है ये पूछने का सबसे खराब सवाल था नेट ग्योव प्रश्ण के परिणाम सुरूप कस्टमर की आवश्यक्ता मजबूत हो जाती है और seller इसे पूरा नहीं कर सकता क्योंकि seller के पास डबल साइट कॉपी करने की मशीन नहीं है हम इस एदिकांश समय समय पर इस जाल में फर्शाते है हम नीट ग्योव प्रश्ण उन ज़रुरतों के लिए पूछते हैं जिन्हीं हम पूरा नहीं कर सकते बजाए उन जरूरतों के लिए जिन्हीं हम पूरा कर सकते हैं मुझे यकीन है कि आपने परष्ट प्रश्ण पूछा है आप ऐसा क्यों करना चाहते हैं जब आपके कस्टमर्स में से एक में ऐसी छमता का अनुरोद किया है जो आप परदान नहीं कर सकते कस्टमर्स तब आपको प्रश्ण का उत्तर देते हुए आपको बताता है कि छमता क्यों महत्पूर्ण है और ऐसा करने की इसके आवश्यक्ता को मजबूत करता है नेट प्रश्ण पूछने का सबसे खराब बिंदू ये है कि जब ग्राहक ऐसे आवश्यक्ता को उठाता है जिसे आप पूरा नहीं कर सकते इसके विप्रीत सबसे अच्छा बिंदू वो है जब आप आवश्यक्ता को पूरा कर सकते है फिर भी विडम बना ये है कि ये तब होता है जब जादतर लोगों को नीड प्योग प्रश्न पूछने की संभावना कम लगती है यदि उप्रोप्त उधारण में सेलर के पास ऐसी मशीन थी जो डबल साइट कॉपीज की पेशकर्श कर सकती थी तो क्या आपको लगता है कि उसने नीड प्योग प्रश्न पूछा होगा शायद नहीं हमारे अध्योनों में हमने पाया कि जब कस्टमर्स ने ऐसे जरूरतें उठाई जिने सेलर पूरा कर सकता था तो सेलर की ओर से संभावित प्रतिकिरिया नीड प्योग प्रश्न पूछने की नहीं थी बलकि समाधानों के बारे में बात करना शुरू करने की थी प्रभावी नीड प्योफ प्रश्नों का प्यास करना नहीं था तो प्रश्नों के लिए सावधानी पूरवक योजने की आवशकता होती है आप उनके सांथ अपने कौशल में सुधार नहीं कर सकते जब तक की आप अधिक धहर्य और प्रयास निविश करने के लिए तयार ना हो साथ ही हमने देखा है कि लोगों ने नीड प्योफ प्रश्नों के साथ अपने कौशल में नाट के और रूप से व्रद्दि की है यहां एक सरल अभ्यास का उधारन दिया गया है जो आपको नीड प्योफ प्रश्नों का अभ्यास करने में मदद करता है एक अपनी मदद के लिए इसी मित्र या सहकर्मी की मदद ले आपके द्वारे चुने के व्यत्ति को बेचने के बारे में कुछ भी जाने के अवशक्ता नहीं है इस अभ्यास के लिए मेरा बेटा मेरा शिकार रहा है जो आपको लगता है कि दूसरे व्यत्ति के पास है उधारन के लिए आप एक नई कार एक छुटी नौकरी में बदलाओ या मेरे बेटे के मामले में एक वीडियो कैमरे के बारे में बात करना चुन सकते हैं चर्चा के तहट विशे के लाबों के बारे में बात करने वाले दूसर व्यक्ति को प्राप्त करने के लिए नीट पर प्रशन पूछें मेरे मामले में उधारण के लिए मैंने अपने बेटे से इस तरह की प्रशन पूछे आपको क्यों लगता है कि एक वीडियो कैमरा होना अच्छा होगा ये हमें क्या करने देगा जो हम अभी नहीं कर सकते हैं अगर हम एक कैमरा खईद लें तो क्या परिवार में कोई और खुश होगा जब आप इस अभ्यास को आजमाते हैं तो इसके बारे में दो बातों पर ध्यान दे एक वास्तविक जीवन की तरह ये आपके कस्टरमर में ध्यान देने योग्य उच्साहा पैदा करता है जीरोक्स के एक प्रमुख खाता विक्रेता ने एक बर मुझे बताया था कि उसने विशय के रूप में एक नई कार का उप्योग करते हुए एक दोस्त के साथ अभ्यास करने की कोशिश की एक हफ़ते बाद उसने वास्तव में एक नई कार करी दी उसे समझाते हुए कहा आपके सवालों ने वास्तों में मुझे विश्वास दिलाया कि मुझे ऐसा करना चाहिए इन सरल अभ्यास परदर्शनों में नीट प्योग प्रश्णों की शक्ती दिखाई देती है दो नियतात प्रश्णों के विप्रीत जो एक विशेश प्रहाग समस्य के लिए विशिष्ट होते हैं नीट प्योग प्रश्णों में वियापत्ता होती है इस अभ्यास में आपके द्वारा उप्योग के जाने वाले कई प्रश्ण वही हैं जिनका उप्योग आप वास्तवे कौल में कर सकते हैं कई सामान्य नीट प्रश्ण हैं जैसे की ये क्यों महत्वून है वो कैसे मदद करेगा क्या ये उप्योगी होगा अगर क्या कोई और तरीका है जिससे ये आपकी मदद कर सके इस अभ्यास जैसी सुरक्षे तिस्तितियों में पहले इनका अभ्यास करें फिर उन्हें वास्त्विक कॉल में आज माएं मुझे लगता है कि आप उनकी प्रभावशीलता से हैरान हो जाएंगे चप्टर फाइव प्रमुख बिकरी में लाब दीना सुविधाएं और लाब प्रदर्शित करने के क्लासिक तरीके सेल्स ट्रेनिंग और सेल्स पर उस्तकुन ये प्रदर्शिन चमता की तरीकों पर बहुत ध्यान दिया है 1920 के दशक से ये माना गया है कि कस्टमर्स को समाधान प्रस्टूत करने की कुछ तरीके अधिक प्रिरग है कोई भी व्यक्ति जो पिछले 60 सालों में सेल्स ट्रेनिंग का रेक्रम में जाता रहा है संभवता उसे दो तरीकों के रूप में शब्द सुविधाएं और लाब सिखाए गई हैं जिससे आप अपने प्रोड़क्ट्स ये सर्विसेज का वर्णन कर सकते हैं हम सभी इस आवधार्णा से इतने परेचित हैं कि समझाने के अवश्यक्तर नहीं लगती है कि सुविधाएं इसे प्रोड़क्ट के बारे में फैक्ट्स हैं और मोटिवेट नहीं करती जबकि लाब जो दिखाते हैं कि सुविधाएं ग्रहक की मदद कैसे कर सकती हैं अपनी छमताओं का वर्णन करने का एक अधिक शक्तिशाली तरीका है लेकिन हम कुछ आश्यर्य में थे लाब जिस तरह से आपको संभवताहा उनका उप्योग करना सिखाया गया है बड़ी बिकरी में इनिफेक्टिव है और ग्रहक से नकारात्मक परती के लिया पैदा करने के संभावना है और यहां तक कि एक लाब को परिवाशित करना जितना असान लगता है उससे कहीं ज़्यादा कटीन है अपने निशकर्षों पर पहले से नजर डाले आईए कुछ बुनियादी बातों की समिशा करके शुरुवात करें विशेष्टाएं सभी जानते हैं कि विशेष्टाएं क्या हैं वे आपके प्रोडक्ट्स और सर्विसेज के बारे में फैक्ट्स, डेटा या जानकारी हैं विशेष्टाएं जैसा कि प्रतेक लेखक ने 1920 के दर्शक्षित देखा है आप रुबोदक हैं क्योंकि वे तटस्त तथ्य देते हैं वे आपके बिक्री परस्तुती में ज्यादा मदद नहीं करते हैं दूसरी योड लेखकों की सहमती यह है कि वे आपको नुकसान भी नहीं पहुँचाते हैं हमारा शोद क्या दिखाता है 18,000 सेल्स कॉल्स में परियुक्त सोविधाओं की संख्या के विश्टेशन से हमने नीम लिखित पाया समगर रूप से आसफल कॉल्स में सोविधाओं का इस्तर थोड़ा अधिक होता है लेकिन हमारे लिए यह निसकर्ष निकालने के लिए यह अंतर काफी छोटा है कि पारंपरी ज्यान सही है विश्यिस्ताएं तठस्त हैं वे कॉल में मदद नहीं करते हैं लेकिन वे इसे ज़्यादा नुकसान भी नहीं पहुचाते हैं छोटी बिक्री में सोविधाओं के उपयोग और कॉल्स अफलता के बीच थोड़ा सा सकारात्मक संबंद होता है इसलिए सोविधाओं में उच्चतर कॉल्स के परिणाम सुरूप ओडर या एडवांस प्राप्त होने के संभावना थोड़ी अधिक होती है बड़ी बिक्री में ये रिष्टा सही नहीं है बड़ी बिक्री में शुरुवात में उपयोग के जाने पर सोविधाओं का नकारात्म प्रभाव पड़ता है कॉल और एक तर्ष्ट प्रभाव जब बाद में उपयोग किया जाता है उपयोग करता नेड़ने निर्माताओं की तुल्ला में सोविधाओं की प्रति अधिक सकारात्मक प्रतिकिल्या देते हैं ग्राहक कभी कभी सोविधाओं की भूट विचुतर करता है जब ऐसा होता है ग्राहक काफी उत्पाद वीवरण की मांग करता है और सोविधाओं के लिए सकारात्मक प्रतिकिरिया दे सकता है ये बिक्री चक्र इस चरण में हैं कि तक्नीके विशेशग्या सेश्टम विशलेशक और अन्य बिक्री समर्थन वाले लोगों का ग्राहक पर सकारात्मक प्रभाव पड़ता है हमने सोविधाओं के उप्योग और ग्राहकों की प्रतिकिरिया के प्रकार की बीच कुछ दिलचर्स को संबंद भी खोजे जिनके बारे में हम अगले अध्याई में और अधिक जानेंगे लेकिन आम तोर पर सोविधाओं पर हमारे काम निपुष्टी की कि लेखक पचास सालों से क्या कह रही है सोविधाओं कम शक्ति वाले कथन हैं जो आपको बेचने में बहुत कम मदद करते हैं सोविधाओं की तुल्ला में लाभू का उप्योग करना बहतर है हमारी समस्यें तब शुरू हुई जब हमने फायदों की चांज शुरू की जबकि हर कोई फीचर की परिभाशा पर सहमत है विक्री पर कोई भी दो लेकों के पास लाब की एक ही परिभाशा नहीं है यहां ऐसी कई परिभाशाएं दी गई हैं जिन्हें हमने हर विक्री पुष्टक और ट्रेनी कारेक्रम को पढ़ने में खर्च किये गए एक दयनिया महीने से उजागर किया हैं एक लाब दिखाता है कि कैसे एक सुविधा ग्रह की मदद कर सकती है एक लाब में खईदार के लिए लागत बचत होनी चाहिए एक लाब कोई भी कतन है जो एक आवशक्त को पूरा करता है एक लाब को खईदार की व्यक्तिकत एहम जरूरतों के लिए अपील करनी होती है ना कि संगटनात्मक या विभागय जरूरतों के लिए एक लाब कुछ ऐसा होना चाहिए जिसे आप पेश कर सकते हैं जो आपके 35 पर भी नहीं कर सकते एक लाब खईदारी का मकसद देता है कुछ परिभाशाएं विद्या तत्वों पर जोड़ देती हैं और कुछ व्यक्तिकत अपील पर ध्यान किंदित करती है अन्य किसी विशेष्ता के किसी दिविस्तार को सुईकार करते हैं जैसे यही समझना कि इसका उप्यूख कैसे किया जा सकता है मेरा व्यक्तिकत पसंदीदा हनीवल में एक सेल्स मैनेजर से था जिसने मुझे बताया एक लाब वो है जो आप किसे ग्राक से कहते हैं जो एक सुविधा से अधिक स्मार्ट है कौन सी परिभाषा सही है हम कैसे बता सकते हैं कि इन में से कौन सी परिभाषा दूसरों से बहतर है केवल एक व्याज परिक्षन है इन पतिद्वंदी परिभाषाओं में से सबसे अच्छी परिभाषा वो है जो ग्रात्मों पर सबसे सकारात्मक प्रभाव डालती है क्या इन में से कोई एक प्रकार का लाब है जो सफल कॉल में दूसरों के तुलना में अधिक बार होता है हमारी शोद टीम ने विक्ति कॉल्स को देखकर कि कितने बार विभिन प्रकार के बैनिफेट्स का उप्योग उन कॉल्स में किया गया जो सफल हुई और जो कॉल विफल हुई आदा दर्जन विभिन परिभाशाओं के इस प्राडंबिक प्रेक्षण के बाद हमने अपने प्रमुख शोद परेक्षण के लिए दो को चुना टाइप A लाब ये प्रकार दिखाता है कि किसे प्रोड़क्ट ये सर्विस का उप्यूग कैसे किया जा सकता है ये कस्टमर की मदद कैसे कर सकते है टाइप B लाब ये प्रकार दिखाता है कि कोई प्रोडक्ट या सेवा किसी से कैसे मिलती है कस्तमर द्वारा व्यत्त की गई स्पष्ट आवशक्ता हमने टाइप A परिभाशा को चुना क्योंकि ये बहतर सेल्स ट्रेनिंग का रेकरणों में उप्यों की जाने वाली सबसे आम परिभाशा थी इस पुस्तक के अधिकांश पाठकों को टाइप A बेनिफिट का उप्यों करना सिखाया जाएगा इसके विप्रीत टाइप B बेनिफिट हमारी अपनी परिभाशा थी हमने इसे बड़ी बिक्री में सैकणों बहुत परभावी सेल्स परसन को देखने और उनके द्वारा अपने कस्टमर्स को दिये गए कोड़क्ट विवन के परकार का विश्टेशन करने के बाद चुना पहली नजर में लाब की ये दो परिभाशाएं बहुत समान लगती हैं हालनकि ग्रहकों पर उनका प्रभाव नाटक्य रूप से भिन्न होता है इसलिए ये जाँचने योग्य है कि दोनों कैसे भिन्न है उधारन के लिए मान लीजिए कि मैं आपको एक कंप्यूटर सिस्टम बेच रहा हूँ और मैं कहता हूँ मुझे लगता है कि आप हमारी सुप्रोक्ष मसीन की तरहां 32-bit सिस्टम चाहते हैं क्योंकि यदि आप कभी भी ग्राइफिक्स का उप्योग करते हैं तो ये आपके लिए काफी फास्ट होगा क्या मैंने टाइप A ये टाइप B स्टेटमेंट बनाया है ये टाइप B नहीं हो सकता क्योंकि मैंने मान लिया है कि आप तेज ग्रैफिक्स चाहते हैं एक और उधार लीजिए आप मुझे बताएं कि आपकी वर्तमान मशीन में रिलाइबिल्टी की समस्या है मैं उतर देता हूँ चुंकि हमारी सुप्रोक्स मशीन हाई रिलाइबिल्टी घटकों की एक नई पीड़ी का उपयोग करती है यह आपकी वर्तमान रिलाइबिल्टी समस्या को हल कर सकती है यह किस प्रकार का कतन है इस बार आपने अवश्य ही आविशक्त व्यक्त की है आपने मुझे बताया है कि आपकी वर्तमान मशीन रिलाइबल नहीं है लेकिन क्या आपने इस पर्ष्ट आवशक्ता व्यक्त की है? नहीं, मुझे यह बताना कि आपकी वर्तमान मशीन में reliability की समस्या है, एक नहीत आवशक्ता है इसलिए मेरा बयान एक नहीत आवशक्ता को पूरा करता है एक बार फिर हमें इसे टाइप A benefit के रूप में वर्गिकत करना चाहिए ना कि टाइप B हमारे शोत परेक्षन में हमने पाया कि टाइप A लाब छोटी बिक्री में सफलता से काफी मजबूती से सम्मंदित है लेकिन बड़ी बिक्री में सफलता से थोड़ा ही सम्मंदित है इसके विपीत टाइप B लाब बिक्री के सभी आकारों में सफलता से मजबूती से सम्मंदित है मैं आपके बारे में नहीं जानता लेकिन व्यक्तिकत रूप से मुझे यह याद रखना कठीन लगता है कि जब भी किसी चीज को A या B लेबल किया जाता है तो वो कौन सी है मैं अकेला नहीं था जिसने टाइप A और टाइप B के लाबों को संदर्बित करने में ब्रहमित पाया इसलिए हमने जल्दी ही फैसला किया कि A और B की जगह पर अधिक वर्णात्मक नाम डालकर आगे की कठनाईउं से बचना बहतर होगा हमने टाइप A बेनिफिट को फायदा कहा और टाइप B बेनिफिट के लिए क्योंकि यह सफलता से मचबूती से सम्मंदित था हमने नाम बेनिफिट रखा इस परकार हमारे शोज से जो निकला वो तीन परकार के कठन है जिनका उपयोग आप छमता प्रदर्शित करने के लिए कर सकते हैं यह याद अक्रा महत्पून है कि यदि आप पिछले 20 सालों में सेर्स ट्रेनिंग से गुजरे हैं तो संभवता आपको बहुत से टाइप ए लाब या बी लाब का उपयोग करना सिखाया गया है बड़ी बिक्री की तुल्ला में सगल बिक्री में लाब अधिक शक्तिशाली है जो इस पुस्तक का विशय है लगबक निश्यत रूप से आप यहां उपयोग के जा रहे लाब की परिभाशा और अतीत में आपके द्वारा सीखी गई परिभाशाओं के बीच कुछ ब्रहम का नुबाव करेंगे अधिकांश सेलर जिनके सांथ मैंने काम किया है वे परिभाशाओं के बारे में नफरत करते हैं और मैं उन्हीं दोश नहीं देता लेकिन इस मामले में परिभाशाएं महतुपून हैं उधारण के लिए परिशिष्ट एमेवर्णित मोटोरोला कैनेडा उत्पादक्ता अधिन से पता चलता है कि लाब के बजाए बेनिफिट्स का उप्योग करने वाले बिक्री करताओं ने अपनी डॉलर की बिक्री की मात्रा में 27% की वृद्धी की हैं जब परिभाषा उन कत्रों को चुनने से प्राप्त होती है जिनका ग्रहकों पर सबसे अधिक प्रभाव पड़ता है तो हम कीवल शब्दों के साथ नहीं खेल रही हैं क्योंकि सोविधाओं और लाबों के पीच के अंतर इतने महत्कून हैं मैंने कहा है कि लाब विवन ये दिखाते हैं कि आपके प्रोटेट का उप्योग कैसे किया जा सकता है या कस्टमर की कैसे मदद कर सकता है बड़ी विक्री के तूलना में छोटी विक्री पर अधिक से कालात्मक प्रभाव पड़ता है क्यों ये अजीब लगता है कि बड़ी विक्री में प्रभाव इतना कम होना चाहिए सबसे संभावित उत्तर उन बिंदूँ पर वापस जाता है जो मैंने चैप्टर फूर में साधारन बिक्री के बारे में किये थी याद रखे कि हमने दिखाया है कि आप अंतरनीत आवशक्ताओं को उजागर करने और फिर समाधान पेश करने के लिए इस्तती और समस्या प्रष्णों का उप्योग करके छोटे बिक्री में कैसे बहुत सफल हो सकते हैं सो विधाओं और लाभों के संदर्बों में ये समाधान क्या होंगी तो लाभ नहीं हो सकते क्योंकि जैसा कि हमने देखा है आप किवल तभी लाभ प्राप्त कर सकते हैं जब आप कस्मर द्वारा व्यक्त की गई स्पष्ट आवशक्ताओं को संद्बोधित करते हैं इस मामले में अंतरनीत आवशक्ताओं के लिए समाधान पीश किये जाते हैं इसलिए उन्हें या तो विशेष्टाएं या लाभ होना चाहिए हमने देखा है कि अंतरनीत आवशक्ताओं के समाधान की पीश कर्ष बड़ी बिक्री में प्रभावी नहीं है इसलिए सोविधाओं और लाभूं का यूख यूख जो एक छोटी बिक्री में पूरी तहां से अच्छी तहां से काम कर सकता है यह प्रभावी होनी की संभाव ना है क्योंकि बिक्री बड़ी हो जाती है यह बताता है कि हमारे शोध में यह क्यों पाया गया है कि बड़ी बिक्री में लाभ अधिक शक्तिशाली होते है लेकिन इसपश्त आवशख्तप प्राब्त करनी के लिए आपको सामानिय रूप से पहले इसे इंप्लिकेशन को नीट प्योब परष्नों को उप्योग करके एक नीट आवशख्ता से विक्सित करना होगा लाबों का उप्योग करना जैसा कि हम उन्हें परिभाशित करते हैं जिस तरह से आप जरूरतों को विक्सित करते हैं उससे तलाक नहीं लिया जा सकता जब मेरे सहकर्मी और मैं खुद्वैक में ट्रेनिंग कारेकर्म चलाते हैं तो हमसे अक्सर अधिक लाबों का उप्यों करने के बारे में सलह मांगी जाती है हमारा उत्तर सरल है सपर्ष्ट आवश्चताओं को विक्सित करने का अच्छा काम करें उलाब लगबग उनके देखबाल करें यदि आप अपने ग्रहाकों से कह सकते हैं मुझे ये चाहिए तो हम इसे आपको दे सकते हैं का उत्तर देकर लाब राप्त करना मुश्किल नहीं है लाब और कॉल सफलता हमारे सुरुवाती अध्यों में से एक जिसने लाबों की शक्ति की पुष्टी की पूरे यूरोप में कई उच्छ प्रद्योग्यों की कंपनियों में किया गया था हमने प्रते कॉल के परिणाम के साथ पांच हजार कॉल में लाब के इस्तर के तुनला की हमने पाया कि लाब ओरर और अड़वांसिस की ओड ले जाने वाली कॉल में काफी अधिक थे लमे समय तक बिक्री चक्र में विशेष्टाएं और लाब हमारे शोद से एक जिग्यासू निश्करशी ये था कि कस्टमर पर सुविधाओं और लाभूं का प्रभाव विक्री चक्र के दोरान समान नहीं होता है हम दुनिया की अग्रणी बिजनिस मशिन कंपनियों में से एक के साथ काम कर रहे थे और हमारी जाच के हिस्से में प्रभावों को मापना शामिल था इस अंगठन में ओसत विक्रे चक्र 7.8 कॉल लंबा था होतवेट के साथ काम करने वाले कंपनी के शोद करता चक्र में अलग-अलग बिंदों पर विक्री करने वालों के साथ गए उन्होंने उस आवर्ति का अवलोकन किया जिसके साथ प्रतेक सैलर ने सोविधाओं और लाभों का उप्योग किया और फिर प्रतेक कॉल के परिणाम के साथ इस डेटा के तुनला की दूसरी ओर जब भी उनका उप्योग किया गया तो लाभ का कुछ प्रभाव पढ़ा लाभ का वियवार आसमान्य था हमने पाया कि चक्र के शुलुवात में विशेशूप से पहली कॉल के दोरान सफलता को कॉल करने के लिए एडवांटेज का मामूली अच्छा सांखी के संबंद था ये कहने का एक ओर तरीका है कि पहली कॉल के दोरान एडवांटेज का कस्टमर पर सकारात्मक प्रभाव पढ़ा सेलर्स ने बहुत अधिक उप्योग किया हाला कि जैसे जैसे चक्र आगे बढ़ा लाभ का कस्टमर पर घटता प्रभाव पढ़ा जब तक कि चक्र का अंत नहीं आ गया विसोविधाओं से अधिक शक्तिशाली नहीं थी इमानदार होने के लिए मुझे यकीम नहीं है कि लाब वेर से चक्र की शुरुवात में अधिक प्रभावी क्यों है ये उन निसकरशों में से एक हैं जिसके बारे में हुथवैट की कोस्टी अभी भी भी भहस करती है जब भी हम एक सांथ मिलते हैं समभवता इसका कारण ये हो सकता है कि पहले मुलाकात में कस्टमर ज़रूरतों पर चर्चा करने के बज़ाए प्रोड़क के बारे में सुनने के अपेक्षा करता है मुझे यकीन है कि आपने अक्सर उन कस्टमर से पहली मुलाकात की होगी जो अब मुझे अपने प्रोड़क के बारे में कुछ बताएं कहकर कॉल करना शुरू करते हैं मेरे पास निश्चेत रूप से ऐसे ग्राग हैं जो ज़रूरतों पर चर्चा नहीं करना चाते हैं जब तक कि वे इस बारे में अधिक नहीं जानते कि मुझे क्या दिखाया जा रहा है एक और संभावना ये है कि कई सैलर जो एडवांटेज के साथ शुरूवात में कूथते हैं ऐसा इसलिए करते हैं तो उकी वे वास्तों में अपने प्रोड़क्ट को लेकर पुच्साहित हैं वे समादान के बारे में बात करना शुरू करने के लिए इंतजार नहीं कर सकते अलपवदी में उनका उत्साह उन्हें साथ ले जाता है कम से कम उस बिंदु तक जहां कर्ष्टमर विक्री चक्र में एक और कदम आगे बढ़ने के लिए सहमत होता है एक तीसी समभावना ये है कि लाब जैसे कि हमने पहले देखा है कॉल के बाद बहुत जल्दी भूल जाते हैं नतीजतन उनका प्रभाव अस्थाई है इसके विप्रित कॉल के बीच लाब का प्रभाव जारी रहता है क्योंकि स्पस्ट आवशक्ताओं के लिए उनका लिंक ग्राकों को उन्हें याद रखने में मदद करता है जो भी कारण हो मुझे यकीन है कि आपने अपने कंपनी में इस घटना के मामले को कारेवाई में देखा होगा एक विशिष्ट उधारन धक्का देने वाला अकरामक व्यक्ति है जो कस्टमर की जरुरतों को पूरा करने के तुलना में प्रोडक्ट बेचने में अधिक रूची रखता है इस तरह का व्यक्ति अकसर सेल की शुरुवाती चर्णों में बहुत सफल होता है मुझे यकीन है कि आपने उन कहानियों को सुना होगा जैसे कि मेरे पास है ये लोग बताते हैं कि कैसे उन्होंने अभी अभी एक नए कस्टमर के साथ पहली मुलाकात की और इस कस्टमर को जिस तरह से उन्होंने प्रोड़क्ट पीश किया और दिखाया कि ये कैसे हुआ कस्टमर की सभी समस्याओं का समाधान कर सकते हैं लेकिन इन में से कितनी प्रोमिसिंग शुरुवात औरस में बदलती है आपकी अपेक्छा से कम और एक बहुती संभावित कारण ये है कि सैलर की उच्च लाब वाली शैली ने चकर की शुरुवात में मदद की है लेकिन जैसे जैसे सेल आगे बढ़ती है भाव खत्म हो जाती है लेकिन स्पश्टी करण जो भी हो शोध हमें एक सरल लेकिन महतफून संदेश दे रहा है नए प्रोड़क्ट बेचना चमता पदर्शित करने का एक छेतर है जिसे आम तोर पर अनुभवी सैलर द्वारा भी बुरी तरह से कंट्रोल किया जाता है ये अधिकांश संगटनों की सफलता के लिए महतफून छेतर होता है और ये वरिश प्रबंधन के लिए बारा मासे हताशा और निराशा का स्रोत है मैं जिस छेतर की बात कर रहा हूँ वो नए उत्पाद लौंच है बार-बार मेरे हुद्वैट सही योग्यों और मुझे शीष प्रबंधन द्वारां इस समझाने में मदद करने के लिए कहा जाता है कि नया उत्पाद अपने शुरुआते बिक्री लक्ष को पूरा करने में विफल क्यों हुआ क्या गलत है वे पूछना हमें यकीन था कि हमारे अनुमान वास्तविक थे फिल भी लौंच के छे महीने बाद हम योजना के 50% से कम है क्या ये प्रोडिक्टिविटी है? क्या ये बिक्री बल है? क्या गलत हो रहा है? लौंच किये गए कई प्रोड़क्ट से हमने अध्यन किया है एक निरंदर तत्य सामने आता है किसी उत्पाद के जीवन के आरंब में खराप परिणामों का सबसे बड़ा एकल कारण सुविधाओं और लाभूं के संदर्भ में समझाया जा सकता है जब कोई उत्पाद नया होता है तो प्रोड़क्ट मार्केटिंग आम तोटवाई से बिक्री बल के साथ कैसे संप्रेशित करता है मार्केटिंग के लोग सेलर्स को कहते है इकटा करें और उन्हें बताएं कि कौन सा रुमान चक नया उत्पादा आ रहा है वे सभी विशेष्ताओं और लाभू की व्याख्या करते है सभी घंटियां और सिल्टी फिर सेलर क्या करते है वे उत्पाद के बारे में उत्साहित हो जाते है और से बीचने के लिए निकल पड़ते है और जब वे ग्रहाकों के सामने होते है तो उनका व्यवार कैसा होता है वे उत्पाद को ठीक उसी तरह से संप्रिशित करते है जिस तरह से उन्हें बताया गया था जबड़तों को विक्सित करने के लिए सवाल पूछने के बजाए समस्या समाधान दिश्टिकों हमारे पास ये परिक्षन करने का एक दिल्चस्प आफसर था कि क्या अत्यधिक, सोविधाओं और लाभों के लूप में सरल कुछ वास्तों में ने उत्पाद की बिक्री की धीमी व्रद्धी के लिए जिमिंदार हो सकता है चिकित्सा बजार की एक प्रमुख कंपनी ने हमें अपने ने उत्पाद के लॉंच के साथ एक प्रियोग करनी के लिए इन्वाइट किया उत्पाद एक प्रिस्कृत और महंगा, निदान उपकरन का टुकड़ा था इस पर्ष्ट गूप से बड़ी बिक्री की शीरणी में था मशीन को अधिकांश बिक्री बल को पारंपर एक तरीके से लॉंच किया गया था प्रोड़क्ट मार्केटिंग टीम द्वारा इसके विशेशताओं और लाभू की एक उच्च कुंजी प्रस्तूती लेकिन हमें सेश परसन के एक छोटे प्रायोगिक समो के साथ इसे अलग प्रहां से लॉंच करने के अनुमती दी गई उन्हें उत्पात दिखाने और उसके विशेशताओं और लाभू का वर्णन करने के बज़ए हमने उन्हें ये देखने भी नहीं दिया कि वो क्या वेच रही है ये महत्पून नहीं है हमने समझाया अंत में हमने अपनी समभू को उन खातों की एक सूची बनाने के लिए कहा जहां ये समस्याएं मोजूद हो सकती है साथ में समस्या, नहितार्थ और आवश्रक्ता आताएगी प्रश्ण जो भी तब पूछेंगे जब देखेंगे समस्याओं के समाधान के संदर्ब में प्रोडक्ट लॉंच करके और उनकी जांच कैसे की जाए हम अपने छोटे सम्हू का ध्यान प्रोडक्ट से हटाकर कस्टमर की ज़रूरतों पर वापस लाने में सच्चन थे बिक्री परिणामों में ये प्रमाण है कि ये एक प्रभावी रणनीती थी हमारे प्रोड़क्ट के पहले साल के दोरान सम्हू की बिक्री करिस्तर बाकी बिक्री बल की तुल्ला में औसतन 54 प्रतिशत अधिक था नए उत्पादों पर हुए इस शोध ने मुझे कुछ ऐसी बातों का स्पश्टी करण भी दिया जो मुझे कई सालों से उलजाय होई थी नए प्रोड़क्ट्स को बीचने के सर्विशेष्ट रिकॉर्ड वाले कुछ लोग उत्पाद लॉंच के बारे में सबसे अधिक निंदक हैं मुझे कुछ साल पहले अकापुलकों में एक उत्पाद लॉंच में जाना याद है आयोजन शांदार रहा मनवंजन के दुनिया के सबसे बड़े नामों को आव विश्वस्निय कीमत पर काम पर रखा गया था और ये जगह जन संपर्क के लोगों, मीडिया विश्यशग्यों, संचार सलाकार और इसी तरह के महंगे लोगों से भरी हुई थी इस दशक के सबसे शांदार और महंगे फीचर डंप मी से एक को सुनने के लिए सेर्ज परसन बड़ी घटना का भी सब्री से इंतजार कर रहे थी मुख्या हॉल में दाखिल हुए बिक्री बल को नए प्रोड़क्ट को आप रभावी लूप से संप्रेशित करने के लिए मेरे मुख्यल ने जो भारी खर्च किया था उससे मैं निगाश था इसलिए मैंने बाहर इंतजार करने का फैसला किया जब तक कि सभी उपद्रव और तमाशा शांत नहीं हो जाता जैसे ही मैं पूल के पास बैठा मैंने दो अन्य लोगों को देखा जो उसी प्रस्तुती से फिसल गए थे उनके साथ बात करने पर मैंने पाया कि वे दोनों बहुत अनुभवी उच्चक अलाकार थे ये सिर्फ एक और प्रोड़क्ट है एक ने कहा जब उपद्रव शांत हो जाता है तो मैं वापस अंदर जाऊंगा और ये पता लगाऊंगा कि किन ग्रहकों को इसके आवश्रकता है श्पष्ट रूप से वो सुविधाओं और लाभू के पक्ष में जरूरतों की उपेक्षा की जाल में नहीं पढ़ने वाला था क्या आपने कभी इस बात पर ध्यान दिया है कि कैसे जब निया प्रोटक्ट निराश्र जनक साबित हो रहा है और विक्री बल अपना उत्साहा खो रहा है तो विक्री अचानक से बढ़ने लगती है मुझे ठीक वही याद है जब मैं एक बड़ी नही कॉपी मशीन के लॉंच में शामिल था उस समय मैंने सोचा कि बिक्री तब तक भयानक थी जब तक कि बिक्री बल नए प्रोटक्ट से उत्साहित नहीं हो गया फिर उस बिंदु पर जहां हर कोई कहने लगा था ये नए माने ज्यान के बहुत विप्रीद लग रहा था आपको लगता है कि मशीन सबसे सफल तब होगी जब वो नहीं थी अधिक्तम बिक्री बल उत्साहा और अधिक्तम परतिसपर्दी लीट समय के सांथ अब मुझे बता है कि क्या हो रहा था जैसे जैसे उनका मुह भंग होता ग ज्यान उत्पाद से हटकर ग्राहक की ओर हो गया सफल उत्पाद लॉंच से संबंदित किसी वी वक्ति के लिए यहां एक सबक है हमारे कई बड़े बहुत आश्ट्या ग्राहक उत्वयर के शोद के आधार पर अब लॉंच को एक नहीं तरीके से संभालते हैं जब विख्री हल करता है और उन सवालों पर विचार करता है जो इस समस्याओं को उजागर पर विक्षित करेंगे यह ने उत्पाद की विक्री के विकास वक्र को तेज करने के लिए एक बहुत ही सफल तरीका साबित हुआ है इस अध्याई में केंदिय संदेश क्या है जो आपको बड़ी बिक्री में अपनी छमता को अधिक प्रभावी धंग से प्रदर्शित करने में मदद करेंगे मैं तीन मुख्य व्यवारिक बिंदू चुनूंगा एक कौल की शुलुवात में ही छमताओं का प्रदर्शन ना करें छोटी बिक्री में आप एक समस्याओं को उजागर कर सकते हैं वो सीधे फायदे के साथ खूच सकते हैं कि आप इसे कैसे हाल कर सकते हैं लेकिन ये बड़ी बिक्री में अच्छी तरह से काम नहीं करता है इससे पहले कि आप समाधान पीश करें बड़ी बिक्री में ये महत्यपूर्ण है कि इस पश्टे जरूरतों को विक्सित किया जाए नीतार्थ और नीट व्योग प्रश्णों का उप्योग करके छमताएं बहुत जल्दी प्रस्तुत करना बड़े खातों की सबसे आम गलतियों में से एक है ये और भी बत्तर हो गया है क्योंकि कई ग्राक आपको जरूरतों के बारे में किसी भी जानकारी के अभाव मे समाधान पेश करने के लिए प्रोचसाहित करेंगे बस आओ और अपने प्रोड़क के बारे में एक प्रस्तुती दो वे आपको बताते हैं और हम तय करेंगे कि ये हमारी आवश्चक्ताओं के अनुरूप है या नहीं ज़िए आपको विक्रे चक्र के प्रारंगों में सोव कम से कम एक प्रीमीटिंग हो ताकि आपके प्रस्तुती में कम से कम कुछ लाब शामिल हो दो लाब से सावधान रहें अधिकांश सेल्स ट्रेनिंग क्योंकि ये छोटी बिक्री के लिए उप्रुक्त मॉडल पर आधारित है आपको बीचते समय एडवांटिज स्टेट्में देने के लिए प्रोटसाहित करता है और इस मुद्दे को जटिल बनाने के लिए वे इस तरह के बयानों के लिए जिस शब्द का उप्योग करते हैं वो है लाब पिछले परश्रिक्षण को आपको गुमरहा ना करने दे याद रखें कि बड़ी बिक्री में शत्तिशाली कथन वे होते हैं जो दिखाते हैं कि आप स्पष्ट आवश्यक्ताओं को पूरा कर सकते हैं यदि आप उन स्पष्ट आवश्यक्ताओं को उजागर नहीं कर रहे ह और उन्हें पूरा नहीं कर रही हैं तो अपने आपको ही सोच कर मुर्ख ना बनाएं कि आप बहुत सारे लाब दे रही हैं तीन नए प्रोड़क्ट से सावधान रहे जब हम नए प्रोड़क्ट बीच रही होते हैं तो हम मेंसे अधिकांश बहुत अधिक सोविधाएं और लाब देते हैं अपने साथ ऐसा मत होने दे इसके बजाए किसी भी नए प्रोड़क्ट के बारे में खुझ से पूछने वाली पहली बात ये है कि ये किन समस्याओं का समाधान करता हैं जब आप इसके द्वारा हल की जाने वाली समस्याओं को समझ चाते हैं तो आप स्पष्ट आवश्चताओं को विक्सित करने के लिए स्पिन प्रश्प की योजना बना सकते हैं इसे आज माएं आप बहुत अधिक प्रभावशाली रहेंगे एक प्रमुख MNC कंपनी के ट्रेनिंग के इंद्र की यात्रा के दोरान मुझे कुछ सेल्स ट्रेनिंग देखने के लिए इन्वाइट किया गया था एडवान सिस्टम्स सेलिंग क्लास सुनने के बज़ाए जैसा कि मेरे में जबानों ने शायद उम्मीद की थी मैंने इसके बज़ाए पूछा कि क्या मैं नई सेल्स परसन के लिए एक विशिष्ट बुनियादी कौशल कारिकरम पर बैठ सकता हूँ कमरे के पिछले हिस्से में चुपचाब घुषते हुए मैंने इधर उदर देखा सभी छात्रों में वो आस्वाभाविक चौकर सफाई थी तो सेल्स के लिए नई होने के साथ जुड़ी हुई थी उनकी ट्रेनर जिने हाल ही में छेतर से पदोनत किया गया था अपनी पसंतिता विशय ओब्जेक्शन हैंडलिंग में बड़ी जोश के साथ शुरुवात कर रहे थे आप इससे अधिक विशिष्ट दिर्शक की कल्पना नहीं कर सकते थे ये किसे भी बड़े निगम में किसी भी बुनियादी सेल्स ट्रेनिंग का एकनम का दूसरा दिल हो सकता था प्रोफेशनल सेलिंग ट्रेनर ने शुरू किया ओब्जेक्शन का स्वागत करना चाहिए क्योंकि वे ग्राहक हित का संकेत हैं वास्ताव में आपको जितने अधिक ओब्जेक्शन्स मिलेंगे आपके लिए सेल्स करना उतना ही आसान होगा कच्छा ने विदिवत प्रभावित होकर इसे लिख लिया सेल्स में सबसे ब्रामक मिथकों में से एक के अंत में यहां सेल्स करने वालों की एक और नई पीवी थी फिर भी एक विजिटर के रूप में मेरे लिटी पणि करना अनुचित होगा इसलिए कॉफी ब्रेक तक मैं एक घंटे तक अब्जेक्शन हैंडिंग तकनीकों के मादम से मुस्कुराता रहा ब्रेक के दौरन मैंने ट्रेनर से बात की क्या आप विश्वास करते हैं कि वहां आप क्या कह रहे थे मैंने पूछा वह सामान जो ओब्जेक्शन हैंडिंग के बारे में हैं बेचना आसान है हाँ उसने जवाब दिया अगर मुझे इस पर विश्वास नहीं होता तो मैं इससे नहीं सिखाता महच के चाया स्पस्टूप से ट्रेनर और मेरे पास ओब्जेक्शन से निपटने के बारे में विपरीद विचार थे इस विश्वास को छोड़ना आसान होता लेकिन उन्होंने किया उन्होंने मुझे अपनी क्लास में जाने देने के लिए काफी दयालुता दिखाई इसलिए मुझे लगा कि मुझे भी बदले में कुछ देना चाहिए मैंने पूछा आप कई सालों से एक सफल सेल्स कलाकार हैं है ना हाँ उसने कुछ गर्व के साथ उतर दिया मैं कंपनी पांच के साथ रहा हूँ पिछले 30 सालों से मैं प्रेजिडिंट्स कलब बना रहा हूँ अपने सोहम के सेल्स के अनुभगों को देखो मैंने उससे आगरा किया पांच साल पहले जब आप नए थे तो क्या आपको अपने गराकों से अब की तुन्ला में अधिक या कम अब्जेक्शन्स प्राप्त हुए थे उसमें एक पल के लिए सोचा अधिक मुझे लगता है फिर जैसा की उन्हें वापस याद आया उन्होंने कहा आप जानते हैं दो साल में जब मैं नया था मुझे हर समय अब्जेक्शन्स मिलते थे तो उन पहले दो सालों में जब आप उन सबी उब्जेक्शन्स का सामना कर रहे थे क्या आपके सेल्स के नंबर्स अच्छे थे नहीं उन्होंने आउस झूरोब से कहा वास्टव में मेरी सेल्स तब तक बहुत अच्छी नहीं थी कंपनी के साथ मेरा तीसरा साल था बात को दबाते हुए मैंने उससे पूछा फिर तुमने उस तीसरे साल में बहुत बहतर किया हाँ, वो साल था जब मैंने पहली बार प्रेजिडेंट्स कलब बनाया था और उब्जेक्शन्स का क्या हुआ उन्होंने कुछ दिर बात पर विचार किया और कहा आप सही कह रहे हैं, जब मैं पीछे मुर कर देखता हूँ, तो आज सफल होने पर मुझे कई और उब्जेक्शन्स का सामना करना पड़ा शायद मैं गलत संदेश दे रहा हूँ मुझे उसकी परशन्सा करनी पड़ी अधिकांश लोगों ने अवांचित सबूतों को ठारीज करने की आश्चरे जनक मानवे छमता को देखते हुए इस मुद्धे को टाल दिया होता और अपनी प्रारंबे की स्थिती पर कायम नहती लेकिन क्लास फिर से तो मैं उससे कहता अब्जेक्शन हैंडलिंग प्रेनिंग के तुल्ला में बहुत कम महत्पून कोशल है आम धार्णा के विप्रीद अधिक तर सेलर के द्वारा बनाए जाती है और सत बिक्री टीम में आमतोर पर एक सेलर होता है जो उससी टीम में किसे अन्य व्यक्ती के तुल्ला में पति बिक्री घंटे में 10 गुना अधिक अब्जेक्शन्स प्राप्त करता है खुशा लोगों को कम अब्जेक्शन्स प्राप्त होते हैं क्योंकि उन्होंने अब्जेक्शन्स निवारण सीखा है और अब्जेक्शन्स प्रभंदन नहीं इन निश्कर्षों के व्याक्या करने के लिए मुझे अध्याय पांच में सुविधाओं और लाबों की चर्चा पर वापस जाना होगा आपको इन तीन वहवारों की परिभाशाएं और विबिन आकारों की बिक्री में सफलता के लिए उनके लिंक याद होगी मेरे सही योगियों में से एक लिन्डा मार्श ने ये जाचने के लिए कुछ सह संबंध अध्यन किये कि क्या इन वहवारों में से पर्ते के बीच सांखेक्या रूप से महतुपून संबंध हैं और वे ग्रहकों से उत्पन होने वाली सबसे संबहावित पर्तिकिर्याएं हैं उधारन के लिए जबBut Selर कॉल में बहुत सारी सोविधाओं का उप्योग करते हैं तो क्या ग्रहक कम सोविधाओं का उप्योग करने वाले कॉल के दुनला में अलग तरीके से पर्तिकिरिया करते हैं उन्होंने पाया कि सोविधाएं और लाब पते ग्राकों से एक अलग व्यवारिक पर्तिकिरिया उत्पन करते हैं सोविधाएं और मूल चिंताएं जहां सेलर बहुत सारी सोविधाएं देता है वहाँ ग्रहकों द्वारा उन कॉल्स में मूल्य संबंदे चिंताएं व्यक्त करने की सबसे अधिक संभावना होती है ऐसा क्यों है? ऐसा लगता है कि फीचर्स का असर कीमत के पती ग्रहक की संवेदन शीलता को बढ़ाना है ये अनिवारे रूप से एक बुरी बात नहीं है यदि आप पम लागत वाले उत्पात बेचते हैं जो सोविधाओं में अपेक्छाक्रत सम्रद है बहुत सारी सोविधाएं एक केस तड़ी सोविधाओं और मूले संबन्दे चिंताओं के बीच संबन्द केवल एक सहधान्तिक बिंदू नहीं है जो केवल विग्यापन दाताओं पर लागू होता है सेल्स रण नीदी के लिए इसका स्पस्ट प्रभाव है अमेरिका इस्थित एक प्रमुख MNC निगम ने एक बार एक समस्या में मदद करने के लिए हमें बुलाया कमपनी को अपने प्राथमिक बाजार में कड़ी जापानी कॉम्पर्टीशन का सामना करना पड़ रहा था विशेश रूप से इसकी उत्पात शंकला के निचले सिरे पर जापानी प्रोड़क्ट्स काफी समरद थे वो जैसा कि आप उम्मीद कर सकते हैं इसकी अपनी मशीनों के तुला में कुछ कम महंगा है जैसा ये बाजार हिस्सेधारी कम होने लगी कमपनी ने कीमतों में कोटोती के विकल्पों की तलाश की एक आकरशक संभावना अधिक सुविधाओं के साथ एक नया प्रोड़क्ट पेश करना था जो सीधे जापानी मशीनों के साथ कमपीट कर सके इस तरह की मशीन अभी भी थोड़ी अधिक महंगी होगी लेकिन इसकी अतिरिक्त विशेष्टाओं के कारण ये एक अधिक मजबूत बाजार की पेशकर्श परदान करेगी लेकिन इस नए प्रोड़क्ट को कौन बेचेगा कमपनी ने कॉम्पीटीटर से सेल्स फोर्स के हिस्से को भरती करने का निड़ने लिया आकिरकार होई भी इन संब्रद विशेष्टाओं वाली मशीनों को बेचने के बारे में उतना नहीं जानता था जितना की वे लोग जो जापानी कॉम्पीटीशन के लिए सफल सेलर थे ऐसा लग रहा था इसके चहरे पर एक परशंशनीय रणनीफी अनुभवी सेलर्स की भरती के सांसा अपनी सबसे अच्छी लोगों पर छापा मार कर कॉम्पीटीशन को कमजोर करना था कंपनी के एजिंट्स ने उन सलर से संपर्क किया जो सस्ती जापानी मशीनों को बेचने में बहुत सफल रहे थे और वो इन लोगों में से कुछ को भरती करने में सफल रहे दुरुभाग्य से इन लोगों के sales results गहरे निराशा की और इशारा कर रहे थे competition के super stars ने मौझूदा बिक्री बल से बहतर प्रदर्शन नहीं किया ये पता लगाने की कोशिश करते हुए कि क्या गलत हो रहा है मैंने competitors से भरती किये गए कई लोगों से बात की और सफलता से अचानक गिनने पर उन्हें हैरान और निराश पाया ये कीमत है उन्होंने समझाया product बहुत महंगा है हमें हर समय price objections मिलते हैं और वे सही थे जब हमने उनके साथ call पर यात्रा की तो हमने पाया कि उन्हें price को लेकर बहुत सारे objections मिल रहे थे बाकी sales force की तुल्ला में ग्रहकों से 30% अधिक था ऐसा क्यों हुआ हम इसे शुद्ध सैन्यों के रूप में नहीं लिख सकते थे जब एक समान product बेचने वाले sales force के दो वर्गों को अपने ग्रहकों से cost को लेकर विभिन्द feedback प्राप्त हुए उत्तर सोविधाओं के उनके उप्योग में नहीं थै सस्ते competitor के लिए sales करते समय इन sellers लोगों ने सोविधाओं में बहुत अधिक बिक्री शाली विक्सित की थी ये बहुत सफल रहा क्योंकि जैसा कि हमने देखा सोविधाओं ने ग्रहकों की मूले समन्दी चिंताओं को बढ़ा दिया लेकिन क्योंकि उनका product सस्ता था कीमत की चिंता ने उनके लाब के लिए काम किया अब जब वे अधिक महंगे प्रतियोगी के लिए बिक्री कर रहे थे तो वे जो उच्च इस्तर के सोविधाएं दे रहे थे ते उनके खिलाफ काम कर रहे थे उनके विशेस्ताओं ने कीमत की चिंता को बढ़ा दिया क्योंकि उनका product अधिक महंगा था इसने ग्रहकों को सस्ते competition की और मोड दिया मैंने डिविजन के बिक्री के वीपी को हमारे निश्कर्ष परस्तुत किये जैसा कि उन्होंने व्यंग पूर्वक्ट पढ़ी की अभी वे हमारी competition के लिए बिक्री का बहतर काम कर रहे हैं जब हमारी competition ने उन्हें रोजगार दिया था हम कैसे मदद कर सकते हैं नहीं मैं सुझाव देता हूँ कि उन्हें ये सिखा कर कि cost objections को कैसे संभालना है वो सिर्फ एक लक्षन था ये कारण का इलाज करने के लिए और अधिक प्रभावी होगा और इन नए लोगों को बजार के शीर्ष प्रड़क्ट के लिए अधिक उप्यूक्त बिक्री शाली अपनाने में मदद करेगा इसलिए हमने उन्हें spin पूछताच तकनीक में फिर से train किया ताकि वे एक उच्च लाब शाली का उप्योग कर सकें नतीजितन उनकी विक्री में विर्थी हुई कॉस्ट अब्जेक्शन्स में कमी आई और मूल्य के मुद्दों को जल्द ही भुला दिया गया लक्षणों का इलाज या कारणों का इलाज मुझे एक विशे का परिशे देना चाहिए जिस पर मैं इस अध्याय में कई बार वापस आऊंगा विक्री की समस्या का इलाज ठीक उसी तरह जैसे किसी बिमारी का इलाज लक्षणों के बजाए कारण खोजने और उसका इलाज करने पर निलभड करता है जब मैं 9 साल का था तब मैं बोर्णियों में रहता था मेरी ही उम्र के एक दोस्त ने मुझे चेतावनी दी थी कि गाओं में टाइफाइट के महामारी फैल गई है टाइफाइट के बारे में हम सब इतना ही जानते थे कि ये तीज बुखार पैदा करता है लेकिन ये मुझे नहीं पकड़ेगा उसने मुझे आश्वासंद दिया मैं ठंडा रहने के लिए भूस सारी आईस्क्रीम खा रहा हूँ मैंने उनके उधारन का अनुसरन किया और संक्रमित आईस्क्रीम से टाइफाइट हो गया अस्पताल में गंभी रूप से बीमार अपने महीने के बारे में मुझे स्पष्ट रूप से याद रखने वाली कुछ चीजों में से एक मेरे पिता ने मुझे लक्षणों के बीच अंतर समझाते हुए बताया जैसे की उच्चतापमान और कारण जैसे की गंदा छोटा जीवानूं सालमोनेला टाइफोसा जो की आइसक्रीम के अंदर रहना पसंद करता है शायद इस प्रकरण ने मुझे लक्षणों के इलाज के लिए अनवशक रूप से समवेधन शिल बना दिया जब आपको कारणों के लिए देखना चाहिए लेकिन माल लेजिए कि हम उन सैलर्स को कॉस्ट औब्जेक्शन के चत्र उत्तर सिखाने के लिए एक कायकरम चलाते है क्या हमने कुछ हासिल किया होगा मुझे नहीं लगता ग्राग की कॉस्ट चिंता केवल एक लक्षन थी कारण बहुत अधिक सोविधाएं दे रहा था आइस्क्रीम खाने से टाइफाइट को रोकने के तुलना में आपत्ती निपटने की कॉशल को पढ़ाने से कॉस्ट संबंधी चिंताओं को रोकने में कोई मदद नहीं मिलेगी लाब और आपत्तियां लिंडा मार्श को जो लिंक मिले उनमें से शायद सबसे आकरशक एडवांटेज और अब्जेक्शन के बीच मजबूस संबंध है आपको याद होगा कि एडवांटेज ऐसे बयान है जो दिखाते हैं कि प्रोड़क्ट्स या उनकी सोविधाओं का उप्योग कैसे किया जा सकता है या ग्रहा की मदद कैसे कर सकते है कि हम एसे कई को लाब कहने के लिए ट्रेन किया गया है अध्याई पांच ने दिखाया कि विज्यापन सहूलियतें छोटी विक्री पर सकारात्मक प्रभाव डाती है लेकिन जब बड़ी विक्री होती है तो बहुत कम सकारात्मक प्रभाव पड़ता है और लिंडा की खोच इसकी आंशिक वियाख्या परसूट करती है फायदे औब्जेक्शन्स पैदा करते है और ये एक कारण है कि वे बड़ी विक्री में सफलता से खराबी से क्यों जूड़े है लाब और आपत्यों की बीच की कड़ी को समझने में साहता के लिए वास्तविक विक्री कॉल से निमलिकित उद्रण पर विचार करें मैंने कंपनी के संदर्बों को संपादित किया है और मैंने कुछ बयानों की लंबाई कम कर दी है अन्यता सितंबर 1981 में डलास में रिकॉर्ड की गई कॉल में विहवार का ही सटी क्रम हुआ बेचा जा रहा प्रोड़क्ट एक वर्ड प्रोसेसर है सेलर समस्य प्रश्न क्या ये सब उन्हा टाइप करने से समय बरभाद होता है बायर अंतरनीत आवश्यक्ता हाँ कुछ लेकिन यहां इतना नहीं है सेलर लाब यहां पर हमारे वर्ड प्रोसेसर वास्ताव में एक बड़ी मदद होंगे क्योंकि वे आपके लिए दोबारा टाइपिंग को खत्म कर देंगे बायर अपत्ती देखिए हर सामान फिर से टाइप करते हैं जरूर लेकिन आप मुझे केवल कुछ पुना टाइपिंग में कोटौती करने के लिए 15,000 डॉलर फैंसी मशीनों के लिए भुकतान नहीं करेंगे सेलर लाब मैं आपको समझता हूँ केकि दोबारा टाइप करने के लिए श्रम लागत दिश्टी से बाहर हो सकती है वर्ड पोसेसर का एक बड़ा प्रस पॉइंट ये है कि वे आपके लोगों को अधिक खुशल बनाकर आपके पैसे बचाते है बायर आपत्ती हम अभी भी बहुत खुशल है और अगर मैं दक्षिता को बहतर करना चाहता हूँ तो मैं नए वर्ड पोसेसर के बिना 16 तरीकों के बारे में सोच सकता हूँ मेरे पास बैक आफिस में दो वर्ड पोसेसर हैं उनका उप्योग कैसे करना है कि कोई नहीं जानता वे परेशानी देते हैं सिर्फ परेशानी सेलर समस्य प्रश्न वे मशीने आपके लोगों के लिए उप्योग करने के लिए कठिन है बायर अंतरनी तावशक्ता हाँ इसे करना पुराना तरीका है सेलर लाब हम वास्तव में वहाँ आपकी साहता कर सकते हैं हमारी ट्रिपल वाई मशीने स्कीन का उप्योग करती हैं ताकि लोग ठीक ठीक देख सके कि वे क्या कर रहे हैं यह आपके पुराने ट्रिपल एक्स मसीन से काफी बहतर है जहां आपको फॉर्मट जैसे चीजें याद रखनी होती है कोट जिने हम सुचाली तूप से संकेत देते हैं ताकि हमारी मशीन का अधिक आसानी से उप्योग किया जा सके बायर आपत्ती क्या पता यहां काम करने वाली कुछ महिलाएं सही करने वाले रिबन वाले टाइप लाइटर को लेकर तंग हो जाती है स्क्रीन यह सिर्फ उनमें से नरक को ब्रहमित करेगा मैं अब जितना टिंग कर रहा हूँ उससे कहीं अधिक गलतिया करूंगा सेलर समस्या प्रश्न आपको बहुत सारी गलतिया मिल रही है बायर अंतरनीत आवशक्ता कुछ खैर अधिकांश कारेलियों से अधिक नहीं बलकि और भी बहुत कुछ मुझे पसंद है सेलर लाब परिक्षन दिखाते हैं कि हमारे द्वारपस्तावित पूर्ण स्कीन संपादन और एरर सुधार के सांथ जदी आप हमारी मशीनों का उप्योग करते हैं तो आपकी एरर्स 20% से ज़्यादा कम हो जाएंगी बायर अपत्ती हां लेकिन ये सिर्फ एक से चुटकारा पाने के लिए परिशानी के लायक नहीं है कुछ टाइपो एरर्स यहां क्या हुआ है पहली बाद जो आप देखेंगे वो यह है कि प्रतेक विग्यापन सहूलियत के बाद एक उबजेक्षन है बेशक मैंने अपनी बात को स्पष्ट करने के लिए इस उद्धरन को चुना है उबजेक्षन के लिए हमेशा लाब का पालन नहीं करते हैं जिस तरह से वे उद्धरन में करते हैं जो मैंने यहां चुना है कभी कभी सैलर्स एक एडवांटेज का उप्योग करेगा जो ग्राहक से अनुकूल परतिकिरिया लाता है लेकिन हमारे शोच से किसी भी अन्यक हईदार के विवार की तुन्ला में ओबजेक्षन्स अधिक संभावित परतिकिरिया है इस उधार्ण के बारे में ध्यान देने वाली अगली बात विशेषता है वियवार की प्रकर्टी समस्य प्रश्न अंतरनित आवशक्ता आपत्ती हमने पाया कि आज हफल कॉल में ये क्रम बार बार हो रहा है आईए अधिक बारीके से देखें कि क्या हो रहा है जैसा कि आप देख सकते हैं मूल समस्य जो आपत्ती पैदा कर रही है वो ये है कि सैलर ने आवशक्ता निर्मान से पहले एक समाधान पीश किया खायदार को नहीं लगता कि इतने महगे समाधान के लिए समस्य का मूल्य परियाप्त है नतीजतन जब सैलर एडवांटेच देता है तो बायर आपत्ती उठाता है ये बताता है कि छोटी बिक्री में लाब का अधिक सकारात्मक प्रभाव क्यों परता है यदि वर्ड प्रोसेसर की कीमत 15,000 डॉलर के बज़ाए 15 डॉलर होती तो खायदार शायद अलग तहां से रियक्ट करता दोबार टाइपिंग को खत्म करने के लिए ये मिश्यत रूप से 15 डॉलर के लायक है लेकिन 15,000 डॉलर ये अलग बात है लक्षणों और कारणों पर वापस हमारे उधारन में आप सैलर की मदद कैसे करेंगे इस उजाव देना लल चाता है क्योंकि उसे बहुत सारी अपत्तियां मिल रही है इसलिए उसे बहतर अपत्ति निपटान कोशल की आवश्यक्ता है इसलिए उधारन के लिए हम उसे उब्जेक्शन से निपटने के सिध्धानतों को सिखा सकते हैं सुईकार करने की क्लासिक तक्नीके फिर से तैयार करना और जवाब देना या हम उसे विशिष्ट साहता दे सकते हैं जनरल ओब्जेक्शन्स जो ग्राहक उसे दिखा कर उठाते हैं कि जब ग्राहक इस तरह के विशिष्ट आपत्यां उठाते हैं तो उन्हें क्या कहना चाहिए आपके वर्ड प्रोसेसर बहुत महंगे हैं वर्ड प्रोसेसर का उपयोग करना कठीन है मेरे लोग वर्ड प्रोसेसर के पती पती रोधी होंगे वर्ड प्रोसेसर उनके लायक होने के तुलना में अधिक परिशानी वाले हैं इन में से कोई भी विकल्प उसे भविश्य की आपत्यों को बहतर धंग से संभालने में मदद करेगा लेकिन क्या हम लक्षन या कारण का इलाज कर रही हैं उधारण के परतेक मामले में आपत्ती उत्पन हुई क्योंकि सलर ने परियाप्त निर्मान नहीं किया था उसे सिखाना कि आपत्तियों को कैसे संभालना है लक्षन का इलाज करता है लेकिन ये कारण नहीं बदलता है मौलिक, विक्रय रोख, समाधानों के साथ बहुत जल्द कोदना दुरभावना पूर्ण और अनोपचारित रहता है इलाज अगर आपत्ति प्रबंधन के वर एक लक्षन का इलाज करता है तो हम एक पूर्ण इलाज कैसे स्थापिक करेंगे यही वो जगा है जहां स्पिन मौडल काम आता है उसे इस तरह के जाच करना सिखा कर जिससे मूल्य का निर्मान होता है हम आपत्ति को पहले इस्तान पर आने से लोग सकते हैं उधारण में अंतिम आपत्ति का उप्योग करते हुई मैं आपको दिखाता हूँ कि मैं क्या करता हूँ सबसे पहले यह जाच करते हैं कि ग्राहत में पहली बार आपत्ति क्यों की सेलर समस्य प्रश्न आपको बहुत सारी गल्तियां मिल रही है बायर अंतरनीत आवशक्ता कुछ खैर अधिकांश कारयलेों से अधिक नहीं बलकि और भी बहुत कुछ मुझे पसंद है सेलर लाग परेक्षन दिखाते हैं कि हमारे द्वारपस्तावित पूर्ण इस्पीन संपादन और एरर सुधार के लिए यदि आप हमारी मशीनों का उप्यो करते हैं तो आपका एरर रेट 20% से भी ज्यादा कम हो जाएगा बायर अपत्ती हाँ लेकिन ये सिर्फ एक से चुटकारा पाने के लिए परिशानी के लाइक नहीं है कुछ टाइपिंग एरर्स ग्रहक ने आपत्ती उठाई है क्योंकि वो एरर रेट को कम करने से परियापत मूल्य नहीं समझता है यदि आप ग्रहक के दिमाग में क्या चल रहा है ये दिखाने के लिए एक मूल्य समिकरन आरेक बना सकते हैं तो ये शायद चित्र 6.6 में दिखाई देगा परिशानी कुछ गल्तियों को दूर करने की मूल्य को बहुत कम कर देती है इसलिए ग्रहक नकारात्मक निर्ने लेता है और आपत्ती उठाता है यहां तक की सबसे अच्छा आपत्ती प्रवंधन को उशल भी इस तर्थे को नहीं बदल सकता है कि सेलर ने पहले निर्मान मूल्य के बिना समाधान की पेशकस की है आए देखें कि एक अधिक कुशल व्यत्ती उसी इस्तिती को कैसे संभालेगा सेलर समस्य प्रश्ण आपको बहुत सारी गल्तिया मिल रही है आप कहते हैं जितना आप चाहते हैं उससे अधिक क्या इसका मतलब यह है कि उन गल्तियों में से कुछ के कारण आपको उन दस्तावेजों में कठिनाई हो रही है जो आप ग्रहापों को बेचते है बायर कभी कभी ऐसा हुआ है लेकिन अक्सर नहीं क्योंकि मैं सभी को प्रूफ फीट करता हूँ सेलर नहीं थार्थ प्रश्ण क्या ये आपका बहुत ज़्यादा समय नहीं लेता है बायर बहुत ज़्यादा लेकिन किसी डॉक्यूमेंट को गलत तरीके से बाहर जाने देने से बहतर है खास कर अगर ये आंक्रों में गलती है जो क्लाइंट के पास जाती है सेलर नहीं थार्थ प्रश्ण ऐसा क्यों होगा क्या आप कह रही हैं कि पाठ में गलती की तुनला में आंकोरों में गलती से ग्राफों के साथ अधिक कंभी परिणाम होंगे बायर, अरे हाँ, हम एक बोली खो सकते हैं या अपने आपको एक ग्यार आतिक अनुबंद के लिए प्रतिबद कर सकते हैं लोग आपको इस तरह के बातों पर जज़ करते हैं इसलिए ये दिन में कुछ घंटे प्रूफ पढ़ने के लायक है जब अन्य चीजें हैं जो मुझे करने चाहिए सेलर, नीट प्योफ प्रश्न माल लीजे कि आपको उस समय को प्रूफ रीडिंग में खर्च नहीं करना पड़ा आपके द्वारा बचाएगा इस समय के साथ आप क्या कर सकते हैं बायर, ठीक है, मैं अपने कारेलाई के लोगों को ट्रेन करने के लिए कुछ समय दे सकता था सेलर, नीट प्योफ प्रश्न और इस ट्रेनिंग से प्रोड़क्टिविटी में सुधार होता बायर, ओ, बहुत ज्यादा फिलाल आप देखते हैं, लोग नहीं जानते कि यहां कुछ उपकरनों का उप्योग कैसे किया जाए उधारन के लिए, ग्राफ प्लॉटर इसलिए उन्हें तब तक इंतजार करना होगा, जब तक मैं इसे करने के लिए फ्री नहीं हूँ सेलर, नीट प्रश्न तो जो समय आप प्रूफिंग में लगा रहे हैं, वो आपको अन्य लोगों के काम के लिए अर्चन बनने के लिए भी मजबूर करता है सेलर, नीट प्रूफिंग में खर्च किये जा रहे हैं समय को कम करती है, ना केवल आपकी मदद करेगी, बलकि इससे दूसरों की प्रोड़क्टिविटी में भी बहुत मदद मिलेगी मैं देख सकता हूँ कि प्रूफ रीडिंग को कम करके आप वर्तमान बाधाओं को कैसे कम कर सकते हैं, क्या कोई और तरीका है जिससे डॉक्यूमेंट्स में कम गलतियां होने से आपको मदद मिल सकती है बायर जरूर यहां के लोग ली टाइपिंग से नफरत करते हैं, यह उनकी प्रीड़ना के मामले में एक प्रस हो सकता है अगर कम गलतियों का मतलब है कि दोबारा टाइप करने में कम समय व्यतीत करना सेलर आविशक्ता अदाईगी प्रश्ण और संभवतह पुना टाइप करने में कम समय भी लागत बचत लाएगा बायर आप सही कह रही है और यही कुछ है जो मुझे करना है सेलर संख्षेप में तो ऐसा लगता है कि गलतियों का वर्तमान इस्तर महेंगी री टाइपिंग की और ले जा रहा है जो आपके लोगों के लिए प्रेणना की समस्या प्याता करता है यही गलतियां विशेश रूप से आंकरों में आपके क्लाइंस तक पहुँचती हैं तो यह बहुत हानी कारक हो सकता है आप इस समय सभी प्रमुख डॉकुमेंट्स को प्रूफ करने के लिए दिन में दो घंटे खर्च करके इसे रोकने की कोशिश कर रही है लेकिन यह आपको अर्चन में बदल रहा है हर किसी के प्रॉडक्टिविटी को कम कर रहा है और आपको अपने करमचारियों को ट्रेनिंग देने में समय लगाने से रोक रहा है बायर जब आप इसे इस तरह रखते हैं तो डोकुमेंट्स में वे गलतियां वास्तों में हमें चोट पहुँचा रही है हम समझ से कौन देखा नहीं कर सकते मुझे इसके बारे में कुछ करना होगा सेलर लाव तो मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे हमारा वर्ड प्रोसेसर गलतियों को कम करने और प्रूफिंग को कम करने में आपके मदद करेगा अब लागत और परेशानी उस मूले से अधिक है जो सेलर ने नहीं धार्त और आवशक्ता अदाइगी प्रशनों की उप्यों की मादयम से बनाया है ये सेल्स का एक अधिक प्रभावी हिस्सा है क्योंकि हमने ओब्जेक्शन के कारण का पता लगाया है नतीजितन आपत्ती भी उत्पन नहीं होती है ओब्जेक्शन से निपटने के लिए ओब्जेक्शन निवारण एक बहतर रंडिती बन जाती है ओब्जेक्शन निवारण एक केस्टेडी मैं कल्पना कर सकता हूँ कि लोग इसे पढ़ रही है कि ये वास्तविक दुनिया में कायम है सबूत के एक और टुकड़े के रूप में मैं आपके साथ सबसे आकर्शक छोटी जांचों में से एक को शेर करना चाहूँगा जिसमें मैं कभी शामिल था कंपनी एक प्रसिद्ध हाई टेक कॉर्परेशन थी जिसके अनुसंधान करमचारी दक्षणी सैयुक्ते राजी अमेरिका में इस्तित इसके एक विजन में विक्री वेवार के चांच कर रहे थे हमने शोध करमचारियों को विक्री कॉल के दोरान मुख्य विक्रेता और ग्रहत वेवार कितनी बार हुआ ये गिन्ने के वियवार विश्लेशन पद्धिती का उप्योग करने के लिए प्रोचसाहित किया था और वे एक जिग्यासू खोच के सांथ आये थे डिविजन में आउसत सेल्स टीम में आठ सेल्स परसन शामिल थे अब विशिद रूप से सांखिक्या के संदर्ब में संभावनाएं आप उम्मीद करेंगे कि ये आठ लोग जिनमें से प्रतेक एक ही प्रोड़क को समान आकार के ग्रहक और समान परतिसपर्धियों के साथ बीच रही हैं प्रतेक विक्रे घंटे में लगबग समान आपत्यों का सामना करेंगे व्यक्तिकत विक्रेता द्वारा सामना की जाने वाली आपत्यों के संख्या में भारी अंतर था औसत टीम में उन्होंने दस में से एक सेलर को एक ही टीम के अन्य लोगों की तुनला में प्रती विक्री घंटे दस गुना आधिक आपत्यों का सामना करते हुए पाया लाब और आपत्यों के बीच संबंदों पर हमारे काम के बारे में अनुसंधान करमचारियों को पता नहीं था स्वभावी क्रूप से उन्होंने सपस्ट निसकर्ष निकाला जिन लोगों को इतनी सारे आपत्यों प्राप्त हो रही थी उन्हें आपत्यों से निपटने में ट्रेनिंग की आवशक्ता थी उन्होंने हमसे सलह मांगी उनके डीटा पर एक त्वरित नजर ने हमें बताया कि हमें क्या जानना चाहिए हमने दस लोगों के लिए विहवार विश्टेशन की आंकड़ी चुने जिनमें से प्रते को बहुत अधिक आपत्यों प्राप्त हो रही थी आपत्यों की उच्छ संख्या और जो आपत्य निप्टान प्रेनिंग के लिए स्पष्ट रूप से उमिद्वार थे सभी दस मामलों में ये लोग अपने कॉल में उप्योग के जाने वाले लाभों की संख्या में औसत से अधिक थे मैंने कमपनी को एक सहासिक परियोग करने के लिए राजे किया मैं जो करना चाहता हूँ मैंने समझाया इन लोगों को आपत्य निवारण में ट्रेन करना है मुझे लगता है कि हम एक ऐसा कारेकम त्यार कर सकते हैं जिसमें ऑब्जेक्शन शब्द का उलेख भी नहीं है लेकिन जो इन लोगों के लिए सर्वोत्तम से अधिक करेगा ऑब्जेक्शन से निवटने की ट्रेनिंग कभी भी हो सकती है कंपनी राजी हो गई हमने आठ सेल्स पर्सन को चुना है वियावार विश्टेशन की आंकुरों से परते को ग्रहाकों से आसमाने रूप से उच्चे स्थर की आपत्या मिली थी जैसा कि हमने वाता किया था हमारी ट्रेनिंग में आपजेक्शन से निपटने के बारे में कुछ भी नहीं बताया गया है इसके बजाए हमने आठ लोगों को स्पिन मॉडल के साथ स्पष्ट आवशक्ताओं को विक्सित करना और फिर लाब प्रदान करना सिखाया प्रेनिंग के बाद कंपनी के शोद करता आठों के साथ बाहर निकल गए और उन अपजेक्शन की संख्या गिरने लगी जो उन्हें अब कॉल में मिल रही थी प्रती विक्रे घंटे आपत्यों की ओसत संख्या में 55% की गिरावट आई थी मैं इस छोटे से अध्यन से दो निश्कर्ष निकालूंगा ये पुछ्टी करता है कि आपत्यों से निपटने का सबसे अच्छा तरीका इसकी रोकथाम में है कारण का इलाज करें लक्षन का नहीं ध्यान दे कि हमारी ट्रेनिंग में आपत्यों को पूरी तरह से नहीं रोका हमेशा आपत्यों उठेंगी क्योंकि ग्राह की ज़रुवतें आपके प्रोड़क्ट को पूरा नहीं कर सकती है या क्योंकि एक परत्योगी के पास सबस्ट उत्पात शेष्टता है इस सची आपत्यां जीवन के तत्या हैं और अनापत्य रोक्थाम तत्मीक उन्हें उठाय जाने से रोकने के लिए कुछ भी नहीं कर सकती है हाला कि हम इस मामले में जो दिखाने में सच्चम थे वो ये था कि मूल्य को बनाने के लिए स्पिन विहवारों का उप्योग करके ओप्जेक्शन को आधे से अधिक कम किया जा सकता है आपत्यों के लिए सेल्स ट्रेनिंग का दिश्टिकूंट पारंपरिक सेल्स ट्रेनिंग वास्ता में लोगों को आपत्यां बनाना सिखाता है फिर उनहे उन आपत्यों से निबटने की तक्निक सिखाता है जो उन्होंने अन्जाने में बनाई है ऐसा है इसलिए क्योंकि हमारे द्वारा समिख्चा किये गए प्रितिक प्रमुक बिक्रि ट्रेनिंग का एकरम में बिक्री कॉशल मॉडल छोटी बिक्री पराधारित हैं जैसा कि हमने देखा है छोटी बिक्री में उच्च इस्तर के लाब सफल हो सकते हैं योकि समाधानों की पेश्कत्ष करने से पहले मूल्य बनाने की कम आवशक्ता होती है लेकिन बड़ी बिक्री में लाब का ये सकारात्मत प्रभाव नहीं होता है ये याद अतना महत्रपून है कि हम किसी भी कथन को कवर करने के लिए एडवांटेज शब्द का उप्योग कर रही है जो ये दर्शाता है कि आपके प्रोड़क्ट या सर्विस का उप्योग कैसे किया जा सकता है या ग्राह के मदद कर सकता है दूसरे शब्दों में जिसे हम एडवांटेज कह रहे हैं वो वही है जिसे अधिकांश सेल्स ट्रेनिंग एक लाब कहते हैं ये मेरी आशा है जैसे जैसे ट्रेनिंग डिजाइनर ये समझने लगते हैं कि बड़ी बिक्री के लिए अलग-अलग कोशल की आवशकता होती है कि हम उस तरह से ट्रेनिंग का अंतर देखेंगे जो सेलर को बहुत सारे लाब देने के लिए प्रोचसाहित करता है एड्वांटेज का भारी उप्योग जो कि अधिकांश ट्रेनिंग अनुशन सा करता है ग्रहाकों द्वारा उठाई गई आपत्यों में से आधे से अधिक का कारण है लेकिन क्या आपेच आवशक रूप से बुरे हैं? कुछ सेल्स ट्रेनिंग कायकरम और कई सेल्स ट्रेनर जैसे कि इस अध्याय के पहले में वर्नित ट्रेनर सिखाते हैं कि आपत्यों सपलता से सकारात्म कूरूप से जूड़ी हुई है और जितना अधिक आप आपत्यों प्राप्त करते हैं उतना भेगतर है अगर यह सच है तो आपत्यों को रूखने से वास्तों में आपकी बिक्री को नुक्सान पहुँच सकता है सबूत हमें क्या बताते हैं हमने ये पता लगाने के लिए एक अध्यन किया कि क्या आपत्यों वास्तों में भेश में बिक्री के अफसर है क्योंकि एक ट्रेनिंग कारेक्रम ने इसे रखा था हमने एक बड़े व्यापारिक मशीन निगम में एक अंतराष्ट्य नमूने से एकत्रित 694 कॉल के नमूने में ग्रहकों द्वारा उठाए गई आपत्यों की संख्या की गणना की जैसा कि आप देख सकते हैं ग्रहक के वहवार में आपत्यों का प्रतीशत जितना अधिक होगा कॉल के सफल होने की संभावना उतनी ही कम होगी यदि आपत्य के भीष में बिक्री की अफसर हैं तो इस अध्यन से पता चलता है कि उनके भीष में छलावरंड में एक मास्टर द्वारा बनाया गया होगा नहीं इसके बारे में कोई गल्ती ना करें आपको कॉल में जितनी अधिक आपत्यां मिलेंगी आपके सफल होने के संभावना उतनी ही कम होगी ट्रेनर के लिए अनुबह हीन सैलर को ये बताना एक सुकून देने वाला मिथक है कि पेशेवर ग्रहक की रूचे के संकेत के रूप में ओब्जेक्शन का स्वागत करते हैं लेकिन वास्तव में एक ओब्जेक्शन आपके और आपके ग्रहक के बीच एक बाधा है हाना कि आपती से निपटने के माध्यम से आप इस अवरोध को कुशलता से समाप्त कर देते हैं ये बहतर होगा कि इसे पहले इस्थान पर ना बनाया जाए लाब और समर्थन सुईकरती लिंडा मार्श के सुविधाओं लाभूं और लाभूं के अधिन से उभरने वाला सबसे सकारात्मक समंद लाभ देने और ग्राकों से अनुमोधन या समर्थन की अभिवक्ति प्राप्त करने के बीच मजबूत कड़ी है उसने पाया कि सैलर जितना अधिक लाभ देते हैं उनके ग्राक उतने ही अधिक अनुमोधन वाले बयान देते हैं ये कोई आश्चरे जनक खोज नहीं है आखिरकार लाभ जैसा कि हम उन्हें परिभासित करते हैं इसमें ये दिखाना शामिल है कि ग्राहत द्वारा व्यक्त की गई स्पष्ट आवशक्ता को आप ऐसे पुरा कर सकते हैं जब तक ग्राहक पहले ये ना कहे मुझे ये चाहिए आप लाभ नहीं दे सकते इसमें कोई आश्चरे की बात नहीं है कि जब आप दिखाते हैं कि आप उन्हें कुछ ऐसा दे सकते हैं जो वे चाहते हैं तो ग्राहकों द्वारा सुईकर्ती व्यक्त करने की सबसे अधिक संभाव ना है अब्जेक्शन हैंडलिंग बनाम अब्जेक्शन प्रिवेंशन अपने सबसे पुनियादी रूप में मैंने इस अध्याय में जो सुझाव दिया है वो ये है कि पुरानी अब्जेक्शन हैंडलिंग रण नीतियां जो सेलर को एडवांटिज देने के लिए पुछ साहित करती है आपतिन निवारन रण नीतियों की तुल्ला में बड़ी विक्री में बहुत कम सफल होती है जहां विक्रेता पहले छमताओं की पेशकर्स करने से पहले नहीं थार्थ और नीड प्योग प्रशन का उप्योग करके मूले अविक्सित करता है जब मैं बेचने की कला में नया था तो मैंने सोचा था कि समापन के बाद सेल्स की सफलता के लिए आपति प्रबंदन कोशल सबसे महत्वपूर्ण थे पीछे मुलकर देखता हूँ तो अब मैं देख सकता हूँ कि मेरी चिंता बड़ी संख्या में आपतियों से पेरी थी जिसका मुझे अपने ग्रहकों से सामना करना पड़ रहा था मैंने अपने आप से ये नहीं पूछा कि आपतियों का कारण क्या था लेकिन बस इतना पता था कि उनमें से बहुत सारे थे इसलिए मैं अपनी आपत्यों से निपटने में सुधार करूँगा अब मैं समझता हूँ कि अधिकांश आपत्यों का सामना मैंने केवल खराब विक्री के कारण एक लक्षन के रूप में किया था अपने जांच कौशन में सुधार करके मैं आपत्यी मिवारण में अधिक सफल हो गया हूँ और इससे मुझे मिशित रूप से अधिक बीचने में सफलता मिली है लेकिन अब मैं भेतर विक्री का कारण भेतर आपत्य प्रबल्धन कौशन नहीं है यह है कि मुझे अनावर्षक आपत्यां पैदा करने की संभावना कम है आपकी ओर से ग्रहाकों की आपत्यों को रोकना यदि आपको ग्रहाकों से आपकी अपेक्षा से अधिक आपत्यां प्राप्त हो रही है तो सोचें कि कौन सा लक्षन है और कौन सा कारण कैसा हो सकता है कि आपत्यां सिर्फ एक लक्षन है जो आपने कॉल में बहुत जल्द अपने समाधान पेश करने की कारण की है इंप्लिकेशन और नीर प्रशन का उप्यों करते हुए प्रभावी आवश्चताओं के विकास में अतिरिक्त पर्यास करने का पर्यास करें यदि आप अपने समाधान के मूल्य का निर्मान कर सकते हैं तो आपको आपत्यों का सामना करने की बहुत कम संभावना है हमारे द्वारा क्लीन किये गए सैक्रों सेल्स परसन इस बात की गवाही देंगी किसी भी आपत्य निप्टान तक्नीक की तुनला में आपत्यों से निपटने में आपकी मदद करने के लिए अच्छा पूछताज गौशल अधिक काम करेगा बेशक आपको हमेशा कुछ आपत्या मिलेंगी खास कर तब जब आपका उत्पाद ग्रहा की ज़रोतों को पूरा नहीं करता हो हाला कि यहां दो निश्यत संकेत दिये गए हैं कि आपको आनवश्यक आपत्या मिल नहीं हैं जिने बहतर पूछताज से रोक आजा सकता है एक, कॉल में जल्दी आपत्या, क्राहक शायद ही कभी प्रश्णों पर आपत्य जटाते हैं जब तक कि आपको उनसे पूछने का कोई विशेश रूप से आपत्य जनक तरीका न मिल जाए अधिकांश आपत्या उन समाधानों के लिए हैं जो आवशक्ताओं के अनुरूप नहीं हैं अगर आपको कॉल की शुरुवात में बहुत सारी अपत्या मिल रही हैं तो इसका मतलब यह हो सकता है कि आप सवाल पूछने के बजाए समय से पहले समाधान और छम्ताओं की पीशकस कर रही हैं इलाज काफी सरल है समाधान के बारे में तब तक बात ना करें जब तक कि आप मजबूत जरूरतों को विक्सित करने के लिए प्रियाप्त पश्न ना पूछ लें दो मूले के बारे में आपत्या यदी आपको प्राप्त होने वाली अधिकांश आपत्या आपके द्वारपरदान की जाने वाली चीजों के मूले की बारे में संधिय ही प्यादा करती है तो इस बात की अच्छी संभावना है कि आप अपनी आवशक्ताओं को प्रियाबत रूप से विक्सित नहीं कर रही है विशिष्ट मूल्य आपत्या होंगी ये बहुत महंगा है मुझे नहीं लगता कि ये हमारे मौझूदा आप पूर्टी करता से बदलने की परिशानी के लायक है या हम अपने मौझूदा सिस्टम से खुश है ऐसे मामलों में ग्रहकों की आपत्यां आपको बताती हैं कि आप एक मजबूत आवशक्ता का निर्मान करने में सफल नहीं हुए है समाधान भेतर जरूतों के विकास में नहीं थै आपत्य से निपटने में नहीं विशेश रूप से जिदि आपको बहुत अधिक मुल्या पत्या मिल रही हैं तो सोविधाओं के उप्योग में कटोर्थी करें और इसके बजाए समस्या, नहीं थार्त और आवश्यक्ता आदाइगी प्रश्न पूछने पर फोकस करें इस अध्याय में मैं प्रारंबिक परिक्षाओं की अधिक बारिकी से जांच करना चाहता हूं प्रारंबिक जांच पर अपने शोद में हमने कई सवालों के जवाब तलाशे जिनमें ये शामिल है क्या ये सच है कि किसी सेल्स कॉल में किये गए पहले प्रभाव सफलता के लिए महत्पूर होते हैं क्या छोटी बिक्री में काम करने वाली ओपनी बड़ी बिक्री में समान रूप से अच्छे तरह काम करती है क्या कॉल ओपन करने के लिए एक विशेश तरीका दूजरों की तुनला में बहतर काम करता है। इन सावालों की चांच करने से पहले मुझे ध्यान देना चाहिए कि बड़ी बिक्री में प्रार्रंबिक चर्चा में ये अध्याय मुख्या रूप से नए ग्रहाकों के साथ पहली बैटकों के बारे में बात करके स्थिति को आसान बनाता है। जैसा कि हम जानते हैं बेशक अधिकांश बड़ी बिक्री में कई कॉल्स शामिल होती हैं और उन ग्रहाकों के साथ होने की संभावना होती है जिनके साथ हमारा पहले से ही इस्थापित संबंध है। प्रभावित करने वाले कारकों पर किसी के द्वारा शोड नहीं किया गया है। ऐसा लगता है कि जैसे जैसे बिक्री चकर आगे बढ़ता है चाहे पुराने या नए ग्रहाकों के साथ सेल्स ओपनिंग कॉल का प्रभाव कम होता जाता है क्योंकि संबंध अच्छे तरह से स्थापित हो गया है। लेकिन निशेत रूप से कोई नहीं जानता और मैं अटकलों से बचना पसंद करूँगा। नतीजतन मैं उन छेत्रों पर ध्यान केंदित करने जा रहा हूँ जहां कुछ डेटा मौजूद है। हालाकि हमारे पास पूरे बिक्री चक्र में प्रारंबिक के प्रभाव के बारे में शोद नहीं है। लेकिन हमारे पास बड़ी और छोटी बिक्री दोनों में नए ग्रहाकों पर पहली कॉल खोलने के बारे में जानकारी है। पहला इंप्रेशन इस बात के सबूत हैं कि लोगों ने बादचीत के शुरुवाती चर्णों में जितना हम कलपना कर सकते हैं उससे कहीं कम नोटिस किया है सेल्स पर कई पुराने केताबें एक स्मार्ट उपस्तिती के महत पर जोड़ देती हैं वो सुझाव देती हैं कि पहला इंप्रेशन सेल्स को बनाएगा या तोड़ेगा लेकिन हाल की अधिकांश रिसर्च से पता चला है कि इन पुराने लेखकों ने दावा किया है कि शुरुवाते दिखावे बहुत कम महत पुन है ये ऐसा कहना नहीं है कि ये करकश या आप्रस्तुत होने के लिए भुक्तान करना है लेकिन विश्वास ना करें कि सेल्स के प्रारंबिक चरण में छोटे विवर्ण आपकी विक्री की सफलता में बड़ा अंतर डालेंगे जैसा कि हमने देखा है इन्वेस्टिगेटिंग चरण के दोरान कहीं अधिक महत्रपून और अधिक पिकावू इंप्रेशन बनते हैं किसी एक विक्ति के साथ बातचीत के शुरुवाती चरणों में हम आमतोर पर सूचनाओं से इतने अधिक भरे होते हैं कि हम या तो नोटिस नहीं करते हैं या हम जल्दी से कुछ स्पष्ट चीजों को भूल जाते हैं आप कितनी बार किसी से मिले हैं और 10 सेकिंड बाद ही उसका नाम भोल गए हैं नाम जैसे महत्पून बाते क्यों भूलनी चाहिए क्योंकि आपका दिमाग दूसरी चीजों से भरा हुआ है जैसे कि आप आगे क्या कहने जा रही है आपके पास वस्तुताहा आपके लिए उपलब्द सभी विवरणों के लिए जगा नहीं है मीटिंग के शुरुवाते मिनिटों में कई संभावित महत्पून इंप्रेशन निकल जाते हैं पहले इंप्रेशन के महत्पर सटीक डेटा प्राप्त करना कठीन है इसलिए मैं आपको कई सेक्रों सेल्स कॉल्स के उदगाटन के बारे में अपनी व्यक्तिकत राय देता हूँ बार-बार मैंने ऐसे सफल कॉल्स देखे हैं जो एक साधारन या अजीब तरीके से शुरू हुए और मैंने देखा कि बहुत ही सहज ओपनिंग कहीं नहीं होती है सालों बाद मुझे कॉल्स के ओपनिंग चरण के दुआन पहले इंप्रेशन के महत्पर संदे हुआ मुझे अब विश्वास नहीं है कि पहले इंप्रेशन बड़ी बिक्री में आपकी सेल्स को बना सकता है या बिगाड सकता है अब ये हो सकता है कि बहुत कम बिक्री में ड्रेस या शुरुवाती शब्दों जैसी चीजें माइने रखती हूँ मेरा एक दोस्त घर-घर जाकर क्रिस्मस कार्ट बेचकर चारिटी के लिए पैसा जुटा रहा था मैं उस पर विश्वास करता हूँ जब वो दावा करता है कि उसके स्वयम सेवकों ने कैसे कपड़े पहने और कितना बेचा इसके बीच सीधा संबंद था एक दिन उसने मुझे बताया उसने जोड़ देकर कहा कि वे सभी अपने सबसे अच्छे कपड़े पहने बिक्री में 20 परतिशत की बढ़ोतरी हुई लेकिन अगर आप प्रमुक खाता बिक्री में हैं तो अपने बिक्री की मातरा में 20 परतिशत जोड़ने के लिए एक स्मार्ट सूट और एक अच्छे शुरुवाती वाक्य की अपेक्षा ना करें पारंपरिक गाटन कि यदि आप किसी तरह व्यक्तिकत रूची के छेत्र में टैप कर सकते हैं तो आप अधिक तेजी से सम्मंद बना सकते हैं और कॉल अधिक सफल होगी उधारन के लिए यदि आपके खाईदार के पास डेस्क पर बच्चों की तस्वीर है तो परिवार के हीतों पर चर्चा करें अगर ऑफिस में गॉल्फ टॉफी है तो गॉल्फ की बात करें आरंबिक लाब विवरन तयार करें आपके उत्पाद द्वारा परदान की जा सकने वाले लाबों के बारे में कुछ नाटकिय कथन के सांथ प्राडंब करें आपकी प्रोडक्टिविटी में योगदान देगा हमारे साक्ष बताते हैं कि जबकि ये दो तरीके छोटी बिक्री में सफल हो सकते हैं कि दिखाने के लिए भहुत कम है कि जब बिक्री बड़ी होती है तो वे आपकी मदद करते हैं आईए इन साक्ष की समिक्षा करें व्यक्तिकत रूचियों से संबंदित हुतवैट के कारंबिक अध्यनों में से एक में इंपीरियल समों के हिस्से में किये गए हम इस थापित करने की कोशिश कर रहे थे कि अच्छे संबंद बनाने वाले सेलर्स पहिनाम स्वरूप अच्छे विक्री करेंगे या नहीं करेंगे हमने पाया कि सेलर्स जो ग्रामीन छेत्रों में छोटे खुद्रा दुकानों के साथ सफलता पूर्वक विहवार करते थे वे अपने विक्री में व्यक्तिकत कारों पर बहुत ज़्यादा निर्भर थे हमने प्रत्येक सेलर्स द्वारा ग्राहक के निजी जीवन से संबंदित इसी तर्थ्या या घटना का उलेख किये जाने की संख्या का आक्मिन किया उधार्ण के लिए सेलर्स पूछ सकता है एन अपनी होर साइडिंग क्लासेस का आनंद कैसे ले रही है या क्या जो का पैर अब ठीक है ग्रामीन इलाकों में जहां सेल्स का आकार छोटा था कम सफल सेलर्स के तुल्ला में सफल सेलर्स ने इन व्यक्तिकत संदर्वों का आधि को प्योग किया इसलिए हम सुलक्षित रूप से ये निसकर्ष निकाल सकते हैं कि पुरानी सलह सही है यदि आप व्यक्तिकत रूची के बिंदों से संबंदित हो सकते हैं तो ये आपकी विक्री में मदद करेगा लेकिन बड़े शहरी स्टोरों में ये अलग कहानी थी जहां ओसत आयो विक्री आकार से पांच गुना आदिक थी हमने सफलता और व्यक्तिकत मुद्दों के बीच कोई संबंद नहीं पाया इसलिए ऐसा लगा कि बड़ी विक्री में खहेदार के व्यक्तिकत हीतों से संबंदित एक कम प्रभावी तकनीक हो सकती है लेकिन मैं इस अध्यन से विशेश रूप से संतुष्ट नहीं था कई तकनीकी कारणों से हमें अपनी व्याक्या के बारे में सावधान रहना पड़ा उधारन के लिए ग्रामीन विक्रेता आम तोर पर लंबे कार्यकाल और कम टर्न ओवर दर रखते थे इसका मतलब यह था कि वे लंबे समय तक काम पर रहे थे और इस प्रकार उनके पास अपने ग्राहकों के बारे में व्यक्तिकत रूप से जानने का अधिक अफसर था और ग्रामीन ग्राहक स्वयम अपने बड़े शहरी समकष्शों के तुलना में कम व्यस्त थे इसलिए उनके पास बात करने के लिए अधिक समय था फिर भी इस अध्यन ने कुछ सवाल उठाए यह संबवता 1920 के दर्शक में सच था जब सिध्धान्त को पहली बार सामने रखा गया था कि लोग उन लोगों से खरीदते थे जिनसे वे व्यक्तिगत रूप से संबन्दित थे दोस्तों ने दोस्तों के साथ बिजनिस किया लेकिन यहां तक कि केवल 15 सालों में मैं बिकरी का अध्यन कर रहा हूँ मैंने एक अलग बदलाव देखा है 15 साल पहले खरीदार मुझसे कहते थे मैं फ्रेंट से खरीदता हूँ क्योंकि मैं उसे पसंद करता हूँ अब मुझे सुने जाने की अधिक संभावना है मुझे फ्रेंट्स पसंद है लेकिन मैं उनकी कॉम्पिटीटर से खरीदता हूँ क्योंकि वे सस्ते हैं ऐसा लगता है कि व्यक्तिकत वफादारी अब बिजनिस करने के लिए परियाप्त आधार नहीं रहे गई है एक और कारण है कि व्यक्तिकत बिंदों के आज़ पास कॉल को खोलना सफल नहीं हो सकता है मैंने एक बार बिटिश पैट्रोलियम के केंद्रिय करय सम्हू के साथ काम किया था उनके कारेलाई के दिवार पर खरिदारों में से एक के पास एक रेसिंग नौका की तस्वीर थी मैं इसे वहां रखता हूँ क्योंकि ये मेरी दक्षता में सुधार करता है उन्होंने मुझे बताया हैरान मैंने उसे समझाने के लिए कहा उन्होंने कहा मेरे यहां हर दिन सेल्स परसन आते हैं उन्होंने कहा बहुत सारे ग्यार व्यवसाइक मुद्दों के बारे में बात करके अपने समय पर बात कर रही है जाईर है कि वे किसे निजी छेतर के लिए मचली पकड़ रही है जो मेरी रूची को आकरशित करेगा लेकिन मैं एक व्यस्त पेशेवर हूँ बायर और यदि मैं बादचीत पर समय बरबाद करता हूँ जो सीधे तोर पर बिजनिस से संबंदित नहीं है तो मैं पूरा दिन नहीं बिता सकता इसलिए मैं अपनी प्रोड़क्टिविटी को बढ़ाने के लिए तस्वीर का उप्योग करता हूँ जब नए बिक्री परतिनिदी पहली बार मुझसे मिलने आते हैं तो वे आमतोर पर कहते हैं कितना सुंदर चित्र है आपको वास्तव में नौकायन का आनंद लेना चाहिए मैं जवाब देता हूँ मुझे नौकायन से नफरत है वो तस्वीर मुझे याद दिलाने के लिए है कि पानी पर कितना समय बरबाद होता है अब आप मुझे किस बारे में देखना चाहते हैं शायद ये एक अतिवादी मामला है लेकिन मैंने सुना है कि कई अन्य पेशेवर खरीदार विक्रेता के बारे में शिकायत करते हैं जो व्यक्तिकत रुची के छेत्रों की खेते करके कॉल खोलने का परियास करते हैं एक व्यस्त खरीदार आखिरी चीज़ चाहता है कि वो दिन के दसवे विक्रेता को गोल्फ के अपने आखिरी गेम के बारे में बताए आप जितने वरिष्टे लोगों को बेच रहे हैं उतना ही उन्हें लगता है कि उनका समय प्रीमियम पर है और यदि आप गैर वी अफसाइक छेत्रों में रहते हैं तो आपके द्वारा अधिक अधिर्ता उत्पन होने की संभावना है और एक और कारण है कई खईदार उन लोगों के प्रती संदिक तो हो जाते हैं जो व्यक्तिकत रूची के छेत्रों को बढ़ा कर शुरुवात करते हैं उन्हें लगता है कि विक्रेता के इरादे वास्तविक नहीं है और ये उन्हीं बेवकूफ बनाने का प्रियास है मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आपको किसी खईदार के व्यक्तिकत हितों के बारे में बात करके विक्री कॉल शुरू नहीं करनी चाहिए कभी-कभी विशेश रूप से यदि खईदार किसी छेत्र को बढ़ाने का बीड़ा उठाता है तो ये सही काम है वो जैसा कि हमने देखा है छोटी विक्री में व्यक्तिकत मुद्यों को उठाने से विक्री की सफलता पर पॉजिटिव प्रभाव पढ़ सकता है लेकिन सलह के एक समाने टुकडे के रूप में मेरा सुझाव है कि आप सावधान रहीं कि बड़ी विक्री में इस पद्धती का अधिको प्योग ना करे दी ओपनिंग बैनिफिट स्टेट्मेंट कई सेल्स ट्रेनिंग का रिक्रम सिखाते हैं कि कॉल शुरू करने का सबसे प्रभावी तरीका खरीदार के ही तुमें अपने प्रोडक्ट या सर्विस के कुछ संभावित लाब को पकड़ने के लिए एक ओपनिंग बैनिफिट स्टेट्मेंट बनाना है तो मैं कह सकता हूँ कि श्री विल्सन आप जैसे बीजी कार्यकारी के लिए मुझे पता है कि समय पैसा है और मुझे यकीन है कि आप टेलिफोन नंबर देखने और कॉल डायल करने में बहुत समय बरबाद करते हैं रैक हैम ओटो डायलर के साथ मैं आपका कुछ समय बचाने में मदद कर सकता हूँ यदि ये अच्छे तरह से किया गया है तो एक प्रारंबिक लाब बयान पॉजिटिव और बिजने से जुड़ा हुआ लग सकता है लेकिन क्या ये कॉल खोलने का एक प्रभावी तरीका है हाला कि ओपनिंग बैनिफिट स्टेटमेंट का विचार काफी पुराना है मैं इसे 30 साल पीछे ट्रेस करने में सक्षम हूँ और ये इससे भी आगे जा सकता है एक ओपनिंग के रूप में इसके महान लोग प्रियता जिरोक्स लर्निंग सिस्टम प्रोग्राम प्रोफेशनल द्वारा लाई गई थी इस कारिकरम का बहुत व्याप्य क्रूप से उप्योग किया गया था और इसके डिवैलपर्स ने वादा किया था कि शोज से पता चला है कि यदि वे इस तरह से शुरू करते हैं तो कॉल सफल होने की अधिक संभावना होती है जैसा कि उन्होंने इसे प्रारंबिक लाब विवरन कहा था मैंने डीटेल्ड रिसर्च नहीं देखी है इसलिए मैं इसकी वैद्धता पर टिपणी नहीं कर सकता लेकिन मुझे पता है कि जिस चांच पर कारिकरम आधारी था वो फार्मसूटिकल उद्ध्योग में हुआ था जहां औसत कॉल की लंबाई केवल 6 मिनट थी अगर आपके पास केवल 6 मिनट का खईदार समय है तो मैं निश्यत रूप से देख सकता हूँ कि आपको सीधे अपने कॉल के परधात में जाने के लिए एक प्रभावशाली तरीके के अवशक्ता क्यों होगी लेकिन क्या बड़ी विक्री में भी यही सच होगा जहां व्यक्तिकत कॉल की ओसत लंबाई 40 मिनट है खुदवैट इसकी जाच करने के लिए निकल पड़े हमने केवल 300 से अधिक कॉल्स देखे ये देखते हुए कि सेलर ने ओपनिंग बैनिफिट स्टेटमेंट का उप्यो किया की नहीं फिर अध्याई एक में वर्णित परक्रिया का उप्यो करते हुए हमने उन कॉल्स को विभाजित किया जो सफल हुई और जो विफल रही यदि ओपनिंग बैनिफिट स्टेटमेंट ने कॉल को अधिक सफल बना दिया जैसा कि PSS प्रोग्राम ने दावा किया है तो हमें ये पता लगाने की उम्मीद करनी चाहिए कि जो कॉल्स विफल हुए थे उनमें सफल होने वाले कॉल्स की दुलना में कम ओपनिंग बैनिफिट स्टेटमेंट थे क्यों नहीं होना चाहिए हमने और करीब से देखने का फैसला किया हमने जो पाया वो ये था हमारे अधिन किये गए सबसे प्रभावी seller प्रते कॉल को एक अलग तरीके से खोलते हैं कभी-कभी वे प्रारंबिक लाब कतन का उप्योग कर सकते हैं लेकिन अक्सर वे किसे अन्य प्रारंबिक बिंदू का उप्योग करते हैं कम प्रभावी लोग वे थे जो प्रते कॉल को एक ही तरीके से खोलते थे। इसलिए जीन सैलर्स ने हर कॉल को एक ओपनिंग बैनिफिट स्टेटमेंट के साथ शुरू किया, वे उन लोगों की तुनला में कम सफल होने की संभावना रखते थे जो कभी-कभी तकनीक का इस्तमाल करते थे। बड़ी बिक्ती का आर्थ है कि एक ही ग्रहक पर कई बार कॉल्स करना। इसलिए ये विशेश रूप से महत्कुन है कि एक ही व्यक्ती के साथ एक से अधिक बार मानक उठगाटन का प्रयोग ना करें। मैं याद कर सकता हूँ कि मैं कारेला उत्पाद कंपनी के एक सेलर से कितना प्रभावित हुआ था जब उसने पहली बार मुझसे मुलाकात की थी। उन्होंने एक क्लासिक ओपनिंग बेनिफिट स्टेटमन के साथ शुरुआत की। ब्रैखेम आप एक बीजी कारेकारी हैं और आप सोच रही होंगे कि मैं आपके साथ बात करने के लिए 15 मिनिट के लायक हूँ या नहीं लेकिन अगर उस 15 मिनिट के परिणाम स्वरूप आप अपनी कंपनी के कई हजार डॉलर बचा सकते हैं तो मुझे यकीन है कि आप सहमत होगी कि ये समय अच्छे तरह से व्यतीत होगा प्रोडक्ट के सिलसले में अगले हफ़ते हमने फिर से बाचित करने का फैसला किया अगली बैठक में मेरे मैनेजर के साथ वो शुरू हुआ रैखेम मुझे पता है कि आप बहुत बिजी हैं लेकिन अगर मैं आपके 15 मिनिट के समय का उप्योग आपको ये दिखाने के लिए कर सकता हूँ कि मैं आपकी कंपनी के हजारों डोलर कैसे बचा सकता हूँ वही ओपनी जिसने पहली बार ऐसा सकारात्मक प्रभाव डाला था अब यांत्रिक और परेशान कर रहा था एक और कारण है कि opening benefit statement प्रभावी क्यों हो सकता है सफल सेल्स परसन अपने products या services के बारे में sales call में देड़ से बात करते हैं लेकिन हमने देखा है कि कम सफल लोग call में बहुत पहले products और समाधानों के बारे में बात करना शुरू करतेते हैं मैं आपको यहां इस बिंदू की याद दिलाता हूँ क्योंकि ये opening benefit statement का उप्योग करने की खत्रों में से एक को उठाता है ये सरल उधारन ले सेलर opening benefit statement का इस्तमाल करते हुए मिस्टर बजर्ट बिक कंपनी में हम जानते हैं कि किसी बिजनेस में पेशेवर दिखने वाले दस्तावेज तयार करना कितना महत्पूर है इसलिए हमने executive type writer का अविश्कार किया एक विशेश नई परणाली का उप्योग करते हुए निश्पादन प्रकार पारंपरिक word processor से प्राप्त होने वाली तुल्ना में आपके दस्तावेजों को कहीं बहतर तरीकी से संभालता है खरीदार सवाल पूछते हुए ओ, क्या ये डेजी वील का उप्योग करता है? सेलर, उत्पाद वेवरंड देते हुए खींचा गया नहीं, ये एक इंक जेट पर दिया है बायर, अभी भी सवाल पूछ रहा है, इंक जेट ये बहुत महंगा होना चाहिए इसकी कीमत क्या है? सेलर, कॉल के शुरू में कीमत के मुद्दे पर मजबूर किया गया ठीक है, ये पारंपर एक तरीकों के तुलना में थोड़ा अधित महंगा है यहां क्या हुआ है? ओपनिंग बेनिफिट स्टेटमेंट बना कर सेलर को दो तरहां से फसाया गया है स्पिन प्रश्णों का उप्योग करके मूल्य बनाने का अफसर मिलने से पहले ही उसे सेल्स के बहुत पहले उत्पाद विर्मेंट के बारे में बात करने के लिए मजबूर किया गया था उसने खहिदार को प्रश्ण पूछने की अनुमती दी है और इसलिए अनुमती दी है ताकि वो चर्चा को कंट्रोल कर सके इन में से कोई भी चाल आपरिवर्तनिय नहीं है यदि वो स्मार्ट है तो सूश्री सिम्सन कॉल को ठीक कर लेगी खहिदार से पूछताज की भूमिका ले लेगी और प्रोडक्ट से ध्यान हटाकर ग्रहा की जरूरतों की और ध्यान देगी लेकिन कम से कम ये विक्री शुरू करने का अच्छा तरीका नहीं है फिर भी मैंने व्यत्तिकत रूप से देखा है कि कई कॉल्स इस तरह से शुरू होती है क्योंकि सेलर ने ओपनिंग बेनेफिट स्टेट्मेंट का इस्तमाल किया कॉल्स खोलने के लिए एक रूप रेखा अब तक इस अध्याय का दिकांश भाग नकारात्मक रहा है जैसे कॉल्स के प्रारंबिक चर्ण को हैंडल ना करें आईए अपना ध्यान सकारात्मक्ता की ओर लगाएं हुतवैट का शोद कॉल्स खोलने के सर्वोत्तम तरीके के रूप में क्या सुझाता है जाहिर है जैसा कि मैंने सुझाव दिया है विविदिता महतपूर है ओपनिंग की कोई एक सर्विश्ष्ट तक्नीक नहीं है लेकिन एक धांचा है कि सफल लोग उसका उपयोग कैसे करते हैं अपने उद्देश्य पर ध्यान केंदित करना आए कॉल के प्रारंबिक चर्ण के उद्देश्य की जांच करें आपके उद्दगाटन का उद्देश्य क्या है सबसे असान तरीके से आप जो करने की कोशिश कर रही है वो अगले चर्ण जांचर्ण पर जाने के लिए ग्राहक की सहमती प्राप्त करना है आप चाहते हैं कि ग्राहक इस बास से सहमत हो कि आपके लिए उनसे कुछ प्रश्ण पूछना वैद है ऐसा करने के लिए आपको स्थापित करना होगा आप कौन हैं? आप वहां क्यों हैं? लेकिन उत्पाद विवन दिये बिना प्रश्ण पूछने का आपका अधिकार स्परश्ट रूप से कौल खोलने के कई तरीके हैं लेकिन सबसे अच्छी ओपनी का समाने कारक ये है कि वे ग्राहक को इस बास से सहमत करने के लिए प्रश्ण पूछना चाहिए ऐसा करने में अच्छे अवसर आपको प्रोडक्ट या सर्विस की विस्ति चर्चा में आने से रोकते हैं कौल की शुरुवात में आप सूचना चाहने वाले के रूप में अपने भूमिका और दाता के रूप में खहिदार की भूमिका इस्ताबित करना चाहते हैं अपनी प्रारंबिक तैयारियों को प्रभावी बनाना जैसा कि हमने देखा है बड़ी बिक्री में ये महत्वपून भूमिका नहीं निभाते हैं आप प्रारंबिक परिक्षाओं को प्रभावी ढंक से समाल रही है या नहीं इसका सबसे महत्पून परिक्षन ये है कि क्या आपके ग्राहक आमतोर पर आगे बढ़ने और आपके सवालों का जवाब देने में खुश हैं यदि ऐसा है तो संबहुता आप कॉल के इस रहन को स्वीकार्य रूप से हैंडल कर रही हैं चिकनी और पॉलिश दिखने के बारे में चिंता ना करें हमने जिन सबसे अच्छे सैलर का अध्यन किया है उनमें से कुछ कॉल के शुरुवाती मिंटों में घबराय हुए आत्म जागरुख या जिजकने वाले लग रही हैं लेकिन इन तीन बिंदू के बारे में चिंता ना क एक सामान निकलती विशेश रूप से अनुबव हीन सैलर के लिए सुख सोविधाओं पर बहुत अधिक खर्च करना है परिणाम स्वरूप कॉल के लिए समय कम हो जाता है ग्रहा को तभी रुकना पड़ता है जब आपके से महत्पून बिंदू पर पहुँच रहे होते हैं कि कॉल खोलने में कितना समय लगना चाहिए मुझे किसी ऐसी व्यक्ति से चिंता होगी जिसने लगातार 20% से अधिक समय कॉल की ओपनिंग पर खर्च किया हो ऐसा मत सोचो कि आप बिजनिस में जल्दी से उतर कर ग्रहा को नाराज कर देंगे एक शिकायक जो मैं एक्सर सीनर अधिकारियों और पेशेवर ख़िदारों से सुनता हूँ वो यह है कि सेल्स परसन बेकार की बखबख में अपना समय पर बात करते हैं मुझे नहीं लगता कि मैंने कभी ये शिकायश सुनी है कि एक सलर बहुत जल्दी बिजनिस में उतर जाता है दो समाधान के बारे में बहुत जल्द बात ना करें बिक्री में सबसे आम दोशों में से एक आपके समाधान और छमताओं के बारे में कॉल में बहुत जल्दी बात करना है जैसा कि हमने पिछले आध्यावों में देखा है बहुत जल्द समाधान प्रसूत करने से आपत्तिय उत्पन होती है और कॉल के सफल होने की संभावना बहुत कम हो जाती है आप कितनी बार खुद को प्रोड़क्स के बारे में चर्चा करते हुए पाते हैं जैसा बार बार होता है तो ये इस बात का संकेत हो सकता है कि आप प्रारंबिक परिक्षाओं को प्रभावी ढंक से नहीं समाल रही है जैसे आपके मामले में आमतोर पर ग्राक ही प्रशन पूछ रहा है और आप तत्थ्यों और सबस्टिकर्ण परदान करने की भूमिका में है तो संबव है कि आपने प्रारंबिक परिक्षाओं के दोरान एक प्रशन करता कि रूप में अपने भूमिका को प्रियाप्ट रूप से स्थापित नहीं किया है अपने आप से पूछें क्या आपकी ओपनिंग कॉल इस शुनिस्चित करता है कि आपको प्रश्न पूछने चाहिए यदि ये इसे इस्थापित नहीं करता है तो आप जिस तरह से कॉल पोलते हैं उसे बदल दें ताकि ग्राहक सुईकार कर सके कि आप उन जंताओं के बारे में बात करने से पहले कुछ प्रश्न पूछेंगे जो आप कर सकते हैं तीन प्रश्नों पर ध्यान दें ये कभी न भूलें कि प्रारंबिक कॉल सबसे महतुपूर्ण हिसा नहीं है अक्सर जब मैं सेल्स परसन के साथ याता कर रहा होता हूँ तो मैंने देखा है कि वे कॉल करने से पहले इस बात की चिंता में समय बरबात करते हैं कि उन्हें इसे कैसे खोलना चाहिए जबकि वे उस समय का उप्योग कुछ प्रष्णों की योजना बनाने के लिए कहीं अधिक प्रभावी ढंग से कर सकते हैं मेरे पसंदीदा शब्दों में से एक एंटेले की इतना कम जाना जाता है कि जब भी मैं इसका उप्योग करता हूँ तो सुनने वाले डिक्ष्णरी देखने लगते हैं ये बहुत ही अफसोस की बात है क्योंकि ये शब्द अंग्रेजी भाषा में एक गंभीर अंतर को भरता है और हर दिन प्रचलन में रहने का हकदार है इसका अर्थ है कि जो संभावित था उसका वास्तविक बनना सैध्धान्तिक लालित्य के विप्रीत इसी चीज को व्यहवारिक उप्योगिता में बदलना एंटेले की इस अध्याय का विशय है हुद्वेट के शोद की संभावनाओं को उन कारेओं में बदलना जो आपकी सेल में आपके लिए विवारिक रूप से उप्योगी होंगे सैध्धान्तिक मॉडलों को विवारिक कोशल में बदलने का कोई आसान तरीका नहीं है तथ्य ये है कि आप इस बुस्तक को पढ़ रही है इसका मतलब ये नहीं है कि आप जो ग्यान प्राप्त कर रही है वो स्वचालित रूप से बहतर सेल्स चमताओं में परिवर्तित हो जाएगा सेल्स पर कोई किताब अपने आप में आपके बिक्री कोशल में सुधाग नहीं करेगी पैराकी के बारे में एक किताब पढ़ने से आप पैदा नहीं सीख जाएंगे व्यावारिक होने का ढों करने वाली किसी भी किताब में लेखक और पाठक दोनों के लिए चुनोती है सिध्धान्त को व्यावारिक क्रिया में बदलना चुनोती के अपने हिस्से को पूरा करने के लिए मैं हजारों लोगों को अपने सेल्स कोशल में सुधार करने के लिए ट्रेन करने के लिए हुत्वैट के विश्व व्यावी अनुभव पर आकरशित करूँगा इस अध्याय में मैं आपके सांख कुछ सिद्धानतों और पर्थाओं को साजा करूँगा जो हमारे लिए और हमारे ग्रहकों के लिए सफलता पूर्वक काम कर चुके हैं आपकी चुनोती कठिन है क्योंकि अपने कौशल में सुधार करना कठिन कार्य है बहतर बिकरी के लिए कोई तकाल फॉर्मुला नहीं है किसी भी कौशल में सफलता चाहे गोल्ष में हो पियानो बजाना हो या बेचना हो एकागर कठिन और निराशा जनक अभ्यास पठिकी हुई है यदि आप इस किताब में दी गई सला का पालन करते हैं और वास्तव में कौशल का अभ्यास करते हैं तो आपके सेल्स रिजल्ट्स में महत्यपून विद्धी की उम्मीद करना आपके लिए काफी रधार्तवादी है लेकिन ये कठिन है कौशल सीखने के चार सुनहरे नियम लोगों को कौशल सीखना इतना कठिन क्यों लगता है ये सिर्फ कड़ी महनत के कारण नहीं है क्योंकि हम नए ग्यान को सीखने में काम करने के आदी है आपने इस किताब में पढ़ने में सेल्स के तरीकों के बारे में ग्यान प्राप्त करने में निवेश किये गई समय और उर्जा के माध्यम से पहले ही कड़ी मेहनत करने की छंता का प्रदशन किया है। फिर भी मुझे आश्यर्य है कि कितने पाठक अपने ग्यान को अभ्यास में बदलने के लिए बराबर प्रियास करेंगे। दुखर तर्थे ये है कि हम आम तोर पर अपने ज्ञान को कौशल में बदलने के बज़ाए ज्ञान को सीखने के लिए अधिक ठिन और प्रभावी ढंग से काम करते हैं। शायद एंटैले की इतना दूलब शब्द है क्योंकि ये किसी भी ऐसी चीज को संदर्बित करता है जिसे हम शायद ही कभी करते हैं। ये मेरा व्यक्तिकत विश्वास है कि लोगों को अपने कौशल में सुधार करने में इतनी परेशानी का मुख्य कारण ये है कि उन्होंने कौशल सीखने की बुनियादी तक्नीकों के बारे में कभी नहीं सोचा। स्कूल में हमारी सफलता ज्यान सीखने की तक्नीकों के विकास पनिरबर थी और हमें से अधिकांश इसमें काफी अच्छे थे लेकिन व्यवस्तित रूप से कौशल सीखने में हमारे मदद करने के लिए स्कूल ने क्या किया? खेलों को छोड़कर अधिकांश लोगों का उत्तर बहुत कम या कुछ भी नहीं है तो इससे पहले कि मैं इस बारे में बात करूँ कि आपको किन कौशलों का अभ्यास करना चाहिए कैसे से शुरू करना उप्योगी होगा आप किसी भी कौशल को कौशलता पूर्वक और कम से क कम दर्द के साथ कैसे सीख सकते हैं हमने पाया है कि जयादा तर लोग अपनी छमता में काफी सुधार कर सकते हैं कौशल सीखे यदि वे चार सरन नियमों का पालन करते हैं नियम एक एक समय में केवल एक विहवार का अभ्यास करें जादातर लोग जब वे अपने कौशल में सुधार पर काम करते हैं तो एक बार में बहुत कुछ करने की कोशिश करते हैं मैं कल्पना कर सकता हूँ कि लोग इस किताब को पढ़ रही हैं और कह रही हैं मैं समापन तक्नीकों को समाप्त करने जा रहा हूँ और भविश्य में मैं अधिक समस्य वाले प्रशन पूछूंगा फिर समाधानों के साथ कूदने के बज़ाए जो मैं आमतोर पर करता हूँ मैं पीछे हटूंगा और नहितार्त प्रशन पूछूंगा और निश्यत रूप से नीट प्रशन भी और मैं सोविधाओं और लाभूं से बचने पर भी काम करूँगा इसके बज़ाए मैं और अधिक लाभ कमाऊंगा और रुको अगर आप ऐसा सोच रहे हैं तो सीखने के मामले में आप मर चुके हैं जो लोग जटिल कौशलों को सफलता पूरवक सीखते हैं वे अभ्यास करके ऐसा करते हैं पिछले साल मैं आउस्टेलिया के लिए एक उडान पर था और मैंने खुद को टॉम लैंडरी नाम के एक रमणिय व्यक्ति के सामने बैठा पाया एक अंग्रेज के रूप में मेरे खेल, क्रिकेट और क्रॉकेट हैं मैं अमेरिक्य फुटबॉल के बारे में कुछ नहीं जानता था नतीजतन जब तक बाचित नहीं हुई तब तक इस सामने नहीं आया कि मिस्टर लैंडरी एक प्रसिद्ध फुटबॉल कोच थी इसलिए जब टॉम लैंडरी ने एक प्रमुक फुटबॉल टीम को कोचिंग देने के परिश्कृत और जटिल कारे के बारे में कुछ बताया तो मैं उस पर मोहित हो गया आपका काम लोगों को कौशल सिखा रहा है मैंने उसे संकेत दिया यदि आपको इसी कौशल को सफलता पूरवक सीखने के लिए सिर्फ एक सिद्धानत सामने रखना हो तो वो क्या होगा उसने संकोच नहीं किया एक समय में एक चीज पर काम करे उसने उत्तर दिया और इसे सही करे बेंजमिन फ्रेंक्लिन ने 1771 में भी यही कहा था अपनी आत्मकथा में वो एक जटिल कौशल को उसके घटक विहवारों में कैसे तोड़ना है और फिर एक समय में एक विहवार को सुधारने के लिए कैसे काम करना है इसका एक उत्करष्ट विवन देता है फ्रेंक्लिन और लैंड्री जैसे अधिकारियों के सांथ मेरा समर्थन करने के लिए मैं इस किताब से मूल्य प्राप्त करने के लिए पहला और सबसे महत्फुन सिधान्त सामने रखने में संकोच नहीं करता अभ्यास करने के लिए केवल एक विवार चुनकर प्रारंब करें जब तक आपको विश्वास ना हो जाए कि आपका पहला विवार सही है तब तक अगले पर ना जाएं नियम दो नए विवार को यहां आजमाई कम से कम तीन बार पहली बार जब आप कुछ नया करने की कोशिश करते हैं तो इसमें आपका असहज होना बिलकुत स्वभाविक है नए जूते की ही तरह ये पहले चोट पहुँचाते हैं मान लीजिए उधारन के लिए आप नहितार्त प्रश्णों का अभ्यास करने का निर्णे लेते हैं आप नियम एक को ध्यान में रख रही हैं इसलिए आप केवल नहितार्त प्रश्णों पर ध्यान केंदित करने जा रही हैं उन अन्य वहवारों पर नहीं जिने हमने कवर किया है क्या नए नहीतार्त प्रश्न आपकी जीब को एक सहज ठोस करम में घुमाते हैं आपके जीवन पर नहीं जब आप उनसे पूछते हैं तो आप आत्म जागरुख, कृतिम और अजीब लगते हैं और इसके कारण आप ग्राहत पर विशेश रूप से सकारात्मत प्रभाव नहीं डालते हैं कॉल के बाद यदि आप उन अधिकांश लोगों के थरा हैं जिन्हें हमने ट्रेन किया हैं तो आप ये निशकर्ष निकालने के लिए लल चाते हैं कि इंप्लिकेशन क्वेशन ने आपको बेचने में मदद नहीं की इसलिए भैतर होगा कि आप उन्हें छोड़ दें और अगली कॉल में कुछ अलग करने की कोशिश करें यदि आप ये निशकर्ष निकालते हैं तो निश्यत रूप से आप एक बड़ी गलती कर रहे हैं अथा सिर्फ बेचने में नहीं है कि ऐसा होता है जब कभी भी आप किसी भी कौशल को सुधारने की कोशिश करते हैं पहले तो ये अजीब लगता है और ये सही नहीं होता है मैंने एक बार दो सो लोगों की एक नमूनी से पूछा जिन में से प्रतेक ने एक प्रोफेशनल से गोल्फ सबक लिया था क्या उनका अगला दौर भैतर था या बुरा दो सो में से 157 ने कहा कि उन्होंने ट्रेनिंग के बाद पहले की तुल्ना में खराब अंक प्राप किये उपाय क्या है जिससे धांत का मैं व्यक्तिकत रूप से उप्योग करता हूँ और जिसे होतुवैट में हम क्रेन करते हैं उसकी शिफारिश करता हूँ ये है जब तक आप इसे कम से कम तीन बार नहीं आजमाते तब तक कभी भी ये तैय ना करें कि कोई निया विहवार प्रभावी है या नहीं नियम तीन क्या आपको विदेशी भाषा सीखने का पुराना तरीका याद है आप कुछ शब्द कहने का पर्यास करें नहीं आपके टीचर कहते हैं ये गलत है आपको इसे सही से करना चाहिए आप फिर से परियास करें गलत टीचर आपको चेतावनी देता है आपके पास सही समय है लेकिन ये एक अनियमित करिया है कुछ गबराट के साथ आप तीसरा परियास करें नहीं आपके टीचर आपको बत के कौशल की quality के बारे में हैं हमेंसे कई लोगों ने इस तरह से एक भाशा सेखने के लिए सालों तक संगर्श किया इसके अंत में हम कुछ वाक्यों को सही किरियाओं काल और शब्द करम के साथ उचारण करने में हिच की चाहट लेकिन सही ढंक से सक्षम थे कई सालों तक quality पर आराम से भाषा बोल सके इसके विपरीत आएए आधुनिक भाषा ट्रेनिंग देखें छात्रों से कहा जाता है वो चारण के बारे में कोई बात नहीं है और काल के बारे में चिंता ना करें अभी के लिए शब्द करम कोई माइने नहीं रखता है और अगर आप नियमित और अ दूसरे शब्दों में क्वालिटी के बजाए मात्रा पर जोड़ दिया जाता है अच्छी तरह से बात करने की तुनला में बहुत अधिक बात करना अधिक महत्यूपून है कई धोस पर योगुष से पता चलता है कि भाषन की मात्रा पर जोड़ देने वाला ये दिश्टिक भाषा कोशल सीखने की गति को बहुत तेज कर सकता है एक साल की अंत में छात्र उन लोगों की तुल्ला में अधिक आत्मविश्वास से नई भाषा में बात कर रही हैं जिन्होंने पुराने क्वालिटी प्रथम तरीके से सीखने में पांच गुना अधिक समय बिताया था पुराने गुणवत्ता विध्यों द्वारा सिखाए गई भाषा की तुल्ला में क्वांटिटी दिश्टिकून द्वारा सिखाए गई सिख्छाओं में अधिक है इसलिए लैंग्विश ट्रेनिंग में कम से कम इसे बहुत अधिक बोलने से इसे अच्छे तरह से बोलने प दिखाया है कि एक नया विक्री विहवार सीखने का सबसे तेज तरीका मात्रपद्यति का उप्योग करना है मैं आपको इसका उधारन देता हूं कि मेरा क्या मतलब है एक जानी मानी मल्टीनेशनल कंपनी थी जिसका नाम दोश्यों को बचाने की कारणों से गुमनाम ही रहन बहतर था इस कंपनी को स्पिन मॉडल पसंद आया और वो इसके आधार पर सेल्स ट्रेनिंग कारेक्रम तयार करना चाहती थी कारेक्रम के डिजाइनरों ने 650,000 डॉलर अतिरिक तक गांजा का उत्पादन करने में 9 महीने बिताये जो की सेल्स ट्रेनिंग में सबसे अच्छा था क्वालिटी उनका आधर्श वाक्या था इसलिए उधारन के लिए उनके कारेक्रम में आप केवल समस्य समंद्धी प्रश्न ही नहीं पूछ सकते थे अरे नहीं ऐसा बिलकुल नहीं होगा क्योंकि हो सकता है कि आप प्रश्नों की सही क्वालिटी नहीं पूछ रही हो इस इसमें समस्य प्रश्णों को आसानी से इस्तिती प्रश्णों से जोड़ा जा सकता है क्या यी सही क्वालिटी होगी उनके पर्यासों का परिणाम एक 74 चरण्य विक्री मॉडल था जो इतना निराश जनक और बोजिल था कि ये ब्रहमित और डरे हुए स्टूडेंट्स वारा बर्मिंगम के बिना अपने पाइलेट के माध्यम से भी प्राप्त नहीं कर सका बाद में छेत्र में स्टूडेंट्स पर नजर रखने पर हमने पाया कि वे परती कॉल औसतन 1.6 समस्य वाले प्रश्ण पूछ रहे थे पूर्व प्रक्षिक्षन स्तर से अलग नहीं हुथवैट शायद इसलिए कि हमने इस राक्षशी संकेत में कोई भूमी का नहीं निभाई थी को कॉर्परेट मुख्यालेओं के लिए अशुब संदेश वाहक के रूप में चुना गया था मुझे डिसिजन लेने वालों को बताना था कि उसने अपना अधिकांश फ्रेनिंग बजट एक ऐसे कारेक्रम पर खर्च किया है जो इतना खराब था कि वो अपने पालेट फ्रेनिंग से भी नहीं लड़ खड़ा सकता था जब उसका प्रारंबिक क्रोध एक कोमल छीटा कर्शी में बदल गया तो वो पूछने में सक्षम हो गया मैं क्या करूँ हमने सुझाव दिया कि लागत के दस्वें हिस्से से काफी कम के लिए एक ऐसा कारेक्रम त्यार किया जा सकता है जो अधिक प्रभावी होगा मात्रा पर ध्यान केंदित करें हमने उसे सला दी और आपको वे परिणाम मिलेंगे जिनकी आप तलाश कर रही हैं निश्यत रूप से केवल दो महीने बाद हमारे पास प्रभावी लैंग्विज ट्रेनिंग के समान विधियों पर आधारित एक कारेक्रम था हमें इस बात की परवा नहीं थी कि प्रश्ण अच्छे से पुछे गए थे या खराब लेकिन हमें इस बात का ध्यान था कि लोग उनमें से बहुत से प्रश्ण पूछे ट्रेनिंग के अंतुमें अंतिम भूमिका नाटकों में स्टूडेंट्स एक दर्जन समस्य प्रश्ण पूछ रहे थे छेतर में वापस ग्रहाकों से वास्तविक जीवन की परतिकरियाओं ने जल्द ही उन्हें बताया कि इनमें से कौन सा प्रश्ण सबसे अच्छा काम करता है और लेंग्विज ट्रेनिंग के रूप में क्वालिटी में नाटकिया रूप से सुधार हुआ 650,000 डॉलर के क्वालिटी आधारित कारेक्रम को खत्म कर दिया गया था और हमारे सस्ते लेकिन प्रभावी क्वान्टिटी आधारित कारेक्रम को कम्पनी के तीन सबसे बड़े डिविजनों में इसके इस्थान पर अपनाया गया था ठीक यही सिध्धान्त आपके खुद के बेचने पर भी लागू होता है एक नया व्यवार सीखने की कोशिश कर रहा है जब आप अभ्यास कर रहे हूं तो क्वान्टिटी पर ध्यान केंदित करें नय व्यवार का अधिक उप्योग करें क्वालिटी के मुद्दे के बारे में चिंता ना करें जैसे कि क्या आप इसे सुचारू रूप से उप्योग कर रहे हैं या क्या इसे वाक्यांस देने का कोई बहतर तरीका हो सकता है वे चीजें प्रभावी कौशल सीखने के रास्ते में आई हैं नए वेवार का परियाप्त रूप से परियोग करें और क्वालिटी अपने आप ठीक हो जाएगी नियम चार सुरक्षित इस्तितियों में अभ्यास करें मैंने एक बार कंपनी के अध्यक्ष्यों के लिए बाचीत कौशल का रिक्रम चलाया आखिरी दिन परति भागियों में से एक ने मुझ से एक भोला भाला सा सवाल पूछा कल उन्होंने समझाया मैं अपने करियर की सबसे बड़ी बाचीत में जा रहा हूँ मैं अपनी कंपनी बेच रहा हूँ इस कारेक्रम से मुझे बाचीत के दोरान किन पाठों पर ध्यान देना चाहिए मुझे लगता है कि मेरे जवाब ने उन्हें चौका दिया इस कारेक्रम में आपने जो कुछ भी सुना है उसे भूल जाओ मैंने उसे सला दी अन्यता आप अपना शेष जीवन यहाँ पच्छताने में व्यतीत करेंगे आएए आपको भी कुछ ऐसी ही सला देते हैं यदि आपने इस किताब को अभी समाप्त किया है और आप अपने सबसे महत्वून खाते पर जाने वाले हैं तो मैंने जो कुछ भी लिखा है उसे भूल जाईए ये मानव सौभाव की एक अजीब विचितरता है कि हम आम तोर पर महत्वून परिस्थितियों में नए कौशल का अभ्यास करने की कोशिश करते हैं जो की कुछ नया करने की कोशिश करने के परियास को उचित ठराने के लिए प्रयाप्त महत्वून है ये एक भयंकर भूल है जैसा कि हमने देखा है नए कौशल आसहज और अजीब होते हैं ग्राहक पर इनका निगेटिव प्रभाव भी पड़ सकता है यदि आप उन्हें महत्वून परिस्तितियों में आजमाते हैं तो आपके आसहफल होने की संभावना है माल लीजिए कि आपने अधिक नीट प्योफ प्रश्ट पूछने का फैसला किया है अपने सबसे बड़े खाते पर इसका अभ्यास ना करें इसके बजाए छोटे खातों से शुरू करें या उन ग्रहाकों के सांथ जिन्हें आप अच्छी तरह से जानते हैं या उन छेत्रों में जहां आपके आसहफल होने पर खोने के लिए कुछ नहीं है दूसरे शब्दों में सुरक्षे तिस्तितियों में हमेशा नए व्यवारों को आजमाएं जब तक कि वे सहज महसूस ना करें नए कौशल का अभ्यास करने के लिए इंपोर्टेंट क्लाइंट्स का उप्योग ना करें सीखने या अपनी कौशल में सुधार करने के लिए एक सरल लड़नीती प्रदान करने के लिए इन नियमों को अनुक्रमित किया जा सकता है हाला कि यहां मेरा उद्देश्य बिक्री कौशल में सुधार पध्यान केंदित करना है ये चार बुनियादी नियम प्यार करने से लेकर हवाई जहाँ जुडाने तक किसी भी कौशल को साबित करने में आपकी मदद करेंगे सेल्स कॉल के चार चरण लगबक हर सेल्स कॉल चार अलग अलग चरणों के माध्यम से आगे बढ़ती है प्रारंबिक, कॉल की शुरुआत में वाम अप इवेंट, जांच परताल करना तथ्यों, सूचनाओं और जरूरतों का पता लगाना छमता प्रदर्शित करना, दिखा रहा है कि आपके पास पेशकर्स करने के लिए कुछ सार तक है प्रतिबद्धिता प्राप्त करना, सेल्स के एक और चरण में आगे बढ़ने के लिए एक समझोता प्राप्त करना हमने सुझाव दिया है कि सेल्स कॉल शुरू करने का कोई सबसे अच्छा तरीका नहीं है सफर लोग लचीले होते हैं और शायद ही कभी एक ही तरह से दो कॉल खुलते हैं पारंपरिक सेल्स ट्रेनिंग कारेकरमों द्वारा सुझाई कई आरंबिक तक्नीकों एक खईदार के व्यक्तिकत हितों से संबंदित और दो आरंबिक लाव विवन बनाने में अनापेक्षित कमिया हैं और सावधानी के साथ इनका उप्योग किया जाना चाहिए हमारे शोच से पता चला है कि खुले और बंद प्रश्णों के बीच का पारंपरिक अंतर बड़ी विक्री में सफलता की भविश्यवानी नहीं करता है इसके बजाए हमने प्रश्णों के स्पिन अनुकरम को कवर किया है जो सफल लोग बड़ी विक्री में ग्राहकों की जरूरतों को उजागर करने और विक्सित करने के लिए उप्योग करते हैं स्थिती संबंदी प्रश्ण तत्यों प्रश्ट भूमी और अब ग्राहक क्या कर रहा है के बारे में बहुत से स्थिती संबंदी प्रश्ण पूछना ग्राहक को बोल या परेशान कर सकता है अनुसंधान से पता चलता है कि सफल लोग उनसे कम पूछते हैं ताकि प्रतेक प्रश्ण का एक उद्देश्य हो समस्या प्रश्ण ग्रहा की समस्याओं, कठिनाईयों या आसंतोष के बारे में समस्या वाले प्रश्ण छोटी बिक्री में सफलता से द्रड़ता से जुड़े होते हैं लेकिन वे बड़ी बिक्री में कम शक्तिशाली होते हैं। नहीतार्थ प्रश्ण किसे ग्रहा के समस्याओं के परिणामों या प्रभावों के बारे में। सफल कॉल में आमतोर पर उच्छ स्थर के इंप्लिकेशन प्रश्ण होते हैं। प्रभाव विक्सित करने की छमता महतोपून है। बड़ी बिक्री में कॉशल क्योंकि ये आपके द्वारा परदान किये जाने वाले समाधान में ग्रहाक की मूल्य की धार्णा को बढ़ाता है। नीड प्रश्ण उस मूल्य, उप्योगिता या उप्योगिता के बारे में जो ग्रहक समाधान में देखता है। इंप्लिकेशन प्रश्णों की तरहां नीड प्रश्ण प्रमुक बिक्री में सफलता से दिरता से जुड़े हुए हैं। स्पिन मॉडल का उप्योग अक्सर अनुक्रमिक रूप से किया जाता है। प्रश्ण भूमी स्थापित करने के लिए इस्तिती प्रश्णों से सुरू होती है। फिर समस्या प्रश्णों को कवर करने वाली कठिनाईयों के लिए। फिर नितात पश्णों को एक समस्या की गंभीरता को विक्सित करने के लिए और अंत में ग्राहक को आपको लाब बताने के लिए आपके समाधान का आवशक्ता भुक्तान पश्ण हाला कि स्पिन अनुक्रम एक कठोर सूत्र नहीं है प्रभावी होने के लिए इसे लचीले ढंग से इस्तमाल किया जाना चाहिए लाब की पारंपरिक परिभाशा एक कठन चो दिखाता है कि आपके उत्पाद का उप्योग कैसे किया जा सकता है या ग्राहक की मदद कर सकता है छोटी बिक्री में काम करता है लेकिन बिक्री बढ़ने पर विफल हो जाता है प्रमुख विक्री में सबसे प्रभावी प्रकार का लाब दिखाता है कि आपका उत्पाद यह सेवा गरहक द्वारा व्यत्त की गईस्पष्ट आवशकताओं को कैसे पूरा करती है closing तक्नीके छोटी बिक्री में प्रभावी होती है लेकिन वे बड़ी बिक्री में काम नहीं करती है हमारे अध्योंनों से पता चला है कि परतिबद्धिता प्राप्त करने का सबसे आसान तरीका भी सबसे प्रभावी है जांचे कि आपने खईदार की प्रमुख चिंताओं को कवर कर लिया है लाब सारांक्षित करें प्रतिबद्धिता के एक उचित स्तर का प्रस्ताओ हुत्वैट में मेरे सही योग्यों ने कई हजारों बिक्री करमचारियों के साथ काम किया है उन्हें उन विधियों का उप्यों करने में मदद की है जिनका मैंने इस किताब में वर्णन किया है हमने दरजनों अलग-अलग ट्रेनिंग दिश्टी कोड़ों के साथ प्रयोग किया है बड़ी कंपनीज में हमने आम तोर पर ऐसे डिजाइन्स को अपनाया है जो उन्नत सिक्षन तकनीकों का बहुत ही नकली उप्योग करते हैं दूसरी तरफ हमने लोगों की मदद करने के लिए कुछ बेहद आसान तरीके विक्सित करने की भी कोशिश की है सैलर अपने कौशल में सुधार करते हैं काश ट्रेनिंग व्यवसाय में कोई मुफ्त भोजन नहीं होता ये एक दुरभागयपूंच अचाई है कि हमारे विस्तृत और इतने नकली ट्रेनिंग डिजाइन्स ने आमतोर पर सरल लोगों की तुल्ला में बहतर उत्पादक्ता हासिल की है और इससे हमें आपके कौशल में सुधार के लिए सरल कदमों के सिफारिश करने के बारे में थोड़ा जागरुक बना दिया है फिर भी इस किताब में शोध के निसकर्शों को लेने और उन्हें उपयोगी अभ्यास में बदलने के कुछ काफे आसान सामाने ग्यान के तरीके हैं हमने पाया है कि लोग निरपुवाद रूप से चार नीम लिखित सलह को बहुत उपयोगी पाते हैं एक पहले तै करें कि आप किसी भी परकार के प्रियाप्त प्रश्ण पूछ रहे हैं या नहीं यदि आपने विक्रे पैटर्न बनाया है जिसमें बताना शामिल है दूसरे शब्दों में यदि आप बहुत सारी सुविधाएं और लाब दे रहे हैं तो केवल अधिक प्रश्ण पूछ कर प्रारंब करें आपके द्वारा पूछे जाने वाले अधिकांश प्रश्ण पहिस्ति संबंदी प्रश्ण होंगे लेकिन ये ठीक है बस कुछ हफ़ों तक प्रश्ण पूछते रहें जब तक की पूछना उतना सहज ना हो जाए जितना बताना दो अगली योजना बनाएं और समस्या संबंदी प्रश्ण पूछें लक्ष औसत कॉल में करने के लिए ग्राहक से कम से कम आधा दर्जन बार समस्याओं, कठिनाईयों और आसंतोष के बारे में पूछें कि आप ग्राहकों की समस्याओं को उजागर करने का एक प्रभावी काम कर रहे हैं तो ये implication question पर जाने का समय है ये पूछना अधिक कठिन है और इससे पहले कि आप नहितार्त प्रश्णों के साथ पूरी तरह से सहज हो जाएं आपको कुछ महीनों के अभ्यास के आवश्चक्ता हो सकती है उनकी सावधानी से योजना बनाई चार अंत में जब आप इस्ति, समस्याओं और नहितार्त प्रश्णों के साथ सहज हो तो अपना ध्यान नीड प्योव प्रश्णों पर केंदित करें ग्रहक को लाब देने के बजाए ऐसे प्रश्णों पूछने पर ध्यान केंदित करें जो ग्रहक को आपको लाब बताने के लिए प्रश्णों के लिए प्योगी हो सकता है दोबारा इस बारे में चिंता ना करें कि क्या आप अच्छी तरह से नीट प्योव प्रश्न पूछ रहे हैं मात्रा प्रध्यान के इंदित करें उनमें से बहुत से पूछने पर योजना बनाएं और समिक्षा करें अधिकांश, सेल्स परसन कॉल प्लैनिंग के महत्व को सुईकार करते हैं भले ही वास्तव में उनकी प्लैनिंग कॉल से पहले चिंता के कुछ पलों से अधिक ना हो हाना की केवल सीमित सीख ही कॉल की योजना बनाने से या इसे बनाने से आती है आप जिस तरह से कॉल करते हैं उसकी समिक्षा करने से सबसे महत्वण सीख मिलती है प्रते कॉल के बाद अपने आप से ऐसे प्रशन पूछें क्या मैंने अपने उद्देशों को प्राप्त किया अगर मैं दुबारा कॉल कर रहा होता तो मैं अलग तरीके से क्या करता मैंने क्या सीखा है जिसका मैं कही और उपयोग कर सकता हूँ दुर्भाग्य से हम में से कुछ ही अपने आप से व्यवस्तित रूप से इस तरह के प्रशन पूछने के लिए परियाप्त समय लेते हैं सालों से मुझे दुनिया के दर्जनों, शीष, विक्रे करताओं के साथ याता करने का अफसर मिला है और एक शोद करता के रूप में मैंने किसी भी अंतर के तलाश की है जो उन्हें उन लोगों से अलग करता है जो शीष पर नहीं पहुँचे हैं दो अंतर सामने आते हैं पहला ये है कि मैंने जिन शीष लोगों के साथ यात्रा की है विप्रते कॉल की समिक्षा करने पर बहुत जोड देते हैं उन्होंने जो सीखा है उसका विशलेशन करना और संभावित सुधार के बारे में सोचना दूसरा अंतर ये है कि मैंने जितने भी सफल सेल्स परसंद का अध्यन किया है उनमें से अधिकांश ये मानते हैं कि उनकी सफलता सही विवरन प्राप्त करने पर निर्भर करती है उनके पास व्यापक बड़े पैमाने पर सामरिक खाता योजना के मामले में कुछ क्रश्ट कॉसल हो सकते हैं लेकिन ये वो नहीं है जो उन्हें अलग करता है मैंने जिन कम सफल लोगों का ध्यन किया है उनमें से कई सम्मग्र रणनीती के संदर्व में स्वयम का त्रूटी हीन खाता दे सकते हैं शीर्ष लोगों में ये अंता इतना सपष्ट है कि वे रणनीती को प्रभावी बिक्री वियावार में बदल सकते हैं वे जानते हैं कि कॉल में क्या करना है वे विवरण को समझते हैं यही कारण है कि वे परते कॉल की योजना बनाने और उसकी समिक्षा करने पर इतना जोड देते हैं ये अपने आप से पूछने लायक है कि क्या आप कॉल में जो हुआ उसका विवन देखने के लिए प्रयाप्त समय दे रहे हैं कभी भी वैश्विक निश्कर्षों से संतुष्ट ना हो जैसे ये काफी अच्छा रहा डीटेल्स के बारे में खुच से पूछी क्या कॉल के कुछ हिस्से दूसरों के तुल्ला में बहतर रहे क्यों? कौन सा विशिश? आपके द्वारा पूछे गए विशिश्ट प्रशनों का ग्राहक पर सबसे अधिक प्रभाव पड़ा ग्राहक ने किन जरूरतों को मजबूती से महसूस किया चर्चा के दौरान किन जरूरतों में बदलाव आया? क्यों? आपके द्वारा उप्योग किये जाने वाले विवारों में से इसका सबसे अधिक प्रभाव पड़ा जब तक आप इस इस्तर के विवरेंट पर अपने बिक्री का विशिलेशन नहीं करते हैं तब तक आप अपने सेल्स कोशल को सीखने और सुधारने के महत्वपून अफसर को खो देंगे एक अंतिम शब्द सेल्स के बारे में हुत्वैट के शोध अधियनों से मैं शाय सबसे महत्वपून निश्करश पर पहुँचा हूँ जो विवरण के महत्व के बारे में है कई साल पहले हमारे शोध की शुरुवात में मैंने आपको बताया होगा कि सेल्स की सफलता व्यापक छेत्रों में है मैं ये समझाने के लिए कि एक व्यक्ति दूसरे की तुलना में भैतर क्यों भी का मैंने वैश्विक कारकों जैसे व्यक्तित्व, दिश्टिकोंड, पारस्परीक रसायन विज्ञान या समगर खातर रणनीती को चुना होगा मैं अब इस पर विश्वास नहीं करता तेजी से हमारे शोट से पता चला है कि सफलता उन महत्वपून छोटे बिल्डिंग ब्लॉक से निर्मित होती है जिन्हें व्यवार कहा जाता है किसी भी चीज से अधिक ये एक कॉल में सेकिंडो मिनट का वियाबारिक विवर्ण है जो ये तय करेगा कि ये सफल होता है ये नहीं मैं इस निश्कर्श पर पहुँचने वाला पहला आदमी नहीं हूँ कि सफलता सेयुक्त राष्ट पर टिकी हुई है मिनट विवर्ण को समझना 801 में विलियम बलेक ने लिखा वो जो दूसरे का भला करना चाहता है उसे इसे मिनट विशेश में करना चाहिए समाने अच्छाई, बदमाश, पाखंडी और चाप्लूसी करने वाले की दलील है कला और विज्ञान के लिए मौजूद नहीं हो सकता है लेकिन सूक्ष्म रूप से विवस्तित विशेश रूप से तो एक अलग शब्द के रूप में मैं आपसे उन सूक्ष्म विवर्णों पर ध्यान केंदित करने का आगरह करता हूँ जब आप बेचते हैं तो आपके द्वारा उप्योग किये जाने वाले बुनियादी बिल्डिंग ब्लॉक विवारों पर वास्तविक ध्यान दे हमने प्रमुक विक्री में सफलता लाने वाले कुछ विश्तित विवारततों को अलग करने के लिए हजारों सेल्स कॉल्स को सूक्ष्म दायरे में रखा है अपने विक्रे कौशल के सूक्ष्म विवर्णों की जांच विकास और सुधार के लिए हमारे शोद के परिणामों का उप्योग करे स्पिन मॉडल का मोल यांकन एक सदी से भी पहले लौट केल्बी ने लिखा था यदि आप इसे माप नहीं सकते हैं यदि आप इसे मात्रात्मक शब्दों में व्यक्त नहीं कर सकते हैं तो आपका ज्यान अल्प और महत्वईहिन परकार का है वो कितना सही था लेकिन अफसोस आज हम ऐसे युग में जी रहे हैं जिसने 19. सदी के महान वैज्यानिक अनवेशकों के उच्छा को खो दिया है मापन, प्रमान और सावधानी पूर्वक परिक्षन से वैसी उतेजना उत्पन नहीं होती जैसी उन्होंने विज्ञान के स्वर्ण युग में की थी नतीजतन स्पिन मॉडल की वैद्यता का परिक्षन करने पर हमारा काम पुष्टक के बीच में धमागा होने के बज़ाए इस तरह एक परिशिष्ट में चला जाता है जहां लॉर्ड केल्विन ने इसे रखा होगा यदि आप सौ में से एक व्यक्ति हैं जो इस तरह की पुष्टक में परिशिष्ट को पढ़ने के लिए परिशान हैं तो आप मेरी प्रशंसा और क्रितग्यता के पात रहें निजी तोर पर मुझे यहां की सामगरी हमारे काम का सबसे रोमांचक हिस्सा लगती है मुझे उम्मीद है आपको ये फायदे मन्द भी लगेगा मेरा विशय एक पेचीदा एक सबूत है हम कैसे जानते हैं कि इस पुष्टक में मैंने जिन तरीकों का वर्णन किया है पर वास्तों में सेल्स की सफलता में योगदान करते हैं यहां तक मैं बता सकता हूँ हम पहली शोध टीम हैं जो ये इस्थापित करने के लिए कठोर साइंटिफिक तरीके लाते हैं कि क्या विशेश सेल्स कोशल का परिणाम औसत दर्जे के उत्पादक तसाबित होता है बेशक बहुत से लोगों ने दावा किया है कि उनके मॉडल और तरीके सेल्स परिणामों में नाटके सुधार लाते हैं जैसा कि मैं आज अपने जंक मेल को देखता हूँ सफलता के कई आकरशक वादे हैं अपने बिकरी दो गुना करें एक दिवस्य कारेक्रम का दावा करता है अंत में एक अन्य कहते हैं एक सिद्ध तरीका जो आपकी सेल्स को 300 परतिशत तक बढ़ा देगा एक तीसरी पेशकस मुझे बताती है इस प्रोग्राम के बाद हमारी सेल्स छत के ओपर चली जाएगी प्रशिक्षन कारेक्रमों द्वारा किये गई वादों की कोई कमी नहीं है कि उनके तरीके औसत धर्जे का सुधार लाते हैं लेकिन इन में से कितने नाट के अमामले करीबी जाँच के लिए खड़े हैं कोई भी नहीं जिसे मैंने देखा है दुर्भागे से जब आप पूर्व उन्हें बारीकी से देखें सेल्स ट्रेनिंग में भारी मात्रा में विज्यापित चमतकारिक इलाज लगबक सो साल पहले सांप के तेल के लिए किये गए दावों के समान ही देखते हैं जब मैं सेल्स ट्रेनिंग और सांप के तेल के बीच की समानताईं खीचता हूँ तो मैं अनावशक रूप से दुर्भावना पूर्ण नहीं होता साप के तेल, चमतकार मिशन और आश्चरजनक दवाओं के कई पुर्जों ने इमानदारी से माना कि उन्हें एक महान इराज मिल गया है उनकी इमानदारी एक साधारंग गलत धाड़ना पर आधारित थी अपने आपको अठारवी सदी के एक देश्दी चिकित्सक के इस्थान पर रखो आप एक बहुत बिमार मरीज का इलाज कर रही है आपने सब कुछ करने की कोशिश की है फिर भी कुछ भी काम नहीं आ रहा है इसलिए हताशा में आप जड़ी बूटियों और आउशदियों का मिशन एक साथ रखते है आपका रोगी मिशन लेता है और ठीक हो जाता है आपकी दवा काम करती है आपको एक चमतकारिक इलाज मिला है आप अपने उत्साह में जो नहीं देखते हैं वो ये है कि रोगी वैसे भी बहतर हो रहा था अपने शेश जीवन के लिए आप इमानदारी से विश्वास करते हैं कि ये आपका मिशन था जो रिकवरी का कारण बना ज्याददर सेल्स ट्रेनिंग के साथ ठीक यही होता है डिजाइनर अवधार नाओं और मॉडलों के मिशन को एक साथ रगता है और इसे एक ट्रेनिंग प्रोग्रेम के रूप में प्रशासित करता है बाद में सेल्स में व्रद्धी होती है इसलिए पूरी इमानदारी से ट्रेनिंग डिजाइनर ने निश्कर्ष निकाला है कि ट्रेनिंग के कारण व्रद्धी हुई है मैंने प्रश्रिक्षन मुल्यानकन में ग्रैजुएशन शोद करते हुए तीन साल बिताए बार-बार मैं इस चमतकारी इलाज की घटना से रूबरू होता हूँ मुझे याद है उधारन के लिए एक बड़ी रासाइनी कंपनी के एक ट्रेनर ने मुझे बताया कि उसका एक कायक्रम है जो बिक्री को दो गुना कर देता है निश्चित रूप से उनके पास अपनी बात साबित करने के लिए आंकणी भी थे ट्रेनिंग के बाद उनके डिविजन की बिक्री में एक सो अठारा परतिशत की वर्दी हुई थी पाठ्यक्रम को करीब से देखने पर हाना कि मैंने पाया कि ये उस ट्रेनिंग से थोड़ा अलग था जो उनका विभाग सालों से चला रहा था मुझे सेल्स में अचानक एक सो अठारा परतिशत की वर्दी की पुष्टी करने के लिए कुछ भी नहीं मिला लेकिन बाजार को देखकर कुछ और ही कहानी बयां की और द्योगिक विवादों के कारण एक बड़ा प्रतियोगी बिजनेस से बहार हो गया था नए उत्पात पेश गिये गए थे और कीमतें बदल गई थी उसके शीष पर विक्री बल प्रबंधन और नीती में कई महत्वकून परिवर्तन हुए एक प्रमुख विज्यापन अभियान का और लेक नहीं करना ये माल लेना उचित है कि पारंपरिक सेल्स ट्रेनिंग प्रोग्रेम की तुनला में इन कारकों में से प्रतेक का सेल्स पर बहुत अधिक प्रभाव पड़ा 90 प्रतीशत से अधिक का अन्य प्रबंधन या बाजार कारकों द्वारा अधिक आसानी से हिसाब लगाया जा सकता है बहुत सारे चर हैं जो बिक्री प्रदर्शन को प्रभावित करते हैं और प्रश्रिक्षन केवल एक कारक है लगबख हर मामले में हमने अध्यन किया प्रद्धी का एक अधिक प्रशंसनिया कारण था मैं उन लोगों की इमानदारी पसंदेह नहीं कर रहा हूँ जो आपको बताते हैं कि कैसे उनकी शांदार बिक्री प्रद्धी ने दो गुने परिणाम दिये हैं लेकिन जैसा कि किसे भी चमतकारिक इलाज के सांथ होता है आपको ये पूछना होगा कि क्या रोगी दवा के बीना समान रूप से अच्छा करता कारण और सह संबंद चाहे हम चिकित्सा ये ट्रेनिंग के बारे में बात कर रहे हूँ ये साबित करना बेहद मुश्किल है कि किसी का इलाज प्रभावी है फिर भी इस अध्याय में अब मैं जिस कटनाएं का सामना कर रहा हूँ क्योंकि जो प्रश्ण मैं आपके लिए उत्तर देना चाहता हूँ वो ये है क्या ये काम करता है इस बात का क्या सबूत है कि जिन विचारों को हमने यहां वार्ड के लिए रखा है वे आपके बिक्री पहिणामों में सार्थक योगदान देंगे यदि आप मेरे द्वारा वर्णित बिक्री कोशल का अभ्यास करने में समय और परियास का निवेश करने जा रहे हैं तो आपको ये जानना होगा कि मैं आपको सांब का तेल से अधिक किपेशकश कर रहा हूँ लेकिन मैं आपको कैसे साबित कर सकता हूँ कि Spin पर क्रिया से विक्री सच मुझ भड़ती है मुझे इसे कैसे नहीं करना है के साथ शुरू करने दे Spin Model के शुरू आती दिनों में हम New York के बाहर इस्थित एक Capital Goods Company के साथ काम कर रहे थे प्रशिक्षन करमचारी ये प्रशिक्षन करने के लिए उठसुक थे कि Model विक्री के बहतर परिणाम लाए या नहीं उन्होंने Training किये गए 28 लोगों की औसत मासिक विक्री का आंकलन किया Training से पहले 6 महीनों के लिए औसत विक्री प्रतिमाहा 3.1 ओर थी लेकिन Training के बाद के 6 महीनों में औसत विक्री बढ़कर 4.9 ओर प्रतिमाहा हो गई 58 प्रतिशत की वर्धी क्या हम ये निश्कष निकाल सकते हैं कि Spin Model और में 58 प्रतिशत की वर्धी करता है ये एक बहुत ही नासमझी भड़ा निश्कष होगा आईए परिणाम पर अधिक बारीकी से देखें कारेकरम के बाद 6 महीनों में दो महकवपून नए प्रोड़क्ट पीश किये गए बिक्री छेत्रों को फिर से तयार किया लिया और 28 फ्रेंड लोगों में से 23 को अधिक बिक्री छमता वाले छेत्र दिये गए इस दोरान कंपनी के बिक्री में लगबग 35 परतिशत की वड़ी हुई और इसमें से दिकांश वड़ी और प्रशिक्षित लोगों से हुई जैसा कि हमने और करीब से देखा ये इस पस्ट हो गया कि हम अपने आप से मजाग करने के खत्रे में थे कि स्पिन एक चमक्तारिक इलाज था जब वास्ताव में हमारे पासे बताने का कोई तरीका नहीं था कि स्पिन के कारण वड़ी का कौन सा भाग था और अन्यकारकों से कौन सा भाग हुआ मुझे आपको सलहा देनी है कि आप एक और स्पिन मुल्यांकन की इस चमक्तार छोटी रिपोर्ट से ना लें ये हनिवल की प्रबंदन पत्रिका से है हमारी यूरोपिय बिक्री बल मुख्य रूप से प्रोडक्ट और लगु चक्र बिक्री के लिए उन्मुक थी हमें वास्तव में एक प्रभावी कायक्तम की आवशक्ता थी जिसे लागु किया जा सके हमारे विभिन्य यूरोपिय बाजारों के लिए सार्व बहुमिक रूप से 1978 के एंप में स्पिन कायक्तम को सभी यूरोपिय भाशाओं में रूप आंतरित किया गया सेल्स की सफलता में 20% की वर्ति हुई जो अधिक बढ़ सकती है क्योंकि सेल्समेन अपनी स्पिन तक्निकों को तेज करते हैं हाँ स्पिन दिश्टिकोंड के कार्यान्मन के बाद भिक्री में 20% की वर्ति हुई लेकिन ये रिपोर्ट आपको ये नहीं बताती है कि हनिवेल ने उस साल यूरोप में कई महत्वपून नएक प्रोड़क्ट पेश किये जिन में क्रांतिकारी TBC 2000 प्रोसेस कंट्रोल सिस्टम भी शामिल है ये बहुत संभव है कि प्रोड़क्ट्स ने पूरी वृद्धी की हो हनिवेल के मामले में ऐसा कोई तरीका नहीं है जिससे हम ये बता सकें कि स्पिन दिश्टिकों साप के तेल में कोई सुधार है या नहीं नियंतरन समभू इस तरह के प्रणामों की सबसे गंभीर कमजोरी ये है कि फ्रेनर्स ने एक नियंतरन समभू की स्थापना नहीं की अन्फ्रेन लोगों का एक मेल खाने वाला समभू जो आधार देखा परदान कर सकता है जिसके खिलाव प्रदर्शन में परिवर्तन होता है फ्रेन्ड समभू को आंका जा सकता है मुझे कलपना है कि अधिकांश पाठक नियंतरन समभू के बारे में जानेंगे और किसी प्रायोगी कारे के लिए वे कितने महत्रपून है लेकिन आप यह नहीं जानते होंगे कि नियंतरन समभू का दिकांश प्रादंबिक उप्योग चिकित्सा में था जहां उनका उप्योग ये पता लगाने के परियास में किया जाता था कि कोई इलाज वास्तविक था या सिर्फ सामपति यदि फ्रेनर्स ने 28 मेल खाने वाले अन्फ्रेंड सेल्सफोर्स का एक नियंतरन समभू इस्थापित किया होता तो हम एक सची तस्वीर प्राप्त करने के लिए दो समभू के परदर्शन की तुनला कर सकते थे लेकिन एक नियंतरन समभू के साथ भी परिणाम भ्रामक हो सकते हैं यहाँ एक अध्यन है जो लगता है सताह पर एक बहुत ही ठोस परिक्षन है कि स्पिन मॉडल प्रमुख विक्री में बहतर प्रदर्शन लाता है या नहीं प्रशंशनिया स्पष्किकरन का मामला एक नियंतरन के रूप में इसने अन्य शाखाओं को चुना जिनहीं फ्रेनिंग नहीं दी गई थी यदि फ्रेन्ड शाखा अन्य के तुनला में अधिक सुधार करती है तो ये बाजार या प्रोड़क्ट के कारण नहीं होगा क्योंकि ये कारक मियंतरन और प्रायोगिक शाखाओं दोनों पर समान रूप से लागू होते हैं इससे भी महत्वपून बात ये है कि लोगों में कोई महत्वपून परिवर्तन नहीं हुआ था सेल्स और मैनेजमेंट स्तरों पर शाखा का टर्न ओवर आस हमाने रूप से कम था शायद इस बात हमारे पास एक वैद्य परिक्षन था कि स्पिन दिष्टिकून खुद पादक्ता लाता है या नहीं परिणाम नियंद्रन सम्हू की तुल्ला में 57 प्रतिशत लाग नेशेत रूप से आश्वस्त करने वाले लगते हैं लेकिन हमें मानक मुल्यांकन करताओं का प्रश्ण पूछना होगा क्या इस व्रद्य के व्याख्या करने का कोई अन्य समान रूप से प्रश्ण सन्य तरीका है दुर्भागे से हमारे लिए वहाँ है स्पिन प्रश्ण से सिर्फ चार महीने पहले शाखा को हाल ही में बनाया गया था प्रोटक्ट शंखला के लिए औसत बिक्री चक्र तीन महीने था इसलिए उत्पादक्ता में सुधार एक नई शाखा को गती प्राप्त करने के लिए आवश्यक समय के कारण हो सकता है जो तीन महीने के बिक्री चक्र के विलंबित प्रभावों के साथ जुड़ा हुआ है एक बार फिर हमारे सबूत के वियाख्या की जा सकती है हमारी शोध फाइलों में हमारे पास मुल्यांकन अध्यन के कई समानों धारन है जो पहली नजर में विश्वस्निया लगते हैं लेकिन भारिकी से जांच करने के लिए खड़े नहीं होते हैं फिर से विफल एक बड़ी बिजनेस मशिन कंपनी ने मौसमी बाजार में स्पिन विद्यों का मुल्यांकन करने का निड़ने लिया जहां फरवरी एक चरम महीना था मौसमी और बाजार प्रभावों की छती पूर्टी करने के लिए ये नियंतरन समुहों के रूप में उसे बाजार से संचालित हर दूसरी शाखा का उप्योग करता था जन्वरी की शुरुवात में प्रायोगिक शाखा के प्रशिक्षन से पहले बाद में कंपनी ने प्रतेक शाखा के ओर्डर रिकॉर्ड को ट्रैक किया दूसरों की तुलना में लाब इस बार हमारे पहले के अध्यनों के विप्रीत सभी पांच शाखाएं अच्छी तरह से स्थापित थी इसलिए विक्रे चक्र या सीखने के अवास्ता के बारे में कोई समस्या नहीं थी क्या ये वो प्रमान हो सकता है जिसकी हमें तलाश थी दुर्भागे से ये नहीं था नवंबर में ब्रांच मैनेजर बदल गया था हमें कैसे पता चलेगा कि प्रोड़क्टिविटी में नाटके सुधार स्पिन मॉडल के कारण हुआ या दिसंबर में शुरू की गई नई बिक्री गतिविदी प्रबंधन प्रणाली के कारण बश्न अनुत्तरी था फिर भी कंपनी ने सभी भाग लेने वाले वित्रेता लोगों का इंटर्व्यू करके एक तरह का उत्तर देने का प्रयास किया उन्होंने प्रतेक ब्रक्ति से ये अनुमान लगाने के लिए कहा कि स्पिन फ्रेनी के कारण कितना परिवर्थन हुआ और अन्यकारणों से कितना परिवर्थन हुआ हाना कि सभी ने उदारता पूर्वक अनुमान लगाया तर्थय ये है कि उनकी सबसे आम पर्ति किरिया ये थी कि स्पिन के कारण 50% मुझे संदिक्द बनाता है जब भी लोग कारणों के बारे में किसी भी प्रश्ण का उत्तर 50% देते हैं तो मैं इसका अर्थ ये समझता हूँ कि उनके पास कोई सुराग नहीं है आसपलता के बाद आसपलता आप कभी भी अन्य, संगठन आत्मक और बाजार कारकों के प्रभाव को पूरितना से समाप्त नहीं कर सकते हैं जिसका आर्थ है कि किसी भी विक्रे मॉडल का विश्वस्निय प्रमान प्राप्त करना अत्यंत कठिन है भगवान जानता है हमने कोशिश की है क्या एक संगठन पूरे छे महीने की परिक्षन अभी के लिए उत्पादों, प्रबंदन या विक्रेता को नहीं बदलने के लिए सहमत होगा कुछ समाई के लिए हम आश्वस्त थे कि हमारे पास एक मुल्यांकन अध्यन है जो सबसे कठिन चांच के लिए खड़ा होगा फिर जैसे ही हम परिक्षन के तीसरे महीने में सुचारू रूप से आगे बढ़ रहे थे दयनिया कॉम्पटिशन ने इसके कीमतों में 15 प्रतिशत की कटोर्थी की हमारे ग्राहत जल्दी से प्रतिक्रिया देने के लिए मजबूर कीमतों लोगों और उत्पात परिश्य को बदल दिया एक और प्रेक्षा प्रबाद हमने सोचा कि आखिरकार एक हाइटक कंपनी में हमारे पास सभी महत्वपून कारक्त कंट्रोल में है परिख्षण शाखा अच्छा कर रही थी नियंत्रन शाखाओं से 73 प्रतिशत आगे और इस बार हम आश्वस्त थे कि हमारे पास एक विजेता था परिख्षण के आधे रास्ते में हाना कि हम नियंत्रन सम्हू के एक शाखा प्रबधनक के शिकार हो गए परिख्षण से पहले वो शीर्ष शाखा थे और उन्हें इस पर गर्व था लेकिन अब ये देखते हुए कि टेस्ट ब्रांच के आँकणे अपने से नहीं बहतर दिख रही हैं उन्होंने कारेवाई करने का फैस्ता किया उन्होंने आधी रात में प्रश्रिक्षण विभाग की फायलों पर छापा मारा और एक हमारे द्वारा प्रविक्षण शाखा के साथ उप्योग की गई सभी कारेक्रम सामग्वियों की प्रती अपनी लूट के साथ घर लोटते हुए उसने अपने सभी सेल्स परसन को गूपनियत की शपत दिलाई और चोरी की सामग्वियों करके अपनी ट्रेनिंग अख्षाई चलाई इसने हमारे परेक्षण को बरबाद कर दिया हाना कि मैं उस समय खुष्से में था लेकिन पीछे मूर कर देखने पर मैं ये सोचने में मदद नहीं कर सकता था कि ये सभी का सबसे ठोस मूल्यां का नत्यान है जब बितरी प्रबंदक के आधी रात में छेशसो मिल ड्राइब करने के लिए बितरी प्रबंदक के लिए उन्हें चोरी करने के लिए प्रयापत है क्या क्रमार्ण संभव है 1970 में मैंने पीटर वॉर्ड और माइक बर्ड के सांथ प्रस्टिक्षन मुल्यांकन पर एक किताब लिखी हमारा एक निश्कर्ष ये था कि वास्तविक जीवन की चरों को कंट्रोल करने में शामिल कढ़िनाईयों ने हिसाबित करना लगभग असंबर बना दिया कि प्रस्टिक्षन से प्रोडक्टिविटी में वद्धी होती है जब हम किताब लिख रहे थे हमने एक आधश मुल्यांकन अध्यान पर तर्चा की माइक बर्ड और मैंने एक कालेले सांजा किया और हमने ये सोचने में घंटों बिताए कि हम मुल्यांकन का सही टुकडा कैसे तयार करेंगे यदि आप इसे सरलता से देखें माइक में कहा जिस तरह से ज़्यादतर लोग मुल्यांकन के बारे में नितायत करते हैं वो इस तरह है उसने ब्लैक बोर्ड पर एक चित्र बनाया लेकिन उन्होंने कहा सभी जटिल चौरों को देखें आप संभावता कैसे साबित कर सकते हैं कि कोई बदलाव ट्रेनिंग के कारण है उसने जल्दी से कुछ कारकों में स्केच किया ये एक निराशाजनक बाचीत में बदल रहा था क्योंकि मैं अभी कॉल पॉपर पढ़ रहा था ब्राशनिक जो सबसे अच्छी तरह से सुझाव देने के लिए जाने जाते हैं कि आप कुछ भी साबित नहीं कर सकते पॉपर ने जो सुझाव दिया था तो ये है कि विज्ञान किसी चीज़ को साबित करने का एक मात्र तरीका है कि वो लगाता इससे साबित करने की कोशिश कर रहा है और आसफल हो रहा है क्या हम उस तरह का दिश्टी कून अपना सकते हैं मैंने पूछ लिया बस मान लीजिए कि ये साबित करने की कोशिश करने के बज़ाए कि ट्रेनिंग प्रोडक्टिविटी लाता है हमने दूसरे छोड से समस्या पर हमला किया और किसी प्रोडक्टिविटी पर भाव को साबित करने की कोशिश की क्या ये बहतर होगा हमने बादचीत को आगे नहीं बढ़ाया लेकिन सालों बाद जब मैं परीक्षन के समस्याओं से जूज रहा था कि क्या हमारा स्पिन दिश्टिकूर काम करता है तो मुझे माईक के साथ हुई चर्चा याद आ गई क्या हमें सबूत के बारे में भूलना चाहिए और इसके बजाए इस विचार को खारीच करने के ले तैयार है कि इस किताब में वर्नित कोशल अधिक बिद्री का कारण बनते हैं प्रमान या खंडन क्या ये माईने रखता है एक वियावारिक व्यक्ति के रूप में आप मेरे शोद करता के जुरून को प्रमान के सांथ पास सकते हैं या अतीश्योक्ति या अकादमिक रूप हो सकते हैं अपने बचाव में मैं कहूंगा कि हर साल कही अरब डॉलर बरबाद हो रहे हैं बिक्री के तरीकों के बीना किसी सबूद की ये दिखाने के लिए कि वे काम करते हैं या नहीं बिजनिस का कोई अन्य छेत्र अपने प्रोड़क्ट्स या विधियों के परीक्षन के बारे में इतना आकस्मित नहीं है अगर मैनुफेक्षिंग डिजाइन के उत्पाद प्रभावशीलता के साथ चिंता की वही कमी दिखाई जो मैं ज्यादतर प्रश्रिक्षन डिजाइन संगठनों में देखता हूँ तो सब बे समाज का पतन हो जाएगा सिर्फ इसलिए कि बिक्री दिश्टिक कौन की प्रभावशीलता को मापना मुश्किल है इसका मतलब ये नहीं है कि हमें परियास नहीं करना चाहिए इसके विप्रीत प्रठिनाईयां इसे और अधिक महत्वकून बना देती है बिक्री प्रश्रिक्षन प्रभावशीलता के बहतर मापन के इमानदार परियासों के बिना हम अरबो डॉलर बरबाद करना जाई रखेंगे जो कहीं और अधिक उत्पादत रूप से खर्च किये जा सकते थे मुझे वास्तव में परभाव नहीं है कि जोर प्रमान पर है या खंडन पर लेकिन मैं किसी भी चीज का उच्छा पूर्वक समर्थन करता हूँ जो बहतर माप और परशिक्षन परदान करेगा क्योंकि इन परीक्षणों के बिना मेरा पेशा सांप तेलवेफसाई में है यदि आप मुझे उपदेश देने के लिए एक पल के लिए भी छमा करेंगे मुझे आशा है कि आप इस बात को देखेंगे इन सभी मापों और परीक्षणों का हमारा कारण ये है कि हमें सुनिशित करने की कोशिश कर रही है कि जो हम आपको देंगे वो काम करेगा एक पुरानी सैना हुआ करती थी जो कहती थी यदि ये चलती है तो इसे गोली मारो और यदि ये नहीं चल सकती है तो इसे पेंट करें खुथवैक का समकक्ष है यदि ये चलता है तो इसे मापें और यदि आप इसे माप नहीं सकते हैं तो इसे गोली मार दें मेरा यकीन और परीक्षण हमारे सांथ लगबग एक जुनून है स्पिन दिश्रीकोंड के कठोर मापन के लिए हमारे हुच्सा की खोज में मेरे हुथवैट सही योगियों और मैंने प्रमान और खंडन की समस्याओं से जोचते हुए अनुचित समय बिताया हमने तैक किया कि इससे पहले कि हम प्रोड़क्टिविटी लाब पर गौर करें हमें पहले दो अन्य परिक्षणों को पास करने की जोड़वत थी या सबूत ना देने के अफसर जैसे कि पौपर ने उन्हें कहा होगा क्या ये कौशल कॉल्स को अधिक सफल बनाते हैं हमें कैसे पता चला कि हम सही चीजे सिखा रहे हैं इससे पहले कि हम प्रोड़क्टिविटी परिवर्तन के बारे में विस्तरित प्रशन पूछना शुरू करें हमें पहले ये परिक्षन करने के आवश्यक्ता थी कि क्या मॉडल काम करते हैं उधारन के लिए मान लेजिए कि हम एक प्रमुक खाता टीम को एक पारम पर एक कम मूल्य बिक्री मॉडल सिखा रहे थे जिसमें ओपन और क्लोज ग्वेस्टिन्स उचना लाब देना और फिर प्रतिबद्यता हासिल करने के लिए समापन तक्नीकों का उप्रियो करना शामिल था अब हमने जो साक्षय प्रस्तूत किये हैं उसे ये संभावना नहीं है कि इस मॉडल को अपनाने से प्रमुक खाता बिक्री कॉल आधिक सफल होगी यहाँ तक कि अगर प्रसिक्षन के बाद परियाप्त प्रोड़क्टिवटी लाब होते तो वह शायद अन्य कारकों के कारण होते इसलिए इससे पहले कि हम प्रोड़क्टिविटी लाब को मापना शुरू करें हमारा पहला परिक्षन ये स्थापित करना था कि क्या हम सही चीजे सिखा रहे हैं आम तोर पर हम जानते थे कि Spin Model ने इस परीक्षा को पास कर लिया है क्योंकि ये सफल कॉल के अधियन से प्ताप को हुआ था इसलिए एक उच्च संभावना थी कि अगर हम Spin Quausal सिखाते हैं तो हम कुछ ऐसा सिखा रहे होंगे जो कॉल को और अधिक सफल बना देगा लेकिन अगर हम अंकित मुल्यान का नध्यन को डिजाइन करना चाहते हैं तो हमें इससे आगे जाना होगा हमें उन अलग-अलग विक्रेता के बारे में एक बहुत ही विशिष्ट प्रश्ण का उत्तर देना होगा जिसकी प्रोडक्टिविटी को हम मापना चाहते हैं हम अन्य कंपनियों में अन्य बाजारों में या अन्य समूहों के साथ किये गए अधियनों पर भरोसा नहीं कर सकते थे क्या होता अगर ये समूहों अलग होता हमें कैसे पता चOLा कि SPIN कहीं और काम करता है ये यहाँ भी काम करेगा अंतिम मोल्यांकन पनिक्शन में हम ये सापित करने के लिए कुछ शोध करके शुरू करेंगे कि जिस समूहों को हम प्रशिक्षित करने जा रही हैं यब विक्री संगटन के मामले में यूनीक कारक हमारे प्रहणामों को अमान्य कर सकते हैं अगर इससे पहले परीक्षन में हम इस बात के ठोज प्रमान इखटे कर सकते थे कि जो चीजे हम सिखा रहे थे वे इस सम्भू के व्यक्तियों के लिए काम कर रही थी तब हम खंडन के एक और शोत को समाप्त कर देते हम कैसे जानेंगे कि लोग नए कौशल का उप्योग कर रही है खंडन के लिए हमारी खोज में अगला परीक्षन ये पता लगाना होगा कि परीक्षन के बाद लोग वास्तविक कौल में वास्तों में नए कौशल का उप्योग कर रहे थे या नहीं मैं इस बार एक परीक्षा में आउट हो गया था हम प्रोडक्टिवीटी में सुधार को माप रहे थे जनरल इलाक्टिक के एक डिविजन के सेल्स परसन के एक सम्भू में स्पिन आधारित ट्रेनिंग के बाद के छे महीनों में बिक्री में आसदन 18% के वद्धी हुई थी क्या हम क्रेडिट का दावा कर सकते थे? काश नहीं इन लोगों को ट्रेनिंग से पहले और बाद में बेचते हुए देखकर हमने स्थापित किया कि वे हमारे द्वारा ट्रेन के जाने से पहले की तुलना में बाद में स्पिन भिहवारों का अधिक उप्योग नहीं कर रहे थे एक बार फिर हमने इस बाद को खारिच कर दिया था कि प्रोड़क्टिविटी लाब का श्रे हमें दिया जाना चाहिए ये प्रशिक्षन जो ये मापता है कि क्या परिक्षन ने लोगों को उनकी कॉल में कुछ अलग बनाया है? शायद ही कभी परिक्षन डिजाइनरों द्वारा किया जाता है बड़े अफसोस की बात है हमारे प्रोग्रेम्स के कारण व्यावार परिवर्कन की मातरा का विश्केशन करके हमने प्रभावी परशिक्षन डिजाइन के बारे में बहुत कुछ सीखा है मुझे यकीन है कि अन्य डिजाइनरों को भी इस तरह के माप सामाने मुस्कान परिक्षन के दुलना में अधिक उप्योगी लगेंगे ट्रेनिंग अच्छी होनी चाहिए क्योंकि लोग कहते हैं कि उन्हें ये प्रसंद आया जो ट्रेनिंग मुल्यांकन की सामान्य सीमा है एक मुल्यांकन योजना थोड़ा थोड़ा करके हम एक बहुत ही परिश्कृत और संपूर्ण विधी के लिए एक विनिर्देश विक्सित कर रहे थे जिसका उप्योग हम अपने स्पिन मौडल के प्रभावशीलता का मुल्यांकन करने के लिए कर सकते हैं मुल्यांकन कदम होंगे एक ये पता लगाने के लिए प्रमुक खाता विक्रिता के एक समुह को कारेवाई में देखें कि क्या उनके सफल कॉल में आज सफल कॉल की तुनला में अधिक स्पिन व्यावार का उप्योग किया गया है अगर ऐसा है तो हमने टेस्ट वन पास कर लिया है अब हम जानते हैं कि मॉडल इस सम्हू के लोगों के लिए काम करता है 2. सम्हू को उन स्बिन विद्यों का उप्योग करने के लिए ठ्रेइं करें जिन्हें हम निकालने का प्रियास कर रही है तीन ठ्रेणिंग के बाद सम्हू में प्रतेक त्क्ति के साथ ये पता लगाने के लिए जाएं कि क्या वे अपनी कॉल के दोरान अधिक फ्रेंड विहवारों का उप्योग कर रही है अगर ऐसा है तो हमने टेस्ट दो पास कर लिया है हम जानते हैं कि लोग वास्तव में नए कोशल का उप्योग कर रही है ये मानते हुए कि हम टेस्ट वन और टेस्ट टू पास करते हैं टेस्ट थी के रूप में नियंतर्ण समुहों की तुनला में उत्पाधक्ता लाब को मापें ये एक विस्त्रे तरही का लगता है लेकिन हमने कोई विकल्प नहीं देखा हमने एक सरल उत्तर की खोज की लेकिन सामान्य सतही मुल्यांकन परिक्षणों में से कोई भी करीबी परिक्षण में खड़ा नहीं हुआ लेखक और कॉर्पेट ही योजना विशेशग्या माइकल कामी ने एक बर मुझ से कहा था हर जटिल प्रशन के लिए एक सरल उत्तर है और ये गलत है हमें उससे सहमत होने के लिए मजबूर किया गया यदि हम किसी जटिल समस्य का ठोस मुल्यांकन चाहते हैं तो हमें वहां पहुँचने के लिए एक कठिन विदी को स्विकार करना होगा हम अपनी मुल्यांकन योजना को कई ग्रहकों तक ले गए और उनमें रूची लेने की कोशिश की ये कहने के लिए एक विनम्र तरीका है कि हमने उनसे बहुत महंगे परिक्षन के लिए भुक्तान करने का प्रयास किया उनमें से अधिकांश ये महसूस करते हुए कि परिक्षन कितना महंगा होगा हमें अपने मुल्यांकन को कहीं और ले जाने के लिए परुटसाहित किया एक समय के लिए हमें कोटक के साथ एक कून परिक्षन की कुछ उम्मीदे थी एक ऐसा संगटन जिसकी नई विद्यों के साथधानी पूर्वक परिक्षन की एक लंबी परंपरा है कोटक प्रमुक विक्री में शामिल अपने सभी डिविजोनों में दुनिया भर में स्पिन आधारित प्रशिक्षन का उप्यो करने पर विचार कर रहा था एक मुल्यांकन परिक्षन एक समझदार पहला कदम लग रहा था हम कोटक के स्वास्त विभाग प्रभाग के विक्रेता लोगों के एक सम्हू को देखकर मोडल का परिक्षन करने पर सहमत हुए नेशेत रोप से स्पिन मोडल ने ठीक वैसा ही काम किया जैसा कि हमारे शोध ने भविशावानी की थी इंप्लिकेशन और नीट प्रशन सफल कॉल्स में बार बार दो गुने से अधिक थे जो आज सफल रहे इसके बाद हमने पाइलेट सम्हू को ट्रेन किया और ट्रेनिंग के बाद ये देखने के लिए बाहर गए कि क्या इसके लोग नए कौशल का उप्योग कर रही है एक बार फिर चीजें अच्छी दिखी लाब तीन गुना हो गया था नहीं थार्थ प्रशन तीन गुने हो गए थे और नीट प्योफ प्रशन दो गुने हो गए थे ट्रेनिंग से पहले की तुनला में लोग अब अधिक सफल ब्यावारों का उप्योग कर रहे थे हम खुश थे पहली बार हम एक प्रोड़क्टिविटी प्रशन शुरू करने वाले थे जहां हम कह सकते थे हम जानते हैं कि मॉडल काम करता है और हम जानते हैं कि ये लोग अपनी कॉल में इसका उप्योग कर रही है फिर उनमें से एक अच्छी खबर आई बुरी खबर बंधमा का अच्छी खबर ये थी कि कोड़क पाइलेट प्रशन से इतना खुश था कि उसे विस्त्रित और महेंगे उत्पाधक्ता परिक्षणों का कोई मतलब नहीं दिखा मुस्कान परिक्षण ने हमें पीट में छुरा गोपा था मोटोरोला कैनेडा हम बस अपने आप से तिपणी कर रहे थे कि जब हमारे पास एक पस्ताव था तो मुल्यांकन करता का बहुत कुछ आविश्वस्ने संकट था जिसे हम मोटोरोला से मना नहीं कर सकते थे कोडक की तहां मोटोरोला स्पिन मोडल को दुनिया भर में अपनाने के इरादे से परिक्षण करना चाहता था अगर ये काम करता है इसका चुना हुआ परिक्षण सम्हू मोटोरोला कैनेडा का संचार प्रभाग था इस बार हम परियोजना से काफी पहले मुल्यांकन अध्यन को ठोस रूप से स्थापित करने के लिए साफधान थे ताकि हमारा कोई भी परिक्षण छूट ना जाये एक अतिरिक्त बोनस के रूप में मोटोरोला ने एक स्वतंत्र मुल्यांकन करता मार्टी बिशप को काम पर रखा जिन्होंने जेरोक्स कॉर्परेशन के मुल्यांकन परबंदग के रूप में अपनी पिछनी नौकरी में हमारे मोडल और विध्यों के साथ काम किया था उनका कालिया स्पिन कारेक्रम की प्रभावशीलता का कड़ाई से परिक्षन करना था आदश प्रोडक्टिविटी मुल्यांकन के लिए हमारे द्वारा उल्लेखित पून चर्णों से गुजरना था अब मैं उनके रिपोर्ट के एक संचिप्त संसकर्ण से उद्दत करता हूँ मोटोरोला कैनेडा प्रोडक्टिविटी अध्यान ये रिपोर्ट स्पिन कारेक्रम का उत्पादक्ता विश्टेशन है जो 1981 की तीसरी तिमही के दोरान आयोजित गया था ये इन सवालों के जवाब देने के लिए तैयार है क्या स्पिन मोडल मोटोरोला कैनेडा में काम करता है क्या लोग ट्रेनिंग के बाद मोडल का उप्योग कर रही है क्या इस से उनके प्रोडक्टिविटी में उन लेखने सुधार हुआ है क्या ये model काम करता है? Motorola की पहली चिंता ये परिक्षन करना है कि क्या spin व्यावार Motorola की बिक्री कॉल में सफलता की भविशावानी करता है जिस तरह से वे अन्या कमपनियों में सफल सावित होए है इसका परिक्षन करने के लिए हमने उन 42 बिक्री परति निद्यों में से प्रतेक के साथ यात्रा की जिन्हें फ्रेन किया जाना था और उनके सफल और आसफल कॉल्स में spin व्यावारों की आवर्थी का विशलेशन किया जाना था हमने पाया कि सफल कॉल्स में सभी spin व्यावार उच्च आवर्थी पर थे spin ट्रेनिंग समस्या प्रश्णों, नहितार्थ प्रश्णों, आविशक्ता अधारिगी प्रश्णों और लाभूं की बढ़ती संक्या को विक्सित करने पर किंदित है जैसा कि इन में से प्रतेक व्यावार मोटोरोला कैनेडा की सफल कॉल में काफी उच्च आवर्थी पर है हम ये निश्करश निकाल सकते हैं कि ट्रेनिंग लोगों को ऐसे व्यावार सिखा रहा है जो उन्हें अधिक प्रभावी धंग से बेशने में मदद करें क्या लोग बदल गई है इस बात के सबूत है कि मॉडल मोटोरोला में काम करता है अगला कदम ये दिखाना होगा कि ट्रेनिंग के लिए 42 लोग वास्तों में अपने कॉल में नए व्यावार का उप्योग कर रही है इसका परिक्शन करने के लिए हमने लोगों को प्रक्षिक्शन अवदी से पहले प्रस्रिक्शन अवदी के दोरान और उसके बात ये निधायद करने के लिए बेचते हुए देखा कि क्या वे अब अपने ग्रहाखों के साथ अलग व्यावार कर रही है हमने 42 लोगों में से प्रतेक का पांच बिंदों पर नमोना लिया पहली बार हम उनके साथ फ्रेनिंग से ठीक पहले बार गए थे अन्य चार बार प्रस्रिक्षन अवदी के दोरान ही लगबग तीन सब्दा के अंतराल पर थे प्रस्रिक्षन के शुरुआत में लोग समस्या प्लस के संयुक्त कुल की तुनला में अधिक स्थिति प्रश्न पूछ रहे थे इंप्लिकेशन प्लस नीट व्योफ प्रश्न इसलिए सांख्यक्या रूप से सफलता से जुड़े तीन प्रश्नात्मक वहवारों का उप्योग परिस्तिती जन्य प्रश्नों के तुनला में कम किया जा रहा था एक प्रशनात्मक विहवार महत्वपून रूप से सफलता से जुड़ा नहीं है हाला कि प्रश्रिक्षन अवधी के अंति तक ये उल्टा हो गया था औसक कॉल में सफल प्रश्णों की आवरती बढ़कर 1.8 हो गई थी जबकि स्थिती जन्य प्रश्णों का स्तर गिर गया था पूछतास विहवार के संदर्ब में हम सुरक्षित रूप से ये निश्कर्ष निकाल सकते हैं कि 42 विक्रेता अब पहले की तुनला में अधिक सफल तरीके से विहवार कर रही है ट्रेनिंग के शुरुआत में लगबग 1.2 प्रती के औसत स्तर पर थे ट्रेनिंग के अंत तक प्रती कॉल लगबग बढ़कर 2.2 हो गया याद रखें कि सभी विहवारों में लाब मोटोरोला कैनेडा कॉल्स में सफलता का सबसे अधिक अनुमाल लगाने वाले वियावार थे आपके विक्रेता अब ग्रहकों को ट्रेनिंग से पहले के तुनला में प्रती कॉल लगबग 2 गुना लाब दे रही है इसे देखते हुए ये आश्यार के बात नहीं होगी यदि किस पाइलेट के परिणाम औसर दर्जे की विक्री में विर्थी करते हैं क्या प्रोडक्टिविटी बदल गही है प्रोडक्टिविटी चेंज कुमापने के लिए मेरे पास है पाइलेट में 42 लोगों के बिक्री परिणामों की जाँच की और उनकी तुनला मोटोरोला कैनेडा के 42 अंट्रेंड बिक्री कर्मियों के नियंतरन सम्हु से की 3 समया वधियों के परिणामों की तुनला स्पिन ट्रेनिंग से 3 महीने पहले Spin Training अवधी के दोरान तीन महीने Training के तीन महीने बाद पैरिणाम नो महीने के अवधी के होते है मापी गई बिक्री नीम्न के रूप में होती है Cool Order Orders from New Accounts Orders from Existing Accounts बिक्री का डॉलर मूल्या Cool Orders के संदर्व में नियंतर्ण सम्हू के 42 लोगों ने अपने मूल पूरो प्रश्रिक्षन स्तर से 13% की गिरावट दिखाई है ये संचार बाजार की प्रतिसपरधात्मत्ता की कारण है सांथ ही अत्यंत कठिन कैनेटाई आर्थिवावस्ता के सांथ इसके विप्रीत स्पिन प्रश्रिक्षित सम्हू ने एक कठिन बाजार के रुजान को पलटते हुए 17% लाव दिखाया है नियंतर्ण और प्रायोगिक सम्हू के बीच क्रम दर में 30% का ये सफल अंतर सांख्यक्या रूप से महत्वपून है मोटोरोला कैनेडा का प्रबंदन अपने परियासों को बढ़ाने पर धियान के इंदित कर रहा है नया व्यावसाई और जानना चाहता है कि स्पिन प्रेनिंग ने नए व्यावसाई के बिक्री में महत्वपून योगदान दिया है या नहीं नियांतर संभू से नए व्यावसाई की बिक्री केवल ट्रेनिंग अवदी के दोरान बढ़ी जब बिक्री संकटन नए व्यावसाई की बिक्री में बहुत परियास कर रहा था ट्रेनिंग के बाद की अवदी में बिक्री अपने मूल स्थर से नीचे गिर गई जो बाजार में कठिनाईयों को दर्शाता है इसके विप्रीत स्पिन प्रशिक्षित संभू ने आम तोर पर खराब बाजार प्रदशन को उलटते हुए 63 प्रतिशत का ओर्डर लाब दिखाया ट्रेनिंग की बात की अवधी में स्पिन ट्रेन्ड संभू के ओर्डर्स में विद्ध्य पर ध्यान देना विशेश रूप से दिल्चस्प है अर्ध्यन से पहले आपके कुछ बिक्री प्रबंदगों ने स्पिन मौडल की नरम प्रकत्ती के बारे में आरक्षन व्यक्ति किया था जिसमें जाँच पर जोड दिया गया था ना कि कठोर समापन तक्मीकों पर जो कुछ प्रबंदकों ने नए व्यापार विक्री के लिए आवश्यक महसूस किया था एक बहुती कटिन और पर्तिसपर्धी बाजार लेकिन परिणाम बताते हैं कि उनके पास चिंतित होने का कोई कारण नहीं है स्पिन परिक्षन हाटसेल पर्तियोगिता के खिलाफ महत्वपून व्यावसाय उत्पन करने में सफल लहा है मौजूदा खातों से उत्पन व्यावसाय के संदर्व में नियंत्रन सम्हू का रिकॉर्ड बहतर है दोनों सम्हों ने प्रेस्टिक्षन के दोरान मौजूदा खातों से बिजनिस में गिरावट दिखाई ये उस अवधी के दोरान सियल्स संगठन के नए बिजनिस पर ध्यान किंदिक करने के कारण है हाला कि जबकि नियंतर सम्हों कुल मिलातर तेरा प्रतिशत की गिरावट दिखाता है स्पिन ट्रेंड सम्हों एक प्रतिशत की व्रद्धि दर्शाता है ओडर्स में बढ़ोतरी भामक हो सकती है ये संभव है कि प्रोडक्टिविटी स्पिन सम्हों का लाब इसलिए था क्योंकि इसने अधिक छोटे ओडर लिये जबकि नियंतर सम्हों ने कम ओडर्स के लिए प्रतेग का डॉलर मुल्य अधिक था इस संभावना की कारण हमें सेल्स के डॉलर मुल्य का प्रत्यक्षमाप लेने के अवश्यक्ता थी चूंकि डॉलर की बिक्री के आंकड़े गोपनिया है और ये सामाने रिलीज के लिए एक रिपोर्ट है इसलिए हमने गोपनियाता बनाने रखने के लिए दो समुहों के लिए डॉलर के मुल्य में परिवर्तन को प्रतिशक के रूप में प्रदशित किया है नियंतन समुहों ने बेचेगरी डॉलर के संदर्व में 22.1 प्रतिशक के गिरावट दिखाई फिर से ये आसाधान रूप से कटिन बाजार इस्तिक्यों को दर्शाता है स्पिन प्रेंड समुहों ने डॉलर के मुल्य में 5.3 प्रतिशक का समग्र लाप दिखाते हुए इस प्रवत्ति को उलट दिया ध्यान दे कि इन प्रेणामों से पता चलता है कि SPIN समुहों द्वारा नए बिजनिस छेत्र में किये गए 63 प्रतिशत ओर्डर में कुछ नाटिके व्रद्धी छोटे ओर्डर्स की एक बड़ी संख्या से आती है डॉलर की विक्री के मामले में SPIN समुहों नियंत्यम समुहों से 27.4 प्रतिशत उपर चल रहा है ये अंतर परियाप्त और सांखेक्या रूप से महत्वपून है ऐसा प्रतिफ होता है कि SPIN दिश्टी कौन को लागू करने की लागत और प्रयास को विक्री परिणामों के संदर्व में कही बार चुकाया गया है निश्कर्ष इन परिणामों से पता चलता है कि SPIN दिश्टी कौन नीम लिखित में सफल रहा है प्रेंड लोगों के कौशल इस्तर को बदलना विशेश कूप से नए बिजनिस छेत्र में ओर्डर का स्तर बढ़ाना विक्री की डॉलर मात्रा में औसत से 27 प्रतिशत की विद्धी करना माती बिशप के मुल्यांकन अध्यन ने अब तक किये गए सेल्स ट्रेनिक आइक्रम की सबसे विश्तरिक कठोल और व्यापक परिशा का करतिनिधित्व किया मैंने यहां सारांश संस्क्रण से उद्धत किया है लेकिन यह सिर्फ आइसबर्ग की टिप है उसने अत्रिक्त नियंत्रन समोह का इस्तमाल किया डेटा संग्रह परकिरिया में बिक्री प्रबंदों को शामिल करने वाली पद्धती का इस्तमाल किया और सफलता के मॉडल बनाने और परिणामों का विश्लेशन करने के लिए कुछ परिश्कृत कंप्यूटर तक्नीकों का इस्तमाल किया लेकिन ये अध्यन जितना शक्तिशाली है उसमें अभी भी वो मायावी प्रमान नहीं है जिसकी हम तलाश कर रहे थे अगर मुझे मोटो रोला अध्यन को बदनाम करना होता तो मैं दो खामियां बताता जिनमें से प्रतीक एक सक्त मैटोडोलोजिस्ट पैल्पिटेशन देने के लिए संभावित रूप से काफी गंभीर हो सकता है एक नियंतन सम्हू स्पिन सम्हू से कम बिंदो से शुरू होता है यदि आप प्रस्टिक्षन से पहले ओर्डर के स्थर को देखते हैं तो नियंतन सम्हू का ओसत 16.3 ओर्डर और स्पिन सम्हू का ओसत 17.9 था अभी अंतर सांखिक्या रूप से महतोपूर नहीं है इसलिए शायद इसके बारे में चिंता करने की कोई बात नहीं है फिर भी एक निंदक ये तर्क दे सकता है कि स्पिन सम्हू ने एक कठिन अर्थय व्यवस्था में बहतर प्रदर्शन किया क्योंकि ये शुरुवात करने के लिए थोड़ा बहतर था दो नाक्षनी प्रभाव हो सकता है ये परिणामों के कृतिम विर्दी के लिए एक तक्नीकी शब्द है जो आपको तब मिलता है जब आप लोगों पर ध्यान देते हैं ये नाम वेस्टन इलक्टिक के हार्थोन संयंत्र से आया है जहां 1920 के दर्शक के अंत्र में कुछ शुरुवाती उत्पादक्ता अध्यन किये गए थे हार्थोन के एक परियोग में शोद करताओं ने पाया कि जब उन्होंने पोधे की रोष्णी की तीरवता में विर्धी की तो प्रोड़क्टिविटी बढ़ गई लेकिन जब उन्होंने प्रकाश के इस्तर को कम किया तो उनकी प्रोड़क्टिविटी में भी विर्धी होई उनका निश्कर्ष ये था कि केवल लोगों को ध्यान देकर आप productivity में अलपावद्धि वृद्धि प्राप्त कर सकते हैं मोटोरोला अध्यन में आप तर्क दे सकते हैं productivity वृद्धि सभी training ध्यान से आई हैं जो spin सम्हू प्राप्त कर रहा था इससे कोई फरक नहीं पड़ेगा कि हमने सम्हू को spin विध्यो में train किया है या aerobic dance में हार्थोन प्रभाव के कारण वैसे भी productivity बढ़ जाती मेरे पास किसी भी सुझाव का मुकाबला करने के लिए तैयार किये गए कुछ मानक उत्तर थे कि परिवर्तन नाग्वनी प्रभाव के कारण था मेरा पहला बचाव ये था कि नाग्वनी के प्रभाव आम लोगों के तुनला में बहुत कम आम है और जब वे होते हैं तो वे अल्पकालिक होते हैं आमतोर पर अधिक से अधिक कुछ दिनों तक चलते हैं मोटोरोला अध्यन जिसने नो महीने की मुल्यांकन अवधी को फैलाया लगबग निश्चित रूप से किसी भी गंभीर हार्थोन प्रभाव से मुक्त होगा मेरा दूसरा बचावथा कौन प्रभाव करता है तथे ये है कि हमने प्रोडक्टिविटी बढ़ाई है यदि ये नाक्षनी का प्रभाव है तो चलो पूरी बिक्री टीम को हार्थोन दे और हर किसी से सेल्स में 30 प्रतिशत के वृध्धि प्राप्त करे लेकिन मेरा दिल इन दोनों में से किसी में भी नहीं था अस्तित्यों में था और यदि हाँ तो प्रोड़क्टिविटी लाब में इसका कितना योगदान था एक नया मूलियानकन परिक्षें मोटोरोला दुनिया भर में स्पिन पद्धि को अपनाने के लिए अध्यन से काफी आश्वास्त था इस बात से संतुष्ट होने के कारण की विध्यों ने काम किया स्पिन और प्रोड़क्टिविटी के बीच की कड़ी को खारिज करने के लिए आगे के परियासों में कोई मूलिय नहीं देखा वास्तों में मोटोरोला ने मेरी चिंदा को उस विलक्षन विलक्षन्ता के उधान के रूप में खारिज कर दिया जो अंग्रेजी तनाव के समय दिखाती है बड़े पैमाने पर एक और जाच को सही खहराने के लिए हमें परियाद के साथ एक नए क्लाइन्ट की जोगत थी मुक्ती एक विशाल भहुराश्ट्रिया वियापार मशिन कंपनी के रूप में हाई जो मोटोरोला की तरहां दुनिया भर में आवेदन के लिए स्पिन का परिक्षन करना चाहती थी केवल मध्यम कठिनाई के साथ मैंने कंपनी को शीष दो परिक्षन करने के लिए राजी किया जो मोटोरोला अध्यन में अंतराल को भर देगा एक एक मिलान नियंतन संहू का उप्योग करना और दो हाथोन प्रभाव को मापना इन परिक्षन को करने से तहले हम उसी पद्धती से गुजरे जिसका उत्योग हमने मोटोरोला में किया था मैं आपको विस्तुरित निश्कर्षों के बारे में बताऊंगा जो इन भिनों को छोड़कर मोटोरोला की समान थे सफल कॉल में स्थिती संबंदी प्रश्ण चार प्रपीशत पम थे ये हमारे मुख्य शोध निश्कर्षों के अनुरूप है जो दिखाते हैं कि इस्तिती संबंदी प्रश्णों का द्रहाकों पर थोड़ा नकारात्मक प्रभाव पड़ता है मोटोरोला की तहां सफल कॉल में समस्या नहीं थार्त और नीट प्रश्ण सभी महत्वपून रूप से अधिक थे इस कार्यान्मन में प्रस्टिक्षन ड्वारा लाए गई विहवार परिवर्तन मोटोरोला की तुन्ना में अधिक थे अधियन में फ्रेंट 55 लोग पती सब्ता आसतन 16 बिक्री कॉल कर रहे थे जिसका अर्थ है कि स्पिन फ्रेंट से पहले एक आसत सब्ता में ग्रहाकों को 968 लाब दिये गए थे अधियन के अंत में आसत सब्ता में वही लोग 2992 लाब दे रहे थे इन 2024 अत्रिक्त लाबों से बिक्री में उलेखने वद्धी नहीं होना आश्रय जनक होगा फिर से मोटोरोला की तहां हमने परदर्शन की तुनला की तीन महीने की पूर्व अवधी और तीन महीने के अवधी के बाद की अवधी के लिए प्रतेक सम्हू का खायच नियंत्रन सम्हू ने ओर्डर्स में 31 परतिशत की गिरावत दिखाई जबकि स्किन सम्हू ने समान परतिकूल आर्थिक और परतिशपर्दी पहिस्तितियों में 16 परतिशत लाब दिखाया ये अध्यन प्रतिकूल आर्थिक और फ्रतिसपर्थी परिस्तितेों में भी किया गया था जो नियंत्रन संहु के ओर डर्स में गिरावत का कारण है नियंत्रन और अनुभवी मासिक संहु के प्रारंबिक ओर्डर्स स्तरों का मिलान करके अब हम इस विचार को विश्वास पूर्वक आस्विकार कर सकते हैं कि मोटोरोला के ओर्डरस में 30% लाव का कारण ये था कि इस पुन समुहों के पास बहतर विक्रेता थे ये इस पश्टी करण यहां सही नहीं हो सकता है जहां दोनों समुहों के प्रारंबिक आदेशतर समाल थे नाग्षणी प्रभाव को मापना नाग्षणी प्रभाव का परेशिंग करना पढ़ी था जहां तक हम जानते थे हम से पहले किसी ने भी ये मापने की कोशिश नहीं की थी कि सेल्स ट्रेनिंग में हार्थोन तत्म मौझूद है या नहीं जब हमने समस्त्र के बारे में सोचा तो ये देखना असान हो गया कि हम पहले क्यों थे आउट्पुट पर प्लांट लाइटिंग के प्रभाव को मापना कठिन नहीं है लेकिन आपकी कैसे मापनेंगे कि सेल्स ट्रोडक्टिविटी, स्पिन मौडल की कारण या केवल इस तर्थे की कारण कि आपने लोगों को ट्रेनिंग देकर उन पर ध्यान दिया है हमने जो तरीका अपनाया वो थोड़ा जकिल था लेकिन जिस मुद्धे को हम मापने की कोशिश कर रहे थे उसकी कटनाई को देखते हुए ये आप अरिहार यथा मौल लूप से हमने जो दिश्टिकॉन इस्तिमाल किया वो ये था एक हमने स्प्रीन दिश्टिकॉन का उप्योग करने के लिए फ्रेंग पच्पन लोगों के हमारे समूह से प्रोड़क्टिविटी परिणामों का पुनर विश्टेशन किया इन लोगों में से प्रतेक के पास बिलकुल समान घंटों का प्रस्षिक्षन था इसलिए सभी पच्पन को एक समान असर का ध्यान मिला था सभी के पास इसलिए बोलने के लिए नात्वनी प्रभाव की एक समान खुराट थी 2. हमने अपने पच्पन लोगों को दो उप समूहों में विवाजित दिया किसी भी सम्हों में जो कोई भी कौशल सीख रहा हो चाहे वो गॉल्फ हो, एक विदेशी भाषा हो या कुछ लोगों को बेचना स्वभाविक रूप से दूसरों के तुनला में अधिक सीखता है कॉल में उनके विहवार को सुनिश्चित करने के लिए हमने उन 27 लोगों के पहचान की जो स्पिन विहवार का सबसे अधिक उप्योग पदशित रहे थे और उन्हें एक वेखा में उपसमहू और दूसरे उपसमहों में हमने अन्य 28 रखे जिनके स्पिन विहवार का उप्योग कम था 3. हमने दो उपसमोहों के बिक्री परिणामों के तुनला थी यदि उनके प्रोडक्टिविटी में व्यद्धी पूरी तहां से हार्टोन प्रभाव के कारण होई थी तो दोनों उपसमोहों को समान लाब दिखाना चाहिए था क्योंकि दोनों ने समान मात्रा में ट्रेनिंग और मैनेजमेंट का ध्यान काथ किया लेकिन यदि उनके प्रोडक्टिविटी लाब स्पिन मॉडर का उप्योग करने के परिणाम स्वरुप हुआ था तो स्पिन की सबसे बड़ी सीख दिखाने वाले उपसमोह को सीखने का एक मी मिस्टर दिखाने वाले उपसमोह की तुन्ला में काफी अधिक उत्पादक्ता लाब होना चाहिए था चार अंत में हमने ये सुनिशित करने के लिए बावन अंप्रेन सीख परसंद के समान आकार के नियंतन सम्हूं के साथ दोनों उपसम्हूं के परदर्शन की तुन्ला की की परिवर्तन बाजार उत्पाद या संगठनात्मत प्रभाव के कारण नहीं थे एक बार जब हम इस कार्या प्रणाली पर नियर्ने ले लेते हैं तो हम मायावी हार्थोन प्रभाव को अलग करने के लिए परियास में अपने डेटा की पुनाजाज करने लगते हैं सबसे पहले आईए स्पिन कोशल में उच्चतर लोगों के उपसंभू के परदर्शन को देखें प्रस्रिक्शन अवधी जब वे सबसे अधिक ध्यान प्राप्तर रहे थे लेकिन इसके भी महत्रपूंड बात यह है कि प्रस्रिक्शन समाप्त होने के बाद उनके परिणामों में सुधार जारी रहता है जब उन्हीं कोई ध्यान नहीं मिल रहा होता है जो हार्थोन प्रभाव पैदा कर सकता है इसके विप्रीब स्पिन कॉस्टल पर कम लोगों के उपसमों के परिणाम चार महीने की ट्रेनिंग अव्धी के दौरान एक नार्दिक के सुधार दिखाते हैं हाला कि जैसे ही फ्रेनिंग का ध्यान हटा लिया जाता है उनके परिणाम वापस मूल स्थर पर आ जाते हैं यहां हमारे पास सेफ प्रदर्शन के छेतर में पहली बार हार्थोन प्रभाव पर ठक है अंत में आईए नियंतन सम्हूं को देखें समान उत्पादों को समान, कठिं, पूंजिकत समान बाजार में बेचना उनके परदर्शन में दूसरे सम्हूं के प्रशिक्षन के दोरान और बाद में कमी दिखाई देती है तो हम चुनाव कर सकते हैं इस बाद से बचना चाहिए कि उच्छ स्पिन उप सम्हूं का सुधार बाजार उत्पाद या संगटनात्मक कारफों से नहीं हुआ नियंतन सम्हूं के तुन्ला में कम स्पिन उप सम्हूं का परदर्शन भी अच्छा दिखता है धीरे धीरे गिरावत दिखाने के बजाए इसके लोग कम से कम अपनी पकड़ बना रही है मुल्यांतन पर अंतिम विचार इससे पहले कि मैं पूरितना से संतुष्ट हो जाऊं कि इस पुज़त में मैंने जिन विचारों का वर्णन किया है वे प्रमुख बिक्री के परिणामों में काफि सुधार करेंगे इससे पहले मैं और भी परिशन करना चाहता हूँ ये कभी न खत्म होने वाली खोज है जब मैं बोर्णियों में बड़ा हो रहा था तो वहां सड़की नहीं थी और सभी यात्राएं नदी के रास्ते होती थी किसी भी यात्रा के किसी भी बिंदु पर यदि आपने नाविक से पूछा कि कितनी दूर तो आपको एक ही उत्तर मिलेगा सत्तु तंजोख लागी जिसकार्थ है एक और मोड मुल्यांतन अध्यन इस प्रकार है बस जब आपको लगता है कि आपके पास आवशक सभी सबूत हैं तो एक और मोड है हम शायद उस अंति मोड के आजपास कभी नहीं पहुंचेंगे लेकिन मुझे उम्मिद है कि आप इस बात से सहमत होंगे कि प्रमान की हमारी खोज में कुछ वैट ने नदी का ध्यान पून अनवेशन किया है हमने अपने स्वयम के मौडलों पर एक कुछ देश्य पून और आलोचनात्मक नजर डाने की कोशिश किया है और क्या वे काम करते हैं और ऐसा करने से हम बहतर शोद करता डिजाइनर और ट्रेनर बन गए है इन सबसे उपर हम अपने दिश्किकोन की व्यावारिक प्रभावशीलता को बढ़ाने में सक्षम है विडंबना ये है कि इन बहुत ही अकादमिक दिखने वाले परिक्षन रूटीनों के माध्यम से हमने अपनी समझ में सुधार किया है कि सेल्स परिणामों में इसके योगदान से मापा गया व्यावालिक अच्छा अर्थ क्या है मेरी इच्छा है कि प्रश्रिक्षन व्यावसाय में अधिक लोगों को समान दिश्टिकों अपनाने के लिए राजिक दिया जा सके ये हमारे लिए बहुती संतोष जनक होगा यदि ये उस तक प्रभावी बिक्री में अधिक शोद को प्रिविट करती है मैं ये सोचना चाहता हूँ कि आखिरकार रोगी जांच और प्रयोग के माध्यम से शोद करता प्रमुख बिक्री से अधिक रहसे निकालने में सच्छम होंगे और इसे किसी भी अन्य व्यवसाय कारे के लूप में स्पष्ट रूप से समझनी योग्य बना देंगे